Hello students, my name is Surbhi Tiwari and you are watching Step Up Academy where you can learn today and lead tomorrow. आज का ये जो वीडियो है इसमें हम पढ़ने वाले हैं light reflection and refraction का पार्ट टू। पार्ट वन क्या ऑलरेडी कंप्लीटेड है? तो जी हाँ, ऑलरेडी कंप्लीटेड है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इसका लिंक मिल जाएगा। पार्ट वन में हमने कंप्लीट किया था reflection of light by spherical mirror और आज का ये जो वीडियो है जो कि है part two of this chapter जिसका नाम है refraction of light by spherical lenses. अब हम स्फेरिकल लेंसेज के बारे में पढ़े और वो कैसे लाइट को रिफ्रैक्ट करते हैं, उससे पहले ये ज़रूरी है कि हमें Refraction ये वर्ड जो है इसका मतलब समझ में आ जाए। जब हमने रिफ्लेक्शन पढ़ा था तो रिफ्लेक्शन का क्या मतलब था कि जब भी कोई लाइट रे एक ही मीडियम में अगर होती है और एक ही मीडियम में किसी सरफेस से टकरा करके बाउंस बैक होती है तो इस फिनोमेना को हम रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट कहते हैं। तो Refraction क्या वर्ड है? तो Refraction का मतलब होता है कि जब भी कोई लाइट रे एक मीडियम से किसी दूसरे मीडियम में जाती है तो वो थोड़ा सा हमें बेंड नज़र आती है। इसका मतलब क्या? इसका कोई एग्जाम्पल है क्या? तो जी हाँ, एग्जाम्पल है ना। जैसे कि आपके पास अगर एक ग्लास है, ठीक है, एक आपको ग्लास का रखा हुआ है आपके पास और उसमें हाफ फिल्ड वाटर है, आप उसमें पेन को इस तरह से इमर्ज करते हैं तो आपको कैसा दिखाई देता है? वो आपको थोड़ा सा बेंड दिखाई देता है, या फिर हम कहें कि ऐसा लगता है कि वो ब्रेक हो गया है, लेकिन जब आप उसे बाहर निकालते हो तो वो सेम दिखाई देता है। इसी तरीके से अगर बकेट है पानी का भरा हुआ, तो उसमें अगर आपने कोई कॉइन डाला हुआ है तो आपको ऐसा लगता है कि वो कॉइन ऊपर की तरफ है और जो बकेट की सरफेस है वो भी आपको ऊपर उठी हुई दिखाई देती है। सिमिलरली टैंक जो होता है पानी का, उसका भी हमें सरफेस लगता है, या पूल का सरफेस भी ऐसा लगता है कि वो काफ़ी ऊपर है बट एक्चुअल में वो गहरा होता है, ठीक है, मतलब उसकी डेप्थ ज़्यादा होती है, पर कैसी अपीयर होती है कि वो रेज्ड है, ऊपर की तरफ है, ठीक है ना। और क्या एग्जाम्पल्स हैं? तो जब आप अगर न्यूज़पेपर है और न्यूज़पेपर के ऊपर अगर आप कोई ग्लास का स्लैब रख देते हैं तो आपको वो कैसा दिखाई देता है? आपको वो ऐसा दिखाई देता है जैसे कि जो लेटर्स है वो ऊपर की तरफ उठ गए हों, रेज्ड अप हो चुके हैं, है ना। तो ये सभी किसके कारण होता है? तो ये होता है Refraction ऑफ लाइट की वजह से, जिसके कारण जब लाइट एक मीडियम से किसी दूसरे मीडियम में जाती है तो वो बेंड हो जाती है, ठीक है। बेंड हो जाने का क्या मतलब है? तो देखिए कि बेंड होने की वजह से हमें यहाँ पे ये जो पेंसिल है वो कैसी दिखाई दे रही है, जैसे बीच में से ब्रेक हो गई हो, ठीक है। अब मीडियम का क्या मतलब है? तो जैसा मैं आपको हमारे पिछले वीडियो में समझा चुकी हूँ, मीडियम मतलब एयर, वैक्यूम, ग्लास, वाटर, ये सभी अलग अलग मीडियम है, ठीक है। रिफ्लेक्शन के केस में लाइट रे जब वैक्यूम से आती है, मतलब एयर से आती है और किसी सरफेस पे पड़ती है तो वो उसी मीडियम में वापस जाती है, तो रिफ्लेक्शन होता है।
ठीक है, Refraction में क्या होता है कि लाइट का एक मीडियम से दूसरे मीडियम में वो एंटर करती है। तो एंटर किस किस में कर सकती है? तो एंटर वो करेगी ग्लास में, वाटर में, ठीक है। तो ये डिफरेंट मीडियम है, है ना। तो जब एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाती है, या हम कहें कि जब वो रेयर से किसी डेंसर मीडियम में जाती है, रेयर मीडियम क्या हो गया और डेंसर मीडियम क्या हो गया, तो रेयर मीडियम वो होता है जहाँ पे लाइट की वेलोसिटी सेम हो या ज़्यादा हो एज कंपेयर टू डेंसर, और डेंसर वो होता है कि रेयर के कंपैरिजन में लाइट की वेलोसिटी हो कम। अब लाइट की वेलोसिटी क्या होती है, तो the maximum velocity of light is three into ten to the power eight metre per second, जो कि किसमें होती है, वैक्यूम में, ठीक है। एयर में भी लगभग इसी के बराबर होती है, थोड़ा सा माइनर ये कम होती है, लेकिन वो निग्लिजिबल हो सकता है। तो हम क्या कह सकते हैं कि three into eight metre per second जो है ये वैक्यूम और एयर में होती है। तो जब ये वैक्यूम से एयर में आकर के, एयर में मतलब मान लीजिए अगर आपकी लाइट रे है और वो किसी ग्लास में जाएगी, तो ग्लास कैसा मीडियम हो जाएगा उसके लिए, डेंसर मीडियम हो जाएगा। कैसा होगा, डेंसर मीडियम है क्योंकि डेंसिटी ज़्यादा है, ठीक है। तो जब रेयर से डेंसर में आएगी तो वहाँ पे हो जाती है उसकी स्पीड कम, जिसके कारण ये जो रिफ्लेक्शन, जिसका जो Refraction का इफेक्ट है वो आपको कैसा दिखाई देता है लाइट का, कि जो लाइट की जो रे है, जो इंसिडेंट रे है, वो आपको हल्की सी बेंड दिखाई देती है, मतलब अपने रास्ते से थोड़ा सा ये भटक जाती है, ठीक है ना। ऐसा हमें ये नज़र आता है और इसी इफेक्ट के कारण हमें कभी लेटर जो है वो ऊपर दिखाई देते हैं, पूल का जो सरफेस है वो भी ऊपर दिखाई देता है, और ये जो ग्लास में आपने पेंसिल डाल के रखा हुआ है वो भी आपको बेंड या फिर थोड़ा सा ब्रेक दिखाई देता है, ठीक है। तो Refraction ऑफ लाइट क्या है? So the bending of the ray of light as it passes from one medium to another is called the refraction. Refraction simple है, बेंडिंग ऑफ लाइट को ही हम Refraction कहते हैं, ठीक है। It is due to the change in velocity of light. ये किसके वजह से होता है? ये होता है वेलोसिटी, लाइट की जो वेलोसिटी है उसके चेंज होने के कारण। और लाइट की वेलोसिटी कब चेंज होती है? तो लाइट की वेलोसिटी चेंज होती है जब वो एक मीडियम से दूसरे मीडियम में एंटर करती है, ठीक है। So while travelling from one medium to another, ठीक है, एक मीडियम से जब दूसरे में जाएगी तो कम हो जाएगी, और कम कब होगी? जब रेयर से डेंसर में जाएगी, और डेंसर से रेयर में जाएगी तब क्या होगा? तब वापस उसकी स्पीड अगर जैसे रेयर में थी और फिर डेंसर में गई तो जितनी रेयर में थी डेंसर से निकलने के बाद उतनी ही हो जाएगी, ठीक है। So the velocity is less in denser medium. ये आपको बात याद रखनी है कि डेंसर मीडियम में जो वेलोसिटी होती है लाइट की वो कम हो जाती है। चलिए, तो यहाँ तक तो हम समझ गए। अब जैसे कि हमें क्या, अगर हम देखें साइंस की अगर अपन बात करें तो हर चीज़ को हमें प्रॉपर तरीके से स्टडी करना होता है। तो हमने क्या किया, जैसा हमारा एग्जाम्पल था कि जो वाटर में हमारी पेंसिल थी उसको हमने यहाँ पर थ्योरेटिकली समझ के देखा। तो देखिए जब पेंसिल को आप इस तरह से पानी के अंदर रखते हो तो वो कैसी दिखाई देती है आपको, थोड़ी सी बेंड दिखाई देती है, ठीक है। अब कैसे पता करें कि ये किस तरफ बेंड होगी, ठीक है ना। तो भाई जब ये रेयर से, ठीक है, डेंसर मीडियम में जाती है, ठीक है, जब ये रेयर से डेंसर मीडियम में जाती है तो ये टुवर्ड्स नॉर्मल शिफ्ट होती है, टुवर्ड्स नॉर्मल बेंड होती है, है ना। और जब डेंसर से रेयर में जाएगी, कहाँ से जाएगी, टुवर्ड्स नॉर्मल। अब ये नॉर्मल क्या है अभी बताते हैं, बस ये पॉइंट आपको थोड़ा सा याद रखना है। और फिर अगर ये डेंसर से रेयर मीडियम में जा रही है तो अवे फ्रॉम नॉर्मल हो जाती है, ठीक है। सो, यहाँ देखिए कि ये है मेरी पेंसिल, ठीक है। अब आप याद करिए नॉर्मल कहाँ ड्रॉ किया था, तो आपने Refraction वाले केस में नॉर्मल, नॉर्मल ड्रॉ किया था। ये सरफेस थी, यहाँ पे इंसिडेंट रे आ रही थी, यहाँ से रिफ्लेक्टेड रे जा रही थी और बीच में क्या था आपका, नॉर्मल था, ठीक है। इसी तरीके से ये क्या है, इंसिडेंट रे है। पेंसिल को अगर अपन कंपैरिजन करके चले, ठीक है, तो ये क्या हो गया अपना आई, है ना। अब वो रिफ्रैक्ट कहाँ से होगी, तो रिफ्रैक्ट तो वो नीचे से होगी, लेकिन हमें पता है कि इंसिडेंट से हम क्या कर सकते हैं, एक सरफेस पे, अगर मान लीजिए ये आपकी ये सरफेस है, ठीक है, तो इस पे अपन एक नॉर्मल ड्रॉ करेंगे, ठीक है, इस तरह से, ठीक। तो ये कहाँ पर होगी आपके टुवर्ड्स नॉर्मल। अब इस चीज़ को देखिए और बेहतर समझने के लिए कि कैसे नॉर्मल की तरफ जा रही है, बेंड हो रही है, हम क्या करते हैं, हम एक और एग्जाम्पल लेते हैं जिसको हम प्रैक्टिकली कर सकते हैं। देखिए क्योंकि पेंसिल को हम इस तरह से डिज़ाइन नहीं कर सकते हैं, ठीक, इसको सिर्फ समझा जा सकता है कि देखिए पेंसिल जो है वो आपको बेंड दिखाई दे रही है, कैसे दिखाई दे रही है। तो चलिए इसको अपन एक और एग्जाम्पल से समझते हैं। तो हमने देखिए क्या किया, हमने एक ग्लास का स्लैब लिया और जब अपन उस पर लाइट रे इंसिडेंट की तो क्या हुआ कि ग्लास के ऊपर से अभी अगर आप देखोगे तो वो आपको बैंड दिखाई देगी और यहाँ से आपको उसका रास्ता अलग दिखेगा। एक्चुअल में होना क्या चाहिए था कि अगर लाइट रे यहाँ से आ रही है तो वो इस तरह से सीधी सीधी जानी चाहिए थी, लेकिन हुआ क्या कि वो बैंड हो गई और बैंड होने के बाद बाहर कहाँ से निकल रही है, अलग ही डायरेक्शन हो गई है उसकी। तो इस चीज़ को थ्योरेटिकली करने के लिए हमने क्या किया, इस ग्लास स्लैब के चारों तरफ हमने मार्किंग कर दी, ठीक है, ए बी सी डी, ठीक है। अब एक लाइन ड्रॉ करी और लाइन ड्रॉ करें या फिर अगर आपके पास लेज़र लाइट है तो आप उसकी मदद से भी कर सकते हो। जहाँ से भी लेज़र लाइट को आप इंसिडेंट कर रहे हो उस पर दो पॉइंट पर इस तरह से पिन मार्क कर दीजिए, ठीक है, एक यहाँ और एक यहाँ। अब आपको क्या करना है कि जो ग्लास स्लैब है आपका उसके बिल्कुल बीच में से आप देखोगे, ठीक है, तो आपको ये एक सीधी लाइन दिखेगी, ठीक है, और वो आपको इधर आती हुई दिखाई देगी।
ठीक है, तो जहाँ पर भी आपको लाइन दिख रही है तो आप क्या कर दीजिए, उस सीधी लाइन पर दो और मार्क कर दीजिए पिन, ठीक। लेकिन जैसे ही आप उठेंगे और अगर इसको हटाएँगे और लाइन ड्रॉ करेंगे तो आप देखोगे कि इन दोनों को मिलाने पर, ठीक है, कैसी रे ऑफ लाइट बन रही है, कुछ ऐसी, ठीक है, मतलब बैंड आपको दिखाई देगी। तो इससे क्या प्रूफ होता है कि जब भी आपकी जो लाइट रे है वो एक रेयर मीडियम से डेंसर मीडियम की तरफ जाती है तो डेंसर मीडियम में वो क्या हो जाती है, बैंड हो जाती है, ठीक है। और फिर डेंसर से रेयर में जाएगी तो फिर अगेन बैंड, बैंड हो जाएगी। तो इसके कारण क्या होता है, हमारी जो लाइट रे हमें स्ट्रेट नज़र आनी चाहिए थी वो थोड़ी सी बैंड हो जाती है, ठीक है। अब हमने क्या किया कि जो इंसिडेंट रे है, ठीक है, इंसिडेंट रे क्या है आपकी ई एफ, ठीक है, इस पर हमने या इसको ई ओ मान ले, इस पर हमने एक नॉर्मल ड्रॉ किया, ठीक है। तो अकॉर्डिंग टू लॉ, ठीक है, ये या फिर अकॉर्डिंग टू दिस प्रैक्टिकल हमने ये पाया कि जो लाइट रे है, ठीक है, इंसिडेंट रे जब आपके एक मीडियम से डेंसर में, रेयर मीडियम से डेंसर मीडियम में जाती है तो क्या होती है, ये टुवर्ड्स नॉर्मल। अब नॉर्मल कहाँ है, ये देखिए ये, और ये बैंड कहाँ हो रही है, जाना चाहिए था उसको सीधा, लेकिन कहाँ बैंड हो गई, यहाँ बैंड हो जाती है, ठीक है, तो टुवर्ड्स नॉर्मल बैंड हो जाती है, ठीक। और फिर हमने क्या किया कि यहाँ से बाहर निकलनी थी, हमने यहाँ पर भी क्या किया, एक नॉर्मल ड्रॉ किया, ठीक है। तो फिर आप देखिए कि ये किस तरफ जा रही है लाइट रे, आपके अवे फ्रॉम, ठीक है। तो जब रेयर से डेंसर में जाएगी तो टुवर्ड्स नॉर्मल ये बेंड होती है, और जब डेंसर से रेयर में जाती है तो अवे फ्रॉम नॉर्मल। ये देखो, ये आपका नॉर्मल था, लेकिन लाइट रे कहाँ हो गई है, इधर चली गई है, इससे दूर भागने लग जाती है। समझ में आई बात? तो इस तरह से हमने इसको डिज़ाइन करके देखा तो हमें ये पता चला जो लाइट रे है ये बेंड होती है, जिसको एक्चुअल में सीधा जाना चाहिए था बट वो इस तरह से जा रही है। अब according to law of refraction अगर हम इंसिडेंस एंगल और हमारा जो एमरजेंस एंगल है, ठीक है, अब एमरजेंस एंगल क्या होता है, तो ये जो रे जब आपकी बैंड होने के बाद एक मीडियम से दूसरे मीडियम में अगेन पास होती है तो ये जो रे ऑफ लाइट आपको दिख रही है इसको हम कहते हैं इमरजेंट रे। और ये एंगल जो बनाती है, जैसे एंगल बना रही है are to, तो इनके बीच में एक रिलेशन होता है, that is sine of incidence angle upon sine of angle of emergence is equals to constant, वो कांस्टेंट के बराबर होता है, ठीक है। तो यहाँ से हमने क्या समझा, ग्लास स्लैब के एप्लीकेशन से हमने ये समझा कि ये जो हमारी लाइट रे है जब किसी एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाती है, M1 से M2 में जाती है, तो क्या होती है, तो ये हो जाती है बैंड। अब ये बैंड कैसी होती है, तो बैंड ऐसे होती है कि अगर ये रेयर से डेंसर में जा रही है, ठीक है, और मैं इंसिडेंट रे पर एक नॉर्मल ड्रॉ करूं, ठीक है, इंसिडेंट रे पर एक नॉर्मल ड्रॉ करूं, तो ये किस तरफ बैंड होगी, तो ये हमारे नॉर्मल की तरफ बैंड होगी, ठीक है। अगर ये डेंसर मीडियम से रेयर मीडियम, ठीक है, तो यहाँ पे मैं लिख देती हूँ टुवर्ड्स नॉर्मल, ठीक है, और इसके बाद अगर डेंसर से रेयर में जा रही है, डेंसर मीडियम से रेयर मीडियम में जा रही है, तो फिर क्या होगा, तो फिर ये मान लीजिए कि हमारी यहाँ से लाइट रे बाहर जा रही है और मैंने एक लाइन ड्रॉ करी, ठीक है, यहाँ से ये बाहर आई, ठीक, और यहाँ पे अगर अपन नॉर्मल एंगल को ड्रॉ करेंगे, ठीक है, तो ये किस साइड होगी, इधर आएगी या इधर जाएगी, तो ये इस तरफ चली जाएगी। ये देखिए ये इस तरफ चली गई है। That means कि जब डेंसर से रेयर में आपकी लाइट रे जाती है तो वो अवे फ्रॉम कहाँ जाती है, अवे फ्रॉम नॉर्मल शिफ्ट हो जाती है। ओके, तो इस तरह से हमें बेंडिंग ऑफ लाइट का फिनोमिना क्लियर हो जाता है, ठीक है। चलिए, तो इससे हमने दो लॉ निकाले इस पर्टिकुलर एक्सप्रेशन से, दैट पहला law, the ratio of sine of the angle of incidence to the sine of the angle of refraction for a particular pair of media is constant. मतलब कि अगर मैं angle of incidence upon angle of refraction करूंगी तो वो क्या आएगा, कांस्टेंट आएगा। Thus if the angle of incidence is I and refraction is R, then sine I upon sine R equals to constant. ठीक है, ये जो कांस्टेंट है उसे अपन म्यू से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है, इसे हम म्यू से रिप्रेजेंट करते हैं। और ये क्या होता है, स्नेल्स लॉ, बिकॉज ये स्नेल ने दिया था इसलिए इनको हम स्नेल्स लॉ भी कहते हैं, ठीक है। तो लॉ ऑफ Refraction का पहला लॉ क्या है, sine I upon sine R equals to constant equals to mu, ठीक है। Second, the incident ray, the refracted ray and the normal at the point of incidence point all lie in a same plane, ठीक है, ये सभी इंसिडेंस पॉइंट पर सारे के सारे एक ही प्लेन पर लाई करते हैं। क्लियर है? That means incident ray, refracted ray और normal at the point of incidence, ठीक है, सभी कैसे होंगे, एक ही क्या होंगे, प्लेन पर लाई करेंगे। क्लियर है? चलिए, तो यहाँ से हमें क्या समझ में आया, यहाँ से हमें Refraction का कॉन्सेप्ट समझ में आया, ठीक है, कि जब भी कोई इंसिडेंट रे एक मीडियम जैसे एयर से ग्लास में एंटर हो रही है तो वो बेंड हो जाती है, ठीक है। अब रेयर से डेंसर में जाएगी तो कहाँ हो रही है, टुवर्ड्स आपके नॉर्मल होती है। इस हिसाब से अपन इसको अब इजीली ड्रॉ कर सकते हैं और ये जो अपन ने प्रैक्टिकल है ये आप एक बार परफॉर्म करके भी देख सकते हो, क्लियर है? अब यहाँ से हमने समझ लिया कि भाई जो लाइट रे है वो बेंड हो जा रही है, लेकिन अब ये कितना बेंड हो रही है, किस एक्सटेंट पे बेंड हो रही है, तो इसके लिए आ जाता है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का कॉन्सेप्ट। अब रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या है? तो रिफ्रैक्टिव, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स एक डायमेंशनलेस क्वांटिटी है, मतलब कि एक ये वैल्यू है जो कि ये बताती है कि जब भी आपकी लाइट रे वैक्यूम से किसी और मीडियम में जाती है तो वो कितने नंबर ऑफ टाइम्स लोअर हो जाती है। ठीक है, उसका जो नंबर ऑफ टाइम्स है, ठीक, उसकी वैल्यू देता है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। ठीक, so the refractive index is dimensionless, it is a number that indicates the number of times lower than a light wave would be in the material that is in vacuum. Vacuum के कंपैरिजन में जब ये किसी भी दूसरे मीडियम में जाएगी तो कितना स्लोअर हो जाएगी, इस कितना मतलब एट व्हाट एक्सटेंट, ठीक है, कितना ये स्लोअर हो रही है, या फिर अपन इसको ये भी कह सकते हैं कि स्लोअर होगी तो ऑब्वियस सी बात है बेंड हो जाएगी। ठीक है, तो कितने एक्सटेंट पर ये बेंड होगी, कितने नंबर ऑफ टाइम्स ये स्लोअर हो जाएगी, इसकी वेलोसिटी, इसको जानने के लिए रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हम यूज करते हैं। अब इसकी वैल्यू कैसे फाइंड आउट करेंगे? अब हमने एक रे ऑफ लाइट कंसिडर करी, मान लीजिए जो कि एक मीडियम से दूसरे मीडियम की तरफ जा रही है, यह है मीडियम वन और यह है मीडियम टू। यहाँ पर ये जो रे है उसकी वेलोसिटी थी मान लीजिए v1 और दूसरे में है v2। क्लियर है? अब रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के according the refractive index of medium two with respect to medium one. अब देखिए अगर हम रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की बात करें तो वो हर मीडियम में हम निकाल सकते हैं। जैसे कि अगर अपने को रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकालना है मीडियम टू का, बट आ, किसके रिस्पेक्ट में, मीडियम वन के रिस्पेक्ट में, तो वो कैसे मिलेगा? The ratio of the speed of the light in medium one to the ratio of the speed of the light in the medium two. अगर मीडियम टू का निकालना है तो आप क्या करोगे, मीडियम वन अपॉन मीडियम टू करेंगे, and it is usually represented by symbol N two one, क्योंकि हाँ एन टू वन, तो यहाँ पे जिसका भी नंबर पहले लिखा होता है इसका मतलब आप क्या कर रहे हो, आप उस पर्टिकुलर मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकाल रहे हो, मतलब ये पता कर रहे हो कि मीडियम टू में जब लाइट रे आ रही है तो वो कितनी स्लो हो रही है। ठीक है, so this can be expressed in the equation form as like this. किस तरह से रिप्रेजेंट हो सकती है, क्योंकि अगर मुझे मीडियम टू का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकालना है तो कैसे निकालेंगे, N two one equals to speed of the light in medium one upon speed of the light in medium two, या फिर V one upon V two, क्योंकि we one है speed of the light in medium one and V two medium two की स्पीड है। क्लियर है? तो एन टू वन अगर लिखा है दैट मीन्स कि किसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है, कहाँ आपने पता किया है स्पीड ऑफ वेलोसिटी को आपकी लाइट की, आपने पता किया है उसे मीडियम टू के रिस्पेक्ट में के लिए विद रिस्पेक्ट टू वन।
ठीक है, अब आता है by the same argument the refractive index of medium one with respect to medium two. Medium one का निकालने के लिए मीडियम टू के रिस्पेक्ट में, किसके रिस्पेक्ट में, मीडियम टू के कंपैरिजन में मीडियम वन में क्या रेशियो आ रहा है, ये देखने के लिए आप क्या करोगे, तो वैल्यू क्या हो जाएगी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की, N one two equals to speed of the light in medium two divided by speed of the light in medium one, that is V two upon V one. ठीक है, इससे आपको क्या पता चल जाएगा, इससे हमें पता चल जाएगा refractive index. So if medium one is vacuum और air, then the refractive index of medium two is considered with respect to vacuum, है ना। अगर मान लीजिए कि एक वैक्यूम है और दूसरा मीडियम कुछ और है, तो क्या करेंगे, this is called the absolute refractive index of the medium. तो उसको आप क्या कहोगे, एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव। क्या बोल रहे हैं कि अगर मीडियम वन वैक्यूम है then the refractive index of medium two, ठीक है, अगर वैक्यूम है और दूसरा मीडियम मान लीजिए आपका एयर है, तो उसके रिफ्रैक्टिव इंडेक्स को क्या बोलोगे आप, absolutely absolute refractive index. It is simply represented as N two, और उसको आप सिंपल कैसे रिप्रेजेंट करोगे, एन टू से। If c is the speed of the light in air and v is the speed of the light in medium, then the refractive index of the medium is N M and it is given by speed of the light in air by speed of the light in medium equals to, uh, speed in the light in the, uh, medium c by v. Air और वैक्यूम होना चाहिए, ठीक है, ये क्या हो जाएगा आपका वैक्यूम, ठीक है। चलिए हो जाती है कभी कभी प्रिंटिंग मिस्टेक का, तो अब ये वैक्यूम है, है ना। तो अगर वैक्यूम और किसी और मीडियम के रिस्पेक्ट में आप स्पीड निकाल रहे हो तो उसे कैसे लिखोगे, एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, क्योंकि वैक्यूम वन अगर आप मीडियम वन आपका वैक्यूम है तो उस केस में हम उसे क्या लिखते हैं, एन एम लिखते हैं। और दूसरा ऑब्वियस सी बात है, अगर वैक्यूम है एक तो दूसरा आपका एयर ही होगा, तो एयर और, um, वैक्यूम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकालोगे तो वो क्या हो जाएगा, speed of the light in air divide by speed of the light in vacuum, and that is C by V. ठीक है, तो यहाँ से हमने क्या समझा भाई, यहाँ से हमने रिफ्रैक्टिव इंडेक्स को समझा। तो Refraction क्या होता है, the bending of light ray is known as the refraction. जब भी कोई लाइट रे मीडियम वन से मीडियम टू में जाती है तो वो बेंड हो जाती है, इसको Refraction कहते हैं लाइट का। और सेकेंड चीज अगर बोले रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, तो कितना बेंड हो रही है, एट व्हाट एक्सटेंट, कितने एक्सटेंट पर ये बेंड हो रही है, ठीक है, कितने नंबर ऑफ टाइम्स ये, क्योंकि बेंड कब होती है, जब लाइट की स्पीड जो है ना वो कम या ज़्यादा हो जाए, ठीक है। तो अगर लाइट की स्पीड कित-, आ, मीडियम वन से मीडियम टू में जाएगी तो स्लो हो जाएगी, तो कितने नंबर ऑफ टाइम्स ये स्लोअर हो रही है, इस चीज़ को निकालने के लिए हम रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का यूज़ करते हैं। तो अगर मीडियम टू का मुझे निकालना है तो हम क्या करेंगे, N two one equals to medium one की वेलोसिटी डिवाइडेड बाय लाइट की वेलोसिटी मीडियम टू में। क्लियर है? तो यहाँ से हमें ये पता चलेगा कि कितने एक्सटेंट पर आपकी जो लाइट रे है वो बेंड हो रही है।
अब ये जो एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है जो कि हमने एयर और वैक्यूम के बीच में निकाला है, उसको अपन सिंपली रिफ्रैक्टिव इंडेक्स भी कह सकते हैं, ठीक है। So refractive index of water, ठीक है, वो कितना होता है? 1.33। तो ये हमने मेजर करके देखा। So this means that the ratio of the speed of the light in air and the speed of the light in water is equals to 1.33, ठीक है। अब अगर वाटर की बात करें, अगर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो है वाटर का आ रहा है कितना? 1.33, तो इसको अपन दूसरा वे में भी कह सकते हैं। इसका मतलब कि जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है किसका, पानी का, वो किसके रेशियो से निकाला है आपने? एयर के, क्योंकि ऑब्वियसली बात है पानी में अगर कोई चीज़ जा रही है तो एयर से ही जा रही होगी, है ना। तो the, this means that the ratio of the speed of the light in air and the speed of the light in water वो क्या होता है, इज इक्वल्स टू 1.33। अगर दोनों का रेशियो निकालें तो उनकी स्पीड में क्या रेशियो आएगा, 1.33। अब ऐसे ही हम अलग-अलग चीज़ों के का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकाल सकते हैं, जैसे कि ग्लास का, ग्लास का कितना है 1.52, ठीक है ना। तो ये भी अपन ने क्या किया, एयर और ग्लास के बीच में निकाल लिया, ठीक है। सो यहाँ पर एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स लिखे हुए हैं कुछ आपके मीडियम्स के, ठीक है। सो जैसे कि एयर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है वन पॉइंट जीरो ट्रिपल जीरो थ्री, ठीक है, और आइस का, वाटर का, अल्कोहल का, केरोसिन का, यूज्ड कॉर्ड्स का, आपका, ये जो टर्नाइक ऑयल होता है, बेंजीन होता है, क्राउन ग्लास होता है, इन सब का आपने अलग-अलग क्या किया है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकाला हुआ है और इसका मीडियम क्या था ये यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है। जैसे मीडियम मतलब कि ये मटेरियल मीडियम यहाँ पर लिखे हो, यहाँ पर भी रॉक सॉल्ट के साथ, कार्बन के साथ, रूबी के साथ, डायमंड्स के साथ, सबका हमने क्या किया, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकाला। मतलब कि एयर एक मीडियम है और दूसरा मीडियम क्या है, ये सारे, और उनके बीच में वेलोसिटी में जो रेशियो, उनका जो वेलोसिटी का रेशियो आ रहा है वो कुछ इस तरह से आ रहा है, ठीक है। चलिए, तो यहाँ से हम क्या समझ गए, यहाँ से हमने रिफ्रैक्टिव इंडेक्स को समझ लिया और ये देख लिया कि जब अलग-अलग मटेरियल मीडियम हो तो फिर क्या उनका रेशियो आता है। और यहाँ पर आपने, अ, एक मीडियम क्या लिया हुआ है, एयर लिया हुआ है। अब जो Refraction का कॉन्सेप्ट हमने समझा, ये Refraction का कॉन्सेप्ट यूज़ कहाँ होता है, लेंसेज में। क्योंकि लेंस क्या है, लेंस एक तरीके का ऐसा मटेरियल है, या फिर हम कहें कि लेंस ऐसे पीस से बना हुआ है जो ट्रांसपेरेंट होता है, जिसके दोनों ही तरफ हम देख सकते हैं। ये जो लेंसेज हैं ये हमें दूर का और पास का ये इफेक्ट दिखाते हैं। कहाँ दिखाते हैं, तो स्पेक्टिकल्स में। साथ ही साथ ये जो लेंसेज हैं इनका यूज़ आपने कहाँ देखा होगा, तो कभी आप वॉच मेकर के पास जाते हैं अपनी वॉचेस को रिपेयर कराने के लिए, तो उसके छोटे-छोटे पार्ट्स को देखने के लिए वो जिस ग्लास, जिस चीज़ का यूज़ करते हैं उस लेंस को हम क्या कहते हैं, मैग्नीफाइंग ग्लास कहते हैं, वो होता है लेंस। क्लियर है? तो बेसिकली लेंस क्या है, तो lens is a piece of any transparent material bound by two curved surface और by one curved and one plane surface.
लेंस क्या है? तो ट्रांसपेरेंट मटेरियल है। मतलब ट्रांसपेरेंट का मतलब क्या होता है कि जिसके आर पार दूसरे साइड, दूसरा साइड क्या है ये आप देख पाओ उसके थ्रू, उसे हम लेंस कहते हैं, उसे हम ट्रांसपेरेंट मटेरियल कहते हैं। क्लियर है? अब लेंस क्या है? तो जिसका एक साइड जो है वो कर्व्ड हो और दूसरा साइड भी कर्व्ड हो, या फिर एक साइड आपका कर्व्ड है और दूसरा साइड फ्लैट है। ये डिपेंड करता है अलग-अलग टाइप ऑफ लेंस पर। क्लियर है? ब्रॉडली हम लेंस को दो पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, दो टाइप के हम लेंस पढ़ते हैं। एक होता है कॉनकेव लेंस, एक होता है कॉन्वेक्स लेंस। ठीक है, कॉन्वेक्स लेंस किसे कहते हैं? जिसकी दोनों साइड की जो सरफेसेस होती हैं ये उभरी हुई या ब्लजिंग होती है, ब्लजिंग। ठीक है, इसे क्या कहते हैं? ब्लजिंग। ओके, और आपका कॉनकेव लेंस क्या होता है? जिसकी जो दोनों सरफेसेस होती हैं वो केव की तरह होती है, इस तरह से गहरी होती है। ठीक है, तो ये क्या है आपका कॉन्वेक्स लेंस और ये है कॉनकेव लेंस। इनमें दोनों ही साइड की सरफेसेस कैसी है? आपकी उभरी हुई। अब ये जो कॉनकेव और कॉन्वेक्स लेंस है ये भी अलग-अलग टाइप के होते हैं, अलग-अलग टाइप का इनका शेप होता है। जैसे अभी हमने एक देखा कि एक साइड हो सकता है स्फेरिकल हो और दूसरी साइड प्लेन हो, है ना। तो यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल्स हैं, जैसे कि कॉन्वेक्स लेंस है, बाय कॉन्वेक्स लेंस होता है, ठीक है, प्लानो कॉन्वेक्स लेंस है, पॉजिटिव माइनस लेंस है। यहाँ पर देखिए कॉनकेव लेंस में बाई कॉनकेव भी होता है, अलग-अलग टाइप के हैं। बट हमें जो फिलहाल पढ़ना है वो सिंपल हमारे जो कॉनकेव और कॉन्वेक्स लेंस है उन्हीं को हमें स्टडी करना है। क्लियर है? तो भाई जो लेंस है उसके कितने टाइप हो गए? दो टाइप हो गए। अब लेंस में जो कॉन्वेक्स लेंस है वो कन्वर्जिंग लेंस कहलाता है और जो आपका कॉनकेव लेंस है उसे हम डाइवर्जिंग लेंस कहते हैं। कन्वर्जेंट और डाइवर्जेंट, इसका मतलब क्या होता है? कन्वर्जेंट लेंस का मतलब कि जो आपकी रे है उन्हें एक पॉइंट पर लेकर के आएगा, और डाइवर्जेंट का मतलब क्या होता है, जैसा हमने मिरर में पढ़ा था कि जो कि यहाँ वहाँ अलग डायरेक्शन में आपकी जो रेज हैं उन्हें पहुंचा देता है Refraction के बाद। क्लियर है? तो ये दो तरीके के लेंसेज हमें पढ़ना है, बट लेंस को पढ़ें, इनसे रिलेटेड इमेज का फॉर्मेशन कैसे होता है इसको समझें, उससे पहले ज़रूरी है इनके टर्म्स को जानना, और उससे भी पहले ज़रूरी है कि हम पहले ये देख लें कि स्फेरिकल मिरर और स्फेरिकल लेंस में क्या डिफरेंस है। क्यों? क्योंकि देखिए जो टर्म्स हमने मिरर में पढ़ी थी वही लगभग सेम टर्म्स जो है वो लेंस में पढ़ेंगे। ऐसा क्यों? अब मिरर का फॉर्मेशन जब हमने आपको बताया था तो हमने आपको बताया कि मिरर को हमने एक स्फीयर लिया, उसको बीच में से कट किया। जब आप इसके इस पार्ट को कलर कर देते हो, पेंट पॉलिश कर देते हो, तो ये बन जाता है कॉन्केव मिरर, और जब ये वाले पोर्शन को आप कलर कर देते हो तो ये बन जाता है आपका कॉन्वेक्स मिरर। अब इसका होता है सेंटर, फोकस, ठीक है, इन सारी चीज़ों से हमने क्या करे थे, कुछ टर्म्स देखे थे, और इन्हीं टर्म्स की हेल्प से हमने अलग-अलग जगह ऑब्जेक्ट को रख करके ये चेक किया था कि मिरर में उसकी इमेज कहाँ बन रही है। तो इसीलिए क्योंकि मिरर और लेंस में कुछ सिमिलैरिटीज है और कुछ डिफरेंस है। सिमिलैरिटीज तो नहीं, बस उनके कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड कुछ सिमिलैरिटीज होंगी, लेकिन उनमें क्या डिफरेंस है चलिए ये अपन एक फटाफट से देख लेते हैं। अब spherical mirror, the image is formed by the reflection of light. Mirror में जितनी भी इमेज फॉर्म होती है वो किसकी वजह से होती है? Reflection के कारण। लेंसेज में जितनी भी इमेज फॉर्म होंगी वो किसके कारण से होगी? Refraction के कारण। हमने Reflection का कॉन्सेप्ट भी समझा हुआ है और Refraction का भी। तो Reflection के कॉन्सेप्ट की वजह से जो इमेज फॉर्मेशन वो होता है वो मिरर पर होता है और Refraction के कारण लेंसेज पर होता है। क्लियर है? मतलब कि लाइट की दो प्रॉपर्टी है, या Reflection करती है या Refraction करती है, वो डिपेंड करता है कि कैसी सरफेस पर जा रही है। क्लियर है? अब spherical mirror has only one focus. Spherical mirror में एक ही फोकस होता है। ऐसा क्यों? क्योंकि वहां पे एक ही स्फीयर से हम उसे बना लेते हैं तो फोकस भी आपको एक ही मिलेगा। मतलब कि सेंटर और पोल के बीच का जो आपका पॉइंट है वो होता है फोकस, जिससे कि आपकी सारी जो रिफ्लेक्टेड लाइट्स हैं वो होकर के जाती हैं, उसे आप फोकस कहते हैं। ठीक है, मतलब जो भी प्रिंसिपल एक्सिस से पैरेलल है वो किससे होकर के जाती थी? फोकस से, और उस पॉइंट को आप फोकस कहते हो। तो इसमें सिर्फ एक फोकस होता है। स्फेरिकल लेंस में टू फोकस होते हैं। ठीक है, इट हैज टू फोकी। क्यों? क्योंकि इसमें दो सेंटर होंगे। दो सेंटर क्यों होंगे? अभी हम बताते हैं कि दो सेंटर किस हिसाब से होते हैं, क्योंकि हम देखिए आपको एक जैसी दोनों साइड पे क्या चाहिए, सरफेसेस चाहिए है, दोनों ही कर्व्ड। अब एक स्फीयर को अगर मैं काट कट करूंगी लेंस बनाने के लिए, ठीक है, ग्लास के स्फीयर को, तो क्या होगा कि मुझे एक साइड तो मिल जाएगा, है ना, लेकिन अगर मुझे दूसरा साइड भी सेम चाहिए तो फिर मुझे दूसरा स्फीयर का यूज करना पड़ेगा। मतलब अगर मुझे ये साइड मिल गया, ठीक है, तो मुझे दूसरे साइड के लिए क्या करना पड़ेगा, दूसरे स्फीयर को इस तरह से यूज करना पड़ेगा। मतलब कि ये कुछ इस तरह से होती हैं, है ना। अब लेंस कैसे बनेगा, एक सेकेंड, लेंस आपका कुछ इस तरह से, मतलब मैंने आपको ये एक स्फीयर ले लिया, एक ये ले लिया, ठीक है, और मुझे मेरा लेंस क्या है, ये ये पोर्शन जो है ये लेंस है, ठीक है, और ये होता है इसका सेंटर। तो इस हिसाब से दो स्फीयर का क्योंकि यूज कर रहे हैं तो दो सेंटर हो जाएंगे, एक ये और एक ये, ठीक है। तो फोकस भी कितने हो जाएंगे इसके, दो। अब the centre of the spherical mirror is terms termed as its pole. Spherical mirror का जो सेंटर होता है उसको अपन उसका पोल कहते हैं, मतलब मिड पॉइंट की बात कर रहे हैं ये, ठीक है। तो ये जो मिड पॉइंट होता है उसको आप क्या कहते हो, इसका पोल कहते हो। The centre of the spherical mirror, spherical lens is termed as the optical centre. और इसके सेंटर को आप क्या कहते हो, देखो मिरर का सेंटर कहाँ होता है, ये होता है, ठीक है। अब मान लीजिए कि ये मिरर है आपका कॉन्वेक्स मिरर, ठीक है, तो इसका सेंटर ये होगा। कॉन्केव का अगर सेंटर देखा जाए तो वो क्या होगा, ये वाला, ठीक है। लेकिन अगर लेंस की बात करें तो लेंस कैसा होता है, ऐसा होता है, ठीक है। इसका सेंटर कहाँ होगा, यहाँ, और इसे क्या कहा जाता है, ऑप्टिकल सेंटर। इसके सेंटर को पोल कहते हैं, यही डिफरेंस है, है ना। और इसके सेंटर को हम क्या कहते हैं, ऑप्टिकल सेंटर कहते हैं।
ये दोनों पॉइंट आपको याद रखना है, ठीक है। अब ये चीजें होती क्या हैं, तो एक बार हम फटाफट से एक ओवरव्यू देख लेते हैं इन चीजों का भी। अब देखिए, सबसे पहला ऑप्टिकल सेंटर। ऑप्टिकल सेंटर को हम ओ से रिप्रेजेंट करते हैं। हम इसे कह सकते हैं it is the mid point of the lens. Lens का जो मिड पॉइंट होता है <clears throat> उसे हम ऑप्टिकल सेंटर कहते हैं। O is a point for a given lens through which any ray passes undeviated, ठीक है। या एक ऐसा पॉइंट जिससे कोई भी रे जाएगी तो बिना डेविएट हुए, डेविएट का मतलब क्या होता है, अपने रास्ते से भटकना, ठीक है। अनडेविएटेड मतलब भटकेगी नहीं, जैसी आ रही है वैसी की वैसी रे पास हो रही है, ठीक है। तो दोनों ही मिरर को आप, दोनों ही लेंस को आप देख सकते हैं कि दोनों में ही क्या है, रे अगर एक पॉइंट से जा रही तो दूसरे से भी वैसे ही निकल रही। तो ऑप्टिकल सेंटर या फिर ऑप्टिकल, अ, सेंटर की अगर हम बात करें तो वो पॉइंट जो कि मिड पॉइंट होता है एक तो आपके लेंस का, और दूसरी चीज कि उसमें क्या होती है, अगर कोई लेंस से रे पास हो रही है तो उसी पॉइंट से जाएगी और अनडेविएटेड जाएगी, ये कह सकते हैं। देन होता है प्रिंसिपल एक्सिस। तो प्रिंसिपल एक्सिस क्या होती है? प्रिंसिपल एक्सिस वो होती है जो कि दोनों ही आपके सरफेस के सेंटर्स को ज्वाइन करती है, ठीक है। अब इस पॉइंट को जरा समझिए। अब मैंने लेंस ड्रॉ किया तो मैंने एक स्फीयर यहाँ पे ड्रॉ कर दिया, एक स्फीयर यहाँ ड्रॉ कर दिया, तो जिससे मैं, मुझे कॉन्वेक्स मिल रहा है, ये देखिए, ठीक है। अब इसका सेंटर है सी वन और इसका सेंटर है सी टू। अब इसको जो लाइन ड्रॉ करती है, इन दोनों ही सेंटर को जो लाइन मिलाती है, जो कि हमारे ऑप्टिकल सेंटर से होकर के पास होती है, जाती है, उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम कहते हैं प्रिंसिपल एक्सिस। वहां पर भी यही होता था, सेंटर और पोल को मिलाने वाली जो लाइन होती थी प्रिंसिपल, उसे अपन इमेजिनरी लाइन, उसे हम प्रिंसिपल एक्सिस कहते हैं। तो यहाँ पर भी ये जो इमेजिनरी लाइन जो कि सी वन और सी टू से पास होती है उसे हम प्रिंसिपल एक्सिस कहते हैं। C one C two is a line passing through the optical centre and perpendicular to the lens, ठीक है। ये क्या करती है, ये आपके लेंस से परपेंडिकुलर है और आपके सी वन और सी टू से होकर के पास होती है, ठीक है। इसे अपन सी वन सी टू भी कहते हैं, ठीक है। क्या कह सकते हैं हम इस लाइन को, C one C two, clear. Then होता है प्रिंसिपल फोकस, ठीक है। अब फोकस कहाँ होता था मिरर के केस में, याद करिए, आपके सेंटर और पोल के बीच में। पोल क्या था, आपके मिरर का मिड पॉइंट, सेंटर और पोल के बीच का जो मिड पॉइंट होता था, ठीक है, half the centre of curvature जो था उसे हम फोकस कहते थे। यहाँ पे फोकस क्या है, तो सेम वही चीज है कि जो सेंटर और आपके मिड पॉइंट के बीच में हो। A lens has two surfaces, ठीक है, and has two focal points. अब क्योंकि भाई जितनी सरफेस उतने फोकल पॉइंट हो जाएंगे, तो यहाँ पे लेंस के कितने सरफेस होते हैं, दो सरफेस होते हैं, तो फोकल पॉइंट भी कितने हो जाएंगे, दो फोकल पॉइंट हो जाएंगे। The first focal point is an object point on the principal axis for which image is formed at infinity.
एक फोकल पॉइंट कहाँ होगा जहाँ पर आपका ऑब्जेक्ट रहेगा, एक फोकल पॉइंट कहाँ होगा जहाँ पर उसका इमेज जहाँ पर भी इनफाइनाइट में बन रही होगी। क्लियर हो गया। अब फोकस पॉइंट कहाँ होता है, तो फोकल पॉइंट जो है अभी आपको आगे एक इमेज में आपको मैं और शो करूँगी, जो कि आपके सेंटर और इस, इस मिड पॉइंट के बीच में है। ये देखिए, ये एक फोकस और ये एक फोकस, ठीक है। एक पर ऑब्जेक्ट प्लेस होगा और एक पे आपको इसका इमेज फॉर्मेशन होगा। क्लियर है। चलिए, तो यहाँ पे दो फोकस होते हैं, प्रिंसिपल फोकस। अब फोकल लेंथ, यहाँ पर एक बात क्या आ जाती है फोकल लेंथ की। तो F is defined as the distance between the optical centre of a lens, किसके बीच में? Defined as the distance between optical center of a lens and a point where the parallel beam of light converges or appear to converge. ठीक है, फोकल लेंथ क्या होगी? फोकल लेंथ आपकी अगर अपन कॉन्वेक्स की बात करें, कॉन्वेक्स लेंस की बात करें, तो जो मिड पॉइंट है, ठीक है, और आपका जो फोकस है, है ना, उसके डिस्टेंस को हम क्या कहते हैं, फोकल लेंथ कहते हैं। या फिर अपन इसे दूसरे शब्दों में इस तरह से समझ सकते हैं कि मिड पॉइंट और उस पॉइंट के बीच की लेंथ जिससे कि आपकी सारी लाइट रे आकर के क्या होती है, कन्वर्ज होती हैं, उस पॉइंट को हम क्या कहते हैं, कन्वर्ज मतलब एक जगह आकर के मिलती है उस पॉइंट पर, उस पॉइंट के डिस्टेंस को फोकल लेंथ कहा जाता है। अब अपर्चर, अपर्चर क्या होता है? So in reference to a lens, aperture means the effective diameter. ठीक है, अपर्चर क्या हो जाएगा, इसका ये जो डायमीटर है वो in intensity of the image formed by the lens which depends on the light passing through the lens will depends on the square of the aperture. और इसी अपर्चर का ये जो स्क्वायर होता है, ठीक है, ये जो स्क्वायर होता है उसी पर इमेज का फॉर्मेशन डिसाइडेड होता है, डिपेंड करता है। ठीक है, पहली चीज अपर्चर क्या है, तो जो डायमीटर है लेंस का वही यहाँ पर अपर्चर है। सेकेंड चीज, इमेज कैसी बन रही है वो किस पर डिपेंड करेगा, तो यहाँ पे ध्यान से देखिए, which depends on the light passing through the lens will depend on the square of the aperture. ठीक है, कैसा अपर्चर है और लाइट की इंटेंसिटी क्या है उसके हिसाब से इमेज जो है वो बनती है, मतलब अपर्चर का यहाँ बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। क्लियर है। अब आपने देखा होगा कि कुछ ऐसे लेंसेज होते हैं जिनका जो मिडल पोर्शन होता है वो थिक होता है और जो आउटर पोर्शन है मतलब जो एजेस के पास है वो थिन होता है। ठीक है, उन्हें कहते हैं अपन कॉन्वेक्स लेंसेज। और कई ऐसे होते होंगे कि जिनका जो मिडल पोर्शन है वो थिनर होता है एज कंपेयर टू एजेस, तो वो कौन से होते हैं, वो होते हैं कॉन्केव लेंसेज। क्लियर हो गया? तो क्लियर याद रखिएगा, कॉन्वेक्स लेंसेज का मिडल पोर्शन थिकर होता है as compare to edges and आपके जो कॉन के, अ, केव लेंसेज होते हैं वो बीच से थिन और आउट एजेस से थोड़े से थिक होते हैं। क्लियर है? तो ये तो कुछ टर्म्स थी रिलेटेड टू कॉनकेव and convex lens, ठीक है, जिनके बारे में हमें पता होना चाहिए, तब जाकर के जब आप इमेज फॉर्मेशन समझोगे तो आपको चीज़ क्लियर होगी। तो हमने किन किन चीज़ों के बारे में पढ़ा, हमने ऑप्टिकल सेंटर को समझा, हमने फोकस को समझा और हमने सेंटर ऑफ कर्वेचर को समझा, प्रिंसिपल एक्सिस क्या होती है, फोकल लेंथ क्या होती है और अपर्चर, ठीक है। अब आ जाते हैं हम image formation in lenses using ray diagram. अब रे डायग्राम क्या होते हैं, मतलब कि जो लाइट रे होती है उनके, अ, <clears throat> रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन से इमेजेस को बनाना, है ना। ये हमने रे डायग्राम मिरर में भी समझा था। ये रे डायग्राम हमें किसमें यूज करना है, रे डायग्राम का यूज करेंगे हम इमेज फॉर्मेशन बाय लेंसेज में। तो पहले जैसे हमने मिरर में रूल्स समझे थे, वैसे ही रूल्स हमें लेंसेज के केस में भी समझना है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमें ना रूल्स पता करने पड़ेंगे कि क्या-क्या रूल्स हैं। जैसे हमने मिरर के केस में रूल्स समझे थे, वैसे यहाँ पर भी सिर्फ चार रूल्स हैं जिनके साथ हम इमेज का फॉर्मेशन इजीली कर सकते हैं। तो सबसे पहले क्या है, जब भी कोई ray of light parallel to principal axis हो, ठीक है, अब लेंस का केस है तो इसमें दो फोकस होते हैं, आपको पता ही है, और ये क्या है, हमारी प्रिंसिपल एक्सिस है। तो जब भी रे ऑफ लाइट जो कि रिफ्रैक्ट हो रही है वो क्या होगी, रिफ्रैक्ट होगी, वो अगर प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलली लेंस पर जाती है, ठीक है, तो क्या होगा, तो ये फोकस से होकर के पास होगी। कैसे रिफ्रैक्ट होगी, फोकस से होती हुई, ठीक है। ये किसका केस है, ये कॉन्केव का केस है, क्लियर है। तो a ray of light from the object parallel to the principal axis after refraction from the convex lens, convex lens passes through the principal focus on the other side of the lens. Clear है? तो लेंस के दूसरे साइड पर कैसे जाएगी रिफ्रैक्शन के बाद? अब देखिए मिरर में क्या होता था, रि-, रिफ्लेक्शन हो जाता था, लेकिन यहाँ पर क्या होगा, रिफ्रैक्शन, मतलब कि जो रे है वो मीडियम, मतलब आपके मिरर से, लेंस से, सॉरी, लेंस से होते हुए दूसरे साइड भी जाएगी। तो जब रे ऑफ लाइट अगर ऑब्जेक्ट्स पर जो पड़ने वाली रे है वो पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस होती है, ठीक है, ये प्रिंसिपल एक्सिस तो अगर उसके पैरेलल है तो किससे होकर के जाएगी, फोकस से होकर के जाएगी। क्लियर है? लेकिन अगर यहाँ पर मैं कॉन्केव लेंस की बात करूँ तो कॉन्केव लेंस में क्या होता है, तो देखिए भाई कॉन्केव लेंस क्या होता है, डाइवर्जेंट लेंस होता है, डाइवर्ट कर देता है। जैसे पैरेलल रे प्रिंसिपल एक्सिस से आती हुई लेंस पर जाएगी तो रिफ्रैक्शन के बाद क्या होगी, डाइवर्ट हो जाएगी। बट क्योंकि रे पैरेलल आ रही है तो उसको कहाँ मिलना चाहिए, फोकस पे मिलना चाहिए। तो हम क्या करेंगे, इसे एक्सटेंड कर देंगे। किस साइड पर एक्सटेंड कर देंगे, जिस साइड पर ऑब्जेक्ट है। तो कहाँ पर ये आपको मिलेगी, एफ वन पर। ओके, तो इसीलिए in case of concave lens, किसके केस में, कॉन्केव लेंस के केस में, the ray appear to diverge from the principal focus located on the same side of the lens.
इसका मतलब क्या है कि वो किस पर डाइवर्ट होगी, तो ये जो रे है वो डाइवर्ट होगी। पहली चीज तो क्या लिखा हुआ है, डाइवर्ज होगी, ठीक है। The rays diverge from the principal focus located on the same side of the lens. किस पर डाइवर्ज होगी? उसी फोकस पर जो कि उसके जहां पर ऑब्जेक्ट रखा हुआ है। क्लियर हो गया? चलिए, तो दोनों केसेस समझ गए। अगर प्रिंसिपल एक्सिस से पैरेलल लाइट रे कॉन्वेक्स लेंस में जाती है तो वो F2 से होते हुए जाएगी। अगर हमने कॉन्केव लेंस लिया हुआ है तो पैरेलल आने वाली लाइट रे डाइवर्ज होगी और हम अगर उसे एक्सटेंड करेंगे तो वो F1 पर आकर के मिलेगी। ठीक है, चलिए, तो ये एक केस हो गया। अब नेक्स्ट केस, अब जो नेक्स्ट केस है उसमें क्या हो रहा है कि जब हमारी जो रे ऑफ लाइट है वो लेंस पर कैसे जा रही है, लेंस पर अगर वो फोकस से होते हुए जा रही है, ठीक है, तो Refraction के बाद क्या होगी, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल हो जाएगी। ठीक है, अपोजिट हो गया। अगर पैरेलल आ रही थी तो फोकस से जा रही है और अगर फोकस से आ रही है तो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल हो जाएगी। किस केस में? कॉन्वेक्स लेंस के केस में। कॉनकेव के केस में क्या होगा कि अगर रे ऑफ लाइट कहीं से इस पे इंसिडेंट होती है, ठीक है, इस तरह से इंसिडेंट होती है, किसी इस तरह से पैरेलल ना होकर के, ठीक है, तो क्या होगा, ये हो जाएगी, किस कैसी जाएगी, ये डाइवर्ज होके पैरेलल हो जाएगी प्रिंसिपल एक्सिस के। क्लियर है? लेकिन फिर वही बात, क्योंकि ये डाइवर्ट हो रही है, डाइवर्ज हो जा रही है, तो हम इसे क्या करेंगे, एक्सटेंड करेंगे। तो ये कहाँ से होती हुई जाएगी, F2 से होती हुई जाएगी। So a ray of light in case of convex lens, a ray of light passing through a principal focus after refraction, किससे जा रही है, प्रिंसिपल फोकस से अगर जा रही है तो after refraction from the convex lens will emerge parallel to the principal axis. तो वो कैसे दिखाई देगी आपको, parallel to the principal axis. But in case of concave lens, a ray of light appearing to meet at the principal focus of concave lens, ठीक है, क्या लिखा है, appearing to meet. Okay, appearing मतलब कि हम ऐसा मानते हैं कि वो वहां जाकर के मिलेगी, ठीक है, तो appearing to meet at the principal focus of the convex lens after refraction will emerge parallel to the principal axis. तो मतलब अगर इस तरह से कोई लाइट रे इंसिडेंट होती है तो वो पैरेलल होती है और अपीयर किस पर होगी, F2 पर। क्लियर है? ये दूसरा केस हो गया। ये बहुत हमें इंपॉर्टेंट है, याद रखना है, बिकॉज जब, जब हम इमेज का फॉर्मेशन देखते हैं तो ये सारे रूल्स हमें ध्यान में रखने होते हैं। अब एक नॉर्मल, एक बहुत इंपॉर्टेंट केस कि अगर कोई लाइट रे ऑप्टिकल सेंटर से होकर के जाती है तो वो उसी को ही फॉलो करेगी।
ठीक है, उसी सेम डायरेक्शन में जाएगी, चाहे वो केस कॉनकेव का हो चाहे वो कॉन्वेक्स का केस हो, दोनों ही केसेस में सेम ऑप्शन है। तो a ray of light passing through the optical centre of a lens will emerge without any deviation, ठीक है, इसमें कोई भी डेविएशन नहीं होगा। क्लियर है? तो जैसी जा रही है वैसी ही आगे की तरफ चली जाएगी। क्लियर? चलिए, तो ये तो हो गए हमारे केसेस। अब देखते हैं image formation by convex lens for the different position of the object. अब देखिए, इसको समझने के लिए, ठीक है, पहले हम क्या करेंगे, एक छोटा सा ना आपको ट्रिक बताएँगे जिससे आपको याद रहे कि कैसी पोजीशन पे इमेज जो है वो कहाँ पर क्रिएट होती है। ठीक है, तो चलिए इसके लिए हम क्या करें, एक छोटा सा हमने यहाँ पर कॉन, हमारा कॉन्वेक्स लेंस हमने यहाँ पर ड्रॉ कर दिया। ठीक है, अब देखिए आपको ना कुछ पोजीशंस डिसाइड करनी पड़ती हैं। ठीक, जैसे हमने मिरर के केस में पढ़ा था एट इन्फिनिटी, एट और बियॉन्ड सी, एट सी, ये हमारी अलग अलग पोजीशंस थी। वैसे ही हम चार पांच पोजीशंस इसकी भी डिसाइड कर लेते हैं कि इन इन पोजीशंस पर हमें इमेज कहाँ कहाँ मिलेगी। ठीक है, तो एक छोटी सी ट्रिक है याद रखने के लिए कि मान लीजिए कि हमारी एक इमेज है वन जो कि इनफाइनाइट पर है, एक है टू, इससे पहले हम टू एफ वन को ड्रॉ कर लें। ठीक है, यहाँ पर हो जाएगा एफ, ये हो जाएगा आपका पी, ठीक है, ये हो जाएगा आपका ओ। क्लियर है? चलिए, तो ये एक हो गया एफ, तो ये हो जाएगा आपका थ्री, ये फोर, एक फाइव। ठीक है, तो पोजीशंस क्या क्या है, at infinity bit and beyond two F one, at two F one, between two F one and F, और एक हो जाएगी एफ पर। तो इसकी इमेज कहाँ बनेगी, तो अब आपको पता है कि इसमें दो सेंटर्स होते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर भी आपको फोकस एफ टू मिलेगा, अगर मैं इसका नाम एफ वन दे दूँ तो ये हो जाएगा एफ टू, और यहाँ पर ये हो जाएगा आपका टू एफ टू। क्लियर है? तो अब इमेज कहाँ बनेगी, तो आपने अगर वन टू थ्री फोर फाइव यहाँ से लिखा है तो अब यहाँ पर आपको इमेज मिलना शुरू हो जाएगी। ठीक है, तो ये हो जाएगी आपकी एफ वन पर अगर फाइव है तो यहाँ पर आपको एफ टू पर इन्वर्टेड मतलब उल्टी वन डैश बनानी है। अब ये क्या है अभी समझाते हैं। ये हो जाएगा आपका टू डैश, ये थ्री डैश, ये फोर डैश और यहाँ पे फाइव डैश। ठीक है, तो ये पोजीशंस है कि अगर आपका वन पे इमेज ऑब्जेक्ट रखा हुआ है तो उसकी इमेज कहाँ बनेगी, फाइव डैश पर। कैसी बनेगी, रियल और इन्वर्टेड बनेगी, क्योंकि नीचे मैंने वन टू थ्री फोर फाइव लिखा हुआ है। अगर टू पर ऑब्जेक्ट है तो इमेज कहाँ बनेगी आपकी, टू डैश पर बनेगी। ठीक है, आ, मतलब कि एफ टू और टू एफ टू के बीच में। ठीक है, थ्री पर ऑब्जेक्ट है तो थ्री पर ही आपकी देखिए यहाँ पर इमेज बन रही है। अगर यहाँ पर ऑब्जेक्ट रखा हुआ है तो इमेज यहाँ बनेगी, और अगर यहाँ पर ऑब्जेक्ट है तो यहाँ बनेगी। क्लियर है? अब ये सब कहानी क्या है, ये सब पॉइंट्स क्यों याद करवा रही हूँ, तो अभी मैं फिर से आपको ये एक्सप्लेन करूंगी। ठीक है, अभी बस ये आपको पॉइंट्स थोड़े से याद रखना है।
अब हमने क्या किया कि हमारा जो इमेज फॉर्मेशन है कॉन्वेक्स लेंस के लिए, जैसा मैंने आपको बताया कि हमको पांच इमेजेस, पांच पोजीशंस डिसाइड रखनी है कि यहाँ यहाँ पर हमारा ऑब्जेक्ट होगा। तो सबसे पहले हम कहाँ देख रहे हैं ऑब्जेक्ट को, सबसे पहले हम ये कंसिडर करते हैं कि वो इनफाइनाइट पर रखा हुआ है, ठीक है। अब इमेज बनाने से पहले आपको क्या करना पड़ेगा, लेंस बनाना पड़ेगा। लेंस बनाने के बाद आपको क्या-क्या ड्रॉ करना है, आपको इसका ऑप्टिकल सेंटर ड्रॉ करना है, फोकस ड्रॉ करना है और टू एफ ड्रॉ करना है। टू एफ क्या है, सेंटर है, ठीक है। सी वन जो आपका पहले स्फीयर का सेंटर है, इसको हम टू एफ भी लिख सकते हैं। क्यों? क्योंकि एफ का फोकस की लेंथ का डबल होता है, ठीक है। तो ये हो जाएगा टू एफ वन या सी वन हम इसको लिख दें। इसी तरीके से आपको इस साइड भी लिखना होगा, क्या लिखेंगे आप, एफ टू लिखेंगे और C two, that means F two and two F two, ठीक। अब ऑब्जेक्ट हमेशा किस साइड है, अपन लेफ्ट साइड पर कंसिडर करते हैं, तो लेफ्ट साइड पर ही ऑब्जेक्ट होता है, ठीक है। अब सबसे पहला केस कि अगर हमारी ये सारी पोजीशंस हैं तो एक कौन कौन सी पोजीशन है, बियॉन्ड टू एफ वन और टू एफ वन के बियॉन्ड मतलब कि टू एफ वन के बाद कोई भी पोजीशन, ठीक है। और एक पोजीशन क्या होगी, पीछे टू एफ वन के जस्ट ना होकर के कहीं दूर इनफाइनाइट पर, ठीक है। तो अगर ऑब्जेक्ट इनफाइनाइट पर रखा हुआ है तो उस केस में हम कैसी इमेज मिलेगी। तो अगर ऑब्जेक्ट आपका इनफाइनाइट पर रखा हुआ है तो उसकी इमेज बनाने के लिए हमें एटलीस्ट दो रे की ज़रूरत है, ठीक है। मतलब दो रे जब यहाँ पर, ठीक है, मिरर के आपके लेंस के दूसरे साइड पर जब पहुंचेंगी तो उनको दो, एटलीस्ट दो रे को अगर आप कहीं पर जब मिलाओगे तो उस पॉइंट पर जाकर के आपकी इमेज बनती है। तो अब जब आपका ऑब्जेक्ट इनफाइनाइट पर रखा हुआ है, ठीक है, इनफाइनाइट की कंडीशन में हम ये मान लेते हैं कि सारी लाइंस जो है वो प्रिंसिपल टू पैरेलल एक्सिस के मतलब प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आ रही हैं, ठीक है। तो ये सारी रे कहाँ से जाएंगी, जो भी पैरेलल आ रही है वो सभी एफ टू से जा रही हैं। और जो रे आपके ऑप्टिकल सेंटर से जाती है उसका क्या होता है, वो जैसी आती है वैसी ही बाहर जाती है। जैसे अगर सीधी आ रही तो सीधी ही बाहर निकल जाएगी, क्लियर है ना। तो अब ये सारी रे जाकर के कहाँ मिलेगी, क्योंकि सब पैरेलल है तो ये फोकस पे जाकर के मिलेगी, मतलब एफ टू पे जाकर के, क्योंकि अभी जस्ट हमने रूल देखा था, रूल नंबर वन, ठीक है, क्या था वो कि अगर पैरेलल जाती है प्रिंसिपल एक्सिस के रे तो वो रे आपके दूसरे साइड पर कहाँ पर जाएगी, फोकस से होती हुई जाएगी, क्लियर है। तो वही कॉन्सेप्ट हमने यहाँ पर यूज किया, ठीक। तो अब सारी रे कहाँ मिल रही है, एफ टू पर। तो जब ऑब्जेक्ट आपका इनफाइनाइट पर रखा हुआ होता है तो इमेज कहाँ बनती है, इमेज बनती है एफ टू पर, ठीक है, एट फोकस, ठीक। लेकिन कैसी बनेगी, तो इस केस में जो इमेज है वो रियल बनेगी, इन्वर्टेड बनेगी और पॉइंट साइज होगी, इसलिए हमने यहाँ पर कुछ इमेज का साइज नहीं बताया है, क्लियर है। चलिए अब दूसरी कंडीशन, अब हमने इनफाइनाइट से उसको थोड़ा और आगे रख दिया, जस्ट आपके जस्ट या फिर थोड़ा कहीं पर दूर, कहीं पर एफ टू के पीछे, that means beyond two F two. ठीक, तो ये हो गया आपका ऑब्जेक्ट एक्ट बियॉन्ड टू एफ। अब मान लीजिए कि ये ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, अब जैसा मैंने आपसे कहा कि आपको दो रे की ज़रूरत है, तो एक हम प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल लेके चलते हैं और एक ओ रे लेते हैं जो कि ऑप्टिकल सेंटर से होकर के जाती है। तो जो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल होगी वो किससे होकर के जाएगी, फोकस पर जाकर के मिलेगी, फोकस से होकर के जाएगी। और जो ऑप्टिकल सेंटर से जाती है वो जैसी जा आती है वैसी ही चली जाती है। तो देखिए ये आपका ऑब्जेक्ट है। अब आप एक निश्चित साइज का, एक डेफिनाइट साइज का एक ऑब्जेक्ट बना लीजिएगा, ठीक है। अच्छे तरीके से स्केल से बनाएंगे तो आपको बिल्कुल सही सही डायग्राम मिलेगा। अब आपने यहाँ पर इमेज को, ऑब्जेक्ट को रखा हुआ है, एक रे पैरेलल जा रही है, एक जा रही है आपके सेंटर से। अब ये दोनों जाकर के जहाँ मिलेगी उस पॉइंट पर हमारी इमेज क्रिएट होना चाहिए। तो हमने इसको पैरेलल कर दिया, ये एफ टू से होकर के जा रही है, ये वैसे के वैसे ही जा रही है। जब इन दोनों को आगे एक्सटेंड किया तो वो यहाँ पर आकर के मिल रही है। कहाँ मिल रही है, यहाँ पे। अब ये कहाँ है, एक्सिस से। अगर ये आपकी प्रिंसिपल एक्सिस है तो उसके नीचे की तरफ आपको पॉइंट मिल रहा है, नीचे मिल रहा है, इसका मतलब आपकी ऑब्जेक्ट कैसा बनेगा, ऐसा बनेगा, इन्वर्टेड, उल्टा, ठीक है। तो इस केस में जब ऑब्जेक्ट आपका बियॉन्ड टू एफ रखा होता है तो जो इमेज है वो कैसी बनती है, तो ये जो इमेज है ये आपकी पॉइंट साइज इमेज, ये आपकी स्मॉल इमेज बनती है, छोटी इमेज बनती है, लेकिन रियल एंड इन्वर्टेड, ठीक है। इन्वर्टेड का मतलब मैं बता चुकी हूँ, उल्टी इमेज बनेगी, रियल बनेगी और कैसी बनेगी, स्मॉल इन साइज। क्लियर है। चलिए अब हमने ऑब्जेक्ट को थोड़ा सा और आगे लेकर के आए और हमने उसे कहाँ रख दिया, सेंटर पर या फिर टू एफ पर। तो जब हमारा ऑब्जेक्ट टू एफ पर होता है तो क्या होगा लेंस के केस में, तो देखिए यहाँ पर लाइट आई, ये गई, लेंस की दूसरे साइड पहुंची, ठीक है, यहाँ से गई, तो दोनों क्या होगा, पैरेलल है तो फोकस से होकर के जाएगी। ऑप्टिकल सेंटर से जा रही तो जैसी आ रही है वैसी ही चली जाएगी, ठीक है। अब ये कहाँ पर आके मिलेगी, अगर मैं इनको आगे बढ़ा दूं तो ये इस पॉइंट पर आकर के मिलेगी। अब ये पॉइंट अगेन कहाँ है, इस प्रिंसिपल एक्सिस के, इस प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे बन रहा है। मतलब कि क्या, हमारा ऑब्जेक्ट ऊपर बन रहा था लेकिन अब कहाँ हमें मिल रहा है पॉइंट, नीचे की तरफ। तो इमेज कहाँ बनेगी, इमेज बनेगी यहाँ पर। और जब आप इसे मेजर करोगे तो क्या होगा, इमेज का साइज सेम होगा। क्या होगा, सेम साइज आपको मिलेगा, लेकिन कैसा, रियल एंड इन्वर्टेड। कैसा होगा, रियल एंड इन्वर्टेड होगा। क्लियर हो गया, ठीक है। तो ये तीन केस हो गए। यहाँ पर आपको कैसी मिलेगी, स्मॉल साइज इमेज मिल रही है और कैसी मिल रही है, रियल इन्वर्टेड मिल रही है, ठीक है। यहाँ पर आपको कैसी मिल रही है इमेज, पॉइंट साइज मिल रही है एंड कैसी होगी, रियल एंड इन्वर्टेड।
क्लियर है? ओके चल। So next is case number four. So the when object is between F and two F, जब हम फोकस और सेंटर के बीच में अगर ऑब्जेक्ट को रख देते हैं तो उस केस में चलिए चेक कर लेते हैं क्या होता है। अगर मान लीजिए टू एफ वन और एफ वन के बीच में ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, फिर हमने क्या किया, दो रे ली, एक को पैरेलली आप बना दीजिए प्रिंसिपल एक्सिस के और एक को ऑप्टिकल सेंटर से जाता हुआ। तो जो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल होगी वो किससे होकर के जाएगी, वो जाएगी फोकस से होते हुए, ये फोकस से चली गई, ठीक है। जो सेंटर ऑप्टिकल सेंटर से जा रही है वो ऑप्टिकल सेंटर से ही होकर के गुजरेगी। क्लियर है? अब ये दोनों चली गई और कहाँ जाकर के मिल रही है, ये देखिए इस पॉइंट पर। तो ऑब्जेक्ट इतना था और उसका साइज हो गया है इंक्रीज, ठीक है। तो दैट मीन्स कि जितना पास आप ऑब्जेक्ट को कॉन्वेक्स लेंस के ला रहे हो तो आपको उतना ही बड़ा इमेज क्रिएट होके दिख रहा है, ठीक है ना। तो इसका एप्लीकेशन फिर ऐसे ही जगह पर होगा, ठीक है। तो देखिए जब ये इमेज आपकी एफ टू, एफ वन और एफ वन के बीच में रखी होती है तो ऑब्जेक्ट का साइज कैसा होता है, तो ऑब्जेक्ट का साइज जो है वो लार्ज साइज होता है, ऑब्जेक्ट के साइज से बड़ा होता है। और इमेज कैसी बनती है, रियल बनती है। और थर्ड चीज़ आपको क्या देखनी है भाई, इमेज कहाँ बन रही है, नीचे की तरफ, तो इसको आप क्या लिख दोगे, इन्वर्टेड। इन्वर्टेड मतलब उल्टी इमेज आपको दिखेगी, उल्टा, ठीक है ना। चल ये केस हो गया। अब फिफ्थ केस की तरफ बढ़ेंगे कि अब आपका ऑब्जेक्ट कहाँ रखा हुआ है। अब हमने ऑब्जेक्ट को उठाया और एफ वन के ऊपर रख दिया, फोकस के ऊपर रख दिया, ठीक है। तो जब फोकस पे रखी होगी तो आप हम फिर से वही दो रे लेंगे, एक तो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल और दूसरे किससे लेंगे जो कि ऑप्टिकल सेंटर से होती हुई जाएगी। तो जो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल है वो कहाँ से जाएगी, तो वो फोकस से होते हुए गुजरेगी, और जो ऑप्टिकल सेंटर से जा रही है वो सीधी की सीधी वैसे ही निकल जाएगी। तो जब दोनों को आपने देखा और अब आप क्या देख रहे हो कि यार ये यहाँ तो नहीं मिल रही, तो फिर क्या करें। तो जैसे मैथ्स में करते हैं अजम्पशन कुछ मानते हैं कि भाई देखें कि हम इन दोनों लाइन को ज़रा गौर से देखेंगे तो क्या नज़र आएगा कि भले ही अभी ये मिल नहीं रही है लेकिन ये एक दूसरे के इस तरह से आती हुई दिखाई दे रही हैं, पास आती हुई दिखाई दे रही है, जैसे जैसे आगे बढ़ रही है पास हो रही, मतलब कि पास होते हुए आ रही है, मतलब कहीं इनफाइनाइट पर जा करके, ठीक है, ये दोनों एक दूसरे से मिलेंगी ज़रूर, ठीक है। तो इसका मतलब जब मिलेंगी तो कैसी इमेज क्रिएट करेंगी, तो ये इमेज क्रिएट करेगी एनलार्ज्ड, ठीक है, एनलार्ज्ड, बट अगेन ये नीचे ही कहीं जाकर के मिलेगी, तो कैसी होगी ये, रियल एंड इन्वर्टेड, क्योंकि ऑब्जेक्ट आपका लेफ्ट साइड है और इमेज आपको राइट साइड पर ही मिल रही है, तो रियल मिलेगी, इन्वर्टेड मिलेगी और एनलार्ज्ड। अब आ जाते हैं हमारे लास्ट केस पर। अब लास्ट केस में हमने क्या किया, ऑब्जेक्ट को और करीब रख दिया लेंस के, मतलब कि फोकस और हमारे इस ऑप्टिकल सेंटर के बीच में रख दिया, यहाँ पर ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, ठीक है ना। अब लेंस के बहुत पास अगर आप चीज रख देते हो तो क्या होता है, एकदम आपको ऐसा लगता है कि कुछ दिख ही नहीं रहा, बस वो इमेज का कुछ पार्ट आपको, उस ऑब्जेक्ट का कुछ पार्ट नजर आ रहा है। तो ऐसा क्यों होता है? तो इसलिए होता है क्योंकि इस केस में अगर आप देखो तो हमने वही दो लाइन ली, एक प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल और एक ऑप्टिकल सेंटर से जाती हुई। तो हमने जब इनको देखा तो ये दोनों ना जब गुजर रही है तो एक दूसरे से आगे बढ़ते बढ़ते ना दूर होती जा रही। दैट मीन्स कि यहाँ पर राइट साइड में तो ये कहीं पर भी नहीं मिलेंगी, ठीक है। तो इसका मतलब हम क्या करेंगे, इसको इस साइड एक्सटेंड करेंगे। एक्सटेंड करेंगे तो आपको कहाँ मिलेंगी, ये यहाँ मिलेगी। इसका मतलब इस केस में हाईली एनलार्ज्ड इमेज बनती है और सेम साइड ऑफ ऑब्जेक्ट बनती है, मतलब जहां पर ऑब्जेक्ट रखा उसी साइड पर बनेगी। और दूसरी सी चीज क्या होगा, दूसरी चीज ये कि ये वर्चुअल होगी और इरेक्ट, हाईली एनलार्ज्ड, क्लियर है, वर्चुअल एंड इरेक्ट, ठीक है। तो यही एक ऐसा केस है जब हमने फोकस और angle of, sorry optical centre के बीच में जब हम ऑब्जेक्ट को रखते हैं तो ये हाईली एनलार्ज और इरेक्ट और वर्चुअल इमेज बनाता है, ठीक है। अब ये तो हम इमेज के फॉर्म में सीख गए हैं, ठीक है। अब आ जाते हैं हम हमारे टेबल फॉर्मेट में। तो टेबल फॉर्मेट में ये सारी पोजीशंस के साथ में हमने बताया हुआ है कि इमेज कैसे कहाँ पर रखी हुई है, इमेज कहाँ बनेगी, कैसी बनेगी और उसका नेचर क्या होगा। तो जब हमारा जो इमेज है, जो हमारा ऑब्जेक्ट है वो इनफाइनाइट पर होता है तो इमेज जो है वो फोकस पे बनती है, एफ टू पर बनती है। उसका जो साइज़ है वो हाईली डिमिनिश्ड या बहुत पॉइंट साइज्ड होता है और उसका nature real and inverted. Clear है। फिर हमने उसे टू एफ वन के बियॉन्ड रख दिया, मतलब टू एफ वन के पीछे कहीं रख दिया, तो कैसी इमेज बनेगी, कहाँ बनेगी, तो between F two and two F two बन रही है, ठीक है, डिमिनिश्ड हो रही है, रियल इन्वर्टेड हो रही है। तो ये सारे केसेस हमने देखे। बस एक केस एक ऐसा है जब आपने फोकस के और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में कहीं पर अगर ऑब्जेक्ट आप रखते हो तो वो कैसा होता है, एनलार्ज्ड होता है, और दूसरी चीज़ वर्चुअल एंड इरेक्ट, है ना। तो ये सारी चीज़ें अपन समझ गए। और उन सारे स्टूडेंट्स को जिनको ये चीज़ याद रखनी है, कोई एक ट्रिक से अगर हमको याद हो जाए चीज़ें और ये सब चीज़ें अगर नहीं समझ में आ रही है कैसे याद रखें या हम कभी भूल जाएंगे, तो उसके लिए एक छोटी सी ट्रिक एक बार फिर मैं आपको ड्रॉ करके बता देती हूँ, आप उसका स्क्रीनशॉट ले लें। तो देखिए इसको एक ड्रॉ करने का तरीका जो आपको हमेशा ही याद रखना पड़ेगा, क्योंकि देखिए एग्जाम में कई बार होता है कि हम कंफ्यूज हो जाते हैं चीज़ों को लेकर के, तो कंफ्यूजन ना हो और हमें एग्जैक्ट पोजीशन पता हो कि किस साइड पर हमारी इमेज क्रिएट होगी। तो आप क्या करिए, आपको बना देना है एक पहले तो प्रिंसिपल एक्सिस और इस तरह से आपको बना देना है आपका लेंस, ठीक है। अभी थोड़ा सा आप और प्रॉपर तरीके से बना लीजिए, ठीक है। तो ये हो गया आपका कौन सा लेंस, ये हो गया आपका कॉन्वेक्स लेंस, ठीक है। अब ये बीच वाला पॉइंट क्या होता है, ओ, जिसको हम क्या कहते हैं, ऑप्टिकल सेंटर, ठीक है। ये होता है हमारा टू एफ वन, या फिर हम इसको क्या कहते हैं, सेंटर, जिस स्फेयर से हमने इसका एक साइड लिया हुआ है वो, ठीक है। सिमिलरली इस साइड पर क्या होता है आपका सी टू होता है, जिसे आप क्या लिख सकते हो, टू एफ टू। अब ये एफ क्या है, तो इन दोनों के बीच का मिड पॉइंट जहाँ पर सारी रेज आकर के आपकी मिलेगी, कन्वर्जिंग मिरर है ना, कन्वर्जेंट है ये, ठीक है। तो ये हो गया एफ वन और ये एफ टू। ये टू एफ टू क्यों होता है, बिकॉज ये डबल होता है एफ टू के। दैट मीन्स क्या, इसका मतलब ये कि क्योंकि ये मिड पॉइंट है तो अगर यहाँ की डिस्टेंस और यहाँ की डिस्टेंस इसके डबल होगी ना, ये ओ एफ क्या होगा आपका फोकल लेंथ होगा, ठीक है। तो फोकल लेंथ का जस्ट डबल होता है सी टू, है ना, उतनी लेंथ पर ये होता है, डबल कर दो मतलब इसकी लेंथ को, तो इसलिए आप उसको टू एफ टू लिखते हैं। क्लियर है। चलिए अब हमको क्या करना है, हमें तो इमेज फॉर्मेशन देखना है अभी, ये सब तो हमें पता है। क्लियर है। तो आप कैसे करोगे, वन टू थ्री लिख दीजिए, ये हो गया वन टू थ्री फोर फाइव और एक ही अलग सिक्स, ठीक है ना, उसको अभी बाद में देखेंगे। अब वन टू थ्री फोर फाइव का मतलब क्या है, ये क्या है, ये सभी आपकी पोजीशंस है, ठीक है। किसकी पोजीशंस है, ऑब्जेक्ट की, याद रखिएगा, है ना। इनको क्या क्या कहते हैं ये हम अभी बता चुके हैं आपको। ये क्या होगा, एट इन्फिनिटी, ठीक है। ये क्या है, बियॉन्ड टू एफ वन, ये हो जाएगा एट टू एफ वन, ठीक है। ये क्या हो जाएगा, between two F one and F one, ठीक है। ये क्या हो जाएगी फिफ्थ वाली आपकी एट एफ वन, और सिक्स्थ वाली क्या हो जाएगी between F one and O, उसको बाद में देखेंगे। तो अब इस अगर ऑब्जेक्ट यहाँ है तो इमेज कहाँ कहाँ बननी चाहिए, तो ज़रा जल्दी फटाफट से देख लेते हैं। तो इसकी इमेज बनेगी, ये हो जाएगा वन डैश, ये होगा two dash, three dash, four dash, five dash. अब देखो पढ़ोगे कैसे, कैसे समझोगे, इन्फिनिटी पर है तो कहाँ बन रही है, फोकस पे बन रही है, नीचे सारे नंबर लिखे हुए हैं, इसका मतलब उल्टी इमेज बन रही है, इन्वर्टेड बन रही है और सब में रियल बन रही है, ठीक है ना। टू पे अगर ऑब्जेक्ट रखा है तो two dash, that means F two और टू एफ टू के बीच में यहाँ पर कहीं पर आपकी इमेज जो है वो क्रिएट होगी। एक सेकेंड, ये हो गया आपका एफ टू, ठीक है, और इमेज वन डैश यहाँ, टू डैश यहाँ, तो एफ टू और टू एफ टू के बीच में बनेगी। अगर आपका ऑब्जेक्ट कहाँ पर रखा हुआ है, एट सी वन, तो कहाँ पे बनेगी, आपके एट सी टू पे बनेगी। सेम साइज का बनेगा लेकिन इन्वर्टेड बनेगा, ठीक है। अगर इनके बीच में है, सी वन और एफ वन के बीच में है, टू एफ वन और एफ वन के बीच में है, तो यहाँ पर इमेज बनेगी, that means two F two के बाद में कहीं, ठीक है। सारी इमेज कैसी होंगी, तो जितना पास ऑब्जेक्ट होगा उतनी एनलार्ज, और जितना दूर है ऑब्जेक्ट तो उतनी डिमिनिश्ड। तो देखो यहाँ पे इनफाइनाइट है, दैट मीन्स डिमिनिश्ड बनेगी। टू पे क्या होगा, स्मॉल साइज, तीन पे कितना, सेम साइज, चार पे कितना, लार्ज, फाइव पे कितना, एनलार्ज। अब आ जाती है सिक्स्थ पोजीशन। सिक्स्थ पोजीशन मतलब एफ वन और ओ के बीच में, तो यहाँ पे कहाँ बनती है, इसी साइड इनफाइनाइट पर कहीं जा कर के बनेगी। और कैसी है इमेज, कैसी बनाई हुई है मैंने, ऊपर की तरफ, दैट मीन्स कि इरेक्ट होगी, सीधी होगी, लेकिन वर्चुअल। तो ये एक ट्रिक है क्या याद रखने की कि इमेज कहाँ कहाँ बनती है, तो उस हिसाब से फिर आप दो रे लेकर के उसको अच्छी तरीके से डिजाइन कर सकते हैं, ठीक है ना। तो भाई ये तो याद रखने के लिए है, बाकी समझने के लिए भी हमने आपको चीज़ें समझा दी है। क्लियर है। तो ये हमने क्या देखा, ये हमने देखा image formation by convex lens, ठीक है ना, जिसमें इतने सारे केसेस हैं। अब बारी आती है आपके कॉनकेव लेंस की। तो कॉनकेव लेंस में दो ही केसेस होंगे। हर केस में क्या होता है, इसमें छोटी ही इमेज बनती है। बस अगर इनफाइनाइट पर ऑब्जेक्ट रखा है तो पॉइंट साइज बनेगी, और अगर हमने ओ और ऑप्टिक, ऑप्टिकल सेंटर और इन्फिनिटी के बीच में रख दिया कहीं पर, बहुत दूर कहीं, तो छोटी बिल्कुल आपकी पॉइंट साइज, और अगर थोड़ा पास में आप लेकर के आते हो ऑप्टिकल सेंटर के बीच और इन्फिनिटी के बीच में, तो ये कैसे बनाएगी, तो ये आपको पॉइंट साइज या स्मॉल इमेज दे देगा, ठीक है। तो चलिए इसके दोनों ही केसेस देख लेते हैं। तो अगर इनफाइनाइट पे कहीं पर हमने इमेज को रखा हुआ है तो ये क्या होगी, दोनों लाइन इससे पैरेलल होती हुई जाएंगी, ठीक है। तो पैरेलल गई, तो पैरेलल होने के बाद क्या होता है कॉनकेव लेंस के केस में, ये इस तरह से, क्योंकि डाइवर्जेंट लेंस है ये, तो इस तरह से डाइवर्ट करेगा। हम उसको क्या करते हैं, एक्सटेंड करेंगे, क्योंकि पैरेलल आ रही है तो फोकस पे मिलेगी। अब ये वाले इस साइड फोकस पे तो नहीं मिल सकती, तो जिस साइड ऑब्जेक्ट है उसी साइड के फोकस पे हम इसे मिलाते हैं। तो मतलब कि क्या हो रहा है, जहां ऑब्जेक्ट है वहीं पर ही इमेज बनेगी, मतलब किस साइड, लेफ्ट साइड ही इमेज बनेगी। तो कैसी बनेगी ये, इरेक्ट, सीधी और वर्चुअल, है ना, लेकिन बस साइज कैसा हो जाएगा, पॉइंट साइज। क्लियर है, पॉइंट साइज इमेज बनेगी। अब हमने क्या किया, उसे यहाँ पर कहीं पर ऑब्जेक्ट रख दिया, ठीक है, मतलब कि आपके between infinite and optical centre कहीं पर भी, है ना, यहाँ पर हमने रख दिया। अब देखिए हमने वही दो केसेस लिए, एक तो आपके पैरेलल जा रही है प्रिंसिपल एक्सिस के और एक आपके ऑप्टिकल सेंटर से होती हुई जाएगी। तो ऑप्टिकल सेंटर वाली क्या होती है, जैसी आती है वैसी निकल जाती है, है ना, ये पास कर देता है उसे। पैरेलल जो जाती है वो डाइवर्ट होगी, है ना, तो डाइवर्ज क्योंकि ये हो जाती है इसलिए हम इसको एक्सटेंड करेंगे। इसको एक्सटेंड किया और ये तो लाइन जा ही रही है, तो ये कहाँ आकर मिल रही है, यहाँ पे। तो देखिए थोड़ी छोटी इमेज बन रही है, ऑब्जेक्ट इतना बड़ा और इमेज इतनी छोटी बन रही है, ठीक है। तो इसका मतलब इरेक्ट है और वर्चुअल है, और वर्चुअल क्यों है, क्योंकि जहां ऑब्जेक्ट है वही इमेज बन गई, तो वर्चुअल हो गई, ठीक है। और कैसी है, स्मॉल साइज की, ठीक है। तो इसके दो ही केसेस हैं जो कि आपको याद रखना है। कौन कौन से केसेस हैं, तो भाई इनफाइनाइट पर अगर ऑब्जेक्ट रखा हुआ है तो उसकी इमेज कहाँ बनती है, फोकस पे बनती है, ठीक है। ये देखिए फोकस पे आपकी इमेज बन रही है और कैसी बन रही है, हाईली डिमिनिश्ड या फिर पॉइंट साइज, तो highly diminished and point size and virtual and erect, मतलब कि वर्चुअल इरेक्ट होगी तो छोटी साइज में है तो काफ़ी हम उसको रिप्रेजेंट नहीं करते हैं। फिर आ जाती है between infinite and optical centre of the lens, तो कहाँ बनेगी, between focus and optical centre. ये देखिए फोकस और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में कहीं पर ये बन रही है इमेजेस की। प्लस कैसी बन रही है, डिमिनिश्ड है, काफ़ी छोटी है, वर्चुअल और इरेक्ट है, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर हमने क्या समझ लिया, इमेज फॉर्मेशन। अब बारी आती है क्वेश्चंस की। तो क्वेश्चंस में आपको मिरर, अ, लेंस फॉर्मूला पूछा जाता है, पावर ऑफ लेंस पूछी जाती है और मैग्निफिकेशन पूछा जाता है। इसके लिए हमें क्या करना होता है, हमें सबसे पहले तो फोकल लेंथ के बारे में पता होना चाहिए, ऑब्जेक्ट की, की लेंथ हमें पता होना चाहिए, इमेज की लेंथ हमें पता होना चाहिए, ठीक है ना। अब ऑब्जेक्ट हमेशा किस साइड पर होता है, आपका लेफ्ट साइड पर होता है। लेफ्ट साइड मतलब कि जो हम लेंस लेते हैं उसे कन्वेंशनली हम क्या मानते हैं कि वो लेफ्ट साइड पर है, ठीक है। और जो इमेज का फॉर्मेशन होता है वो लेफ्ट या राइट कहीं भी हो सकता है। अब जो इमेज की हाइट है वो क्या, क्या होती है, तो आपने देखा होगा कि ऑब्जेक्ट तो हमेशा आपका कैसा रखा होता है, प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर, लेकिन उसकी इमेज कहाँ बनती है, आपको नीचे भी मिल जाती है, ऊपर भी मिल जाती है, है ना। तो ये ऊपर नीचे कहाँ मिलती है, एक स्पेशल केस में मिलती है या फिर कॉन्केव लेंस के केस में, है ना। आप देखते हो कि भाई इमेज कहाँ बनती है, नीचे की तरफ बनती है और किस साइड पर बनती है उससे मतलब नहीं, नीचे ऊपर। तो जब ऑब्जेक्ट का जो हाइट है वो ऊपर है या नीचे है, या फिर हम ये देख रहे हैं कि आपका, अ, जो इमेज है वो किस साइड बन रहा है, तो उसका हमें साइन अलग-अलग लेना पड़ता है। ऐसा क्यों? क्योंकि हमें निकालनी होती है लेंथ, ठीक है। तो फोकल लेंथ क्या होती है, ओ से एफ वन तक की दूरी को आप क्या कहते हो, फोकल लेंथ कहते हो। इसी तरीके से ओ से ऑब्जेक्ट की जो डिस्टेंस है उसको आप क्या कहते हो, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस कहते हो, ठीक है, ऑब्जेक्ट की लेंथ कहते हो, जिसे हम किससे, यू से रिप्रेजेंट करते हैं। और इसी तरीके से जहां इमेज बन रही है तो आपका ओ से इमेज की जो डिस्टेंस है वो हमारी इमेज डिस्टेंस कहलाती है, इमेज लेंथ कहलाती है, जिसको हम वी से रिप्रेजेंट करते हैं। अब आपको क्वेश्चन कैसे पूछा जा सकता है, आपसे ये पूछेंगे कि आपको फोकल लेंथ दी हुई है, ऑब्जेक्ट की, अ, लेंथ दी हुई है और आपको इमेज की लेंथ निकालनी है। तो हमें एक फॉर्मूला यूज़ करना पड़ता है, लेंस फॉर्मूला, उसकी मदद से हम ये निकाल लेंगे। मैग्निफिकेशन अगर आपको निकालना है कि किस एक्सटेंट पर कोई पर्टिकुलर लेंस मैग्नीफाई कर पा रहा है, तो उसको हम मैग्निफिकेशन के थ्रू निकालेंगे। उसका भी फॉर्मूला होता है एच डैश अपॉन एच, मतलब कि इमेज की हाइट डिवाइडेड बाय ऑब्जेक्ट की हाइट, ठीक है। तो अब उसमें अब हर बार फॉर्मूला सेम तो नहीं होगा, क्योंकि कॉन्केव लेंस भी है, कॉन्वेक्स भी है, और अलग-अलग पोजीशन पे आपको अलग-अलग तरीके की इमेज मिलती है, मतलब कि इसमें भी कुछ चेंजेस होता है। तो क्या चेंज होता है, तो साइन का चेंज होता है, है ना। तो हम किसको फॉलो करेंगे, हम फॉलो करेंगे कार्टेशियन साइन कन्वेंशन को। कार्टेशियन साइन कन्वेंशन के अकॉर्डिंग हम क्या करते हैं, हम ये मान लेते हैं कि ये हमारा एक्स एक्सेस है, ये वाई एक्सेस है और ये एक्स एक्सेस है, ठीक है ना। अब जब आपने नॉर्मल अपन ग्राफ डिजाइन करते हैं तो आप क्या लेते हो, ये आपका ओरिजिन है, इस साइड पर हम पॉजिटिव वैल्यू लेते हैं और यहाँ यहाँ पर हम नेगेटिव वैल्यू लेते हैं, ठीक है। तो इसी के रूल के अकॉर्डिंग अगर यहाँ पर ऑब्जेक्ट है आपका, अगर हाइट उसकी ये है तो आप उसको क्या लोगे, तो ये किस एक्सेस पे आएगी, इस एक्सेस पे आप कंसिडर करोगे, ठीक है। तो इसके अकॉर्डिंग कैसी होगी, पॉजिटिव। अगर नीचे ऑब्जेक्ट बन रहा है तो इसके अकॉर्डिंग मतलब इसका जो टिप है वो नीचे साइड आ रहा है, इसका मतलब कि कहाँ पर बन रही है ये, नेगेटिव एक्सेस पे, तो आप इसको क्या लोगे, नेगेटिव लोगे। अब ऑब्जेक्ट क्योंकि आपका लेफ्ट साइड पर है तो लेफ्ट के साइड पर, लेफ्ट साइड पर आप क्या लेते हो, नेगेटिव वैल्यू लेते हो, तो वो नेगेटिव हो जाएगा। अगर यहाँ पर बन रहा है इमेज तो उसको आप पॉजिटिव लोगे। क्लियर है? तो ये होता है आपका कार्टेशियन साइन कन्वेंशन और इसी के अकॉर्डिंग हम हमारे लेंस में भी ये कन्वेंशंस लेते हैं। अब देखो, अगर अपन जैसे कॉनकेव लेंस की बात करें तो कॉनकेव लेंस में distance on the left to the origin, ठीक है, ऑफ द ओरिजिन नेगेटिव लेना है, distance on the right of the origin positive लेना है, ठीक है। अगर इमेज आपकी लेफ्ट साइड पे बन रही है तो आप उसको नेगेटिव लोगे, ठीक है। राइट साइड पर इमेज है तो हम उसे पॉजिटिव लेंगे। ऑब्जेक्ट अगर आपका लेफ्ट साइड पर है तो नेगेटिव लेंगे, नेगेटिव ही लेते हैं अपन ऑब्जेक्ट को। अब अगर ऊपर की तरफ हाइट आ रही है, अबव हाइट आ रही है तो पॉजिटिव, और नीचे उल्टा अगर बन रहा है इमेज तो आप उसे नेगेटिव लोगे। सिमिलरली हमारे कॉन्वेक्स लेंस के साथ में है तो कॉन्वेक्स लेंस में भी वही सेम चीज है। अगर ऑब्जेक्ट और इमेज लेफ्ट साइड पर है, ठीक है, ऑब्जेक्ट लेफ्ट साइड पर ही होगा, आप उसे क्या लोगे, नेगेटिव। और अगर इमेज आपकी राइट साइड पे बन रही है तो पॉजिटिव हो जाएगी उसकी लेंथ। हाइट का क्या है, तो एच डैश की वैल्यू, एच डैश क्या होता है, इमेज की हाइट, एच क्या होती है, ऑब्जेक्ट की हाइट। अब ऑब्जेक्ट तो ऊपर ही रहेगा तो पॉजिटिव ही लेंगे, लेकिन इमेज कभी इन्वर्टेड और वर्चुअल, इन्वर्टेड और इरेक्ट दोनों बन सकती है, तो नीचे किस तरफ होगी तो आप क्या लोगे, नेगेटिव लोगे। अब भाई अगर मैं बात करूं कॉनकेव लेंस की, तो कॉनकेव लेंस में हमेशा क्या होता है, हमारी जो इमेज है वो किस साइड पर बनती है, हमारी जो इमेज है वो इसी साइड बनेगी, ठीक है, ऊपर की तरफ ही बनेगी, तो मतलब उसको अपन पॉजिटिव ही लेंगे। लेकिन कॉन्वेक्स के केस में क्या होता है, कॉन्वेक्स के केस में सारी पोजीशंस में सिर्फ एक्सेप्ट वन, आपके जो फोकस और पोल के आ, आ, आपके ऑप्टिकल सेंटर के बीच में जो रखी होती है ऑब्जेक्ट, उसकी इमेज कहाँ बनती है, सिर्फ वही ऊपर की तरफ मतलब इरेक्ट होती है और इस साइड बनती है, ठीक है। तो इसके हिसाब से अकॉर्डिंग टू दिस कन्वेंशन हमें क्या करना होता है, हमें फॉर्मूले में वैल्यू रखनी होती है, ठीक है। अब देखिए इसका डेरिवेशन आपको अभी 10th क्लास के एग्जाम में नहीं पूछा जा रहा है और ये वन शॉट रिवीजन है, इसलिए अभी हम इसमें डेरिवेशन को नहीं कंसिडर कर रहे हैं, हमें सिर्फ फॉर्मूले से मतलब है क्योंकि इसी पर बेस्ड हमारे न्यूमेरिकल्स आएंगे, ठीक है ना। आपको नेक्स्ट वीडियो में मैं न्यूमेरिकल प्रैक्टिस भी करवा दूंगी related to lens formula, magnification and lens power, ठीक। अभी सिर्फ आप फॉर्मूला देखते चलिए। तो सबसे पहला है आपका लेंस फॉर्मूला। तो लेंस फॉर्मूला क्या होता है, लेंस फॉर्मूला होता है one by F equals to one by V minus one by U, ठीक है। मिरर फॉर्मूला याद रखिए, उसमें प्लस होता है, लेंस फॉर्मूला में माइनस हम लेते हैं।
यहाँ पर एफ है फोकल लेंथ, वी क्या है इमेज का डिस्टेंस, यू क्या है आपके ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस, ठीक है। अब ये देखिए कॉन्केव लेंस के लिए जो आपका फोकस लेंथ होगा वो क्या होगा, नेगेटिव हो जाएगा, कॉन्वेक्स के लिए ये पॉजिटिव होता है, ठीक। ये कैसे समझ में आया हमें, तो देखिए, तो हमने सबसे पहले जब आपको रूल्स समझाए थे तो इस रूल्स, रूल का रूल नंबर वन देखें। जब हमारी जो प्रिंसिपल एक्सिस से पैरेलल की रेज जो जा रही हैं तो वो कहाँ पर मिल रही है, फोकस पे। तो मतलब कहाँ पर जाकर के मिल रही है, फोकस पे। किस साइड पे मिल रही है, तो अकॉर्डिंग टू कार्टेशियन रूल के अगर अपन देखें तो ये आपको राइट साइड में दिख रही है, ठीक है। अगर राइट साइड में है तो हम इसको कैसा लेंगे, हम इसको पॉजिटिव लेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, जब अपन कॉनकेव लेंस की बात कर रहे हैं, ठीक है, तो कॉनकेव लेंस में अगर लाइट आपकी पैरेलल ही जा रही है तो वो डाइवर्ज हो जाएगी, और डाइवर्ज के लिए हम इसको पीछे की तरह एक्सटेंड करेंगे, क्योंकि पैरेलल आएगी तो उसे फोकस पे ही मिलना है, लेकिन यहाँ पर तो ये क्या हो जाएगी, डाइवर्ट होगी, डाइवर्ज हो जाएगी। अब क्या होगा, तो हम क्या करें, इसको पीछे की तरफ एक्सटेंड करेंगे और इस फोकस पर लेके आएँगे। तो कहाँ पर मिल रही है, यहाँ वाले फोकस पे, और ये किस साइड पर है, लेफ्ट साइड पर। तो फोकल लेंथ क्या हो जाएगी आपकी, ये हो जाएगी, ठीक है, इस केस में ये हो जाएगी। तो अब ये किस साइड पर रिप्रेजेंट कर रही है, आपके राइट साइड पर, और ये लेफ्ट साइड पर। तो इसी के कारण हमने क्या लिखा हुआ है कि जो कॉनकेव लेंस है उसमें हम नेगेटिव लेते हैं। क्या लेते हैं, जो आपकी फोकल लेंथ है उसे आप नेगेटिव लेते हो, और कॉन्वेक्स लेंस के केस में आप पॉजिटिव लेते हो। तो रीज़न समझ में आ गया, क्योंकि इसका जो फोकल है वो कहाँ पे मिलेगी, मतलब पैरेलल होने, पैरेलल रेस कहाँ पे मिलेगी आपके कॉन्वेक्स के केस में। कॉन्वेक्स के केस में ये जो आपकी लाइंस हैं ये इस वाले पॉइंट पर, इस वाले फोकस पर जाकर के मिलती हैं, ठीक है। लेकिन अगर आपका केव है, कॉनकेव की बात करोगे तो कॉनकेव के केस में ये डाइवर्ज हो जाएगी, तो हम इसको पीछे की तरफ एक्सटेंड करते हैं, ये आपके एफ वन पे आकर के मिलती है, है ना। तो ये इस साइड की फोकल लेंथ आपको लेनी पड़ेगी, है, और इसे इधर साइड की आपको लेनी पड़ेगी। तो ये कौन सा साइड है, ये आपका राइट साइड है, ये आपका लेफ्ट साइड है। कार्टेशियन के अकॉर्डिंग राइट और लेफ्ट, राइट पर पॉजिटिव और लेफ्ट पे आप नेगेटिव लेते हो, और ऊपर और नीचे, ऊपर है ऐसा साइन है तो पॉजिटिव, नीचे है तो नेगेटिव, ठीक है। तो इसलिए ये फॉर्मूले में आपको ये याद रखना है। फोकल लेंथ क्या होगी आपकी, कॉनकेव के लेंस में नेगेटिव और कॉनकेव कॉन्वेक्स के केस में पॉजिटिव हो जाएगी। अब आ जाता है मैग्निफिकेशन, है ना। <coughs> तो मैग्निफिकेशन क्या होता है, it is the ratio of the image formed to the actual size of the object, ठीक है। Height of the image to the height of the object, आप ऐसे याद रख लीजिए। तो ratio of height of the image to the height of the object is the magnification, कि कितने एक्सटेंट तक कोई चीज़ मैग्नीफाइड आपको दिख रही है, ठीक। सो इमेज जो रहती है हाइट की, उसको अपन आई से और ऑब्जेक्ट की हाइट को ओ से, या फिर इसको हम एच डैश अपॉन एच से भी रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है ना। अब इसमें भी देखिए आपका क्या होगा, ऑब्जेक्ट हमेशा किस साइड पर होगा, चाहे आपका कोई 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 भी आप लेंस की बात करो, आपको कहाँ मिलता है ऑब्जेक्ट, ऐसा मिलता है, ठीक है। किस साइड पे मिलता है आपको, इस साइड पे मिलेगा। और दूसरी चीज़ कैसी रहेगी, इसका पॉइंट ऊपर की तरफ रहेगा, तो इसको आप पॉजिटिव लोगे। लेकिन इमेज कैसी बन सकती है, तो इमेज आपको कहाँ कहाँ मिलती है, इमेज आपको यहाँ भी मिलती है, यहाँ भी मिलती है और यहाँ भी इमेज मिलती है, ठीक है। तो अकॉर्डिंग टू उसकी पोजीशन, ठीक है, या ऊपर है या नीचे बन रही है, तो अगर ऊपर है तो पॉजिटिव और अगर नीचे बन रही है तो आप क्या लोगे, उसे आप नेगेटिव लोगे, सिंपल, ठीक। चलिए, तो ये तो हो गया आपका मैग्निफिकेशन फॉर्मूला। अब आ जाते हैं लेंस पावर पे। तो लेंस की पावर का यूज़ कहाँ होता है, तो अब देखिए आपको पता है ना कि आप लोगों से पूछते हैं कि आपको स्पेक्स लगे हुए हैं तो क्या पावर है उसकी, है ना। तो ये पावर वही डिसाइड करती है कि कितने पावर का पर्टिकुलर लेंस लगा हुआ है किसी व्यक्ति को। तो वो क्या होती है, तो power is equals to reciprocal of focal length. तो फोकल लेंथ का रेसिप्रोकल होता है पावर, और ये पावर क्यों हमें रिक्वायरमेंट होती है इसकी, या फोकल लेंथ का रेसिप्रोकल हम समझ गए कि पावर होती है, लेकिन ये कैसे हो जाता है, कैसे समझ में आता है कि किसी व्यक्ति को कम फोकल लेंथ की ज़रूरत है, किसी को ज़्यादा की है, ठीक है, कितने पावर, मतलब किसी को कम पावर की ज़रूरत है, किसी को कम पावर, ज़्यादा पावर की ज़रूरत है, तो ये क्या है, है ना। तो हम जो नेक्स्ट चैप्टर पढ़ेंगे उसमें आपको ये ह्यूमन आई के बारे में हम समझाएंगे और बताएंगे कि लोगों में ये आई से रिलेटेड डिसीजेस कौन कौन से होते हैं और उनको ओवरकम करने के लिए हम किस तरह का लेंस जो है वो यूज़ करते हैं, तो वो हमें नेक्स्ट चैप्टर में देखना है, ठीक है ना। अभी सिर्फ लेंस पावर अगर आपसे निकालने के लिए बोला जाए, ठीक है, तो इसकी आ, क्या हो जाएगी, हम इसे पी से रिप्रेजेंट करते हैं, ये होता है वन बाय एफ, ठीक है। सो ये हो जाएगा one by F and it is negative for concave and positive for convex lens. अब ये अगेन देखिए कॉन्केव के लिए नेगेटिव क्यों है और पॉजिटिव आपके कॉन्वेक्स लेंस के लिए क्यों है, तो अभी मैंने आपको थोड़ी देर पहले इसका रीज़न समझाया था, ठीक है। चलिए, अब ये तो हो गया आपका क्या, lens formula, magnification and lens power, ठीक, जो कि आपके न्यूमेरिकल के से रिलेटेड इसमें क्वेश्चंस आ सकते हैं। अब इसका यूज़ भी आपसे पूछा जा सकता है कि लेंसेज के एप्लीकेशंस बताइए, उनके यूजेस क्या क्या है। तो चलिए अब हम ये देखते हैं। तो भाई ये जो लेंसेज हैं इनका यूज़ आपको, जैसा मैंने आपको बताया, आई साइट आपकी भी वीक है तो उसके लिए अलग अलग डिफरेंट टाइप का आप लेंस यूज़ कर सकते हो। तो कहीं पर कॉन्केव, कॉन्वेक्स दोनों ही लेंसेज का यूज़ होता है, इसलिए आई ग्लासेस में हम इसका यूज़ करते हैं to correct the near sightedness जो होती है उसको सही करने के लिए हम कॉन्केव लेंस का यूज़ करते हैं। प्लस बाइनोकुलर और टेलीस्कोप में हम इसका यूज़ करते हैं, कैमरा में यूज़ करते हैं, फ्लैश लाइट्स में हम कॉन्केव लेंस का यूज़ करते हैं। क्लियर है? क्योंकि कॉन्केव लेंस का फ्लैश लाइट्स में क्यों यूज़ किया जाता है, तो जैसा मैंने आपको बताया कि ये लाइट को डाइवर्ट कर देगा, फैला देता है, तो फ्लैश लाइट में हम वैसी ही लाइट्स का यूज़ करेंगे, ठीक है, इसलिए क्योंकि ये क्या है, एक डाइवर्जेंट लेंस है। अब बारी आती है कॉन्वेक्स लेंस का। तो कॉन्वेक्स लेंस का यूज़ हम लोग मैग्नीफाइंग ग्लासेस में, आई ग्लासेस, कैमरा और माइक्रोस्कोप्स में करते हैं। तो ये तो थे कुछ uses of concave and convex lens. और यहाँ पर हम खत्म करते हैं part two of our chapter number one, that is light reflection and refraction. Part one में हमने आपको स्फेरिकल मिरर के बारे में, रिफ्लेक्शन के बारे में और image formation by spherical mirror समझाया था। इस पार्ट टू में आपने समझा है image formation by spherical lenses. Clear है? तो बेसिकली जब हम ऊपर से देखते हैं तो हमारी आंखें हमें कुछ इस तरह से दिखाई देती हैं। इन आंखों में, आंखों में, जी हाँ, इन आंखों में सबसे पहले होता है आईलिड, जो कि जनरली हमारी क्या काम करता है। ये आईलिड की मदद से अगर मान लीजिए कि सामने से बहुत देर तक हमारी आंखें खुली हुई है तो हमारी आंखें ड्राई होना शुरू कर जाती हैं। हमारी आंखों में मॉइस्चर होना बहुत ज़रूरी है, तो इसके लिए बार-बार हम उसे ओपन या क्लोज करते हैं। देन उसके बाद डस्ट है तो भी हमारी आईलिड जो है ऑटोमेटिकली बंद हो जाती है, ठीक है। तो इनका काम क्या है, आंखों को प्रोटेक्ट करना, आपकी आईज को प्रोटेक्ट करना। देन उसके बाद आपको क्या दिखाई देता है, तो आपको अपनी आंखों में एक वाइट पोर्शन दिखाई देता है। ये वाइट पोर्शन जो है उसको हम कहते हैं स्केलरा, ठीक है। देन उसके बाद आपको छोटा एक ब्लैक कलर का होल दिखाई देता है, जो कि क्या होता है, प्यूपिल, ठीक है। इसके चारों तरफ आयरिस होता है, जो कि अलग-अलग लोगों में अलग-अलग कलर का होता है। किसी की कत्थई आंखें ब्राउन आईज होती हैं, किसी की ब्लू आईज होती हैं, है ना। ये सब आपने देखा ही होगा। तो ये आयरिस आपके चारों तरफ होता है, ठीक है। ये चीजें हमें आंखों के बाहर, बाहरी तौर पर दिखाई देती हैं। अंदर हमारी आंख एक्चुअल में होती कैसी है, हमारी आईज जो है वो होती कैसी है, ये समझते हैं हम सबसे पहले। तो जैसे हमने जब लेंस पढ़ा था या हमने मिरर पढ़ा था तो हमने आपको एक चीज़ बताई थी कि आप कंसिडर करें कि एक स्फेरिकल ग्लास है, उस स्फेरिकल ग्लास को हम डिवाइड कर दें अगर दो पार्ट में, और उसके एक दोनों साइड में एक बार इनर साइड पे पॉलिश कर दें और एक जो भाग आपने काटा था, एक जो पार्ट आपने अलग किया था, अगर आप उसके आउटर साइड में कट कर देंगे तो वो एक मिरर बन जाता है, ठीक है, कॉनकेव या कॉन्वेक्स मिरर। अगर स्फेरिकल मिरर्स है, उन दो स्फेरिकल मिरर्स को जोड़ दूं मैं, ठीक है, उनके इस पार्ट को, एक का ये पार्ट ले लूं, ठीक है, और एक का अगर मैं ये पार्ट ले लूं और इन दोनों को अगर मैं जोड़ दूं तो इस तरह से मेरे पास कॉन्वेक्स और कॉनकेव दो तरीके के लेंसेज बन जाएंगे, ठीक है। अब क्योंकि हमने स्फेरिकल ग्लास की बात करी थी तो क्या यही कॉन्सेप्ट हमारी आंखों में होता है कि हमारी आंखें भी स्फेरिकल होती है? तो जी हाँ, सबसे पहले हम बात करते हैं हमारी आंखों में आई बॉल की। आई बॉल जैसे नाम से ही समझ में आ रहा हो, तो बेसिकली आपकी आई क्या है, एक तरीके की दो बॉल्स हैं, ठीक है, इस तरह से, जिसका डायमीटर लगभग 2.3 सेंटीमीटर होता है। एग्जैक्टली स्फेरिकल नहीं, लेकिन समहाउ ये स्फेरिकल होती है, अप्रॉक्सीमेटली स्फेरिकल होती है, जिसका ये जो स्ट्रक्चर है वो कुछ इस तरह से होता है, ठीक है। अगर मैं इसको कट अवे कर दूं, मतलब बीच में से अगर इसका क्रॉस सेक्शनल व्यू देखूं तो आपको ये कुछ इस तरह से दिखाई देगा, जिससे कि आपको अंदर का पूरा स्ट्रक्चर दिखाई देगा। अब ये पूरा स्ट्रक्चर जो है ये कैसा होगा, तो देखिए सबसे पहले ये जो स्ट्रक्चर है आई का, या इस बॉल में अगर मैं इस बॉल को खोलूंगी तो इसमें तीन लेयर्स आपको बेसिकली मिलेंगी। एक होगी स्केलरा, दूसरी होती है कोराइड एंड थर्ड होगी आपकी रेटिना। ठीक है, सबसे बाहरी लेयर कौन सी होती है? स्केलरा। स्केलरा दो पार्ट में डिवाइड होती है, एक प्रॉपर स्केलरा जो कि आपके पूरी तरफ फैली हुई है, ये जो ब्लू कलर से आपको दिख रही है, ठीक है, और एक आपकी बिल्कुल सामने आपकी जो लेंस है उसके सामने का हिस्सा जिसको हम कहते हैं कॉर्निया। क्या कहते हैं इसे? कॉर्निया। ठीक है, अभी सब आप नाम जानते चलिए, लेयर के बारे में समझते चलिए, फंक्शन हम थोड़ा सा आगे पढ़ते हैं। ठीक है, पहली लेयर कौन सी है? स्केलरा है, जिसके दो पार्ट है, प्रॉपर स्केलरा और एक सामने कॉर्निया। फिर होता है कोराइड। ठीक है, अगर आप ये नेक्स्ट वाला देखें तो ये कोराइड है। अब बेसिकली कोराइड के साथ साथ क्या होती है? ये होती है सिलरी बॉडी एंड मसल्स, ठीक है, आयरिस, ठीक, और ये सिलरी बॉडी क्या करती है? एक तरीके से लेंस को सस्पेंड करती है, मतलब बीच में लेंस जो है इसके लगा हुआ रहता है और आयरिस इसके साथ जुड़ा हुआ रहेगा। ठीक है, अब लेंस तो हम बाद में चलते हैं, इसके पहले क्या होता है? प्यूपिल। ठीक है, तो बेसिकली आपकी आंख में सबसे पहले स्केलरा है जिसका एक पार्ट है कॉर्निया। कॉर्निया के बाद चले तो आपको मिलेगा आयरिस, आयरिस के अंदर चलोगे तो आपको मिलेगा प्यूपिल और प्यूपिल के बिहाइंड आपको मिलेगा आपका लेंस। अब प्यूपिल क्या है? एक तरीके से ये होल है जिससे कि लाइट आपकी अंदर जाती है, किसके पास? सीधे लेंस तक। ठीक है ना। अब देखिए कि आयरिस का काम क्या है, कॉर्निया का काम क्या है, प्यूपिल का काम क्या है और लेंस का काम क्या है, और ये जो सिलरी, सिलरी बॉडी और मसल्स है इनका काम क्या है। अब ये जो थर्ड लेयर है वो है रेटिना। रेटिना हमारी वो लेयर होती है जिस पर इमेज का फॉर्मेशन होता है, मतलब कि रेटिना पर जब इमेज का फॉर्मेशन होता है तो ये जो इमेज है वो किसके थ्रू बनेगी पहली बात तो, तो ये जो इमेज है ये लेंस की मदद से बनती है रेटिना पर, और रेटिना से जुड़ी हुई है ये ऑप्टिकल नर्व जो कि इस इमेज की इंफॉर्मेशन हमारे ब्रेन के विजन सेंटर तक पहुंचाने का काम करते हैं। हमारे ब्रेन में होता है विजन सेंटर, जहां पे जितना भी इमेज का फॉर्मेशन होता है उसको ये एनालिसिस करता है कि कैसी है इमेज, सीधी कैसी होनी है, ठीक है, क्योंकि ये जो लेंस है बेसिकली हमारी आंखों के अंदर, ये जो लेंस की बात हम कर रहे हैं यहाँ पे, ये होता है कॉन्वेक्स लेंस जो कि इन्वर्टेड इमेज फॉर्म करता है। और ये इमेज कहाँ फॉर्म होना चाहिए? रेटिना पर। ठीक है, अगर रेटिना पर इमेज फॉर्म नहीं होती है, आगे होती है रेटिना के, तो व्यक्ति को क्लियर इमेज नहीं दिखाई देती है। और कब आगे फॉर्म होती है? जब उसको दूर का दिखाई नहीं देता है। ठीक है, और जब इमेज जो है या फिर ये जो आपकी इमेज क्रिएट हुई है ये आपके स्क्रीन के पीछे की तरफ ठीक है, मतलब कि यहाँ ना होकर के कहीं यहीं अगर फॉर्म हो रही है आंखों के बाहर, ठीक है, आंखों के बाहर इन द सेंस कि इस लेयर के पीछे कहीं क्रिएट हो रही है, तो दैट मीन्स कि उसे पास का दिखाई नहीं दे रहा है, ठीक है, थोड़ा थोड़ा धुंधला धुंधला दिखाई देता है, ऐसा नहीं कि बिल्कुल ब्लैंक हो जाएगा, ब्लैक स्पॉट दिखाई देगा, पर ऐसा नहीं होता, ठीक है, धुंधला धुंधला दिखाई देता है। तो ये क्या चीज़ें होती हैं, ये होता है मायोपिया और हाइपरमेट्रोपिया। अब ये चीज़ें क्या है, ये अभी हम आगे डिस्कस करेंगे, ठीक है ना। तो ये पूरा फंक्शनिंग होता है, ये ऑप्टिकल नर्व हमारी इंफॉर्मेशन को पहुंचाती है, ठीक है। अब हमारी आंखों में एक ब्लैक पॉइंट होता है, आपने सुना होगा, तो ये ब्लैक पॉइंट या ब्लैक, अ, कौन सा होता है, तो बेसिकली ये जो ऑप्टिकल नर्व है, ठीक है, ये जहां से होकर के गुजरती है, ऑप्टिकल नर्व का काम क्या होता है, जितने भी रेटिना पर इमेज का फॉर्मेशन हो रहा है उसकी सारी इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करना और कहाँ लेकर के जाना, ब्रेन तक। तो जब ये सारी एक पॉइंट पर आकर के मिलती है तो इस पॉइंट पर कोई भी इमेज क्रिएट नहीं होती, जहां पर भी ये सारी ऑप्टिकल नर्व मिलती है, ठीक है, ये क्या होता है, आपका ब्लैक पॉइंट होता है, मतलब कि यहाँ पर कुछ इमेज फॉर्म नहीं होगी, ठीक है। चलिए, मतलब कोई कोई भी तरीके की इमेज आपको यहाँ पर नहीं मिलती है, ठीक है। तो ये तो बेसिक आइडिया था कि आंखों के अंदर क्या होता है, क्रॉस सेक्शनल व्यू हमने देख लिया। अब एक बार और अच्छे से आपको समझ में आ जाए तो हम वन बाय वन समझते हैं। तो जैसा हमने आपको बताया, सबसे पहले क्या बताएंगे आप, अगर आंखों के स्ट्रक्चर के बारे में बताएंगे तो आपको सबसे पहले बताना है आई बॉल के बारे में। ये क्या होता है, the eye ball is approximately spherical in shape with a diameter of about 2.3 centimetre. इसका डायमीटर कितना होता है, 2.3 सेंटीमीटर, ठीक है। देन आ जाते हैं अपन कॉर्निया पर। तो कॉर्निया क्या है, ये देखिए कॉर्निया ट्रांसप्ला-, ट्रांसप्लांटेशन भी आपने सुना होगा। तो कॉर्निया बेसिकली क्या करता है, तो जो जितनी भी लाइट है, सबसे पहले आपकी आंख में अगर कोई इमेज क्रिएट होनी है तो लाइट की मदद से होगी। तो जो लाइट आपकी आंखों तक पहुंचती है वो सबसे पहले कहाँ जाती है, कॉर्निया पर। तो light enters the eye through a thin membrane called the cornea. जो लाइट हमारी आंखों में एंटर करती है वो एक पतले से मेम्ब्रेन कॉर्निया की मदद से आंखों तक पहुंचती है। It forms the transparent bulge on the front surface of the eyeball. ये आपकी आईबॉल के फ्रंट में एक ट्रांसपेरेंट बल्ज, ठीक है, क्रिएट करता है। थोड़ा सा उठा हुआ सा एक ट्रांसपेरेंट मटेरियल आपके आंखों पे सबसे ऊपरी परत पर लगा हुआ रहता है, ठीक है। जितनी भी लाइट है, जितनी भी लाइट आपकी आंखों तक आती है वो किस में आती है, सबसे पहले कॉर्निया पर। तो कॉर्निया पर ही जो सबसे ज्यादा Refraction है वो किससे होता है, आपका कॉर्निया से। तो most of the refraction for the light ray entering the eye occur at the outer surface of the cornea. Clear है?
चलिए, तो यहाँ से हम क्या चीज़ समझ गए, यहाँ से हम सीधे ये समझ गए कि कॉर्निया बेसिकली आपकी आंख का कौन सा पार्ट है, आपकी आई का कौन सा पार्ट है। तो कॉर्निया जो है वो हमारा आंखों का सबसे पहला पार्ट आता है। अगर हम इस तरह से क्रॉस सेक्शनल व्यू देखें तो सबसे पहले हमारी आंखों पे क्या लगा होता है, कॉर्निया। जो भी लाइट है उसका Refraction जो है वो आपके कॉर्निया के थ्रू होता है। सबसे पहले जितनी भी लाइट है वो कॉर्निया के थ्रू ही आपकी आंखों के अंदर जाएगी। अब कॉर्निया से लाइट रे अंदर गई, अब देखिए क्या होता है, ठीक है। अब इसके बाद बेसिकली इसके बाद होना चाहिए क्या, कॉर्निया के बाद क्या होगा। अब कॉर्निया के बाद आपकी आंख में होता है एक प्यूपिल और उस प्यूपिल के ऊपर होता है आइरिस। अब आइरिस को आप क्या समझ लो कि जो लाइट कॉर्निया से आई, ठीक है, वो कहाँ जाएगी, आपके आइरिस पर, ठीक है। अब आइरिस के बाद ये जो आपका प्यूपिल है ये है, ठीक है, ये क्या है आपका प्यूपिल और ये है आइरिस। अब इस आइरिस को कंट्रोल कौन करता है, इस आइरिस को कंट्रोल कंट्रोल करती है सिलरी मसल्स, ठीक है। अब ये सिलियरी मसल्स जो होती है क्या करती हैं, अब ये अगर बहुत ज्यादा कॉर्निया से लाइट आ रही है तो ये मसल्स क्या करेंगे, आइरिस को बोलेंगे कि भाई प्यूपिल को छुपाओ, इतना ज्यादा लाइट हमारी आंखों के अंदर अगर जाएगा तो आंखें हमारी डैमेज हो जाएंगी। तो जो आपका आइरिस है वो प्यूपिल को छोटा कर देती, छोटा इन द सेंस कि एक तरीके से कर्टन इस तरह से लग जाता है, ठीक है। अब जब सफिशिएंट लाइट नहीं होती तो क्या होता है, ज़्यादा लाइट हमें चाहिए क्योंकि हमें कुछ दिखाई नहीं दे पाता है। तो प्रॉपर देखने के लिए क्या होता है, हमारी मसल्स इस तरह से आइरिस को ऊपर की तरफ खींचती है, तो प्यूपिल का जो शेप है, जो अपर्चर है उसका, वो कैसा होता है, बड़ा हुआ आपको दिखाई देने लगता है। तो बेसिकली ये प्यूपिल क्या है, एक तरीके से अपर्चर है। इस अपर्चर के ऊपर आइरिस है जो कि क्या करता है, ये जो आपकी आंखों को, प्यूपिल को ढकने का और इसे खोलने का काम करता है, ठीक है ना। और ये आइरिस किसकी मदद से कंट्रोल होता है, तो हमारी जो मसल्स होती है सिलियरी मसल्स, उनकी मदद से ये कंट्रोल होता है, ठीक है। अब इसके बाद हमारी आंखों का जो लेंस है उसके बारे में देख लेते हैं। तो लेंस कौन सा होता है, तो जैसा हमने बताया कि it is a convex lens made of of the transparent jelly like material, ठीक है, जो कि ट्रांसपेरेंट एंड फ्लेक्सिबल जेली होता है, ठीक है। लेंस ऐसा नहीं कि जो लेंस हम लोग देखते हैं कि एक ग्लास का हो, <laughs> नहीं, ये आपका बेसिकली जेली लाइक स्ट्रक्चर और फ्लेक्सिबल सा होता है। Its curvature can be adjusted with the help of the ciliary muscles. अब देखो हमने क्या बताया कि इसका जो कर्वेचर है, आपके लेंस का जो कर्वेचर है, ये किसकी मदद से कंट्रोल होता है, ये सिलरी मसल्स की मदद से कंट्रोल होता है। देन उसके बाद प्यूपिल, ठीक है, लेंस के पहले क्या होता है आपका प्यूपिल होता है। तो प्यूपिल क्या है, बेसिकली एक होल है in the middle of the iris through which light enters the eye. अब हमने आपको बताया कॉर्निया के बाद आपके क्या है, प्यूपिल है, प्यूपिल के ऊपर आइरिस है जो कि किसको कंट्रोल करता है, प्यूपिल के अंदर जाने वाली लाइट को कंट्रोल करेगा। कैसे, तो ये होल है जो कि आइरिस के बीच में है।
It appears black because light falling on it goes into the eye and does not come back. अब ये ब्लैक क्यों दिखाई देता है, इसका होने का कारण क्या है ब्लैक? क्योंकि जो भी लाइट रेज इसके अंदर जाती है वो सिर्फ अंदर जाती है, वापस नहीं आती है, ठीक है। Refraction तो हो नहीं रहा है, सिर्फ Refraction हो रहा है। इसी वजह से जितनी भी लाइट रेज है, क्योंकि सिर्फ अंदर जाने का काम करती है, बाहर नहीं आ पाती है, इसलिए जो होल है आपको ब्लैक दिखाई देता है। तो अगर आप एग्जाम में लिखें तो आप इसका जो प्रोसेस है इस तरह से लिख सकते हैं। सबसे पहले आई बॉल, फिर प्यूपिल के बारे में बता दीजिए, ठीक है। अब है सिलरी मसल्स। अब सिलियरी मसल्स क्या काम कर, क्या काम करती है, तो जैसा हमने देखा, ये देखिए। अब मान लीजिए कि मुझे दूर का देखना है, ठीक है, तो ये मसल्स कैसी हो जाएंगी, पतली हो जाएंगी। पतली हो जाएगी तो उनकी पावर कम हो जाती है, ठीक है। मतलब कि क्या करती है, लेंस को पतला कर देती है, थिन कर देती है। पास का देखना है तो लेंस जो है वो आपका ज्यादा बड़ा हो जाएगा, ठीक है। तो these are the muscles which are attached to the eye lens and can modify the shape of eye lens which leads to the variation in focal length. क्या समझ में आया? देखिए लेंस का पूरा खेल किस पर डिपेंड होता है, उसकी फोकल लेंथ पर, ठीक है। उसकी फोकल लेंथ के अकॉर्डिंग जो है हमारा लेंस अलग-अलग टाइप के इमेजेस फॉर्म करता है। इसी तरीके से हमारी आई का भी क्या है, लेंस है, लेंस है तो उसका भी फोकल लेंथ होगा, ठीक है। अब हमारी आई कैसी है भाई, हमें किसी को बाहर से कुछ करने की जरूरत नहीं है, ऑटोमेटिकली इसकी फोकल लेंथ एडजस्ट होती है। तो कौन कर देता है इसकी फोकल लेंथ को एडजस्ट? तो फोकल लेंथ को एडजस्ट करने का काम होता है सिलरी मसल्स का। फोकल लेंथ को इंक्रीज कर, कर देगा अगर ये, ठीक है, तो हमें दूर का दिखाई देने लग जाएगा, और कम कर देगा तो क्या होगा, हमें पास का दिखाई देने लग जाता है, ठीक है। तो ये कम या ज़्यादा करने का काम कौन करता है फोकल लेंथ को, ये सिलरी मसल्स जो है ये आपकी ये कम या ज़्यादा करने का काम करती है। अब आयरिस, जैसा अभी हमने डिस्कस किया था, it control the amount of light entering the eye by changing the size of the pupil. Pupil के ऊपर पर्दा लगा हुआ है एक तरीके से, जो होल था ना जिसके अंदर सिर्फ लाइट एंटर ही एंटर कर रही है, आप ये समझ सकते हो उसके ऊपर एक कर्टन है जो कि क्या करती है, उसको कंट्रोल करती है कि लाइट कितनी आनी है या कितनी नहीं आनी है। अगर ज़्यादा लाइट है तो आप देखिए छोटा हो जाएगा, ठीक है। अगर मुझे कोई बहुत लाइट वाली चीज़ को देखनी है तो हमारी आंखें कैसी हो जाती है, ऑटोमेटिकली छोटी होने लगती हैं। तो ये क्या करता है, उसे छोटा कर देता है प्यूपिल के शेप को। और जब अंधेरा होगा, डार्क प्लेस पर आप होंगे तो थोड़ा बड़ा कर देता है, ब्रॉड शेप कर देता है उसका। तो बेसिकली अमाउंट ऑफ लाइट को कंट्रोल करने का काम करता है iris by changing the size of the pupil, pupil के साइज को चेंज करके।
नेक्स्ट, ऑप्टिकल नर्व। अब हमारी जो इमेज है वो कैसे फॉर्म होती है? लेंस की मदद से। लेंस क्या है हमारा? जेली लाइक स्ट्रक्चर है जो कि बेसिकली कॉन्वेक्स लेंस है। कॉन्वेक्स लेंस आपको आ, कैसी इमेज देता है? इन्वर्टेड इमेज देता है, रियल इमेज, ठीक है। अब इन्वर्टेड इमेज है, इन्वर्टेड का मतलब कैसा होता है? उल्टा, मतलब कि हमारी आंखों पर रेटिना पर इमेज बन तो गई है, आ तो गई है, लेकिन कैसी इन्वर्टेड है। अब ये ऑप्टिकल नर्व का काम क्या है? ये जो ऑप्टिकल नर्व है ये क्या करती है? These are the nerves which take the image to the brain in the form of the electrical signal. जैसे आपके इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स जाते हैं, जैसे करंट आपका चार्ज एक जगह से दूसरी जगह फ्लो करता है, उसी तरीके से जो सारी इमेज की इंफॉर्मेशन होती है ये सारी नर्व्स, ठीक है, कौन सी नर्व्स की बात कर रहे हैं हम? हम इन नर्व्स की बात कर रहे हैं जो कि आपको इस डायग्राम में दिखाई दे रही है। ये ऑप्टिकल नर्व सारी इंफॉर्मेशन को गेन करेंगी और कहाँ पहुंचाएंगी? ब्रेन तक पहुंचाएंगी। और ये ब्रेन में कहाँ जाएगा? ब्रेन के विजन सेंटर में। विजन सेंटर में जाएगा, ब्रेन उस पर पूरी स्टडी करेगा, एनालिसिस करेगा, क्या इमेज है, क्या कलर है, और उस तरह से वो हमें दिखाई देता है, ठीक है। तो मेन रोल आपकी ऑप्टिकल नर्व का भी है। क्यों भाई? क्योंकि यही तो आपके ब्रेन तक पहुंचा रहा। अगर ऑप्टिकल नर्व ही काम नहीं करेगी तो आपको आपकी इमेज बनते हुए भी आपको चीजें नहीं दिखाई देंगी। क्योंकि हमारा जो पूरा सिस्टम है वो कैसे चलता है? हमारा ब्रेन हमारा सारा काम करवाता है, हमसे ही ब्रेन सारी चीज़ें चलना फिरना खाना पीना देखना ये सब कुछ कौन कंट्रोल करता है? तो हमारा ब्रेन कंट्रोल करता है। अब रेटिना, जैसा कि हमने आपको बताया था कि the retina is the delicate membrane having the enormous number of the light sensitive cells, ठीक है। अब रेटिना में ऐसा क्या होता है? तो लाइट सेंसिटिव सेल्स होती हैं जिसमें कि जो भी लाइट रेज आती है लेंस की मदद से उसका इमेज फॉर्मेशन उस पर होता है। The light sensitive cells get activated upon the illumination and generate electrical signal. ठीक है, अब ये जो सेल्स है वो कैसे एक्टिवेट होती है? तो हमने आपको क्या बताया कि जो भी लाइट आती है वो प्यूपिल की मदद से लेंस में जाएंगी और लेंस से आने वाली लाइट आपके रेटिना तक पहुंचती है। इस रेटिना में क्या होता है, इसमें सेल होती हैं। ये एनॉर्मस सेल्स कैसे सेंस, लाइट सेंसिटिव होती है, मतलब कि जैसे ही लाइट मिलेंगी वो एक्टिव हो जाएंगी, ठीक है। तो लाइट आई इसकी सेल्स पर वो सब एक्टिवेट हो जाती हैं और क्या जनरेट करना शुरू कर देती हैं, इलेक्ट्रिकल सिग्नल इमेज के फॉर्मेशन के लिए। तो ये इलेक्ट्रिकल सिग्नल जैसे ही जनरेट होता है ऑप्टिकल नर्व से आपके कहाँ तक पहुंच जाता है, ब्रेन तक। These signals are sent to the brain via the optic nerves, ठीक है। The brain interrupts these signals and finally process the information so that we uh, perceive object as they are. अभी हमने डिस्कस किया कि जितना भी ये सेल जो इलेक्ट्रिकल सिग्नल को जनरेट करेंगी वो किसको देंगी, ऑप्टिकल नर्व को देंगी। ये ऑप्टिकल नर्व कहाँ तक सिग्नल को पहुंचाती हैं, आपके ब्रेन तक पहुंचाती हैं और फिर आपको इमेज दिखना चालू हो जाती है।
चलिए, तो ये देखिए इस तरह से आपकी आई होगी, ठीक है। ये आपका आई आपको नॉर्मली ऐसे दिखता है, जो कि बेसिकली क्या है, एक आई बॉल है। इसका ये क्रॉस सेक्शनल व्यू है, ठीक है। क्रॉस सेक्शनल व्यू में हमें अगर हम सामने से देखें तो हमें आयरिस प्यूपिल, प्यूपिल तो दिखता ही है। ये आपका लेंस है जो कि कौन सा होता है, कॉन्वेक्स लेंस होता है। इमेज क्रिएट होती है आपकी किस पे, कॉर्निया पर। ये येलो पोर्शन जो आप देख रहे हो, यहाँ पर होते हैं नंबर ऑफ सेल्स जो कि लाइट सेंसिटिव है। जैसे ही लाइट आती है ये सिग्नल प्रोवाइड करना शुरू कर देती है भाई कि इमेज बन रही है, सारा सिग्नल जाएगा। कैसे जाएगा, इस ऑप्टिकल नर्व के थ्रू जाएगा। कहाँ पहुंचेगा, ब्रेन के विजन सेंटर में पहुंचेगा। और एक पॉइंट ये होता है आपका ब्लैक आउट। ये ब्लैक आउट क्यों होता है, तो ब्लैक आउट इसलिए होता है क्योंकि सारी इंफॉर्मेशन आके मिल गई। मतलब कि देखिए यहाँ से सेल ने आपने, यहाँ से सेल्स ने इंफॉर्मेशन पहुंची, यहाँ से मतलब सारी सेल्स की इंफॉर्मेशन आकर के मिल गई, तो वो क्या हो जाएगा आपका ब्लैक आउट पॉइंट हो जाएगा, मतलब कोई इमेज फॉर्मेशन नहीं, ठीक है। तो ये पॉइंट कहाँ होता है, यहाँ पे होता है, क्योंकि सारी ऑप्टिकल नर्व जिस पॉइंट पर आकर के मिलती है वो आपका ब्लैक आउट पॉइंट है, ठीक है। अब हमने आंखों के स्ट्रक्चर के बारे में जान लिया, अब जानते हैं उसकी पावर के बारे में, ठीक है। अब आप बोलेंगे इलेक्ट्रिकल सिग्नल के बाद मैम पावर भी आ गया इसमें, तो जी हाँ, आपने देखा होगा कि आप अगर किसी को आंखों में प्रॉब्लम होती है तो आपको नॉर्मली आप क्या कहते हो, अरे आपको हाई पावर का चश्मा लगा हुआ है, ऐसा सुनते हो ना आप। अब ये पावर का क्या मतलब होता है, पावर ऑफ अकोमोडेशन बेसिकली ये होता है। और पावर ऑफ अकोमोडेशन का क्या मतलब होता है, the ability of eye lens to adjust its focal length, मतलब कि आंखों के लेंस की वो एबिलिटी जिसकी मदद से वो फोकल लेंथ को एडजस्ट कर पाते हैं, उसे हम पावर ऑफ अकोमोडेशन कहते हैं, ठीक है। अब ये फोकल लेंथ को एडजस्ट करने की ज़रूरत क्यों पड़ती है, तो हमें देखिए अभी मैं नॉर्मल हूँ, ठीक है, अगर मुझे दूर की चीज़ देखनी है तो भी मैं देख पाऊंगी, पास की चीज़ देखनी है तो भी मैं देख पाती हूँ। कैसे देख पाती हूँ, अगर हम लेंस को देखें, लेंस की एक प्रॉपर फोकल लेंथ होती है जिससे हम पास की चीज़ों को एक लिमिट तक या मतलब अकॉर्डिंग टू फोकल लेंथ हम चीज़ें, चीज़ों की इमेज को देख पाते हैं। आंखों में क्या होता है, हमारी आंखें अगर प्रॉपर है तो हमें दूर का पास का हर चीज़ आसानी से दिखाई दी जाती है, ठीक है। तो ये कैसे दिखाई देती है, अगर मुझे फार पॉइंट देखना है या नियर पॉइंट देखना है तो इन सारी चीज़ों के लिए मुझे फोकल लेंथ को एडजस्ट करना पड़ेगा लेंस की, ठीक है। तो लेंस की जो फोकल लेंथ है वो ऑटोमेटिकली एडजस्ट हो जाती है और उसकी इसी एबिलिटी को हम क्या कहते हैं, हम उसे कहते हैं पावर ऑफ अकोमोडेशन, ठीक है। अब हम इन पॉइंट्स को समझें उससे पहले ना हमें ये पता होना चाहिए एक नॉर्मल आई जो होती है उसका मैक्सिमम फार पॉइंट और मिनिमम नियर, मतलब मैक्सिमम नियर पॉइंट कौन सा होता है। नियर पॉइंट और फार पॉइंट का मतलब क्या होता है, मतलब कि कितनी दूरी की चीजें आप देख पा रहे हो, कितना पास का आप देख पाते हो। तो नियर पॉइंट क्या होता है, Near point of the eye. तो हम, हमारी जो नॉर्मल आई है वो 25 सेंटीमीटर की चीज़ों को आसानी से साफ-साफ देख पाती है, मतलब कि वो पॉइंट जिस पर हम किसी इमेज को क्लियरली देख पा रहे हैं, ठीक है, उसे हम क्या कहते हैं, उसका near point. So the minimum distance at which the object can be seen most distinctly without strain, मतलब कि हमें कोई दिक्कत नहीं जा रही उसको देखने के लिए, ठीक है, कोई परेशानी नहीं हो रही, साफ-साफ उस चीज़ की इमेज या उस चीज़ को आप देख पा रहे हो, तो वो सबसे पास की चीज़ को, उसे हम क्या कहते हैं, near point of the eye, ठीक है। सो विदाउट स्ट्रेन अगर आप किसी ऑब्जेक्ट को बहुत करीबी से देख पा रहे हो तो वो क्या कहलाता है, least distance of distinct vision, ठीक है। It is also called the near point of the eye. For the young adult with normal vision the near point is about 25 centimetre. तो नॉर्मल एक एडल्ट है अगर, तो उसकी नॉर्मल आई का कितना डिस्टिंक्ट होता है, कितना डिस्टेंस का देख सकता है वो, 25 सेंटीमीटर का। ऐसे ही होता है फार्थेस्ट पॉइंट। अब फार्थेस्ट पॉइंट का क्या मतलब होता है? फार्थेस्ट पॉइंट मतलब कि कितना दूरी का, तो हम इनफाइनाइट डिस्टेंस का चीज आसानी से हमारी आँखों की मदद से देख सकते हैं। The farthest point up to which the eye can see object clearly is called the far point. मतलब जितनी दूरी तक अपनी आँखों से साफ-साफ किसी ऑब्जेक्ट को देख पा रहे हो तो वो आपकी आँखों का फार पॉइंट होता है। Clearly it is infinite for a normal eye. ये नॉर्मल आई के लिए इनफाइनाइट होता है। Normal eye can see object clearly that are between 25 centimetre and infinite. अगर हम नॉर्मल आई की बात करें तो वो 25 सेंटीमीटर से इनफाइनाइट तक की चीज़ों को इजीली देख सकता है। इनफाइनाइट मतलब कि कोई भी वैल्यू हो सकती है। क्लियर है? अब ये पर्सन टू पर्सन वेरी भी कर पा-, कर सकती है। क्लियर है? अब बात ये उठती है कि फार पॉइंट समझ गए, नियर पॉइंट समझ गए, इन चीज़ों के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, फोकल लेंथ को एडजस्ट करना पड़ेगा। तो एक चीज़ आप ध्यान रखिए, कभी-कभी आप सुनते हैं ना कि कम पावर है, ठीक है, या ज़्यादा पावर है, ठीक है, तो ज़्यादा पावर का चश्मा किसको लगता है, जिसको पास का दिखाई नहीं देता। कम पावर के लिए दूर की चीज़ों के लिए लगता है। तो ये किससे डिसाइड होता है? तो देखिए, अगर हमें दूर की चीज़ देखनी है, क्लियर है, कैसे देखनी है, अगर आपको दूर की चीज़ देखनी है तो आपके लेंस का जो फोकल लेंथ है वो कैसा होना चाहिए, ज़्यादा होना चाहिए। याद रहेगा आपको, दूर की चीज़ों के लिए लेंस का जो फोकल लेंथ है, ठीक है, वो कैसे होना चाहिए, ज़्यादा होना चाहिए। ज़्यादा फोकल लेंथ का मतलब है कि आपका जो लेंस है वो धीरे-धीरे कैसा हो जाएगा, पतला हो जाएगा, कुछ इस तरह से ये पतला लेंस हो जाएगा। अब जैसे दुबले पतले आदमी की पावर कैसी होती है, कम होती है, तो पतला लेंस मतलब कि पावर डिक्रीजेस, ठीक है।
अब वहीं अगर हम बात करें नियर बाय ऑब्जेक्ट्स को देखने की, ठीक है, तो उस केस में फोकल लेंथ कैसी होना चाहिए, कम होनी चाहिए। फोकल लेंथ कम है तो लेंस कैसा हो जाएगा आपका, थोड़ा सा मोटा होगा और इसके लिए आपका पावर कैसा हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि थोड़ा तगड़ा इंसान है तो उसमें पावर ज़्यादा हो सकती है, ठीक है ना। चलिए, तो ये होता है आपका पावर ऑफ अकोमोडेशन, क्लियर है। और यहाँ से हमने दो चीज़ें सीखी, near point of the eye and far point of the eye. एक और चीज़ होती है वो होती है कैटरैक्ट, ठीक है। अब कैटरैक्ट क्या होता है? The crystalline lens of people, ठीक है, हमारा जो लेंस है जो कि क्रिस्टलाइन होता है, बेसिकली ओल्ड एज में क्या होता है कि कुछ प्रोटीन्स के कारण, है ना, वो बायो, बायोलॉजिकल टर्म्स में हम ज़्यादा ना जाएं, लेकिन कुछ दिक्कतों की वजह से वो थोड़ा सा क्लाउडी और मिल्की सा हो जाता है, धुंधला धुंधला हो जाता है, जिसकी वजह से कैटरैक्ट की जो प्रॉब्लम है वो ओल्ड एज में होना शुरू हो जाती है। मतलब कि समय के साथ साथ जो हमारी आंखों का लेंस जो है वो धुंधला होना शुरू हो जाता है, है ना, जिसके कारण से जो चीज़ें हैं वो साफ साफ दिखाई नहीं देती है। दिस कॉजेस पार्शियल और कंप्लीट लूज ऑफ विजन, ठीक है। तो इस मोतियाबिंद का नाम आपने सुना होगा, ठीक है, तो वो इसी वजह से होता है। तो इसकी वजह से या तो व्यक्ति को पार्शियल या फिर पूरी तरीके से उसका जो विजन है वो भी जा सकता है। It is possible to restore vision through a cataract surgery. तो कैटरैक्ट सर्जरी की मदद से हम चीज़ों को सही भी कर सकते हैं। मतलब देखिए आजकल क्या है ना कि लेज़र ऑपरेशन के थ्रू आंखों की सारी चीज़ों को ना लगभग ठीक किया जा सकता है, ठीक है, जिसकी वजह से अगर ओल्ड एज में किसी को ये प्रॉब्लम हो भी रही है कैटरैक्ट की तो वो ईजिली सॉल्व हो जाएगी। अब हमने क्या क्या जान लिया भाई, आई के स्ट्रक्चर के बारे में जान लिया, ये देख लिया कि हमारी आंखों से हम कितने पास का और कितने दूर का देख सकते हैं। पावर क्या होती है, पावर ऑफ अकोमोडेशन, मतलब कि फोकल लेंथ को हमारे लेंस किस तरह से एडजस्ट कर पा रहा है, कितना प्रॉपर एडजस्ट कर पा रहा है, वो उसकी पावर ऑफ अकोमोडेशन होती है। और हमने ये भी जाना कि अगर फोकल लेंथ इंक्रीज होती है तो पावर डिक्रीज होगी, अगर फोकल लेंथ डिक्रीज होती है तो पावर इंक्रीज होगी। फोकल लेंथ को अगर आप इंक्रीज कर रहे हो तो लेंस थोड़ा सा पतला होता है, और फोकल लेंथ को आप डिक्रीज करते हो तो लेंस थोड़ा सा मोटा होता है, दैट मीन्स कि थोड़ा थिक हो जाता है। ये सब किसकी वजह से होता है? और ये सब आपकी सिलरी मसल्स की मदद से होता है। सिलरी मसल्स ही हैं जो कि आपकी पूरी चीज़ों को कॉन्ट्रैक्ट करने का काम करती हैं, ठीक है, मतलब कि एक्सपांड करने का, कॉन्ट्रैक्ट करने का काम जो है इन मसल्स की मदद से ही होता है। क्लियर है? अब हम ये जानते हैं कि चलिए अभी मैम ने हमें बताया था कि जो भी लाइट रे आपके प्यूपल से आती है, लेंस से होकर के जाती है, वो आपके रेटिना के ऊपर एक इमेज का फॉर्मेशन करती है, राइट। रेटिना पर इमेज का फॉर्मेशन जब होता है, रेटिना पर सेल्स में उसके, ठीक है, सारी सेल्स पर जब लाइट की इंफॉर्मेशन पहुंचती है तो वो एक्टिव हो जाती हैं और काम करना चालू कर देती है और इमेज का फॉर्मेशन करती है, ऑप्टिकल नर्व के थ्रू ब्रेन तक पहुंचाती है। क्लियर है?
अब अगर ये जो लाइट रेज हैं, ठीक है, वो प्रॉपरली रेटिना तक ना पहुंचे, है ना, और बीच में ही कहीं पर ये अटक जाए तो क्या होगा, आपको क्या चीजें दिखाई देगी? मतलब कि आपका ये जो आई का स्ट्रक्चर है, ठीक है, कुछ इस तरह से ये जो आई का स्ट्रक्चर अपन इस तरह से अगर डिजाइन करें, ठीक है, तो अगर ये जो भी लाइट रे यहाँ से आपके एंटर कर रही हैं, ठीक है, वो आपके रेटिना तक ना पहुंचे, रेटिना के सेल्स तक ना पहुंचे, तो क्या आपको चीजें दिखाई देंगी? जी नहीं, आपको चीजें नहीं दिखाई देंगी। मतलब रेटिना के कहीं पहले कहीं वो बनने लग जाए इमेज सारी की सारी, तो क्या होगा? ये जो भी इंफॉर्मेशन आई से आ रही है लाइट के फॉर्म में, अगर वो रेटिना तक ना पहुंचे तो, तो क्या हमें चीजें दिखाई देगी? जी नहीं, क्योंकि अभी हमने देखा कि जो सेल्स होती हैं रेटिना की वो प्रॉपर इमेज का फॉर्मेशन करती है, वो इससे इलेक्ट्रिकल सिग्नल ऑप्टिकल नर्व को देती है और हमारे ब्रेन तक वो चीज़ पहुंचती है। लेकिन अगर ब्रेन तक प्रॉपर चीज़ें नहीं पहुंच पा रही, मतलब कि कुछ ही सेल्स इस, अ, चीज़, इस लाइट्स की एनर्जी से, से, एनर्जाइज्ड हो रही है, एक्टिव हो रही है, तो क्या प्रॉपर इमेज बनेगी? नहीं, हल्की धुंधली या बिल्कुल भी किसी चीज़, किसी व्यक्ति को चीज़ें नहीं दिखाई देंगी, ठीक है, बिल्कुल तो नहीं, बहुत धुंधला धुंधला सा कुछ उसको दिखाई देगा, ठीक है। तो ये किसके वजह से होता है? तो इसके दो केसेस होते हैं, चलिए उनको समझ लेते हैं, है ना। तो अगर रेटिना पर चीजें नहीं बन रही हैं, दैट मीन्स कि उसकी आई में कुछ डिफेक्ट है। जैसे कि there are mainly three common refractive defects of vision. हमारी आंखों के तीन डिफेक्ट्स हो सकते हैं। सो, पहला होता है मायोपिया और नियर साइटेडनेस, ठीक है, क्या होता है? मायोपिया और near sightedness. Next is hypermetropia और far sightedness, and third is presbyopia. Myopia, ये जो दिक्कत है हमारी आंखों में, वो किस लिए होती है? जब हमें दूर का दिखाई नहीं देता, ठीक है, दूर की चीज आपको नहीं दिखाई देती है तो वो होता है आपका मायोपिया। जब आपको पास की चीजें नहीं दिखाई देती हैं तो वो होता है हाइपरमेट्रोपिया, ठीक है। एंड लास्ट इज प्रेसबायोपिया, है ना। अब हम लोग जब इस चीज़ को याद करते थे, जब अपन स्टूडेंट होते हैं तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं याद करने के लिए, आपको कुछ, अ, स्लोगन्स या ऐसा समथिंग कुछ कहानी इसके साथ जोड़नी होती है। तो वैसे ही एक कहानी हमने इसके साथ जोड़ी थी कि एक, एक लेडी बैठी होती है और उसको दूर से आने वाला उसका पिया दिखाई नहीं देता, ठीक है। तो दूर से नहीं दिखाई दिया उसका पिया, तो उसको क्या था, उसे था मायोपिया, क्योंकि उसको दूर से आने वाला उसका पिया दिखाई नहीं दे रहा था। इस तरह से हम चीज़ों को याद करते थे, तो आप भी याद रख सकते हैं इसे। तो मायोपिया मतलब कि जब आपको दूर का दिखाई नहीं दे, मतलब अगर किसी को मायोपिया है तो उसे दूर का नहीं दिखाई देगा, और अगर हाइपरमेट्रोपिया है तो हाइपरमेट्रोपिया का मतलब कि पास का आपको नहीं दिखाई दे रहा, एकदम हाइपर हो गया उसका पिया, तो उसको पास का नहीं दिखाई दिया, ठीक है। और प्रेसबायोपिया जो है वो अगेन ओल्ड एज में ये प्रॉब्लम जो है ज़्यादा हो जाती है कि ना तो हमें दूर का ना ही हमें पास का दिखाई देता है, ठीक है।
सो मायोपिया और उसका करेक्शन, हम ये दोनों चीजें समझेंगे कि मायोपिया का कंडीशन क्या होती है। देखिए नॉर्मल विजन कैसा होता है कि जो लाइट रेज आई वो आपके कॉर्निया से होती हुई प्यूपल, प्यूपल तक पहुँची, वहाँ से लेंस पर गई, आइरिस ने कंट्रोल किया, सेलरी मसल्स ने कंट्रोल किया, फोकल लेंथ को एडजस्ट किया, और जो आपकी इमेज है वो कहाँ पर बनेगी, आपके रेटिना पर बनेगी। ये जो येलो कलर आपको दिख रहा है ये है आपका रेटिना। क्लियर है? अब इस रेटिना पर जब इमेज बनती है तो जितनी भी आपकी जो ऑप्टिकल नर्व है, ठीक है, यहाँ पर बनने वाली इमेज को, है ना, रेटिना पर बनने वाली, जो रेटिना पर बनने वाली इमेज को सारी नर्व उसके, क्योंकि रेटिना में क्या होती है, सेल्स होती है, सेल्स एक्टिव होती है, सिग्नल जनरेट करती है, और ये नर्व इन सिग्नल को कहाँ ले जाने का काम करती है, आपके ब्रेन तक, ब्रेन तक ले जाएँगी और आपको इमेज दिखाई देगी। मायोपिया के केस में क्या होता है कि इमेज जो है वो रेटिना पर ना बन करके उसके सामने बनती है, थोड़ी से आगे की तरफ। आगे की तरफ बनने की वजह से क्या होता है कि आपको दूर का दिखाई नहीं देगा, साफ-साफ दिखाई नहीं देगा। ऐसा नहीं कि पूरे तरीके से नहीं दिखाई देता है, थोड़ा सा धुंधला दिखाई देता है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, दूर का देखना है, तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा आपको, अगर मुझे दूर का देखना होगा तो हमें क्या करना पड़ता है, लेंस आपका कैसा होना चाहिए, थोड़ा सा पतला हो जाना चाहिए, ठीक है। और आपको क्या करनी पड़ेगी, आपकी फोकल लेंथ को इंक्रीज करना पड़ेगा। फोकल लेंथ इंक्रीज करने के लिए क्या करेंगे आप, तो इस कंडीशन में हम क्या करते हैं, यहाँ पे कॉनकेव लेंस का यूज करते हैं। तो डॉक्टर आपको क्या सजेस्ट करते हैं, कॉनकेव लेंस सजेस्ट करते हैं, ठीक है, जिसकी वजह से जो इमेज, ठीक है, आपके कहाँ बननी चाहिए थी, आपके रेटिना पर बननी चाहिए थी, वो कहाँ नहीं बन रही थी, रेटिना पर ना बनते हुए कहीं और बन रही थी, उसके आगे बन रही थी, तो उसको पीछे करने के लिए आपने क्या किया, यहाँ पर कॉनकेव लेंस का उपयोग किया, ठीक है। क्यों नहीं दिख रहा होगा आपको दूर का, क्योंकि फोकल लेंथ प्रॉपरली एडजस्ट नहीं हो रही थी, ठीक है। तो फोकल लेंथ को एडजस्ट करने के लिए आपने क्या किया, एक और वहाँ पे सामने कॉनकेव लेंस लगा दिया। कॉनकेव लेंस पर लाइट आई, ऑलरेडी वो क्या है, आपकी इमेज का फॉर्मेशन करेगा, ठीक है, और वो फिर आपका आँखों तक पहुंचेगा, तो आपका प्रॉपर फोकल लेंथ एडजस्ट होकर के, मतलब जो आपकी डिस्टर्ब्ड है उसी पर ही, क्योंकि ऑलरेडी वो एडजस्ट होकर के आ रही है सामने से लाइट रेज, ठीक है, तो आपकी आँखों में जब पहुंचेगी तो जो प्रॉब्लम थी वो उसका सॉल्यूशन निकलेगा और आपका जो इमेज है वो रेटिना पर ड्रॉ हो जाएगा, कुछ इस तरह से। तो हम क्या करते हैं मायोपिया के करेक्शन के लिए, मायोपिया के करेक्शन के लिए हम क्या लगा देते हैं, कॉनकेव लेंस का यूज करते हैं। क्लियर है? चलिए आगे चलेंगे, फिर होता है हाइपरमेट्रोपिया। हाइपरमेट्रोपिया मतलब कि जब आपको पास का दिखाई ना दे, तो पास का क्यों नहीं दिखाई दे रहा है? रेटिना पर नहीं इमेज बन रही तो कहाँ बन रही है? पीछे की तरफ कहीं इमेज बन रही है, ठीक है। क्यों? तो फिर वो दिखाई नहीं दे पा रही, पास का बिल्कुल एकदम जूम्ड हो जा रहा है, जैसे लेंस के केस में होता है एकदम बाहर निकल जा रहा है, हमें दिख ही नहीं पा रहा है। क्यों? फोकल लेंथ को एडजस्ट करना पड़ेगा, कम करना पड़ेगा, तो कैसे करें? इसके लिए हम क्या लगा देंगे, इसका निवारण क्या है, इसका सॉल्यूशन क्या है, तो आप इसमें कॉन्वेक्स लेंस लगा दो, ठीक है। So normal vision near object is clear, normal vision में आपको क्लियर दिख रहा है, ठीक है। अब हाइपरमेट्रोपिया ऐसे है तो फार साइडेड आई, ठीक है। अब आपकी जो चीज़ें हैं, है ना, आपको इतने पास की चीज़ें जो हैं वो आपको ब्लरी सी दिखाई देंगी, धुंधली धुंधली सी दिखाई देंगी। तो इसके लिए आप क्या करें, तो इसके लिए हम यहाँ पर क्या लगा देते हैं, प्लस लेंस का यूज़ करते हैं। मतलब कि बेसिकली हम यहाँ पे कॉन्वेक्स लेंस का यूज़ करते हैं, ठीक है। ये देखिए near point of hypermetropic eye का अगर अपन देखें तो वो कैसा होता है, नियर पॉइंट होता है यहाँ, ठीक है, जिससे आपकी इमेज कहाँ बनती थी, रेटिना पर। लेकिन अब नियर पॉइंट यहाँ है तो आई देखिए, अगर आपका लेंस है ये, इसको समझे कैसे, तो हमने लेंस क्योंकि पढ़ा ही हुआ है इसलिए अभी अपन इस पार्ट को स्किप करते हुए आगे चले गए। मान लीजिए पॉइंट ए है, ये लाइट रेज आई, ठीक है, इस तरह से, ठीक है, तो कहाँ मिलेंगी, एक पॉइंट पर जाकर के ये देखिए, मान लीजिए आपका ये प्रिंसिपल एक्सेस है तो ठीक है, यहाँ से लाइट आई, रिफ्रैक्ट हुई और कहाँ जाएंगी, ये पॉइंट पर आकर के मिलेंगी, ठीक, फोकस पर आकर के मिलेंगी। तो कहाँ है वो, रेटिना पर है, तो इस तरह से रेटिना पर इमेज बनना चाहिए थी। लेकिन अब यहाँ पे क्या हो रहा है कि आपको पास का दिखाई नहीं दे रहा है, ये लाइट रेज आ रही हैं और यहाँ पे जाकर के फोकस कहाँ पे हो जाएगा, यहाँ पे, तो आपको चीज़ें जो है वो साफ-साफ दिखाई नहीं देगी। इसके लिए हम क्या करते हैं, इसके लिए हम कॉन्वेक्स लेंस का यूज़ करते हैं, ठीक है। अब होता है प्रेस बायोपिया इसका करेक्शन। तो प्रेस बायोपिया क्या होता है बेसिकली, तो ओल्ड एज जब पीपल होते हैं जो, उस दौरान हमारा लेंस क्योंकि धीरे-धीरे खराब होने लग जाता है, तो जिसकी वजह से, ठीक है, ये प्रोटीन का फॉर्मेशन उस लेंस के ऊपर होने लग जाता है, जिसकी वजह से हमें ना तो पास का ना ही दूर का दिखाई देता है, क्योंकि लेंस जो है वो धीरे-धीरे हार्ड होना शुरू हो जाता है। लेंस बेसिकली कैसा होता है, आपका जेली टाइप होता है, लेकिन अगर वो हार्ड होने लग जाएगा तो फोकल लेंथ के एडजस्टमेंट में, चाहे दूर के लिए हो चाहे पास के लिए हो, मतलब चाहे बढ़ाना हो फोकल लेंथ को चाहे घटाना हो, दोनों ही केसेस में हमें दिक्कत होने लगेगी लेंस को। तो इस केस को हम बोलते हैं प्रेस बायोपिया, जिसकी वजह से आपकी जो इमेज है या तो वो रेटिना के बाहर बनती है या रेटिना के सामने, मतलब दोनों ही केसेस इसमें हो सकते हैं, ठीक है।
तो इसके लिए आप किसका यूज़ करोगे? तो जब हमें दूर का नहीं दिखाई दे रहा था तो हमने कॉनकेव लेंस का यूज़ किया। जब हमें पास का दिखाई नहीं दे रहा था तो हमने कॉन्वेक्स लेंस का यूज़ किया। जब दोनों ही नहीं दिखाई देंगे तो हम क्या करेंगे, डबल लेंस का यूज़ करेंगे, मतलब कॉनकेव प्लस कॉन्वेक्स। इस तरह से हम एक लेंस का यूज़ करेंगे जिसकी मदद कारण हम इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, चलिए अब आ जाते हैं हम Colorful World पे। ठीक है, अब हम यहाँ से ये समझेंगे कि हमने लाइट की मदद से चीज़ों को हम आसानी से देख पाते हैं। लाइट क्या है? एक तरीके की एनर्जी है जिससे हम चीज़ों को देख पा रहे हैं। हम हमारी आंखों की मदद से चीज़ों को देख पा रहे हैं। हमारी आंखों में भी लेंस हैं जो कि चीज़ लाइट का Refraction कर रही हैं और हमारे ब्रेन तक वो सिग्नल जब जा रहा है तो हमें चीज़ें आसानी से दिखाई दे रही हैं। अब इस लाइट के अंदर होता क्या है? तो लाइट आपको कैसे दिखाई देती है? एकदम सफ़ेद, है ना, अगर आप लाइट की बात करें। बट एक्चुअल में आपको पता ही होगा, क्योंकि हम सेवन क्लास में भी पढ़ चुके हैं कि light is the combination of seven colours. ठीक है, उसमें सेवन कलर्स होते हैं जो कि अकॉर्डिंग टू वेवलेंथ हमें कुछ दिखाई देते हैं, कुछ नहीं दिखाई देते हैं। तो इस चीज़ की स्टडी हम प्रिज्म की मदद से ज़्यादा बेहतर करने, कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो हम ये देखते हैं कि प्रिज्म होता क्या है। तो अगर प्रिज्म की बात करें तो प्रिज्म एक सॉलिड फिगर होता है जिसमें दो ट्रायंगुलर इसके फेसेस होते हैं, साइड्स होते हैं, अपोजिट साइड्स, जैसे कि आप ये देख रहे हैं, और तीन इसमें रेक्टेंगुलर साइड्स होती हैं, ये जो आपको बीच में दिखाई दे रहे हैं। प्रिज्म का ये जो एंगल है, ये अगर मैं इस साइड की बात करूँ, यहाँ पे जो एंगल बनता है इसको हम कहते हैं एंगल ऑफ प्रिज्म, क्लियर है। एंड इसके जो फेसेस होते हैं, है ना, ये इक्वल होंगे और एक दूसरे के पैरेलल होते हैं। ठीक है, equal in shape and parallel to each other होंगे। नेक्स्ट चीज, अगर कोई भी लाइट रे प्रिज्म में एंटर करती है तो उसे दो सरफेसेस से होकर के गुजरना पड़ता है, मतलब कि जो Refraction होता है इसमें वो दो सरफेसेस के थ्रू होता है। अब यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट लाइंस हमने लिखी हुई है कि जैसे कि it is a solid figure having two triangular bases and three rectangular surfaces and is the closed surface. ठीक है, ये क्लोज सरफेस होता है और इसमें दो ट्रायंगुलर और तीन रेक्टेंगुलर सरफेसेस होती हैं। The angle between each surface is the angle of prism. हर एक मतलब जो इसमें एंगल बन रहा है वो क्या कहलाता है, एंगल ऑफ प्रिज्म कहलाता है। The opposite surfaces are equal surfaces and are parallel. जो भी इक्वल सरफेसेस होती हैं, अपोजिट सरफेसेस, जैसे अगर वो दोनों ट्रायंगुलर फेसेस की मैं बात करूं तो ये दोनों कैसी सरफेस होंगी, इक्वल होंगी और एक दूसरे के पैरेलल होंगी, मतलब कभी भी मीट नहीं करेंगी। And there are two refracting surfaces which means the surface where refraction of light take place. मतलब कि यहाँ पर दो रिफ्रैक्टिंग सरफेसेस होती है। तो लाइट रे अगर एंटर करेगी तो इसमें दो सरफेसेस के थ्रू उसे बाहर जाना होगा। Refraction दो लाइट सरफेसेस के थ्रू होगा। तो चलिए अब अपन इसी Refraction को समझते हैं। तो नेक्स्ट टॉपिक है Refraction थ्रू अ प्रिज्म। अब Refraction का क्या मतलब होता है? लास्ट चैप्टर में हमने समझा था कि लाइट में Reflection होता है और Refraction होता है। अगर किसी सरफेस से जाएगी, ठीक है, अनपॉलिश्ड सरफेस है या फिर मतलब पॉलिश्ड सरफेस है, रफ सरफेस है, तो उससे लाइट क्या होती है, रिफ्लेक्ट होती है, मतलब कि लाइट रे उस पर इंसिडेंट करेगी और बाउंस बैक हो जाएगी, ठीक है। उसे हम क्या कहते हैं, जब बाउंस बैक होती है तो उसे हम कहते हैं रिफ्लेक्टेड रे। Refraction के केस में क्या होता है, लाइट रे इंसिडेंट होती है और मीडियम से होकर के गुजरती है और बाहर निकल जाती है। जैसे एग्जाम्पल के लिए एयर एक मीडियम है, ग्लास दूसरा मीडियम है, एयर से ग्लास में एंटर करेगी और बाहर चली जाएगी, मतलब कि उसमें ट्रांसपेरेंट मटेरियल होता है, या लाइट रे जो होती है वो एक मीडियम से दूसरे मीडियम में क्या करती है, ट्रेवल कर सकती है, उसे हम क्या कहते हैं, Refraction ऑफ light. Refraction में जो लाइट रे है वो अपने पाथ से डेविएट हो जाती है। अब कैसे डेविएट होती है, तो हमने देखा था कि अगर रेयर मीडियम से डेंसर मीडियम में लाइट रे पहुंचेगी, रेयर मीडियम जैसे एयर रेयर मीडियम है, वाटर डेंसर हो जाएगा उसके कंपैरिजन में, ग्लास डेंसर मीडियम है, और अगर एयर की बात करें तो वो रेयर मीडियम है, ठीक। तो रेयर मीडियम से अगर डेंसर मीडियम में लाइट रे एंटर करती है तो वो अपने पाथ से डेविएट होती है। अब कहाँ डेविएट होती है, किस तरफ डेविएट होती है, तो अगर हम उस पॉइंट पर जिस पर वो किसी दूसरे मीडियम में इंसिडेंट कर रही है, जिस पॉइंट से होकर के अगर हम उस पर एक नॉर्मल ड्रॉ करें, तो जब रेयर से डेंसर की तरफ लाइट रे जाती है तो वो नॉर्मल की तरफ क्या होती है, डेविएट होती है। और अगर डेंसर से रेयर की तरफ जाएगा, अगर लाइट रे डेंसर मीडियम से रेयर मीडियम की तरफ निकलती है तो वो away from the normal deviate होती है। क्लियर है? अब ये सारे कॉन्सेप्ट आपको मैंने रिवाइज करवा दिए। अब चलिए आ जाते हैं Refraction थ्रू अ प्रिज्म। अब हमने यहाँ पर वही कॉन्सेप्ट लिया कि एक लाइट रे आ रही है, वो प्रिज्म पर आती है, तो प्रिज्म पर जब कोई लाइट रे इंसिडेंट करती है तो हम उसे कहते हैं उस लाइट रे को इंसिडेंट रे। तो यहाँ पर ये जो ओ दिख रहा है आपको, ये आपका इंसिडेंट रे ऑफ लाइट है, ठीक है। अब ये इस प्रिज्म पर इस पॉइंट पे आकर के इंसिडेंट होती है। अब यहाँ पर आपका रेयर मीडियम क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएगा, ये रेयर मीडियम है, ओके। और कहाँ एंटर कर रही है ये, ये अब डेंसर मीडियम में, प्रिज्म में। प्रिज्म क्या है, ग्लास का बना हुआ है, तो मतलब डेंसर मीडियम में जाने वाली है, ठीक है। तो अब यहाँ पे हमने इस पॉइंट पर क्या किया, एक नॉर्मल ड्रॉ किया। अब ये हमने नॉर्मल ड्रॉ कर लिया है इस तरह से, ठीक है। तो ये 90 डिग्री बनाएगा ये, ठीक है। इसके साथ में इस पॉइंट से हमने ये लाइन बनाई और ये नॉर्मल ड्रॉ किया, तो ये 90 डिग्री एंगल बन गया। ये आपका नॉर्मल आपने इस पॉइंट पर बना दिया। अब इस नॉर्मल को मैंने आगे की तरफ एक्सटेंड कर दिया, डेंसर मीडियम की तरफ हम इसको इस तरह से लेकर आ गए। अब हमारी जो लाइट रे है वो कहाँ जानी चाहिए, ऊपर की तरफ जाएगी या नीचे की तरफ जाएगी, तो टुवर्ड्स नॉर्मल जाती है, क्योंकि रेयर से डेंसर में जो लाइट रे है वो नॉर्मल की तरफ आती है, तो ये नॉर्मल की तरफ आ गई, ठीक है। अब ये लाइट रे इसमें इस तरह से पहुँच गई, ठीक। अब यहाँ पे जब ये इस पॉइंट पर इंसिडेंट होती है और आपने यहाँ पर जो नॉर्मल ड्रॉ किया है, इसके बीच के एंगल को आप क्या कहते हो? एंगल ऑफ इंसिडेंस। क्या एंगल होगा ये? एंगल ऑफ इंसिडेंस, मतलब किस एंगल से लाइट रे रेयर मीडियम से डेंसर मीडियम में जाने से पहले किसी मीडियम में इंसिडेंट हो रही है। ये मीडियम है, इसमें किस एंगल से इंसिडेंट हो रही है, तो ये आपका आई वन एंगल है, जिसे आप क्या कहोगे? एंगल ऑफ इंसिडेंस। ठीक है, अब जैसे ये एंगल ऑफ इंसिडेंस है, उसी तरीके से किस एंगल से ये डेविएट हो रही है वो भी एक एंगल होगा, तो उसे हम क्या कहते हैं? एंगल ऑफ डेविएशन। कौन सा एंगल होगा वो? Angle of deviation. तो एक्चुअल में अगर मैं यहाँ पर एंगल ऑफ डेविएशन निकालूं, ठीक है, तो ये नॉर्मल है, ठीक, तो एंगल ऑफ डेविएशन कितना हो जाएगा आपका, देखते हैं इसको कैसे निकालेंगे। अब मान लीजिए कि यहाँ पर प्रिज्म नहीं होता, नॉर्मल लाइट रे होती, अगर लाइट रे इंसिडेंट इस तरह से करती तो वो किस तरह से जाती? सीधा सीधा जाती, बिल्कुल स्ट्रेट, है ना। तो लाइट रे को जाना चाहिए था इस तरह से, लेकिन जा कैसे रही है? ऐसे जा रही है। तो ये एंगल क्या हो जाएगा कि एक्चुअली लाइट कैसे जा रही है और उसे जाना कैसे चाहिए था, एक्चुअल और इमेजिनरी, मतलब कि कैसे जाना चाहिए थी, उनके बीच का ये जो एंगल है वो क्या होगा? एंगल ऑफ डेविएशन। क्योंकि इस तरह से सीधी जानी चाहिए थी, बट इतने एंगल के साथ वो डेविएट हो गई और ऐसे जाने लगी। ठीक है, मतलब यहाँ से एंटर करी, सीधे सीधे जाने के बजाय ये कैसे जा रही है, थोड़ा सा डेविएट होके। तो कितने एंगल से डेविएट हो रही है? इस डेल्टा वन एंगल से डेविएट हो रही है। क्लियर है? अब यहाँ से तो हम कॉन्सेप्ट समझ गए कि जब उसने एंटर किया प्रिज्म के अंदर रेयर से डेंसर मीडियम में, तो इतने डेल वन एंगल के साथ, डेल्टा वन एंगल के साथ ये क्या हो गई, डेविएट हो गई। अब अंदर है तो बाहर भी आएगी क्योंकि ट्रांसपेरेंट मटेरियल है, Refraction हो रहा है। तो हमने बताया कि इसमें दो सरफेसेस से Refraction होता है, पहला हो गया, अब दूसरा देखते हैं Refraction. अब यहाँ पर प्रिज्म कैसा है, denser medium compare to air, है ना, बाहर के मीडियम के कंपैरिजन में प्रिज्म कैसा होगा, डेंसर मीडियम होगा। तो जब डेंसर से रेयर मीडियम की तरफ जाएगी तो क्या होगा, तो अगर डेंसर से रेयर मीडियम की तरफ जाएगी तो इसको समझने के लिए आप क्या करोगे, फिर से नॉर्मल ड्रॉ करोगे। तो यहाँ पे इस पॉइंट पर, मतलब जहाँ से ये प्रिज्म से बाहर निकलने वाली हो, उस पॉइंट पर आप क्या कर दें, एक नॉर्मल ड्रॉ कर दीजिए। तो आपने देखिए यहाँ पर ये नॉर्मल ड्रॉ कर दिया, क्लियर है, ये आपका पॉइंट हो गया। ठीक है, इस पॉइंट पर आपने नॉर्मल ड्रॉ किया। अब नॉर्मल जा रहा है इस तरह से, तो अगर लाइट रे जो है वो क्या होगी, कैसी जानी चाहिए थी, जानी तो चाहिए थी अगर मान लीजिए प्रिज्म नहीं होता, अगर लाइट रे इस तरह से आ रही है, सीधे स्ट्रेट आ रही है, तो उसे स्ट्रेट ही ज-, एक सेकेंड ना थोड़ा सा, हाँ, अगर लाइट रे इस तरह से आ रही है तो उसे सीधा ही जाना चाहिए था, ठीक है। बट हो क्या रहा है कि हमने नॉर्मल ड्रॉ करके देखा इस पॉइंट पर, तो इस नॉर्मल के अकॉर्डिंग लाइट रे को क्या होना है, जब डेंसर से रेयर मीडियम में जाएगी तो अवे फ्रॉम नॉर्मल होती है। तो इसका मतलब कि अगर नॉर्मल ऊपर है तो ऊपर बिल्कुल भी नहीं जाएगी, वो कहाँ जाएगी, नॉर्मल से दूर। तो ऊपर नॉर्मल है तो ऊपर तो जो भूल के भी नहीं जाएगी और नीचे की तरफ, तो इसलिए इसका डेविएशन कहाँ हो रहा है, इस तरफ हो रहा है। क्लियर है। तो अगर एक्चुअल में लेकिन कैसी जानी चाहिए थी, एक्चुअल में सीधा जाना चाहिए था, लेकिन जा ऐसी रही है। तो इन दोनों लाइट रेस के आ, बीच के एंगल को आप क्या कहोगे, इसको कहोगे आप डेल्टा टू, मतलब एंगल ऑफ डाइवर्जन टू, ठीक है, एंगल ऑफ डेविएशन टू, ठीक है। तो ये इमर्जेंट रे जो है, ये जो लाइट रे बाहर आती है उसे अपन क्या कहते हैं, इमर्जेंट रे कहते हैं। और ये जो एंगल यहाँ पर ड्रॉ हुआ है, ठीक है, नॉर्मल और इमर्जेंट रे के बीच में ये जो आई टू एंगल ड्रॉ हुआ है इसे अपन कहते हैं एंगल ऑफ इमरजेंस, ठीक है, कि किस एंगल से ये बाहर इमर्ज हो रही है, इमर्जेंट रे कैसे, किस एंगल से बाहर की तरफ निकल रही है, ठीक है। तो ये एंगल ऑफ इमरजेंस है और यहां से हम समझ गए कि ये आ गया आपका एंगल ऑफ डेल्टा टू। अब ये डेल्टा टू, यहाँ पर भी डेल्टा टू क्यों लिखा हुआ है, क्योंकि ये इक्वल वर्टिकली अपोजिट एंगल्स कैसे होते हैं, सेम होते हैं। तो ये वर्टिकल अपोजिट था इसलिए अपन ने इसको सेम लिख दिया, ठीक है। अब यहाँ पे तो देखिए हमने कैसे समझा कि एक प्रिज्म में जब कोई रे इंसिडेंट रे आती है तो उसका डेविएशन कैसा होता है और इमर्जेंट रे के साथ कैसा डेविएशन होता है, मतलब दो अलग-अलग तरीके के रे के साथ हमने डेविएट, डेविएशन को समझा। लेकिन हमें क्या देखना है कि हमें ओवरऑल प्रिज्म में कितना डेविएशन हुआ ये समझना है। तो चलिए अब इस बात पे आ जाते हैं, ये दोनों एंगल अपन समझ गए। अब देखिए कि अगर कोई लाइट रे इस तरह से आती और ये प्रिज्म नहीं होता तो आपकी लाइट रे कैसी जाती, बिल्कुल स्ट्रेट इस तरह से निकल जाती, ठीक है। अब मान लीजिए कि यहाँ से आपको लाइट रे दिख रही है, अपन अपोजिट बात करते हैं, ठीक है। पहला केस क्या देखा आपने कि अगर लाइट रे ऐसी जा रही है और यहाँ पर एंगल, यहाँ पे प्रिज्म नहीं होता तो लाइट रे कैसी निकल जाती है, इंसिडेंट रे बिल्कुल स्ट्रेट। सिमिलरली अगर मुझे यहाँ से कोई लाइट रे दिख रही है और यहाँ पे प्रिज्म नहीं है तो मैं क्या समझूंगी कि इस लाइट रे का पाथ क्या है, ऐसा, ठीक है। तो हमने इस पॉइंट को मिला दिया यहाँ से, ठीक है, ये देखिए ये है ना। अब एक्चुअल में अगर देखा जाए तो हमारी लाइट रे को जाना कैसे चाहिए था, इस डायरेक्शन में जाना चाहिए था, है ना, बट जा कहाँ रही है, इस डायरेक्शन में जा रही। तो एक्चुअल जो ओवरऑल डेविएशन है वो क्या है, वो है ये total angle of deviation is this delta, ठीक है। तो ये डेल्टा क्या है आपका, टोटल एंगल ऑफ डेविएशन।
अगर ये टोटल एंगल ऑफ डेविएशन है, इसका मतलब कि जब किसी लाइट रे ने एंटर किया और यहाँ से इमर्जेंट रे जो बाहर आई, उन दोनों का जो एंगल है वो इसके सम के बराबर है, मतलब कि इसके बराबर होना चाहिए अगर आप उन दोनों का सम रखें, मतलब कि डेल इक्वल्स टू क्या होना चाहिए, delta one plus delta two. ठीक है, तो अपन इसको चेक कर लेते हैं कि ऐसा ही हो रहा है क्या। ठीक है, तो यहाँ पे आप देखिए कि अगर ये इस कंडीशन में हमने इसको मिलाया तो ये एक ट्रायंगल यहाँ पर क्रिएट हो रहा है। ठीक है, तो ट्रायंगल की प्रॉपर्टी के अकॉर्डिंग क्या होता है, इस ट्रायंगल की प्रॉपर्टी के अकॉर्डिंग कि जिस अगर मान लीजिए कि यहाँ बाहर कोई एंगल बन रहा है तो उसके जिस साइड वाले एंगल को छोड़ करके बाकी के जो इसके दो अपोजिट एंगल्स होते हैं, दोनों की इक्वल होते हैं, इनके सम के बराबर ये एंगल होता है। तो देखिए यहाँ पर अगर ये डेल है तो इसका मतलब कि ये किसके बराबर होगा, इन दोनों ही एंगल्स के। इसको एक्चुअल में बोलते क्या है, ये आपका एक्सटर्नल एंगल है और ये आपका इंटरनल एंगल है। ठीक है, तो ये एक्सटर्नल एंगल जो होता है किसी भी ट्रायंगल का, वो अपने दोनों अपोजिट इंटीरियर एंगल के सम के बराबर होता है। तो देखिए हमने जैसा देखा कि अगर टोटल डेविएशन डेल्टा है तो वो आपके पहले डेविएशन प्लस दूसरे डेविएशन के सम के बराबर होना चाहिए। तो इस ट्रायंगल के मदद से हम इस चीज को प्रूफ भी कर रहे हैं। तो टोटल एंगल ऑफ डेविएशन क्या हो गया, del, that means del equals to delta one plus delta two. Clear हो गया। तो देखिए कि प्रिज्म में कैसे Refraction होता है, तो Refraction हमने समझा इसमें एंगल डेल के साथ, एंगल ऑफ डेविएशन डेल्टा के साथ में जो लाइट रे है वो रिफ्रैक्ट होती है, उसमें लाइट रे में Refraction का फिनोमेना होता है। समझ में आया आपको बात? तो यही सारी जो पूरा कॉन्सेप्ट है आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है। टोटल एंगल ऑफ डेविएशन पूछा जा सकता है तो वो होता है डेल। ठीक है, इस पूरे कॉन्सेप्ट को, इस पूरे डायग्राम को आपको इसमें बनाना होगा और इस चीज को थोड़ा सा समझाना होगा। चलिए, तो ये तो अपन समझ गए हैं Refraction थ्रू अ प्रिज्म। आगे चलते हैं और आप देखेंगे dispersion of white light by a glass prism. अब देखिए हमने देख लिया कि अगर कोई लाइट रे आती है तो वो स्ट्रेट तो नहीं जाएगी, वो उसका डेविएशन कुछ ना कुछ होगा। तो हमने देखा कि अगर लाइट रे यहाँ से एंटर कर रही है तो वो डेविएट होगी। अब हमें ये पता है कि लाइट जो है वो वाइट दिखती है, लेकिन एक्चुअल में वो कॉम्बिनेशन होती है सेवन कलर्स का। ठीक है, वो क्या, किसका कॉम्बिनेशन होती है, विबग्योर का। विबग्योर मतलब कि वी से वायलेट, आई से इंडिगो, बी से ब्लू, ओ, जी से ग्रीन, वाई से येलो, ओ से ऑरेंज एंड आर से रेड। ठीक है, अब ये इसको इस तरह से क्यों पढ़ते हैं, उल्टा क्यों पढ़ रहे हैं, इसलिए उल्टा पढ़ रहे हैं क्योंकि वायलेट जो है इसकी वेवलेंथ सबसे कम होती है, मतलब कि वो सबसे ज्यादा फैल जाता है। ठीक है, और रेड जो होती है वो उसकी वेवलेंथ सबसे ज्यादा होती है, वो सबसे कम डिस्पर्स होता है। देखिए जिसकी वेवलेंथ सबसे कम होती है वो ज्यादा फैलेगा। ठीक है ना। अब देखो कि यहाँ पे वाइट लाइट आई, एंटर करी और जब ये प्रिज्म के थ्रू बाहर निकलेगी तो ये सेवन कलर्स में डेविएट हो जाएगी। क्या हो जाएगी? सेवन कलर में डिवाइड हो जाती है, डिस्पर्स हो जाती है। डिस्पर्जन का मतलब क्या होता है? Splitting of white light into seven colours, ठीक है। व्हाइट लाइट का सेवन कलर्स में बिखर जाना, ठीक है, क्या कहलाता है? डिस्पर्जन ऑफ लाइट कहलाता है। तो अब ये देखेंगे हम कि सबसे ज्यादा लाइट का, व्हाइट लाइट क्योंकि सात कलर से मिलकर के बनी होती है, तो सबसे ज्यादा कौन सा कलर जो है वो डेविएट होगा। तो हमने आपको क्या बताया, जिसकी सबसे कम वेवलेंथ होगी, तो सबसे कम वेवलेंथ किसकी होती है? इस वायलेट की। अब देखिए, मान लीजिए कि यहाँ पे आपका इंसिडेंट हो रही है, ठीक है, और इस तरह से ये पॉइंट अपन ने बनाया, ठीक है, और यहाँ पर मैंने एक नॉर्मल ड्रॉ किया, ठीक। अब जो सबसे ज्यादा नॉर्मल से डेविएट होगी, देखिए डेविएट तो क्या होगी, सारी की सारी लाइट रे। अब इसका डेविएशन कैसे निकालोगे? यहाँ पे एक एंगल बनाओगे, यहाँ पर एक एंगल बनाओगे, और हमने क्या देखा है कि जब भी रेयर से डेंसर मीडियम में, डेंसर से रेयर मीडियम में लाइट जाती है, ठीक है, तो क्या होता है, वो नॉर्मल से दूर भागती है, away from the normal shift हो जाती है। तो देखिए लाइट रे यहाँ से डेंसर से रेयर में जा रही है तो अवे फ्रॉम नॉर्मल हो रही है। तो कौन सबसे ज्यादा अपने नॉर्मल से अवे हो रहा है, दूर जा रहा है, तो वायलेट जो है वो सबसे ज्यादा जाता है। इसलिए रेड कलर आपको सबसे ज्यादा दिखाई देता है क्योंकि इसकी वेवलेंथ सबसे ज्यादा होती है। और इसीलिए कारण भी यही है कि हम रेड कलर का यूज ट्रैफिक लाइट्स में और इन सब में करते हैं ताकि दूर से ही हमें दिखाई दे जाए। एंबुलेंस के उसमें भी रेड कलर होता है कि दूर से ही आपको दिखाई दे जाए, ठीक है। तो पहले तो चलिए डिस्पर्जन को समझते हैं और इस कॉन्सेप्ट को मैं अभी आपको नेक्स्ट स्लाइड में और बेहतर तरीके से समझाती हूँ। फिलहाल अपन डिस्पर्जन की अगर बात करें तो डिस्पर्जन ऑफ लाइट क्या होता है? When white light is pass through a glass prism, it splits into its spectrum of colours in order violet, indigo, blue, green, yellow, orange and red. इसको याद करने का तरीका क्या है, जैसा आप सभी को पता ही होगा, विबग्योर, ठीक है। इस कलर में वो क्या होती है, डिवाइड हो जाती है। And this process of white light splitting into its constituent, constituent colours is termed as dispersion. और इसी को हम क्या कहते हैं, डिस्पर्जन कहते हैं। अब देखिए यहाँ पे किस लाइट का सबसे ज्यादा डिस्पर्जन होगा। अब मान लीजिए कि यहाँ से आई रे ऑफ व्हाइट लाइट, ठीक है, ये रे ऑफ व्हाइट लाइट आ रही है, हमने क्या किया, यहाँ पर नॉर्मल ड्रॉ किया, ठीक है। लाइट रे कैसी होगी भाई, रिफ्रैक्ट, Refraction इसका होगा, अपने पाथ से डेविएट होगी, किस तरफ डेविएट होगी, टुवर्ड्स नॉर्मल, तो नॉर्मल की तरफ हुई तो ये आ गई, ठीक है। अब यहाँ से देखिए कि यहाँ आपका सीधा जाना चाहिए था, बट नॉर्मल आपने ड्रॉ किया यहाँ पे, ठीक है, और एक यहाँ पे, इस तरह से आपको एक कलर जो है इसका दिखाई देगा।
तो अवे फ्रॉम द नॉर्मल हमें इसको ड्रॉ करना है, ठीक है। तो देखिए अगर मैं यहाँ पे नॉर्मल ड्रॉ करूँ रेड पर और यहाँ पे ब्लू पर, तो देखिए रेड सब ज़्यादा अपने नॉर्मल से क्या हो रही है, डेविएट हो रही है, लेकिन इंडिगो जो है, ठीक है, या अपन सबसे लास्ट में बात करें, ये जो आपका वायलेट है, वायलेट कलर सबसे कम डेविएट हो पा रहा है, ठीक है। तो इसीलिए आपको जो नीचे सबसे ज्यादा क्या दिखेगा, वायलेट दिखेगा, ठीक। अब red light is refracted bends away from the normal, और ये क्या है, blue light is refracted bends away from the normal, ठीक है। इस तरह से नीचे की तरफ आपको क्या कलर दिखाई देगा, अपने नॉर्मल से सबसे करीब कौन दिखाई देगा आपको, वायलेट, और अपने नॉर्मल से सबसे ज्यादा दूर कौन है, रेड कलर है। तो जो जितना ज्यादा क्या होता है अपने नॉर्मल से डेविएट होता है वो उतना ज्यादा आपको दिखाई देता है, है ना। सो ये क्या है, dispersion of light through a glass prism. तो जब भी किसी ग्लास में लाइट एंटर करेगी तो वो इस तरह से सेवन कलर्स में डिवाइड हो जाएगी, जिसमें सबसे ज्यादा सबसे ऊपर की तरफ आपको कौन सा कलर दिखाई देगा, रेड कलर दिखाई देगा, क्योंकि उसकी वेवलेंथ ज्यादा होती है, वो अपने नॉर्मल से ज्यादा डेविएट होता है, ठीक है। हाँ, अब यहाँ पर एक नोट है that because white light contains a full range of colours, ठीक है, you can see all of them on the screen, small wavelength are refracted more than big ones. अब जैसे मैंने आपको बताया जिसकी वेवलेंथ कम होती है वो ज़्यादा रिफ्रैक्ट होते हैं। जैसे किसकी वेवलेंथ कम है यहाँ पर, यहाँ आपके इंडिगो की सबसे, इंडिगो और जो वायलेट है इनकी जो वेवलेंथ है वो सबसे कम है, तो ये ज़्यादा रिफ्रैक्ट होंगे। अब recombination of the spectrum of white light. अब ये जो वाइट लाइट है हमने उसको प्रिज्म में डाला, प्रिज्म में वो गई तो क्या हुआ, वो सेवन कलर्स में डिवाइड हो गई, ठीक है। ये आपकी वाइट लाइट आ रही है। फिर क्या हुआ, डिस्पर्जन हुआ। डिस्पर्जन मतलब कि सब सारी चीज़ें हुई, इसमें Refraction हुआ, वो अपने नॉर्मल से डिफ्लेक्ट हुई और इस तरह से बाहर आ गई। तो कैसे बाहर आती है, सेवन कलर्स के साथ बाहर आती है, ठीक है। अब अगर ये सेवन कलर्स के साथ बाहर आ रही है और इसी के सामने अगर मैं एक और प्रिज्म रख दूं, अगर मैंने सीधा ही प्रिज्म रख दिया तो क्या होगा, एग्जैक्टली वही के वही रेज, जैसे सात कलर है वैसे ही सात कलर बाहर आ जाएंगे। इसलिए मैंने क्या किया, यहाँ पर प्रिज्म को उल्टा करके रख दिया, ठीक है। ये देखिए यहाँ से मैंने प्रिज्म को क्या किया है, उल्टा कर दिया। और यहाँ पे मैं क्या करूंगी, नॉर्मल को ड्रॉ कर दूंगी। यहाँ पे मैंने नॉर्मल ड्रॉ किया, अब यहाँ पर मैंने नॉर्मल ड्रॉ किया, ठीक है। तो यहाँ पे जब आपने नॉर्मल ड्रॉ किया तो आप क्या देखोगे कि वो अपने नॉर्मल की तरफ जाएंगी, तो ये ऊपर की तरफ चलेगी, ये भी अपने नॉर्मल की तरफ जा रही हैं। अगर ये नॉर्मल की तरफ जा रही है और इस साइड पहुंचेंगी तो क्या होगी, आपको मिलती हुई नजर आएंगी, ठीक है। ये नॉर्मल आपने यहाँ ड्रॉ किया, एक तो वाइट रेड कलर की आपकी लाइन पर, एक आप यहाँ पे वायलेट कलर की लाइन पर आपने नॉर्मल ड्रॉ किया। अब जब रेयर से डेंसर मीडियम में जाती हैं तो क्या होती है, टुवर्ड्स नॉर्मल, नॉर्मल की तरफ सारी की सारी लाइट जाती हैं। तो ये नॉर्मल की तरफ जाएँगी, अगर ये नॉर्मल की तरफ जा रही है मतलब ऊपर जा रही है, ये नॉर्मल की तरफ जा रही है तो ये भी ऊपर जा रही है। तो अगर अपन इनको आगे एक्सटेंड करें, क्योंकि आगे जाके क्या होगी, आगे जाएँगे ही, है ना, एक बार डिफ्लेक्ट हो गई तो उसी पाथ को फॉलो करती है। आई ऐसे, फिर क्या हो गई, नॉर्मल यहाँ है तो नॉर्मल की तरफ क्या होंगी, जाती रहेंगी, इस तरह से गई, इसी तरीके से यहाँ पे जा रही थी, लेकिन क्या हो गई, डेविएट हो जाएँगी, किस तरफ, अपने नॉर्मल की तरफ। तो ये देखिए नॉर्मल की तरफ हो गई और आगे जाकर के ये सब एक पॉइंट पर मिल जाएँगी। इसका मतलब जब बाहर निकलेंगी तो सारी की सारी, चाहे वो आपकी ऑरेंज हो, येलो हो, ग्रीन हो, ब्लू हो, सारी की सारी जो लाइट रे हैं ये एक पॉइंट पर आकर के मिल जाएँगी। जब सब एक पॉइंट पर आकर के मिल जाएँगी, सेवन कलर्स एक साथ मिल जाएँगे, तो बाहर अगर आपको जो लाइट मिलेगी और आप यहाँ पर स्क्रीन लगा दें, पेपर लगा दें, तो आपको उस पर कैसी लाइट मिलेगी, आपको उस पर व्हाइट लाइट मिलेगी। क्योंकि अब आपने क्या किया है कि जो प्रिज्म से डिस्पर्जन हो रहा था, लाइट रे जो बिखर रही थी, हमने उनको वापस से एक पॉइंट पे आकर के मिला दिया। तो मिला देने से क्या हो गया, सारे कलर्स अगेन मिल गए, सारे कलर्स मिल गए तो क्या हो गया, ये व्हाइट लाइट में कन्वर्ट हो गया। क्लियर? सो ये क्या है, recombination of spectrum of white light. अगर वही अगर हम क्या करते कि अगर आप यहाँ पर जैसे इस डायग्राम में देखिए, ये आपका सीधा प्रिज्म है, अगर मैं एक और सीधा प्रिज्म इस तरह से यहाँ पर लगा देती, ठीक है, तो आपका नॉर्मल कैसा होता, नॉर्मल आप इसको ऐसे ड्रॉ करते, यहाँ पर भी नॉर्मल कैसा ड्रॉ होता, इस तरह से ड्रॉ होगा। अब अगर नॉर्मल इधर है तो आपकी जो रेड लाइट है वो किस तरफ डिफ्लेक्ट होगी, यहाँ पर, एक मिनट, हाँ मैं इसको थोड़ा सा रफ करके फिर से ड्रॉ करती हूँ, ठीक है। आपने यहाँ पर नॉर्मल ड्रॉ किया, यहाँ पर नॉर्मल ड्रॉ किया, अब रेड लाइट किस तरफ आएँगी, क्योंकि ये कहाँ से कहाँ जा रही है, रेयर से डेंसर मीडियम में, तो अपने नॉर्मल की तरफ आएँगी, तो ये देखिए आ गई, ये भी कहाँ जाएगा, अपने नॉर्मल की तरफ। तो मतलब एक दूसरे से क्या हो रही है, ये यहाँ पे स्क्रीन लगाओगे तो एक दूसरे से दूर जाती हुई दिखाई दे रही है। अगर मैंने यहाँ पर एक, एक और प्रिज्म ड्रॉ कर दिया होता, ये देखिए ये एक और मैंने प्रिज्म यहाँ पर ड्रॉ कर दिया, यहाँ पर मैंने नॉर्मल ड्रॉ किया, ठीक है, तो इस नॉर्मल में ये रेड लाइट इस तरफ आने की कोशिश करेगी, ये वायलेट इस तरफ आने की कोशिश करेंगी, तो ये एक दूसरे से कैसी हो रही हैं, एक दूसरे से दूर जा रही हैं। वहीं अगर मैंने एक उल्टा प्रिज्म यहाँ पर लगा दिया होता, ठीक है, उल्टा प्रिज्म लगा दिया होता, तो आपका नॉर्मल कुछ इस तरह से ड्रॉ आप यहाँ पर करते, ठीक है, और जब ये रेड लाइट आती तो ऊपर की तरफ जाती, वॉलेट भी ऊपर की तरफ जाती, और आप उन्हें आगे बढ़ाते तो इस डायग्राम की अगर आप देखोगे तो ज़्यादा समझ में आएगा, और आप उन्हें आगे बढ़ाओगे इस नॉर्मल के बाद, क्योंकि अपने नॉर्मल की तरफ जाएँगी, तो इस नॉर्मल की तरफ जाने के कर-, के कारण ये एक पॉइंट पर आकर के क्या हो जाएँगी, मिल जाएँगी। ये कहाँ जाएगी, ऊपर, ये भी ऊपर, तो दोनों मिली, नॉर्मल की तरफ डेविएट हुई, ये भी नॉर्मल की तरफ गई, और आगे बढ़ेंगे तो कहीं ना कहीं जाकर के सारे के सारे कलर्स मिलेंगे, और बाहर आपको कैसा कलर मिलेगा, व्हाइट कलर या व्हाइट लाइट ही आपको दिखाई देगी। तो ये क्या है, recombination of the spectrum of white light. तो व्हाइट लाइट आपने अगेन गेन कर लिया, क्लियर है। तो अब देखिए कि ये जो डिस्पर्जन ऑफ लाइट है वो आप डेली लाइफ में कहाँ कहाँ देखते हैं।
अभी हमें जो एग्जाम्स में आना है उसमें सिर्फ इतना ही पोर्शन हमें इससे पूछा जाएगा पर्टिकुलर चैप्टर से, ठीक है। आपके बुक्स में दिया होगा कि, आ, why the colour of sky is blue, ठीक है, रन सनराइज के समय, सनसेट के समय जो स्काई का कलर होता है वो क्यों चेंज हो जाता है। तो ये पोर्शन अभी एग्जाम में नहीं आ रहा है, इसलिए अभी अपन सिर्फ यहीं तक सारी चीज़ों को समझेंगे, क्योंकि हम ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ रहे हैं। क्लियर है? तो अभी लेकिन हमें बस इतना जानना है कि कुछ एग्जाम्पल्स क्या क्या है। तो जो सारी चीज़ें अभी हमें पढ़ना है वो डिस्पर्जन के लिए के केस में ही है। जैसे, अ, रेनबो का फॉर्मेशन होना, ये डिस्पर्जन ऑफ लाइट है, क्योंकि वहां पर जो पानी की एक एक बूंद है वो किसकी तरह काम करने लगती है, प्रिज्म की तरफ। और जब लाइट रे उसमें एंटर करेंगे तो क्या होगा, वो कलर्स को फैला देगा। व्हाइट लाइट क्या करेगी, सात कलर्स में डिवाइड हो जाएगी प्रिज्म के अंदर जाते ही। जिसकी वेवलेंथ ज्यादा होगी वो आपको ज्यादा दिखाई देगा और जिसकी कम होगी वो कम दिखाई देगा, क्योंकि वो ज्यादा फैल जाएगा। ज्यादा फैल जाएगा तो हमें देखना कम हो जाएगा, जो सिमटा हुआ रहेगा एक जगह पर है वो आपको ज्यादा दिखेगा, है ना। रेड कलर बहुत सारा है एक साथ है तो आपको दिख रहा है, अगर फैला दोगे, दूर दूर फैला दोगे तो क्या होगा, वो भी दिखना कम हो जाएगा, लेकिन उसकी वेवलेंथ ज्यादा है तो वो ज्यादा फैलता नहीं, जिसकी वेवलेंथ कम होती है वो ज्यादा डिस्पर्स हो जाता है। तो रेनबो फॉर्मेशन किसके कारण होता है, डिस्पर्जन के कारण होता है। Petrol poured on water will will show the different colours. अब आपने अगर पानी के ऊपर पेट्रोल की बूंदें छिड़क दी हो तो उसमें भी आपको डिस्पर्जन दिखाई देगा। Prism splits the light into different colours on passing through it. वही प्रिज्म में अगर आप लाइट को डालोगे तो उस लाइट का, का जो कलर का कॉम्बिनेशन है वो आपको दिखाई देने लग जाएगा। सोप बबल्स में कभी आप अगर बाहर, बाहर की अगर रोशनी आ रही है और आप देखो कि बबल्स जो है वो, या घर में भी अगर आप ट्यूबलाइट की रोशनी में भी हैं तो कभी-कभी आपको कलर्स दिखाई देने लगते हैं बबल्स में, तो वो डिस्पर्जन ऑफ लाइट के कारण ही होता है। सीडी प्लेयर में जो सीडी होती है आपकी, उसमें भी जो आपको सेवन कलर्स दिखाई देते हैं वो डिस्पर्जन के कॉन्सेप्ट के कारण होते हैं। Dispersion could be seen from the plastic scales, plastic scale में भी होता है। Recombination of the spectrum of white light, और साथ ही साथ इसमें आपको वाइट लाइट का रिकॉम्बिनेशन भी स्केल में देखने को मिलता है, ठीक है, क्योंकि स्केल की बनावट कुछ इस तरह से होती है। तो भाई हमने यहाँ पे पूरा Human Eye और Colorful World को समझ लिया। I hope आपको ये पूरा वीडियो, तो हमें पहला पॉइंट पता होना चाहिए चार्ज क्या होता है। अब देखिए आपको पता है कि कोई भी मैटर है उसके अंदर होते हैं एटम्स, ठीक है, कोई भी एटम हो, ठीक, उस एटम के अंदर क्या होता है, न्यूक्लियस होता है। उस न्यूक्लियस के पास ना उसके दो मेंबर होते हैं, एक होता है कौन सा, प्रोटॉन, और एक होता है इलेक्ट्रॉन। ओके, आप ये मान लीजिए कि प्रोटॉन जो है वो पॉजिटिवली चार्ज होता है और इलेक्ट्रॉन जो है वो नेगेटिवली चार्ज होता है। अब जैसे घर में दो बच्चे होते हैं कि एक अपनी मम्मी पापा से थोड़ा ज़्यादा अटैच होता है, वो अपनी मम्मी पापा को छोड़ करके नहीं जाना चाहता, और एक होता है थोड़ा सा शैतान जिसको पूरी बाहरी दुनिया में घूमना होता है, तो वो शैतान बच्चा है इलेक्ट्रॉन, ठीक है, जो कि उसके बाहरी ऑर्बिट में फ्रीली मूव करता रहता है, ठीक है।
अब किसी भी एटम के अंदर नंबर ऑफ प्रोटॉन और नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन होते हैं बराबर, ठीक है। अगर ये बराबर ना हो तो क्या होगा? अगर बराबर है पहली चीज तो वो क्या होते हैं, तो अगर दोनों बराबर है तो उस कंडीशन में चीज जो भी आपका मैटर है वो न्यूट्रल कंडीशन में होता है, ठीक है, वो एटम क्या होगा, न्यूट्रल होगा। लेकिन अगर कोई एक चीज कम हो जाए तो क्या हो जाएगा, ये अनबैलेंस हो जाएगा। अनबैलेंस मतलब कि, कि क्या होता है अनबैलेंस, चलिए हम बताते हैं। तो देखिए, अगर अभी अपन क्या इसको बेसिक बेसिक ऊपरी तरीके से इसलिए देख रहे हैं क्योंकि अभी अपन वन शॉट वीडियो पढ़ने वाले हैं, तो वन शॉट में हमें जो जो चीज़ें हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है हम उस पर थोड़ा ज़्यादा फोकस करेंगे। बट एक थोड़ा सा पीछे की हिस्ट्री या हमें इसके पीछे का कॉन्सेप्ट जो है वो पता होना चाहिए, ठीक है। तो मैंने क्या बताया आपको कि अनबैलेंस की कंडीशन कब होती है, जब कोई एक चीज़ कम हो जाए। उनमें से कौन सी चीज़ कम होती है, तो हमेशा इलेक्ट्रॉन की जो अमाउंट है वो ही इंक्रीज होता है या डिक्रीज होता है, ठीक है। अगर इंक्रीज हो जाएगा तो फिर वो एक अलग चीज़ कहलाएगी, अगर डिक्रीज हो जाएगा तो अलग चीज़ कहलाएगी। अभी चीज़ क्या है, तो बेसिकली आपको पता है कि हर पॉइंट पर कंसंट्रेशन होता है चार्जेस का, क्योंकि हर चीज़ में क्या है, एटम्स हैं, एटम्स के अंदर न्यूट्रॉन्स हैं, ठीक है, और उसमें प्रोटॉन्स हैं, इलेक्ट्रॉन्स हैं, ठीक है। अब हर चीज़ में इलेक्ट्रॉन्स हैं। अब ये जो इलेक्ट्रॉन्स की एक्सेस और डेफिशिएंसी है उसी से बनता है चार्ज। तो बेसिकली व्हाट इज चार्ज, तो अगर मैं चार्ज को बोलूं तो चार्ज इज द एक्सेस और डेफिशिएंसी ऑफ इलेक्ट्रॉन। ये जो की पॉइंट है आप इसे याद रखिए, ठीक है। चार्ज क्या होता है, अब देखिए एक्सेस। अब एक्सेस का मतलब जब किसी चीज में किसी पॉइंट पर क्या हो जाए, इलेक्ट्रॉन का जो अमाउंट है वो ज्यादा हो जाए। अब इलेक्ट्रॉन कैसा होता है, नेगेटिवली चार्ज, ठीक है। अब अगर किसी पॉइंट पर नेगेटिव चार्ज ज्यादा है, नेगेटिवली चार्ज इलेक्ट्रॉन ज्यादा है, तो क्या होगा, वो पॉइंट कैसा कहलाएगा, नेगेटिवली चार्ज, ठीक है। अब वहीं अगर किसी पॉइंट में इलेक्ट्रॉन कम है तो उस केस में क्या होगा, वो क्या कहलाएगा, वो कहलाएगा पॉजिटिव चार्ज। क्लियर हुआ? तो चार्ज का मतलब क्या होता है, एक्सेस और डेफिशिएंसी। मतलब अगर मैं आपको दो पॉइंट बोलूं कि एक पॉइंट है आपका पॉजिटिव पॉइंट और एक पॉइंट है आपका नेगेटिव पॉइंट, तो आप क्या समझेंगे कि क्या यहाँ पर नंबर ऑफ जो आपके प्रोटॉन्स है वो ज्यादा है या यहाँ पर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन ज्यादा है। तो बेसिकली प्रोटॉन की जो संख्या है वो तो वैसी की वैसी ही रहती है, उसमें कोई चेंजेस नहीं होते, क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन ही है जो कि एक एटम से दूसरे एटम में ट्रांसफर हो सकता है, एनर्जाइज हो सकता है, एनर्जाइज जब होता है और उसके बाद ही यहाँ से वहां जाना शुरू कर देता है, ठीक है। तो किसी भी पॉइंट पर अगर चार्ज को आपको एक्सप्लेन करना है तो आपको क्या ध्यान में रखना है, पॉइंट पर अगर आप चार्ज को एक्सप्लेन कर रहे हैं इसका मतलब ये है कि उस पॉइंट पर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स जो है, ठीक है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स जो है या तो वो बहुत ज्यादा है या फिर कम है। अगर कम है तो क्योंकि कम होंगे इलेक्ट्रॉन तो क्या कम हो जाएगा, नेगेटिव साइन कम होगा, इसलिए वो पॉइंट क्या कहलाएगा, पॉजिटिव पॉइंट कहलाएगा। क्योंकि वहां पर, क्योंकि देखिए किसी भी एटम में नंबर ऑफ प्रोटॉन्स और नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कैसे होते हैं, आपके बिल्कुल सेम होते हैं, ठीक है। पी और एन की जो मात्रा है वो बिल्कुल बराबर होती है, ठीक है, अब अपन ने क्या, हमने क्या किया यहाँ पर, हमने यहाँ पर पहला केस आप देख रहे हो कि ये the atom is negatively charge. अब ये एटम नेगेटिवली चार्ज क्यों कहला रहा है, क्योंकि यहाँ पर सेवन इलेक्ट्रॉन्स हैं, ठीक है, एक इलेक्ट्रॉन ज्यादा है और प्रोटॉन की संख्या कितनी है, सिर्फ छह है, ठीक है। अब इसके छह होने की वजह से क्या होगा, यहाँ पर नेगेटिव चार्ज क्योंकि एक ज्यादा है इसलिए ये क्या पॉइंट कहलाएगा आपका, नेगेटिव पॉइंट कहलाएगा। यहाँ पे दोनों की संख्या बराबर है इसलिए हम इसको क्या कहेंगे, हम इसे कहेंगे कि ये न्यूट्रल है, ना तो इसमें कोई एक पॉजिटिव पॉइंट ज्यादा है ना ही इसमें कोई एक नेगेटिव पॉइंट ज्यादा है, ठीक। वहीं आप देखो कि जब इलेक्ट्रॉन का जो अमाउंट है वो कम हो गया, फाइव इलेक्ट्रॉन्स हो गए और यहाँ पे सिक्स प्रोटॉन्स हैं, इसका मतलब क्या, नेगेटिव जो आपका चार्ज है इलेक्ट्रॉन वो कम है और ज्यादा क्या है, पॉजिटिव है, इसलिए आप इसको क्या कहोगे, पॉजिटिवली चार्ज एटम, ठीक है। आया बात समझ में? तो बेसिकली अगर मैं बोलूं कि चार्ज क्या है बच्चों, तो आपको क्या याद रखना है, excess and deficiency of electron. Okay, तो चार्ज की अगर प्रॉपर डेफिनेशन देखी जाए तो charge is nothing but the presence and absence of the appropriate number of electrons, ठीक है, कि कितने appropriate number of electrons present है या एब्सेंट है, हम उसे क्या कहते हैं, हम उसे कहते हैं charge. It is very difficult to separate positive charge from the nucleus. The charge acquired by the body thus depends upon the number of electron present in that body. अब देखिए, आप देख पा रहे हैं अगर यहाँ पर डायग्राम, तो अब इस डायग्राम में देखिए कि जो न्यूक्लियस है उससे उसका जो प्रोटॉन है और न्यूट्रॉन है बिल्कुल पास पास में फिक्स्ड है, वो बहुत ही टाइटली बाउंडेड होते हैं, ठीक है। और ये जो इलेक्ट्रॉन है ये बाहरी ऑर्बिट में इस तरह से मूव करते रहते हैं, ठीक है। अब इनका ये जो बाहरी ऑर्बिट में मूव करते रहना है, इसका मतलब ये होता है कि ये अपने न्यूक्लियस से इतने ज़्यादा टाइटली बाउंडेड नहीं है एक्सटर्नल एनर्जी आने पर। अब एक्सटर्नल एनर्जी इनको कैसे मिलेगी, मतलब जब ये चार्ज हो जाएँगे, चार्ज कैसे हो जाते हैं, तो या तो आप इन पर क्या कर दो, आप अगर हम इसे फ्रिक्शन करते हैं, जैसे आपने ग्लास रॉड पर अगर आप अगर किसी सिल्क का मटेरियल आप रब करते हैं तो उसमें आपको चार्जेस फील होने लगते हैं, ठीक है, अट्रैक्शन आपको दिखता है, या फिर कंडक्शन की वजह से, इंडक्शन की वजह से ये क्या हो जाते हैं, चार्ज हो जाते हैं। चार्ज का मतलब क्या कि अवेलेबल है इलेक्ट्रॉन यहाँ से वहाँ जाने के लिए, लेकिन उनको बस एक थोड़ी सी एनर्जी की ज़रूरत है कि वो एक एटम से दूसरे एटम में जंप कर पाए। क्लियर है, आया इतना समझ में? सो, अब ये जो चार्ज है इसके बारे में हम समझ गए कि charge is nothing but the excess और the deficiency of electron. Okay, if there is a number of, uh, uh, if there is a more number of electrons, then the, uh, point is called as negatively charged. If there is a less number of electrons, then that point is called as positively charged. Okay, clear. अब क्योंकि कूलम ने इसका रूल निकाला था, इसके बारे में इन्होंने जानकारी निकाली थी, इसलिए इसका जो यूनिट है वो होता है coulomb. Okay, so it is the SI unit of charge. और ये किसकी ऐसी यूनिट है? ये चार्ज की एसआई यूनिट है, स्टैंडर्ड यूनिट है जो कि all over the world use की जाती है, coulomb. Okay, so charge on electron is 1.6 into ten to the power 19 coulomb. अब एक इलेक्ट्रॉन पर कितना चार्ज होता है? एक इलेक्ट्रॉन के ऊपर का जो चार्ज है वो है 1.6 into ten to the power minus nineteen coulomb. ठीक है, ये एक इलेक्ट्रॉन का चार्ज है, मतलब कि इतना चार्ज एक इलेक्ट्रॉन कैरी करता है। ठीक है, क्या है कि एक इलेक्ट्रॉन इतना चार्ज अपने ऊपर कैरी करेगा। अब टाइप्स ऑफ इलेक्ट्रिक चार्ज, तो हमने जैसे अभी आपको बताया कि दो तरीके के इलेक्ट्रिक चार्जेस होते हैं, पॉजिटिवली चार्ज और एक होता है नेगेटिव चार्ज। क्लियर है? पॉजिटिव चार्ज का मतलब क्या होता है? पॉजिटिव चार्ज मतलब कि जहां पर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कम हो। नेगेटिव चार्ज का मतलब क्या होता है कि जहां पर आपके नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स ज्यादा हो। The material with an excess of electrons are called negatively charge. जहां पर ज्यादा नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं उसे हम नेगेटिवली चार्ज कहते हैं। तो भाई हम ये समझ गए कि चलिए ठीक है, मैटर के अंदर एटम्स हैं, एटम में क्या होते हैं, हमारा न्यूक्लियस होता है जिसमें प्रोटॉन्स होते हैं और इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। ये जो इलेक्ट्रॉन्स हैं इनकी अधिकता, मतलब अगर ये ज़्यादा है, अगर ये कम है, तो उससे हमें दो पॉइंट मिलते हैं, पॉजिटिव और नेगेटिव। ठीक, अब मैंने आपसे क्या कहा कि इलेक्ट्रॉन जो है उन्हें अगर एनर्जाइज्ड कर दिया जाए, एनर्जी मिल जाए, तो वो क्या करते हैं, एक जगह से दूसरी जगह जंप करना शुरू कर देते हैं। अब इनका ये जो जंप करना है ये एक इलेक्ट्रॉन के बारे में बता रही हूँ, ऐसे अनगिनत इलेक्ट्रॉन्स इसमें होते हैं। ठीक है, अब ये जितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हैं, मतलब बहुत सारे इलेक्ट्रॉन्स हैं, जब ये एक साथ एक जगह पर किसी एक डायरेक्शन में जाना शुरू कर दें तो, जैसे कि मान लीजिए कि आपका जो वाटर का फ्लो है, ठीक है, वो एक जगह पर जाने, जाना शुरू कर देते हैं, तो आप क्या कहते हो कि ये पानी फ्लो कर रहा है किसी एक डायरेक्शन में। जैसे आपने टंकी से बाल्टी में पाइप लगाया तो टंकी से कहाँ आ रहा है, ये बाल्टी में आ रहा है, तो इसका डायरेक्शन आपको समझ में आ गया। क्यों? क्योंकि सारे के सारे जो वाटर मॉलिक्यूल्स हैं वो कहाँ आ रहे हैं, आपके बाल्टी के अंदर आ रहे हैं। उसी तरीके से जब चार्ज जो है वो एक जगह से दूसरी जगह एक साथ जाना शुरू कर जाते हैं तो वो एक फ्लो की तरह दिखता है। किसकी तरह? चार्ज के फ्लो की तरह। और यही चार्ज का जो फ्लो है उसे आप क्या कहते हो? इसी चार्ज के फ्लो को हम कहते हैं Electric Current. मैं आपसे कह रही थी कि करंट भी एक तरीके का फ्लो है, तो करंट किसका फ्लो है? तो current is the flow of electric charge, ठीक है, विद रिस्पेक्ट टू टाइम। मतलब एक पर्टिकुलर टाइम में कितना चार्ज फ्लो हुआ है उसी को हम क्या कहते हैं, उसी को हम कहते हैं करंट। ठीक है, सो, आगे हम करंट पे चलेंगे, लेकिन पॉजिटिव चार्ज के बारे में भी आप एक बार देख लें कि those with the deficiency of the electron are positively charge. जिसमें भी इलेक्ट्रॉन की मात्रा कम हो, इलेक्ट्रॉन का अमाउंट कम हो, उसे आप क्या कहेंगे? तो उसे आप कहेंगे पॉजिटिवली चार्ज। क्लियर है? नेक्स्ट इज न्यूट्रल। अब न्यूट्रल पॉइंट के बारे में मैंने अभी आपको डिस्कस किया, बट अगर एग्जाम में आपसे पूछ लिया जाए तो आप किस तरह से आंसर करेंगे? So when there is an identical number of positive and negative charge, the negative and positive charge would cancel out each other and the object would become neutral या simple if there is total, if the total number of electron is equals to the total number of the positive charge, okay, then the, uh, point और the matter और द ऑब्जेक्ट इज न्यूट्रल। क्लियर है? क्योंकि ये एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देंगे, क्योंकि हमने मैथ्स में छोटा सा रूल पढ़ा है, अगर आप प्लस टू माइनस टू कर दोगे, प्लस टू माइनस टू, तो क्या होगा? जीरो होगा। इसी तरीके से अगर पॉजिटिव चार्ज भी उतने ही हैं जितने नेगेटिव चार्ज हैं, तो दोनों आपस में कैंसिल आउट कर देंगे और आपका पॉइंट कैसा हो जाएगा? न्यूट्रल पॉइंट हो जाएगा। अब एक बात और जो हमें इस डायग्राम से याद रखनी है कि क्या ये पॉजिटिव पॉजिटिव एक दूसरे को क्या करते हैं? रिपेल करते हैं। इसी तरीके से नेगेटिव नेगेटिव एक दूसरे को रिपेल करते हैं, पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं। ठीक है, अब हम करंट का फ्लो पढ़ें उससे पहले ये जो अट्रैक्शन और रिपल्शन का कॉन्सेप्ट है ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। क्यों? क्योंकि चार्ज कहाँ फ्लो होते हैं, ठीक है। अब देखिए, हमने किसी पॉइंट पर ज़्यादा इलेक्ट्रॉन्स को रख दिया और एक पॉइंट पर आपके ज़्यादा क्या है, ज़्यादा इलेक्ट्रॉन्स नहीं, मतलब कम इलेक्ट्रॉन्स हैं। अब ये जहाँ पर ज़्यादा इलेक्ट्रॉन्स है ना, ये सभी न्यूट्रल होने के लिए, ठीक है, क्या करते हैं, एक जगह से दूसरी जगह में फ्लो करते हैं। ठीक है, अब ये जो इलेक्ट्रॉन का फ्लो है वो कहाँ से कहाँ होता है, तो भाई देखिए इलेक्ट्रॉन जो है आपके वो हमेशा, क्योंकि इलेक्ट्रॉन कहाँ ज़्यादा होते हैं, देखिए अगर इस डायग्राम के माध्यम से आप समझें, इस डायग्राम के थ्रू अगर मैं आपको एक्सप्लेन करूं तो बेसिकली अगर ये पॉइंट नेगेटिव पॉइंट है, ये पॉजिटिव पॉइंट है आपका सर्किट का, ठीक है, तो आपके इलेक्ट्रॉन्स कहाँ ज़्यादा है, यहाँ ज़्यादा है, तो इलेक्ट्रॉन यहाँ ज़्यादा है, तो ये किस तरह फ्लो करेंगे, तो ऑब्वियस सी बात है कि अभी मैंने आपको बताया कि अट्रैक्शन किसके बीच में होता है, अपोजिट चार्जेस के बीच में, और सेम चार्जेस के बीच में क्या होता है, रिपेल्शन होता है। अब यहाँ पे नेगेटिव चार्ज जो है वो किसकी तरफ अट्रैक्ट होंगे, पॉजिटिव की तरफ। अब नेगेटिव ही क्यों इधर आ रहे हैं, क्योंकि मैंने आपको बताया कि इलेक्ट्रॉन्स जो है वो जल्दी एनर्जाइज्ड होते हैं, अपने न्यूक्लियस से इतने ज़्यादा बाउंडेड नहीं होते हैं, इसी वजह से वो अपने पॉइंट को छोड़ करके फ्लो करना शुरू कर जाते हैं। अब यहाँ पर ज़्यादा नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स और उनका अट्रैक्शन किस तरफ हो रहा है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन एक तरीके से इन पे लग रहा है, वो क्या कहाँ पर है, वो पॉजिटिव चार्ज की तरफ है। तो इलेक्ट्रॉन्स कहाँ से कहाँ फ्लो होंगे आपके, इलेक्ट्रॉन्स जो है ये हमारे नेगेटिव चार्ज की तरफ, सॉरी पॉजिटिव चार्ज की तरफ फ्लो करना शुरू कर जाएँगे, ठीक है, इस डायरेक्शन में, ठीक है।
अब इनका फ्लो कहाँ से कहाँ है? नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ। अब इनसे जो पर्टिकुलर एक फ्लो प्रोड्यूस होता है, जो डायरेक्शन ऑफ करंट प्रोड्यूस होता है, जो करंट का डायरेक्शन आपको मिलेगा, जो चार्ज प्रोड्यूस होगा इनके आपसी टकराव से, तो उसे आप क्या कहते हो? उसे ही हम कहते हैं इलेक्ट्रिक करंट। अब ये जो, जब ये इस तरह से फ्लो करते हैं, आपस में टकराव इनका होता है, तो इनसे प्रोड्यूस होने वाला जो एक इलेक्ट्रिक चार्ज है वो किस तरफ फ्लो होता है? अपोजिट टू देयर डायरेक्शन। मतलब अगर ये इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वो नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ आ रहे हैं तो इनसे फ्लो होने वाला करंट, इनसे बनने वाला करंट की डायरेक्शन क्या होगी? पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ। ठीक है, ओके। तो ये होता है आपका छोटा सा कॉन्सेप्ट किसका? चार्जेस का। चार्जेस के बारे में हमने समझा, क्लियर है। अब आ जाते हैं हम इलेक्ट्रिक करंट की तरफ। तो इलेक्ट्रिक करंट जैसा भी मैंने आपको बताया, the flow of electric charge across a cross section of a conductor constitutes an electric current. क्या बताया हमने? The flow of electric charge across a cross section of a conductor constitutes an electric current. या सिंपल भाषा में हम समझे, the rate of flow of electric charge with respect to time is known as electric current. ठीक है, कि चार्जेस का किसी सर्किट में फ्लो होना कहलाता है करंट। क्लियर है। अब इसको और अच्छी भाषा में समझें तो ये देखिए कि इलेक्ट्रिक करंट किसमें फ्लो होगा? कंडक्टर में फ्लो होगा। तो अगर हम इलेक्ट्रिक करंट की वैल्यू निकालेंगे तो हम क्या करेंगे, हम ये देखेंगे कि कंडक्टर के जो क्रॉस सेक्शनल एरिया है, ये वाला एरिया, ठीक है, इसका ये जो क्रॉस सेक्शनल एरिया है उसमें इलेक्ट्रिक चार्ज जब फ्लो करते हैं, ठीक है, the flow of electric charge across a cross section of a conductor, ठीक है, उसे ही हम क्या कहते हैं, उसे हम कहते हैं इलेक्ट्रिक करंट। क्लियर है। अब it is defined as the rate of flow of electric charge through any section of conductor. Electric current is a scalar quantity and it is, uh, determined by I equals to Q by T. आया समझ में कुछ? देखिए सिंपल सा आपको पता है कि इलेक्ट्रिक चार्जेस के फ्लो होने के कारण करंट प्रोड्यूस होता है। अब लेकिन हम क्या करते हैं, साइंस में हर एक चीज़ को टाइम के अनुसार ही डिटरमाइन करते हैं, टाइम के रिस्पेक्ट में ही डिटरमाइन करते हैं। तो यहाँ पे करंट की अगर हम बात करें तो करंट क्या है? Rate of flow of charge. अब किसके रिस्पेक्ट में आप इसको चेक कर रहे हो, कितनी देर तक आप rate of flow of charge देखोगे, तो टाइम के रिस्पेक्ट में देखोगे। इसलिए हमने क्या कर दिया, I equals to Q by T कर दिया। अब बात आती है कि भाई जब आप किसी भी क्वांटिटी को पढ़ते हैं, फिजिकल क्वांटिटीज़ को, तो आपको ये ध्यान में रखना होता है, ये बताना होता है, ये चेक करना होता है कि whether it is a scalar quantity और अ वेक्टर क्वांटिटी। ठीक है, तो करंट कैसी क्वांटिटी है? करंट जो है वो एक स्केलर क्वांटिटी है।
ठीक है, इसका मैग्नीट्यूड होता है, इसलिए हम इसको क्या बोलते हैं, स्केलर क्वांटिटी। ठीक, सो बट डायरेक्शन क्या होती है इसकी, डिपेंड करती है। ओके, सो इलेक्ट्रिक करंट को बेसिकली हम एक स्केलर क्वांटिटी कहते हैं। वैसे इलेक्ट्रिक करंट जो है, ठीक है, ये टेंसर क्वांटिटी होती है। अब टेंसर क्वांटिटी क्या होती है ये अभी हम इतना कंफ्यूज आप, कंफ्यूजन आपको नहीं क्रिएट कर रहे हैं, ये हम थोड़ा आगे जाकर के पढ़ेंगे। बट फिलहाल आपको क्या याद रखना है कि अभी हम इसे एक स्केलर क्वांटिटी कंसिडर कर सकते हैं। क्लियर है। अब वेयर क्यू क्या है, ठीक है, क्यू क्या है यहाँ पर, the net charge flows across any cross section of a conductor, total number of charges across any cross section, मतलब उस पर्टिकुलर जहां पर आप उस करंट की वैल्यू निकाल रहे हो वहां पर फ्लो होने वाले चार्जेस का amount, the net charge flow across the cross section of a conductor. और टी क्या है, टाइम टी, ठीक है, इतने टाइम में टू सेकेंड भी हो सकता है, थ्री सेकेंड भी हो सकता है कि थ्री सेकेंड में कितने चार्ज फ्लो हुए उसका नेट अमाउंट आपको यहाँ पर लिखना है, उससे हमें करंट फ्लो तो पता चल जाएगा। मतलब इन सिंपल आप ये देखिए कि अगर आपको टोटल नंबर ऑफ चार्जेस दिए हुए हैं, टाइम दिया हुआ है और आपसे करंट पूछा हुआ है, तो आप इजीली इससे फाइंड आउट कर सकते हैं, I equals to Q by T. Okay, अब इलेक्ट्रिक करंट की यूनिट क्या होती है, तो इसकी यूनिट होती है एम्पियर, ये एसआई यूनिट है। वन एम्पियर इक्वल्स टू क्या हो सकता है, वन कूलम अपॉन वन सेकेंड। ठीक है, अब we know that I equals to क्या है, I equals to होता है Q by T, and Q की जो एसआई यूनिट होती है, चार्ज की जो एसआई यूनिट होती है वो होती है कूलम, टी की एसआई यूनिट होती है क्या, टी की एसआई यूनिट होती है सेकंड। तो अगर एक एम्पियर करंट फ्लो कर रहा है तो वो किस कारण से फ्लो कर रहा होगा, क्योंकि वहां पर वन कूलम चार्ज होगा इन अ, इन वन सेकेंड। ठीक है, so one ampere is one coulomb per second. Clear है, वन कूलम पर सेकेंड चार्ज जब फ्लो करेगा तो उससे वन एम्पियर करंट जो है वो प्रोड्यूस होगा। अब वन मिली एम्पियर, मिली एम्पियर अगर आपको दे, दे, दे दिया जाता है तो देखिए क्वेश्चन में आपसे कभी-कभी ये भी पूछा जा सकता है कि एक वन मिली एम्पियर का करंट फ्लो कर रहा है तो उससे कितना, अ, अ, रेजिस्टेंस की वैल्यू दी हुई है, तो आप ओम्स लॉ की मदद से वोल्टेज फाइंड आउट करके बताइए। अब हमें पता है कि वोल्टेज हमारा नॉर्मल वोल्ट्स में है, रेजिस्टेंस आपको, अ, ओम्स में दिया हुआ है, तो हम क्या करते हैं कि स्टैंडर्ड मान के चलते हैं कि जो एम्पियर है वो हम अभी सॉल्व करने के लिए, क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए यूज़ करेंगे। तो आपको क्या करना पड़ेगा, मिली एम्पियर को किस में कन्वर्ट करना पड़ेगा, एम्पियर में कन्वर्ट करना होगा। अब मिली को एम्पियर में कैसे कन्वर्ट करोगे, तो आप मिली की जगह क्या लिख देंगे, ten to the power minus three. मान लीजिए आपको दिया हुआ है वन मिल-, अ, मिली एम्पियर करंट, तो आप इसको एम्पियर में कैसे कन्वर्ट करेंगे, one into ten to the power minus three. मान लीजिए आपको दिया होता है कि सिक्स मिली एम्पियर करंट है, आप उसे एम्पियर में कन्वर्ट करिए तो कैसे करेंगे, six into ten to the power minus three कर देंगे। वहीं अगर आपको माइक्रो एम्पियर दिया हुआ है तो माइक्रो एम्पियर को किस तरह से कन्वर्ट करेंगे, तो माइक्रो एम्पियर को कन्वर्ट करने के लिए आपको क्या लिखना है, माइक्रो की जगह आप क्या लिख देते हैं, ten to the power minus six ampere.
चलिए, ये तो बहुत ही बेसिक कॉन्सेप्ट था जो कि आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स को पता होगा, लेकिन कभी-कभी क्या होता है ना, चीज़ें मिस हो जाती है, तो इसको याद रखिएगा। अब करंट को मेजर करने के लिए आप किस डिवाइस का यूज करते हो, एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो देखिए एम मीटर, एम का मतलब एम्पियर मीटर, तो जो एम्पियर को मेजर करे, मीटर का मतलब क्या होता है, किसी भी चीज को मेजर करने वाली डिवाइस। तो यहाँ पे एम मीटर, एम का मतलब ए एम, एम का मतलब है एम्पियर, तो एम्पियर मीटर मतलब जो करंट को मेजर करे वो मीटर, जिसको हम क्या कहते हैं, अमीटर या फिर एमीटर भी इसे बोला जा सकता है। ठीक है, तो ammeter is a device which is used to measure the current. Clear है? चलिए, तो यहाँ से हमने करंट के बारे में बेसिक कॉन्सेप्ट्स को जाना कि करंट क्या होता है। तो the rate of flow of current, the rate of flow of charge with respect to time is current. Its unit is ampere which is SI unit, and 1 ampere equals to 1 coulomb divided by 1 second. Now, uh, एक न्यूमेरिकल यहाँ पर दिया हुआ है, काफ़ी आसान सा न्यूमेरिकल है। किस तरह से आपको ये क्वेश्चन, ये जो फॉर्मूला है I equals to Q by T, वो यूज़ करना है। इसके लिए यहाँ पर एक छोटा सा न्यूमेरिकल हम देख लेते हैं। A current of 0.5 ampere is drawn by a filament of an electric bulb for 10 minutes. अब देखिए क्या है कि एक इलेक्ट्रिक बल्ब है, ठीक है, उसको ऑन करने के लिए उसमें क्या होता है, इलेक्ट्रिक बल्ब के अंदर फिलामेंट लगा होता है। आपने देखा होगा कि अगर ये बल्ब है इस तरह से, तो इसके अंदर ये फिलामेंट होता है, ठीक है। अब इस फिलामेंट को क्या करना पड़ेगा, करंट प्रोड्यूस करना पड़ेगा, करंट इसमें आना पड़ेगा, तब जाकर के ये ग्लो करेगा और आपको बल्ब जो है आपका ग्लो करता हुआ दिखाई देगा। सो, अगर a current of 0.5 ampere is drawn by a filament of electric bulb, अगर ये जो फिलामेंट है इलेक्ट्रिक बल्ब का वो 0.5 एम्पियर करंट प्रोड्यूस करता है 10 मिनट के लिए, तो find the amount of electric charge that flows through the circuit. अब इस सर्किट में, ठीक है, सर्किट मतलब क्या, एक कंप्लीट सर्किट होगा। ये सर्किट क्या होता है आगे हम और आपको क्लियर कर देते हैं, ठीक है। तो अब ये इलेक्ट्रिक बल्ब जो जल रहा है उसको जलाने में, उसमें 0.5 एम्पियर का करंट प्रोड्यूस करने में कितने टोटल नंबर ऑफ चार्ज लगे हैं, ये हमें यहाँ से आइडेंटिफाई करके बताना है। चलिए, तो अब I equals to कितना दिया हुआ है आपको, 0.5 एम्पियर दिया हुआ है। T कितना दिया हुआ है आपको, आपको दिया हुआ है 10 मिनट्स, ठीक है। अब हमें क्या फाइंड आउट करना है, हमें फाइंड आउट करना है चार्ज। तो हम किसकी मदद लेंगे, अब हमें पता है कि I equals to होता है Q by T, ठीक है। करंट होता है rate of flow, uh, total number of charge with respect to time, the rate of flow of charge with respect to time. यहाँ पर चार्ज Q क्या है, टोटल नंबर ऑफ चार्जेस जो कि इस करंट को, इस करंट को फ्लो करने के लिए, इस करंट को बनाने के लिए यूज हुए होंगे। तो अगर मुझे करंट की वैल्यू पता है, टाइम की वैल्यू पता है, तो क्या मैं क्यू नहीं निकाल सकती? बिल्कुल निकाल सकती हूँ। मैथ्स का बिल्कुल हम बेसिक रूल फॉलो करेंगे। टी को जब उस साइड भेजेंगे तो मल्टीप्लाई हो जाएगा। अब आई की वैल्यू कितनी दी हुई है, 0.5, क्लियर है? और टी की वैल्यू कितनी दी हुई है आपको? टेन दी हुई है, ठीक है। ये हो जाएगा क्यू, है ना। अब इसको और हम सॉल्व कर लें तो कितना हो जाएगा, फाइव इंटू टेन, ठीक है, डिवाइडेड बाय टेन। क्लियर? हमें एक चीज़ ध्यान में रखनी है जो कि मैंने आपको बताई कि आपने किस सेंस में सारे फॉर्मूले याद रखे हैं। तो हमने जब यहाँ पे चार्ज और टाइम को निकाला था तो चार्ज की वैल्यू आपने क्या, चार्ज की यूनिट क्या ली थी आपने, कूलम, और टाइम की यूनिट ली थी हमने सेकंड्स। बट यहाँ पे आपको मिनट दिया हुआ है, तो क्या इससे मेरा आंसर सही आएगा? जी नहीं, आपका आंसर गलत आ सकता है। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इस टेन मिनट को आपको टेन सेकेंड में कन्वर्ट करना पड़ेगा, ठीक है। ये जो मिनट आपको दिख रहा है उसे आपको टेन मिनट को सेकेंड में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो अब एक मिनट में कितने सेकेंड्स होते हैं, सिक्सटी सेकेंड्स होते हैं। तो टेन इंटू मैं अगर यहाँ पर सिक्सटी कर दूँ तो ये हो जाएगा हमारा सिक्स हंड्रेड सेकेंड्स, ठीक है, सिक्स हंड्रेड सेकेंड हो जाएगा। क्योंकि आपको टाइम की वैल्यू को क्या करना पड़ेगा भाई, मिनट से सेकेंड में इसे कन्वर्ट करना पड़ेगा, क्योंकि हमारा फॉर्मूला क्या कहता है, one ampere equals to one coulomb upon one one second. तो यहाँ पे कूलम और सेकेंड ही हमें यूनिट लेनी है। तो सेकेंड बनाने के लिए हमें यहाँ पे सिक्स हंड्रेड लिखना पड़ेगा, मतलब कि यहाँ पे मैं सिक्सटी और मल्टीप्लाई कर दूँ, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, ये आ जाएगा आपका क्यू, ये आएंगे आपके थ्री हंड्रेड कूलम। तो कितने चार्जेस हैं, तो थ्री हंड्रेड कूलम। और सी आपने क्यों लिखा, क्योंकि सी जो है वो आपके चार्ज की यूनिट होती है। आई बात समझ में? इस तरह से बस देखिए एक छोटा सा बेसिक कॉन्सेप्ट जो था उसके वजह से आपका आंसर गलत हो जाता। मतलब कॉन्सेप्ट किसकी बात कर रही हूँ मैं, यहाँ पे टेन मिनट दिया हुआ है, इस मिनट को याद रखिएगा कि आपको किस में कन्वर्ट करना होगा, सेकेंड्स में कन्वर्ट करना होगा, तभी आपका प्रॉपर आंसर आएगा, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करके एक बेसिक चीज आपके समझ में आ गई। चलिए इसको करते हैं यहीं पर खत्म, आगे बढ़ेंगे। सो, अब आ जाते हैं हम इलेक्ट्रिक सर्किट पर। अब इलेक्ट्रिक सर्किट क्या होता है, अब हमने आपको बता दिया कि भाई करंट फ्लो करता है, फ्लो करता है। अब कैसे फ्लो करता है, अब देखिए कि अगर पानी को भी फ्लो करना है, ठीक है, तो आप कैसे फ्लो करवाओगे? अगर मैं इसी तरह से मग से पानी ऐसा फैला दूं तो क्या वो फ्लो करेगा? नहीं, उसको एक पाथ चाहिए फ्लो करने के लिए। जैसे आपको अगर आ, मोटर से पानी आपकी जो टंकी में है, आप उस मोटर का यूज़ करोगे, ठीक है, आपकी यहाँ पर टंकी भरी हुई है, ठीक है, मोटर ने क्या किया, उस पानी को खींचा, पाइप के थ्रू वो आएगा और एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में जाएगा, तो मतलब एक प्रॉपर पाथ यहाँ पर बना हुआ है, ठीक है। वहीं अगर पाथ नहीं होता तो पानी तो ऐसे ही बिखर जाता, बीच में से पाइप अगर टूटा हो तो जहां डेस्टिनेशन है वहां तक नहीं आ पाएगा, ठीक। उसी तरीके से ये जो चार्ज है वो कब फ्लो कर पाते हैं, जब उन्हें डेस्टिनेशन पता हो, उन्हें जाना कहाँ है ये पता हो। अब कैसे पता होगा, तो भाई इलेक्ट्रिक सर्किट में इलेक्ट्रिक सर्किट में कभी भी करंट या चार्ज तभी फ्लो करते हो, करते हैं जब वो पूरी तरीके से क्लोज्ड हो, क्लोज्ड लूप हो, ठीक है। तो electric circuit is the closed circuit, closed path along which the electric current flows is called an electric circuit. मतलब कि एक पूरा क्लोज्ड पाथ होना चाहिए। अब ये क्लोज्ड पाथ क्या होता है तो समझिए इस बात को। अब देखिए, अगर मुझे सर्किट में सर्किट चाहिए, सर्किट मतलब मान लीजिए कि एक नॉर्मल फैन का एक सर्किट देखते हैं, ठीक है। ये आपका लगा हुआ है फैन, ठीक है। अब इसको फैन आप कंसिडर कर लीजिएगा, है ना, डिजाइनर फैन है काफी। तो अब ये फैन को मुझे चलाना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा, इसको स्विच से कन्वर्ट कर, कनेक्ट करना पड़ेगा। तो यहाँ पर मेरा एक स्विच लगा हुआ है जो कि एक बैटरी से कनेक्टेड है, ठीक है। अब जब ये स्विच ओपन है, ओपन मतलब कि खुला हुआ इस तरह से है, स्विच ऑफ है, तो स्विच ऑफ की कंडीशन में क्या आपका करंट, आपका फैन घूमता है? नहीं घूमता, क्योंकि ये आपका सर्किट है ना कुछ इस तरह से दिखता है। मतलब कि जो भी आपका करंट फ्लो करेगा, ठीक है, वो कैसा, वो पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ जा ही नहीं पाएगा क्योंकि बीच में तो रास्ता खुला हुआ है। वहीं अगर मैं इसको इस तरह से बना दूं, कैसा बना दूं, इस तरह से क्लोज बना दूं, तो इसका मतलब क्या है कि ये आपका स्विच क्लोज है और आपका स्विच आपने क्या किया है, ऑन कर दिया है। तो जैसे ही स्विच ऑन करते हो तो सर्किट हो जाता है कंप्लीट। सर्किट कंप्लीट होने का मतलब होता है कि पाथ हो जाता है उसका कंप्लीट, एक क्लोज्ड लूप इस तरह से बन जाता है। इस क्लोज्ड लूप के बन जाने की वजह से ही जो करंट है वो एक पॉइंट से निकल कर दूसरे पॉइंट तक पहुंचता है, मतलब पॉजिटिव से निकल करके नेगेटिव में पहुंचता है। और यही करंट फिर इस फैन को, यही जो चार्ज है, ये जो करंट इलेक्ट्रिक करंट है, ये इस फैन को रन करवाने में मदद करता है। कब मदद करेगा? जब इसका पूरा फ्लो इस क्लोज्ड सर्किट में बनेगा। जब तक कि क्लोज्ड सर्किट नहीं होगा करंट फ्लो नहीं करेगा। तो सर्किट जो है वो दो तरीके के आप देख सकते हैं, एक होता है क्लोज्ड सर्किट, एक होता है ओपन सर्किट। क्लोज सर्किट का मतलब क्या होता है कि जब आपका जो सर्किट है वो कुछ इस तरह से पैक्ड हो, स्विच ऑन की कंडीशन हो, स्विच ऑन जब होता है तो आपका जो सर्किट है वो पूरी तरीके से कंप्लीट होता है। मतलब कि हमें सर्किट में एक पूरा पाथ मिलता है, पूरा पाथ एक रहेगा कि इस डायरेक्शन से इस डायरेक्शन में पूरा करंट आपका फ्लो कर सकता है। वहीं अगर सर्किट ओपन है तो ओपन का मतलब क्या होगा कि करंट का पाथ कंप्लीट नहीं है। पाथ मतलब कि करंट को जिस पाथ से जाना है वो कहीं ना कहीं से ब्रेक है, टूटा हुआ है, जिस वजह से करंट फ्लो नहीं कर पा रहा है और उसी कारण से जो अप्लायंसेज हैं या जो भी डिवाइस आपने कनेक्ट किया है वो रन नहीं कर पाएगा। तो ये होता है आपका इलेक्ट्रिक सर्किट। तो electric circuit is nothing but a closed path through which a current flows, जिसकी मदद से करंट फ्लो करता है। तो ये एक तरीके का क्या है, एक बंद परिपथ है, एक बंद क्लोज्ड पाथ है। क्लियर है?
सो कन्वेंशनल करंट, अब कन्वेंशनल करंट का मतलब क्या होता है? मतलब कि कन्वेंशनल करंट मतलब जिसको आप मानते हो, तो कन्वेंशनली जो अनुमानित मानी हुई जो डायरेक्शन है करंट की, उस उसको मान करके जब आप करंट को डिफाइन करते हो तो उसे आप कहते हो कन्वेंशनल करंट। जैसे कन्वेंशनली जो डायरेक्शन मानी जाती है करंट की वो क्या होती है? The direction of motion of positive charges is taken as the direction of current, ठीक है, या the direction of conventional current is opposite to that of the negatively charge electron. देखिए बहुत कंफ्यूज नहीं होना है, करंट की जो डायरेक्शन है वो होती है अपोजिट टू इलेक्ट्रॉन्स और उसे ही हम उसकी कन्वेंशनल डायरेक्शन कहते हैं, और ऐसे करंट को जो कि कन्वेंशनल डायरेक्शन को फॉलो करता है उसे हम कहते हैं कन्वेंशनल करंट। क्लियर है? So the direction of the current is opposite to the electron and this is the conventional direction of current. Simple. तो कन्वेंशनल डायरेक्शन क्या हुई? अगर इलेक्ट्रॉन का फ्लो नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ हो रहा है, क्योंकि नेगेटिव में ज्यादा इलेक्ट्रॉन्स है, उस पॉइंट पर ज्यादा एक्सेस नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है, तो वो इलेक्ट्रॉन्स पॉजिटिव की तरफ जाएँगे, ज़्यादा हेविली पॉजिटिव बॉडी जहां पर है वहां जाएँगे अपनी स्पेस, क्योंकि वहां पर है तो उस स्पेस को फिल करने के लिए जाएँगे, तो उनके फ्लो से, एक टकराव से उनके एक चार्ज प्रोड्यूस होता है और उस चार्ज की डायरेक्शन कैसी होती है? पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ होती है, which is the conventional direction of current. Clear है? सो, यहाँ से याद रखिएगा इस डायरेक्ट डायग्राम से आप इस तरह से देखिए डायग्राम जरूर बना करके आइएगा एग्जाम में। एक बल्ब बना दिया छोटा सा, एक बैटरी कनेक्ट कर दिया, फ्लो ऑफ करंट एक डायरेक्शन में बता दिया, तो उसके अपोजिट क्या होगा? उसके अपोजिट होगा आपका direction of flow of current. So अब एक बुक में आपके क्वेश्चन दिया हुआ है कि what does an electric circuit means. अब एक इलेक्ट्रिक सर्किट क्या होता है? तो इलेक्ट्रिक सर्किट को आप देखिए, बहुत ऐसे क्वेश्चंस को रटने की जरूरत नहीं है, बहुत समझ से पहले सोचिए कि अगर मुझसे पूछा हुआ है इलेक्ट्रिक सर्किट के बारे में, तो मुझे सबसे पहला पॉइंट क्या बताना है कि तो कोई भी इलेक्ट्रिक सर्किट जो है वो सबसे पहले तो कैसा होना चाहिए? क्लोज्ड लूप होना चाहिए। तो electric circuit is a closed loop, ठीक है। पहला पॉइंट क्या रखेंगे आप याद? क्लोज्ड लूप, ठीक है। अब किसी एक इलेक्ट्रिक सर्किट को बनाने में, अब क्लोज लूप का मतलब क्या कि बस एक वायर को जोड़ दिया और ये क्या इलेक्ट्रिक सर्किट बन गया? जी नहीं, इलेक्ट्रिक सर्किट में बहुत सारी चीजें होती हैं। इट कंसिस्ट ऑफ, अब इसमें क्या क्या होता है, ठीक है। सबसे पहले आप पॉइंट लिख दीजिए, it is a closed loop और it is a closed path. आप दोनों लिख सकते हैं, क्लोज्ड लूप भी लिख सकते हैं या फिर क्लोज्ड पाथ भी लिख सकते हैं, ठीक है। एंड इट कंसिस्ट ऑफ, अब कोई भी इलेक्ट्रिक सर्किट क्लोज लूप है लेकिन क्या सिर्फ वायर से होगा? नहीं, इसमें क्या क्या होता है? इसमें होते हैं वायर होता है, इसमें होगी आपकी बैटरी होगी, ठीक है। बैटरी के अलावा इसमें स्विच भी होता है, ठीक है। और दूसरी चीज आपका डिवाइस, ठीक, जो भी डिवाइस जिसको आपको चालू करवाना है, जैसे वो फैन भी हो सकता है या कंप्यूटर सिस्टम भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, या फिर बल्ब भी हो सकता है, ठीक है, एग्जाम्पल के लिए बल्ब। तो इन सारी चीज़ों से मिलकर ही आपका इलेक्ट्रिक सर्किट बनेगा। वायर मतलब कि क्या होंगे, वायर को और स्पेसिफिक लिख दीजिए। देखिए इस तरह से आंसर करेंगे तो बहुत अच्छा होगा। कंडक्टर्स, ठीक है, एग्जाम्पल के लिए क्या हो सकते हैं, तो जनरली तो हम भाई कॉपर का यूज़ करते हैं, तो कॉपर लिख कर लिख दीजिए, एल्यूमिनियम लिख दीजिए, गोल्ड लिख दीजिए, सिल्वर लिख दीजिए, बट ज़्यादातर हम किसका यूज़ करते हैं, कॉपर का। बैटरी क्या होती है, तो अपन डीसी बैटरी का यूज़ करते हैं। एसी सर्किट अभी हमें पढ़ना नहीं है, हम डीसी ही या यूज़ करते हैं। डीसी का मतलब क्या होता है, डीसी बैटरी का जो सिंबल है वो इस तरह से होता है, क्योंकि वो एक फिक्स चार्ज होता है। अगर 12 वोल्ट की बैटरी है तो 12 वोल्ट ही आपको वोल्टेज देगी, ठीक है। अगर 5 वोल्ट है तो 5 वोल्ट ही देती है। स्विच का काम क्या होता है भाई, सर्किट को कंप्लीट करना या इनकम्प्लीट करना, ओपन एंड क्लोज करना। ओपन और क्लोज जो होगा आपका सर्किट वो किसकी मदद से होता है, तो वो स्विच के कारण होता है। फिर आपका डिवाइस बल्ब, मतलब जिसको लोड, बेसिकली इसको आप लोड कह सकते हो, मतलब कि जो कि आपके इस सर्किट में यू प्रोड्यूस होने वाले करंट का यूज करेगा। क्लियर है? तो electric circuit is nothing but a close path which consist of a switch, battery, wire and load, which for example any device और बल्ब। क्लियर है? चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि define the unit of current. So unit of current क्या होती है? सो द ऐसा unit of current is ampere, where 1 ampere equals to 1 coulomb upon 1 second. Okay, because the current is the rate of flow of charge with respect to time, क्योंकि करंट जो होता है वो होता है rate of flow of electric charge. क्या याद रखोगे? क्योंकि जो करंट है वो क्या है, rate of flow of electric charge है, ठीक है। कैसे आंसर करना है देख लीजिए, क्योंकि जो करंट है वो क्या होता है, क्योंकि जो हमारा करंट है वो होता है rate of flow of electric charge with respect to time, ठीक है। मतलब कि टाइम के रिस्पेक्ट में कितना चार्ज फ्लो कर रहा है उसे ही हम क्या कहते हैं, उसे ही हम करंट कहते हैं। क्लियर है? तो अब rate of flow of electric charge मतलब क्या, अगर मैं यहाँ पे लिख दूं क्यू डिवाइडेड बाय टी, ठीक है। So flow of electric charge with respect to time है। अब वी नो दैट कि चार्ज की यूनिट होती है कूलम, टी की यूनिट होती है सेकंड, और कूलम अपॉन सेकंड होता है एम्पियर, ठीक है। So if we say 1 ampere current flow in a circuit, that means 1 coulomb charge with one in a 1 second, मतलब कि एक कूलम चार्ज जो है एक सेकेंड में जब फ्लो करेगा तो उससे क्या प्रोड्यूस होगा, उसी से प्रोड्यूस होता है 1 एम्पियर, ठीक, clear. Now the next question, Calculate the number of electron constituting one coulomb of charge, मतलब कि एक कूलम ऑफ चार्ज को बनाने के लिए कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स की जरूरत पड़ी होगी, ये ऐसा हमें बताना है। या फिर आप इसे इस तरह से समझ सकते हो कि भाई अगर कि वन कूलम ऑफ चार्ज है तो उसमें कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हम देख सकते हैं। देखिए तो calculate the number of electrons, हमें नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स बताना है। अब देखिए आपको इस क्वेश्चन में क्या पता है, सिर्फ हमें ये पता है कि अगर मैं इलेक्ट्रॉन की बात करूं तो एक इलेक्ट्रॉन में जो चार्जों की संख्या है, चार्जेस की संख्या, वो क्या होती है one point six into ten to the power minus nineteen coulomb, ठीक है, मतलब एक इलेक्ट्रॉन पर इतना चार्ज होता है, ठीक। तो अगर मुझे वन कूलम ऑफ चार्ज में इलेक्ट्रॉन की संख्या देखनी है, नंबर्स देखना है, तो मैं क्या कर सकती हूँ, वन इलेक्ट्रॉन है, अगर मैं इस वैल्यू को यहाँ पर लेके आ जाऊं, क्या ले आऊं मैं यहाँ one upon one point six into ten to the power minus nineteen कर दूं, तो ये क्या हो जाएगा, वन कूलम हो जाएगा। अब मुझे इससे क्या पता चल जाएगा, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन पता चल जाएंगे, किसमें, एक कूलम में कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन है ये पता चल जाएगा। बस सिंपल हम इसे सॉल्व कर लेंगे। तो ये क्या हो जाएगा, वन पॉइंट सिक्स का अगर मैं पॉइंट हटाऊं तो क्या हो जाएगा, अगर वन पॉइंट सिक्स को आप हटाओगे पॉइंट को तो क्या वैल्यू मिलेगी आपको, सिक्सटीन अपॉन टेन, ठीक है। अब ये टेन नीचे है तो इसको ऊपर जाएगा, ठीक, यहाँ पर क्या होगा वन पॉइंट टेन हो जाएगा। अब मैं क्या करूंगी, इस टेन को ऊपर लेकर के जाऊंगी, ठीक है, तो हो जाएगा वन, वो sorry ten upon sixteen, ten to the power minus nineteen को आप क्या कर दीजिए, ऊपर लेके जाएंगे तो हो जाएगा टेन टू द पावर नाइनटीन, मतलब आप इसे न्यूमरेटर में लेके जाएंगे तो जो नेगेटिव है वो पॉजिटिव हो जाता है, ये हो जाएगा वन कूलम। इसको फर्दर हम और सॉल्व कर लेते हैं, ये हो जाएगा five by eight into ten to the power nineteen, और सॉल्व कर लें हम इसको, ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा, अगर हम इसे सॉल्व करें एट को फाइव से तो ज़ीरो पॉइंट सिक्स टू फाइव होगा ये लगभग into ten to the power nineteen, ठीक है। इसको हम और फर्दर सॉल्व कर लेते हैं, क्या कर सकते हैं, इसको हम ले लेते हैं six point two five into ten to the power eighteen coulomb, ठीक है। तो इतने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होने पर वन कूलम ऑफ चार्ज जो है वो प्रोड्यूस होता है, ठीक है। ये वन कूलम कैसे बनता है, six point two five into ten to the power eighteen electrons के साथ। तो calculate the number of electrons, तो the number of electrons are six point two five into ten to the power eighteen, ठीक है। चलिए, तो यहां से भाई ये चीज तो हम समझ गए। अब आगे चलेंगे और देखेंगे कि इलेक्ट्रिक फील्ड क्या है। अब देखिए, हमने आपको बताया कि क्या होता है कि एक पॉजिटिव चार्ज होता है, एक नेगेटिव चार्ज होता है। अब इनके आसपास क्या है, एक तरीके से फील्ड होती है, जिस फील्ड में ये क्या करते हैं, चीज़ों को अट्रैक्ट करते हैं। जैसे आपने मैग्नेट देखा होगा, मैग्नेट के आसपास भी एक फील्ड होती है कि उसके आसपास अगर आप कोई भी आयरन का पीस लेकर के जाते हैं या मैग्नेट के अपोजिट पोल को लेकर के जाते हैं तो वो अट्रैक्ट होकर के उससे चिपक जाती है। क्यों? क्योंकि वहाँ पर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है। उसी तरीके से ये जो आपके चार्जेस है ना, उनके चारों तरफ का जो हिस्सा है, जो चारों तरफ की जो फील्ड होती है, उसमें भी क्या होता है, एक तरीके का फोर्स होता है, ठीक है। सो उसे ही हम क्या कहते हैं, उसे हम कहते हैं इलेक्ट्रिक फील्ड, ठीक है। So region around a charge body within which it influence can be experienced. किसी भी चार्ज बॉडी के आसपास का वो फील्ड जहाँ पर ये हमें क्या, हमें क्या इन्फ्लु-, ये किसी भी चीज़ को इन्फ्लुएंस कर दे, वो एक्सपीरियंस किया जा सके। मतलब कि यहाँ पे अगर कोई चीज़ में चेंज हो रहा है तो वो किस वजह से वो चेंज हो रहा होगा। चेंज का मतलब कि उसमें कोई सी तरीके का फोर्स अगर फील, फील हो रहा है तो वहाँ पे क्या है, वहाँ पर है इलेक्ट्रिक फील्ड, ठीक है। अब ये इलेक्ट्रिक फील्ड के बारे में समझने के लिए आपको इलेक्ट्रिक पोटेंशियल के बारे में समझना जरूरी है। तो इलेक्ट्रिक फील्ड क्या है? तो electric field is the area across the, uh, charge body which it influence can be experienced, on which it influence can be experienced. मतलब वो फील्ड चार्ज बॉडी के आसपास की वो जगह जहां पे उससे होने वाले इन्फ्लुएंसेस को एक्सपीरियंस किया जा सके, उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम कहते हैं इलेक्ट्रिक फील्ड। क्लियर है? So now the electrostatic potential. Electrostatic potential क्या होता है? सो इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल के पहले डेफिनेशन को ध्यान से सुनिएगा। Electrostatic potential at a point in an electric field is defined as the amount of work done to bring a unit positive charge from infinity to that point. ठीक है, क्या बोला जा रहा है? Electrostatic potential at any point in an electric field. ठीक है, किसी इलेक्ट्रिक फील्ड पर किसी भी पॉइंट पर, इलेक्ट्रिक फील्ड है उसके किसी भी पॉइंट पर, ठीक है, at any point in electric field is defined as the amount of work done to bring a unit positive charge from infinity to that point. ठीक है, इस पॉइंट पर किसी और, अ, चार्ज पार्टिकल को लेकर आने में जितना वर्क डन किया गया है उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम कहते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल। ठीक है, तो electrostatic potential in a electric field is defined as the amount of work done to bring a unit positive charge from infinity to that point is known as potential, electrostatic potential. ठीक है, पोटेंशियल का मतलब क्या हुआ कि ये इलेक्ट्रिक फील्ड में, ठीक है, एक किसी चार्ज की, एक किसी पॉइंट की इलेक्ट्रिक फील्ड में किसी और चार्ज को लेकर आने में जितना वर्क डन किया हुआ है उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल कहते हैं। अब इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल के लिए हम वोल्ट यूनिट यूज करते हैं। ठीक है, अब इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल जो है वो ना दो तरीके से हम कह सकते हैं कि दो तरीके से पोटेंशियल को हम डिवाइड कर देते, कर देते हैं, एक हायर पोटेंशियल और एक होता है लोअर पोटेंशियल। ठीक है, तो पॉजिटिव चार्जेस जो रहते हैं, positive charge move from the higher to the lower potential region. अब जो पॉजिटिव चार्ज है वो कहाँ से कहाँ फ्लो करेंगे, हायर से लोअर पोटेंशियल रीजन की तरफ, अ, अ, मूव करेंगे। Electrons being negatively charge move from, अब ये जो इलेक्ट्रॉन है वो कैसे होते हैं आपके, नेगेटिव चार्ज होते हैं, वो कहाँ से कहाँ मूव करेंगे, move from Lower to higher potential region. वो कहाँ से कहाँ फ्लो करते हैं? लोअर से हायर पोटेंशियल रीजन की तरफ मूव करते हैं, ठीक है। तो पोटेंशियल रीजन जो है आपका इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल जो है वो दो तरीके से हो सकता है, हायर पोटेंशियल रीजन भी हो सकता है और लोअर पोटेंशियल रीजन भी हो सकता है। अभी फिलहाल आपको सिर्फ इतना याद रखना है कि इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल अगर मुझसे पूछा जाए तो वो क्या होता है, the amount of total work done to bring a unit positive charge from infinity to that point. Okay, अब अगर आप इसे लिखना चाहें एक मैथमेटिकल एक्सप्रेशन के थ्रू तो क्या होता है, the potential V equals to क्या होगा, डब्ल्यू अपॉन क्यू, ठीक है। अब आती है बारी पोटेंशियल डिफरेंस की, ठीक है। अब potential difference between two point क्या होता है, the potential difference between two point in electric field is the amount of work done to bring a positive charge from one end to another. अब देखिए पोटेंशियल अलग है, पोटेंशियल डिफरेंस की बात अलग है। पोटेंशियल डिफरेंस का मतलब क्या होता है, दो पॉइंट के पोटेंशियल्स का डिफरेंस, ठीक है, जिसकी वजह से जो चार्ज है वो हायर पोटेंशियल से लोअर पोटेंशियल की तरफ आ पाए, उसे आप क्या कहते हैं, उसे हम कहते हैं पोटेंशियल डिफरेंस। अब इसे कैसे समझ सकते हैं, जैसे कि पानी की टंकी में ज़्यादा पानी भरा हुआ है, ठीक है, तो पानी का फ्लो कहाँ से होगा, क्या बाल्टी से आपके पानी की टंकी की तरफ पानी का फ्लो होगा? नहीं, जो हायर पोटेंशियल पर है, हायर पोटेंशियल पर क्या है आपकी पानी की टंकी, तो वहाँ से पानी का फ्लो नीचे की तरफ होगा, ठीक है। अब इन दोनों के पोटेंशियल में क्या है, डिफरेंसेस है, ठीक है, इसलिए फ्लो कहाँ से हो रहा है, हायर से लोअर की तरफ। वही कहानी किसकी है, पोटेंशियल डिफरेंस की है। The potential difference between the two point due to which the charge flows is known as potential difference, ठीक है। पोटेंशियल डिफरेंस मतलब और अच्छे से कैसे एक्सप्लेन कर दे इसे, the amount of the potential difference between the two point in electric field is the amount of work done, क्या है, amount of work done to bring a unit positive charge from one end to another end, ठीक है। एक एंड से हायर पोटेंशियल से लोअर पोटेंशियल लाने में जो वर्क डन होता है उसे आप पोटेंशियल डिफरेंस कहते हो। वहीं अगर हमने अगर पोटेंशियल की बात की है, इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल क्या है, तो इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल क्या है कि किसी भी पॉइंट में, किसी इलेक्ट्रिक फील्ड में रखे हुए किसी पॉइंट पर के द्वारा किया गया वर्क डन, जिसके कारण कोई चार्ज जो है वो इन्फिनिटी से उस पॉइंट तक आता है, उस चार्ज तक आता है, उसे आप क्या कहते हो, उसके वर्क डन को, उसके वर्क डन को आप इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल कहते हो। और डिफरेंस का मतलब क्या होता है, दो पॉइंट के बीच का इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल का डिफरेंस, जिसकी वजह से चार्जेस का फ्लो हायर से लोअर की तरफ हो रहा हो, उसे आप क्या कहते हो, पोटेंशियल डिफरेंस कहते हो, ठीक है। अब देखिए क्या है कि पोटेंशियल डिफरेंस की वजह से क्या होता है। बेसिकली आपका जो इलेक्ट्रिकल कंडक्टर है उसमें जो उसकी जो स्ट्रक्चर है वो इस तरह से होता है कि इलेक्ट्रॉन्स ना बिल्कुल बहुत पास-पास एक दूसरे से कनेक्टेड होते हैं, तो वो कैसे मूव कर पाएँगे, एक जगह से दूसरी जगह, तो वो एक ड्रिफ्ट स्पीड के साथ होते हैं, जो कि एक बड़ा कॉन्सेप्ट है जो हम आगे हायर लेवल में जाकर के पढ़ेंगे। बट इतना जान लीजिए कि उन इलेक्ट्रॉन्स के फ्लो होने के लिए ये पोटेंशियल डिफरेंस का होना बहुत ज़रूरी है। जैसे कि आपको मैं फिर से एग्जाम्पल वही बताऊँ कि अगर हमारे पास एक बड़ी पानी की टंकी है, उस पानी की टंकी से आपको पानी का फ्लो करवाना है, तो आप सेम पानी की टंकी जो कि उतनी ही अमाउंट से भरी हुई है पानी से, क्या उसमें फ्लो हो पाएगा? नहीं। वहीं अगर एक एम्प्टी टैंक में रख दूँ और एक, एक टैंक जिस जो कि पूरी तरीके से पानी से भरा हुआ है, तो पानी का फ्लो किस साइड से होगा? ज़्यादा भरे हुए पानी से कम भरे हुए पानी की तरफ होगा। अगर दोनों बराबर है तो क्या कोई फ्लो होगा? नहीं। लेकिन हमें क्या करवाना है? चार्जेस का फ्लो कराना है। तो इसलिए क्या करना पड़ेगा? एक जगह हायर पोटेंशियल रखना पड़ेगा, एक जगह लोअर पोटेंशियल रखना पड़ेगा, जिसकी वजह से क्या हो कि जो चार्जेस हैं आपके कंडक्टर के अंदर उनका फ्लो हो सके। तो जहां ज़्यादा हायर पोटेंशियल होगा वहां से लोअर पोटेंशियल की तरफ चार्जेस जो है वो आपके फ्लो करेंगे, ठीक है, जिसकी वजह से हमारा करंट जो है वो फ्लो करता है। तो पोटेंशियल डिफरेंस क्या है? The potential difference is the difference between the electrical potential difference between the two point, that is the work done to bring a point from one point to another is the potential difference, ठीक है। अब पोटेंशियल डिफरेंस क्या है? Work done divided by charge, ठीक है। पोटेंशियल डिफरेंस क्या होता है? Work done divided by charge, that is V equals to W upon Q, ठीक है। बेसिकली ये क्या है? ये पोटेंशियल है। क्या है ये? पोटेंशियल। अगर मैं बोलूं इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल निकाल करके बताइए किसी पॉइंट पर, तो आप कैसे निकालेंगे? V equals to लिखेंगे work done to bring a unit positive charge from infinity to the electric field और टू द पॉइंट, ठीक है। तो V equals to क्या होगा? W upon Q। लेकिन अगर मैं पोटेंशियल डिफरेंस की बात करूं तो पोटेंशियल डिफरेंस का मतलब क्या होता है? एक पर है V2 है, ठीक है, एक का पोटेंशियल कितना है? एक पॉइंट का V2 है, एक पॉइंट का है V1। तो अगर दो पॉइंट के बीच का मुझे पोटेंशियल डिफरेंस निकालना है तो वो क्या हो जाएगा? V2 minus V1, ठीक है, ये हो जाएगा difference. Higher potential minus lower potential को हम माइनस कर देंगे, ठीक है, तो ये आ जाएगा आपका पोटेंशियल डिफरेंस। तो ये क्या है? Electrostatic potential. इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल क्या होता है? Work done divided by charge. मतलब अगर मुझे पोटेंशियल निकालना है, V निकालना है, तो वो क्या होगा? W by Q। लेकिन अगर मुझे बोला जाए कि पोटेंशियल डिफरेंस बताइए तो वो क्या होगा? V2 minus V1। तो पोटेंशियल डिफरेंस की वजह से ही किसी भी सर्किट में जो करंट है वो फ्लो करता है। तो हमारे सर्किट में पोटेंशियल डिफरेंस कौन प्रोवाइड करता है? हमारे सर्किट में जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो बैटरी प्रोवाइड करती है। उनका केमिकल कंपोजिशन कुछ इस तरह से होती है कि चार्ज एक पॉइंट आपका हायर पोटेंशियल का होता है, एक पॉइंट आपका नेगेटिव पोटेंशियल का होता है। मतलब कि आपको बैटरी में अगर आपने देखा होगा तो आपको दो उसमें टर्मिनल्स दिखाई देते हैं, एक पॉजिटिव टर्मिनल, एक नेगेटिव टर्मिनल। तो इसमें एक में ज़्यादा पोटेंशियल है, एक हायर पोटेंशियल पर है, एक लोअर पोटेंशियल पर है। इन्हीं पोटेंशियल डिफरेंस को जब आप एक सर्किट में अप्लाई करते हो तो इस पोटेंशियल डिफरेंस की वजह से क्या होता है, ये जो चार्ज कैरियर्स हैं ये क्या होंगे, हायर से लोअर की तरफ फ्लो करना शुरू करते हैं, जिससे कि हमारे करंट सर्किट में करंट फ्लो करता है और हमारे अप्लायंसेस में जो भी लोड लगा है, बल्ब लगा है, वो ग्लो करना चालू हो जाता है। ठीक है, तो ये तो क्या था आपका बेसिक कॉन्सेप्ट है। देखो बहुत डिटेल में जाएँगे, बहुत बिल्कुल बारीकी से अगर आप समझेंगे तो वो थोड़ा हायर लेवल कॉन्सेप्ट हो जाएगा। अननेसेसरी अभी हमें 10th में सिर्फ इतना समझना है कि हमारे इलेक्ट्रिक सर्किट में करंट होता है तो करंट क्या होता है, पोटेंशियल हम अप्लाई करते हैं तो पोटेंशियल क्या है, पोटेंशियल बैटरी लगाते हैं तो बैटरी क्योंकि पोटेंशियल डिफरेंस प्रोवाइड करती है तो पोटेंशियल डिफरेंस क्या है। तो हम समझ गए भाई कि पोटेंशियल का मतलब है V equals to W by Q, potential difference का मतलब है V two minus V one, मतलब दो पॉइंट के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस। क्लियर है? चलिए अब आगे आ जाते हैं कि अगर मैं आपसे बोलूं कि वन वोल्ट, अ, पोटेंशियल क्या है, तो वन वोल्ट पोटेंशियल का मतलब होता है one volt equals to one joule upon one coulomb, क्योंकि पोटेंशियल क्या है, the work done to bring a unit, unit positive charge from infinity to the point in a electric field. ठीक है, इलेक्ट्रिक फील्ड के पॉइंट तक किसी और, अ, चार्ज पार्टी को आप, बॉडी को आप लेकर के आ रहे हो तो उसे आप क्या कहोगे, उसे आप उस वर्क डन को आप कहते हो पोटेंशियल। ठीक है, तो अगर वन वोल्ट का, अ, पोटेंशियल है तो that means कितना वर्क डन किया होगा, वन जूल, कितने चार्ज होंगे, वन कूलम। ठीक है, चलिए, the potential difference between two point in electric field is set to one volt. ठीक है, A potential difference between two points in electric field is set to 1 volt if 1 joule of work has to be done in bringing a positive charge of 1 coulomb from one point to another. अगर एक कूलम के चार्ज को एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट में ले जाने के लिए एक जूल की एनर्जी लग रही हो तो उसे आप क्या कहोगे कि वो वन वोल्ट का चार्ज है, वो वन वोल्ट का पोटेंशियल है। ठीक है, अब आ जाते हैं हम मेजरिंग डिवाइसेस पर। तो आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कौन-कौन से मेजरिंग डिवाइसेस हैं। तो बेसिक जो हमारे मेजरिंग डिवाइस हैं वो होते हैं galvanometer, ammeter and voltmeter. Ammeter जैसे कि नाम से ही समझ में आ रहा है, जिसका यूज हम करंट को मेजर करने के लिए करते हैं। एमीटर से कैसे आया, तो भाई करंट की यूनिट क्या होती है, एम्पियर। तो एम्पियर से एम निकलता है और एम मीटर जो कि, अ, करंट को मेजर करे। वोल्ट, वोल्ट किसकी यूनिट होती है, वोल्टेज की। तो वोल्ट मीटर मीन्स जो कि वोल्टेज मेजरमेंट करते हैं। देन होता है galvanometer. Galvanometer is a device which is used to determine the, uh, low value of current. मतलब ये जो छोटे-छोटे वैल्यूज होती हैं करंट की, उनको मेजर करने के लिए हम गैल्वेनोमीटर का यूज करते हैं। क्लियर है? नाउ एक क्वेश्चन है जिसको, जिसके थ्रू हम पोटेंशियल डिफरेंस से रिलेटेड क्या-क्या आपके क्वेश्चन आ सकते हैं, पोटेंशियल, इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल पर क्या क्वेश्चन आपको आ सकता है, ये देखिए। पहला क्वेश्चन है कि how much work is done In moving a charge of 2 coulomb across two points having a potential difference 12 volt. अब दो पॉइंट के बीच में कितना डिफरेंस दिया हुआ है आपको? पोटेंशियल डिफरेंस 12 वोल्ट दिया हुआ है, ठीक है। मतलब आपको V की वैल्यू कितनी दी हुई है? 12 वोल्ट दी हुई है। अब इसको हर बार अपन V2 minus V one नहीं लिखते हैं, V2 minus V one से आपको एक कोई क्वांटिटी मिली होगी, है ना, V, तो हम इसे V ही लिख दें। अगर देखो V equals to क्या होगा, V2 minus V one, तो चाहे मैं V2 minus V one लिखूँ या V लिखूँ, एक ही बात है। तो इस V की वैल्यू कितनी दी हुई है आपको? 12 वोल्ट दी हुई है। अब आपको बताया गया है कि एक चार्ज है, ठीक है, how much work is done in a moving a charge of 2 coulomb. एक 2 कूलम के चार्ज को मूव करने के लिए कितना वर्क डन लगा होगा जिसका पोटेंशियल डिफरेंस है ये। तो आपको क्या दिया हुआ है यहाँ पे, Q की वैल्यू दी हुई है 2 कूलम, ठीक है। अब आपको क्या फाइंड आउट करना है, W की वैल्यू फाइंड आउट करना है। अब हमें पता है कि पोटेंशियल क्या होता है, V equals to होता है W upon Q। अब देखिए यहाँ पर आपको W की वैल्यू निकालना है, क्योंकि क्या बोला है आपसे, how much work is done, कितना वर्क किया गया है, वर्क निकालना है, ठीक है। हमें फॉर्मूला पता है, अगर हमें वोल्टेज दिया है, चार्ज दिया है, तो हम वर्क डन निकाल सकते हैं। कैसे निकलेगा, V into Q equals to W हो जाएगा, ठीक है, where V is 12 volt and Q is 2 volt, ठीक है, 2 कूलम। यहाँ से साफ साफ अपने को नजर आ रहा है, तो ये क्या हो जाएगा, W, ठीक है। तो कितना हो जाएगा ये, 24। अब ये 24 क्या होगा, 24 इसकी यूनिट क्या होगी, जूल। तो कितना वर्क डन किया गया, 24 जूल वर्क डन अगर हम करेंगे तो पोटेंशियल डिफरेंस अगर 12 वोल्ट है तो 2 कूलम के चार्ज को हम क्या कर सकते हैं, ट्रांसफर कर सकते हैं, एक जगह से, एक पॉइंट से दूसरी जगह हम उसे लेकर आ सकते हैं। तो कितनी एनर्जी लगी है, 24 जूल। काफ़ी आसान सा क्वेश्चन है, इस तरीके के क्वेश्चंस आपको पूछे जा सकते हैं 2 मार्क्स में। अब पूछा है आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, name a device that helps to maintain a potential difference across a conductor. अब भाई कंडक्टर के अक्रॉस, अब कंडक्टर क्या होता है, जिसके अंदर क्या है, चार्ज पार्टिकल्स हैं, ठीक है। अब इनके चार्ज पार्टिकल्स को एक जगह से दूसरी जगह लाना है तो कैसे आएंगे, अगेन हम आपको बता दें कि भाई एक पूरा पानी भरा हुआ है, ठीक है, एक, अ, टैंक में। अब आपको उस पानी को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाना है तो कैसे पहुंचा पाओगे, अगर सेम भरे हुए एक और टैंक को मैं रख दूं और उसके बीच में पाइप लगा दूं, क्या पानी बह पाएगा? नहीं। लेकिन अगर दूसरे टैंक में पानी नहीं है तो एक जिसमें भरा हुआ है पानी वहां से चार्ज फ्लो कर देंगे, करना शुरू हो जाएंगे, ठीक है। तो वैसे ही डिफरेंस कौन प्रोवाइड करता है यहाँ पर, कौन हमारे सर्किट में पोटेंशियल डिफरेंस प्रोवाइड कर देता है, बैटरी। तो battery is a device which produces the potential difference in electric circuit so that the charges flows from one point to another point, ठीक है। बैटरी एक ऐसा डिवाइस है जो कि हमारे चार्ज को चा-, हमारे सर्किट में पोटेंशियल डिफरेंस प्रोवाइड करती है। इसलिए आप देखिए कि बैटरी का जो सिंबल है वो किस तरह से होता है, आपका एक प्लेट पॉजिटिव होती है जो कि बड़ी प्लेट होती है, एक प्लेट नेगेटिव होती है, ठीक है। ये आपके हायर पोटेंशियल को, ये लोअर पोटेंशियल को रिप्रेजेंट करती है।
जब दो पॉइंट में पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट हो गया, दैट मीन्स कि अब आपके चार्ज कैरियर्स जो है वो कहाँ से, नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ फ्लो करेंगे, जिससे करंट जो है वो पॉजिटिव से नेगेटिव फ्लो करेगा। तो इसका वन शॉट आंसर क्या होना चाहिए, बैटरी। ठीक है, क्या है, बैटरी। क्लियर है? Name a device that helps to maintain the potential difference across a conductor. Now, what is meant by saying that a pot-, that the potential difference between two point is 1 volt? अगर हम कह रहे हैं कि दो पॉइंट के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस 1 वोल्ट है, तो इसको आप कैसे एक्सप्लेन करेंगे? अगर दो पॉइंट के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस 1 वोल्ट है, इसका मतलब एक आपका 1 जूल की वन, वन जूल का वर्क डन किया गया है ताकि हम 1 कूलम के चार्ज को इन्फिनिटी से इलेक्ट्रिक फील्ड में लेकर के आ पाए। ठीक है, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यही है। ठीक है, तो आपको क्या लिख देना है यहाँ पर, यहाँ पर आपको वही डेफिनेशन लिख देनी है, उसे पोटेंशियल डिफरेंस को ही डिफाइन करना है। ठीक है, the amount of the one joule, uh, the 1 joule of work done is done by the 1 volt of potential difference to bring a 1 coulomb of charge from infinity to the another, uh, from one end to the another end. ठीक है, एक एंड से दूसरे, इन्फिनिटी वर्ड यहाँ पर नहीं आएगा, सिंपल से आएगा the total amount of 1 joule work done, uh, is done by a 1 volt potential difference to bring a 1 coulomb of charge from one end to the another end. ठीक है, सिंपल इस फॉर्मूले को भी अगर आप लिख देंगे तो भी ये आंसर आपका सही होगा। Next is how much energy is given to each coulomb of charge passing through a 6 volt battery. ठीक है, अब देखिए यहाँ पर क्या दिया हुआ है, how much energy is given to each coulomb of charge. हर एक कूलम ऑफ चार्ज को हम कितना, अ, एनर्जी दें ताकि वो 6 वोल्ट की बैटरी से पास हो पाए। मतलब कि जैसे ही आपने 6 वोल्ट की बैटरी लगाई तो उस पर कितना, अ, एक एक चार्ज पर, हर एक चार्ज पर कितना वर्क डन किया जा रहा होगा कि वो एक बैटरी के एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पर चले जाए। मतलब कि देखिए ये आपका सर्किट है, ठीक है, आपने क्या किया, यहाँ पर 6 वोल्ट की एक बैटरी लगा दी, ठीक है, यहाँ पर आपने क्या किया, एक 6 वोल्ट की बैटरी को लगा दिया। अब जैसे ही आपने 6 वोल्ट की बैटरी को लगाया तो क्या होगा, इस कंडक्टर में जो कै-, चार्ज कैरियर्स हैं वो एनर्जाइज हो जाएँगे। अब इनको एक जगह से दूसरी जगह जाने में क्या होगा, इन पर वर्क किया जाएगा, वर्क डन, इनको एनर्जी की जरूरत पड़ेगी। तो हर एक चार्ज पर कितनी एनर्जी लगे ये आपको यहाँ पर समझाना है। ठीक है, अब देखिए क्या होता है कि हम जानते हैं कि V इक्वल्स टू क्या होता है, W अपॉन Q। ठीक है, यहाँ पे आपको V की वैल्यू दी हुई है 6 वोल्ट, W नहीं पता, लेकिन Q क्या दिया हुआ है, ऑन ईच each charge, each का मतलब क्या होता है, हर एक चार्ज पर, ठीक। तो यहाँ से अगर मैं इस फॉर्मूले से देखूं तो मुझे अगर सिंपल ये लिखती हूँ मैं तो सिक्स डब्ल्यू अपॉन वन लिख सकते हैं, मतलब कि कितना एनर्जी लग रहा होगा अगर सिक्स वोल्ट का पोटेंशियल डिफरेंस है तो हर एक चार्ज पर, एक एक चार्ज पर कितना कितना एनर्जी का रिक्वायरमेंट होगा, तो सिक्स जूल का एनर्जी का रिक्वायरमेंट होगा। इस फॉर्मूले से हमने ये आइडेंटिफाई, ये कैलकुलेट कर लिया है। So how much energy is given to each coulomb of charge passing through a six volt battery. So six joule energy is given to each coulomb of charge so that it passes through a six volt battery. six volt battery जब पोटेंशियल डिफरेंस प्रोवाइड करती है सिक्स वोल्ट, uh, सिक्स वोल्ट का, तो इसमें हर एक चार्ज को सिक्स जूल की एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है। क्लियर हो गया? इस तरह से इसका आंसर आप दे सकते हैं। नाउ अब आ जाते हैं हम सर्किट पर। जैसे अभी हमने आपको बताया था कि इलेक्ट्रिक सर्किट क्या होता है, क्लोज्ड पाथ होता है जिसमें वायर लगा होता है, जिसमें बैटरी लगी होती है, जिसमें स्विचेस लगे होते हैं। सो, अभी स्टडी करने के लिए जब आप हायर लेवल पर भी जाएंगे तो आपको इलेक्ट्रिकल सर्किट्स को पढ़ना पड़ता है। उन सर्किट्स में हम हर चीज़ को डिज़ाइन नहीं कर सकते, जैसे बल्ब को आप वैसे ही नहीं बनाएंगे, बैटरी को आप वैसे ही नहीं बनाएंगे। इन सभी के लिए एक पर्टिकुलर तरीके का सिंबल यूज़ किया जाता है। वो सिंबल क्या है वो इस चार्ट की मदद से आपको दिख जाएगा, दिखेगा। देखिए सबसे पहले तो यहाँ पे होते हैं आपके वायर्स क्रॉसिंग विदाउट ज्वाइनिंग, ठीक है। ये इलेक्ट्रिक बल्ब का सिंबल है, रजिस्टर का सिंबल है, वेरिएबल रेजिस्टेंस का सिंबल है, एमीटर एंड वोल्ट मीटर्स का सिंबल है, ठीक है। यहाँ पे थोड़ी नंबरिंग गड़बड़ हो गई है, इसको थोड़ा सा आप अवॉइड करें, ठीक है। यहाँ पे देखिए अगर वोल्टेज है तो हम इसे किस सिंबल से यूज करते हैं, उसका यहाँ पर हमने वैल्यू दी हुआ है। देखिए इसको कैसे समझेंगे, मान लीजिए कि आ, मुझे एक सर्किट डिज़ाइन करना है, तो उस सर्किट में क्या होता है, एक वायर होता है। तो वायर को आप किस तरह से रिप्रेजेंट करते हो, एक सिंपल वायर से। अब वायर का क्या होता है, कंडक्टर की प्रॉपर्टी क्या होती है कि उसमें रेजिस्टेंस होता है। रेजिस्टेंस की वजह से क्या करता है वायर, फ्लो ऑफ करंट का पोज करता है। तो उसको किस तरह से रिप्रेजेंट करोगे, अगर मान लीजिए कि कोई व्यक्ति सीधा सीधा जा रहा है रास्ते में तो उसको कोई हर्डल नहीं मिल रहा है तो सिंपल चला जाएगा। लेकिन अगर उसको हर्डल देना है तो आप क्या करो, रास्ते को उबड़ खाबड़ कर दो तो उसको दिक्कत होगी। तो रेजिस्टेंस को अपन इस सिंबल से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। अब इसके बाद आता है आपका इलेक्ट्रिक बल्ब। अगर आपने बल्ब लगाया हुआ है तो उसका सिंबल कैसे होगा, ये इस तरह से। ये जो अंदर का आपको ये इस तरह से डायग्राम दिख रहा है, ये होता है उसका फिलामेंट। बाहर का जो केस है गोल वाला, ये उसके कांच का जो ग्लास है उसको रिप्रेजेंट करता है, जो कि सर्कुलर शेप में होता है। देन उसके बाद ये सर्किट बन गया, यहाँ पर मैंने लगा दिया एक इलेक्ट्रिक बल्ब, ठीक है। यहाँ से हमने एक बैटरी को कनेक्ट कर दिया, ठीक है। अब मैं चाह रही हूँ कि यार मैं एक और इसमें सर्किट ऐड करूँ, तो मैंने क्या किया, यहाँ पे इस तरह से एक और इसमें बल्ब लगा दिया, कुछ इस तरह से, ठीक है। तो अब इस ओव, इस साइन का क्या मतलब होता है कि जो वायर्स हैं ये एक दूसरे से कनेक्ट नहीं है, इसके ऊपर से जा रहे हैं, ठीक है। अब आपको भी पता है कनेक्टेड वायर्स और ऊपर से जाने वाला वायर क्या होता है। आपने दो वायर लिया, उन दोनों को जोड़ दिया, वो होता है कनेक्शन। एक वायर दूसरे वायर के ऊपर से जा रहा है तो इसका मतलब क्या है कि वो कनेक्टेड नहीं, बस एक दूसरे को ओवरलैप कर रहे हैं, ठीक है। अंदर से उसमें कॉपर वायर का कनेक्शन नहीं है, एक दूसरे के बस ऊपर से जा रहे हैं, कनेक्शन अंदर नहीं है। तो ये ओवरलैपिंग के लिए हम इस तरह से साइन यूज करते हैं, ठीक है। इसके बाद अब आपने रियोस्टेट देखा होगा अपने प्रैक्टिकल लैब्स में कभी आप गए होंगे तो रियोस्टेट का मतलब होता है जिससे कि हम रेजिस्टेंस की वैल्यू को कम या ज़्यादा कर सकते हैं, मतलब कि सर्किट में कितना रेजिस्टेंस प्रोवाइड करना है वो वैल्यू हम हमारे ऊपर डिपेंड हो सकती है, तो वो हम किससे करते हैं, रियोस्टेट से करते हैं। देन अगर हमारे सर्किट में एमीटर लगा है तो आप इसे किस किस तरह से डिनोट करेंगे, ये ए और सिंपल या एमीटर का सिंबल है। वोल्ट मीटर है तो इसे किस तरह से रिप्रेजेंट करेंगे, ये वी। क्लियर है? चलिए, तो ये हो गया आपके सिंबल्स। अब आ जाते हैं अपन आगे, कुछ फिजिकल क्वांटिटीज के सिंबल्स क्या क्या होते हैं। जैसे वोल्टेज है तो वोल्टेज को हम वोल्टेज ना लिख करके वी लिखते हैं, वोल्ट जिसकी यूनिट है। वर्क डन का आप क्या करते हो, वर्क डन को आप डब्ल्यू से रिप्रेजेंट करते हो और उसकी एसआई यूनिट होती है जूल, तो आप जूल ना लिख करके उसे जे से रिप्रेजेंट करते हैं। चार्ज को हम रिप्रेजेंट करते हैं क्यू से, कैपिटल भी लिख सकते हैं, स्मॉल भी लिख सकते हैं। इसकी यूनिट क्या होगी, कूलम, जिसे सी से रिप्रेजेंट किया जाता है, ठीक है। करंट होता है आई, ठीक है, सिंबल क्या है इसका आई, और इसकी यूनिट क्या होती है एम्पियर, जिसको आप ए से रिप्रेजेंट करते हो। रेजिस्टेंस क्या होता है, आर से डिनोट करते हैं इसे अपन, और इसकी यूनिट क्या होती है ओम, जिसे अपन इस तरह के ओम साइन से रिप्रेजेंट करते हैं। Next is resistivity. Resistivity क्या होती है आगे देखेंगे, रो जिसे से लिखा जाता है और इसकी यूनिट होती है ओम मीटर, ठीक है। ओम मीटर है तो ओम का साइन होता है ये, और एम लिख दो उसमें। पावर क्या होती है पी, पावर की यूनिट क्या होती है वॉट, तो वॉट को डब्ल्यू से रिप्रेजेंट करते हैं। हीट प्रोड्यूस क्या होती है, हीट प्रोड्यूस होती है एच, ये भी एनर्जी ही है, ठीक है, क्योंकि देखिए हीट हो गया या इलेक्ट्रिक करंट हो गया, ये सब क्या है एनर्जी, एनर्जी के अलग अलग फॉर्म्स हैं। तो अब इलेक्ट्रिक सर्किट में कभी कभी आपको हीट महसूस होती होगी, तो वो हीट क्या है एक तरीके से, कौन सी एनर्जी है, हीट एनर्जी, लेकिन है तो एनर्जी, तो इसलिए उसकी यूनिट भी क्या होगी, जूल होगी, जैसे आप किससे रिप्रेजेंट करेंगे, जे से रिप्रेजेंट करेंगे। तो ये कुछ सिंबल्स हैं और उनके क्वांटिटी है, इस तरह से आपको ये चीज़ें याद रखनी है। चलिए अब हमने वोल्टेज समझ लिया, पोटेंशियल डिफरेंस समझ लिया, पोटेंशियल को समझ लिया, करंट को समझ लिया और चार्ज को समझ लिया। अब ओम्स लॉ पर आ जाते हैं। तो भाई ओम्स, जॉर्ज सिमोन ओम ने हमें एक लॉ दिया था, उन्होंने वोल्टेज और करंट के बीच में कई सारे रिलेशनशिप निकाले, जिससे एक लॉ हमें मिला, जिस, जिसके कारण हम पोटेंशियल डिफरेंस और इलेक्ट्रिक करंट के बीच में एक एक दोनों के बीच में ना एक रिलेशनशिप देख पाते हैं। वो रिलेशनशिप क्या होती है? तो वो रिलेशनशिप के according the potential difference applied between the two ends of conductor is directly proportional to the current flowing through it. ठीक है, जो पोटेंशियल डिफरेंस किसी सर्किट में दिया जाता है उसी पोटेंशियल डिफरेंस के का डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है उस सर्किट से फ्लो होने वाला current. Potential difference applied between two ends of conductor is directly proportional to the proportional to the current flowing through the it. ठीक है, but physical state of the conductor remain same. लेकिन क्या होना चाहिए कि जितनी भी फिजिकल स्टेट्स हैं वो सेम होना चाहिए। मतलब कि अगर मान लीजिए कि मेरे पास एक सर्किट है, ठीक है, मैंने उसमें पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाई कर दिया तो इसमें जो करंट फ्लो करेगा, मान लीजिए मैंने पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाई किया वी, तो ये जो वी है इस फ्लो होने वाले करंट I के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। ठीक है, V is directly proportional to I। आपको I is directly proportional to V भी दिखता होगा, बट हम V is directly proportional to I लिखना चाहिए बिकॉज पोटेंशियल डिफरेंस जब आप अप्लाई करते हो तभी जा करके करंट फ्लो करता है। So the potential difference applied across two ends of the conductor is directly proportional to the current flowing through it. And दूसरी चीज़ ये याद रखनी है कि फिजिकल स्टेट कंडक्टर की सेम होनी चाहिए। अब फिजिकल स्टेट का मतलब क्या क्या होता है भाई कि length, area of cross section, temperature, material, ये जितनी भी चीज़ें हैं कंडक्टर की अगर वो समान है, समान रूप से है, तो ही ये जो लॉ है वो एप्लीकेबल होता है। अदरवाइज ये वोल्टेज, ये जो ओम का नियम है, ओम का जो लॉ है वो इन सारी कंडीशंस पर लागू नहीं होगा अगर इनमें से किसी में भी कोई चेंजेस हो रहे हैं तो। ठीक है, अब अकॉर्डिंग टू ओम्स लॉ क्या हमने देखा अभी, V प्रोपोर्शनल टू I। ठीक है, so V is proportional to I, अगर मैं I को इधर ले आऊं तो यहाँ पर एक कांस्टेंट बचेगा। ये जो कांस्टेंट है इसी को हम क्या कहते हैं, ये कांस्टेंट है रेजिस्टेंस। ठीक है, जो कि करंट के फ्लो होने का अपोज कर रहा है। तो according to Ohm's law V upon I equals to R, V upon I equals to R या फिर V equals to I R, इसी को हम क्या कहते हैं, ओम का नियम। वन वोल्ट अपॉन वन एम्पियर होता है वन ओम, या one volt upon one ampere equals to one ohm बताया मैंने, volt upon ampere is ohm. ठीक है, यहीं से हमें किसका कॉन्सेप्ट समझ में आया, रेजिस्टेंस का। रेजिस्टेंस क्या है, तो resistance is the property of a conductor which uh, due to which it opposes the flow of current, जिसके कारण वो करंट के फ्लो होने का अपोज करता है। अगर हम ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन देखें ओम्स लॉ का तो आपको कुछ इस तरह से ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन मिलेगा। ठीक है, जो भी सर्किट्स ओम के नियम का पालन करते हैं, ओम के नियम को फॉलो करते हैं, उसमें अगर आप करंट और वोल्टेज की कैरेक्टरिस्टिक्स देखोगे तो वो आपको कुछ इस तरह से मिलेगी। ठीक है, अब देखिए कि ना हमारे कंडक्टर दो तरीके के होते हैं। एक वो कंडक्टर जो कि ओम को, ओम के लॉ को फॉलो करते हैं, उसे अपन ओमिक कंडक्टर्स कहते हैं, जैसे कि आपके सारे मेटल्स ओम के लिए नियम को फॉलो करेंगे। नॉन ओमिक कंडक्टर्स क्या होते हैं, वो सारे कंडक्टर्स जो कि ओम के लॉ को ओबे नहीं करते हैं, जैसे सेमी कंडक्टर्स हो गया, ट्रांजिस्टर्स हो गए, इलेक्ट्रोलाइट्स हो गए, ये सभी क्या करेंगे आपके ओम के लॉ को फॉलो नहीं करते हैं। जैसे कि अगर अपन यहाँ पर जेनर डायोड या किसी भी डायोड का सेमीकंडक्टर डिवाइस का अगर अपन यहाँ पर एक वी आई कैरेक्टरिस्टिक्स देखें तो देखिए आपको कुछ इस तरह से सर्किट मिलेगा। मतलब सिंपल सी बात है कि ये ओम के नियम का पालन नहीं कर रहे हैं, उसे ओबे नहीं कर रहे हैं, क्योंकि अगर ओम के लॉ को फॉलो करेंगे तो हमें किस तरह से वोल्टेज और करंट के बीच में रिलेशनशिप मिलेगा। वोल्टेज जैसे जैसे बढ़ाएँगे वैसे वैसे आपके करंट की वैल्यू क्या होगी, धीरे धीरे इंक्रीज करती जाएगी। With the increase of the value of voltage the current will be increases, because according to Ohm's law V is directly proportional to I and V equals to I R, where R is the resistance applied by the conductor, या फिर it is the property of a conductor due to which it opposes the flow of current. ठीक है, तो यहाँ से हम रेजिस्टेंस के के बारे में बात कर लिए। अब देखिए कि जो रेजिस्टेंस है, ठीक है, अगर मान लीजिए कि मैं आपसे कहती हूँ कि एक वायर में R one, R two, R three तीन रेजिस्टेंसेज हैं और वो कुछ इस तरह से कनेक्टेड हैं, ठीक है, तो आप क्या कहेंगे कि ये किस तरह से अरेंज्ड हैं, ये रेजिस्टर्स कैसे हैं, है ना। अब देखो रेजिस्टेंस की प्रॉपर्टी एक तो कंडक्टर में खुद होती है, कभी-कभी सर्किट को डिजाइन करने के लिए, करंट को कंट्रोल करने के लिए हम रेजिस्टर भी लगाते हैं। रेजिस्टेंस अलग है, रेजिस्टर अलग है। कैसे अलग है? दोनों का काम एक ही है। रेजिस्टेंस क्या है? प्रॉपर्टी ऑफ अ कंडक्टर, और रेजिस्टर क्या है? एक एलिमेंट है, मतलब कि आप अलग से सर्किट में रेजिस्टर लेकर के आ रहे हो और आप उसे सर्किट में लगा रहे हैं। क्यों लगा रहे हैं? क्योंकि क्या काम है इसका? करंट का अपोज करना। अपोज करने का मतलब ये नहीं होता कि करंट को फ्लो नहीं करने देगा, करंट के अमाउंट को कंट्रोल करता है, ठीक है। तो अगर मान लीजिए कि तीन रेजिस्टर्स कुछ इस तरह से कनेक्टेड है, ठीक है, तो आप इसे क्या कहोगे कि ये कैसे कनेक्टेड है? सीरीज में कनेक्टेड है। कैसे कह दिया हमने? तो देखिए हर एक रजिस्टर के दो एंड होते हैं, ठीक है, ए और बी। अगर दोनों रजिस्टर्स आपस में कुछ इस तरह से कनेक्टेड है कि उनका एक एक एंड दूसरे के एक एक एंड से, मान लीजिए कि आर वन है और ये are to है, ठीक है, ये वन, ये टू, ये वन डैश और टू डैश। अगर मैं इस तरह से इसको कनेक्ट कर दूं, ये आर वन जिसको वन डैश लिया, ठीक है, और ये आपका are to, तो इसका टू डैश और वन डैश अगर इस तरह से कनेक्टेड है, ठीक है, ये इस तरह से अगर कनेक्टेड है तो आप क्या कहोगे कि ये सीरीज में है, ठीक है। आप इसे इस तरह से समझ सकते हैं कि जब आप लाइन में अपने फ्रेंड के साथ एक दूसरे का हाथ पकड़ते हुए, दो, आपका एक फ्रेंड यहाँ खड़ा है, एक फ्रेंड यहाँ खड़ा है, तो आप लोग कैसे हैं आपस में? सीरीज में हैं, ठीक है। तो जब एंड टू एंड रजिस्टर्स आपस में कनेक्टेड होते हैं तो हम क्या कहेंगे कि resistors are in series. Okay, so resistor are said to be connected in series when there exists only one path for the flow of current and the current through each resistor is same. अब ये आगे की कहानी है, अब इस कहानी को समझने के लिए जरा देखिए। अब मान लीजिए कि एक इस तरह से रजिस्टर्स हैं, तो अब इसमें करंट कैसे फ्लो करेगा, इसमें करंट जो है वो सेम फ्लो करेगा, ठीक है, क्योंकि पाथ क्या है सभी का एक है। तो करंट को, करंट क्या होता है कि पानी के फ्लो की तरह है, अगर एक पाथ है, एक पाइप लगा हुआ है तो उसी में से फ्लो करता जाएगा, अगर हमने बीच में से और पाइप लगा दी तो क्या होगा, डिवाइड हो जाएगा। तो अगर रजिस्टर सीरीज में है तो क्या होगा, सीरीज में है मतलब कि एक ही लाइन में है, तो इसमें जो पाइप जा रहा है उसमें जो पानी बह रहा है, मतलब कि अगर ये एक ही कंडक्टर में कुछ ऐसे खड़े हुए हैं तो इसका मतलब कि करंट इसमें से कैसे जाएगा, करंट सभी में समान रूप से जाएगा, डिवाइड तो होगा नहीं क्योंकि सभी एक ही लाइन में है, उस लाइन में जाने वाली पाइपलाइन जो वो एक ही, वो डिवाइड नहीं हुई है, तो उसमें जो करंट है वो भी समान रूप से फ्लो करेगा, ठीक है। लेकिन इसमें वोल्टेज क्या हो जाता है, डिफरेंट हो जाता है, क्योंकि वोल्टेज क्या है, पोटेंशियल डिफरेंस क्या होता है, दो पॉइंट जिसमें चाहिए हो, ठीक है। तो एक पॉइंट यहाँ पर क्रिएट हो जाएगा, एक पॉइंट यहाँ क्रिएट हो जाएगा, इस तरह से इनके आ, पा, आ, इसमें जो वोल्टेजेस हैं वो इनके अक्रॉस जो वोल्टेज ड्रॉप होता है, बेसिकली वोल्टेज नहीं होता है, ये इनके अक्रॉस बनने वाला वोल्टेज, ठीक है, ये क्या करता है, अपने अक्रॉस एक वोल्टेज ड्रॉप क्रिएट करता है। ड्रॉप का मतलब क्या है, देखिए अब ये एक सर्किट था जो कि सीरीज में था, मैंने यहाँ पर पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाई कर दिया वी, जिसकी वजह से करंट फ्लो हुआ आई, है ना। अब करंट इसमें गया, अब यहाँ पे रेजिस्टेंस की वैल्यू क्या है आर वन, यहाँ पे रेजिस्टेंस की वैल्यू क्या है आर टू। अब यहाँ आई और इंटू आर वन हो गया, ठीक है, क्योंकि ये आई इसमें गया तो आई इंटू आर वन बन गया, यहाँ पे गया तो क्या बन गया ये आई इंटू आर टू, यहाँ पे गया तो ये आई इंटू आर थ्री। अब हर केस में क्या है, रेजिस्टर्स की वैल्यू अलग अलग है, इसका मतलब आई इंटू आर वन क्या देता है आपको, I into R one according to Ohm's law होता है वी वन, ठीक है। यहाँ पर आई इंटू आर टू क्या हो जाएगा, वी टू हो जाएगा, यहाँ पर आई इंटू आर थ्री क्या हो जाएगा, वी थ्री हो जाएगा। तो मतलब हर केस में मुझे अलग अलग वोल्टेज की वैल्यू मिल रही है, यहाँ पर वी वन, यहाँ पर वी टू, यहाँ पर वी थ्री। दैट मीन्स कि अगर रजिस्टर सीरीज में है तो उनके अक्रॉस करंट की वैल्यू सेम होती है, बट वोल्टेजेस सभी के अक्रॉस डिफरेंट होते हैं। Resistors R1 and R2, R3 are connected in series as shown in above. Apply a voltage V across the series combination. Let V1, V2, V3 be the voltage across R1, R2, R3. So let the, let the current I flow through the all the resistance. So हम इसको किस तरह से लिख सकते हैं, अभी हमने देखा अगर V1, V2, V3, V3 करेंगे आप तो आपको कुछ इस तरह से वैल्यू मिलेगी, ठीक है। इसका एक छोटा सा एक सॉल्यूशन है सीरीज सर्किट का, वो हम देख लेते हैं। हमने क्या किया, एक तीन रजिस्टर्स को इस तरह से लिया, इनमें हमने क्या किया, वोल्ट, आ, सबसे पहले तो हमने का-, आ, इसमें ओम्स लॉ लगा दिया। अब V1, V2, V3 अगर टोटल वोल्टेज में निकालूं तो क्या हो जाएगा, V इक्वल्स टू हो जाएगा V1 plus V2 plus V3, ठीक है। V1 की वैल्यू कितनी है, तो V1 की वैल्यू है I into R one, We to की वैल्यू कितनी हो गई, I into R two. V three कितना हो जाएगा, आई इंटू आर थ्री, ठीक है। अब यहाँ से आई कॉमन ले लेते हैं तो क्या बन जाएगा ये, R one plus R two plus R three, ठीक है। इसको हम क्या लिख सकते हैं, इसको हम लिख सकते हैं आर इक्विवेलेंट या फिर हम इसे लिख सकते हैं आर इफेक्टिव, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ, आर इक्विवेलेंट क्या होता है, आर इक्विवेलेंट का मतलब होता है, आर इक्विवेलेंट का क्या मतलब होता है कि अगर रजिस्टर सीरीज में कनेक्टेड है तो आप उन्हें डायरेक्टली ऐड कर दो, तो ये क्या मिलेगा आपको, इससे क्या मिल जाएगा, इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस मिल जाएगा। अगर रजिस्टर्स आपस में सीरीज में कनेक्टेड हैं तो आप उन्हें कैसे जोड़ेंगे, कैसे आप उसको सॉल्व करोगे, तीनों रजिस्टर्स को आपने ऐड कर दिया, R one plus R two plus R three, ठीक है, इस तरह से कर दिया। अब यहाँ से हमें दो चीज़ें समझ में आई कि अगर रजिस्टर्स सीरीज में होते हैं तो उनके अक्रॉस करंट सेम जाएगा, वोल्टेज की वैल्यू अलग हो जाएगी, और इनका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस अगर हमें निकालना है तो वो कैसे निकलेगा, डायरेक्टली हम तीनों को ऐड कर दें, जितने रजिस्टर सीरीज में है सबको आप डायरेक्टली ऐड कर दीजिए, तो क्या हो जाएगा, R one plus R two plus R three हो जाएगा। तो हमें फाइनली जो कैरेक्टरिस्टिक्स मिलते हैं सीरीज रजिस्टर से वो क्या होते हैं कि same current is flowing through all the resistance, the effective resistance is the sum of individual resistance, so the effective और द इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस. Effective resistance को आप क्या कह सकते हो, इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस भी कह सकते हो। तो R equals to R one plus R two plus R three और अप्लाइड वोल्टेज क्या हो जाएगा, क्योंकि वोल्टेजेस सभी के अक्रॉस अलग होते हैं, इसलिए अगर मैं टोटल वोल्टेज निकालूंगी तो टोटल वोल्टेज कितना होगा, V equals to V one plus V two plus V three, और टोटल वोल्टेज वही वोल्टेज है जो कि आपने सर्किट में अप्लाई किया था, इसलिए उसको आप क्या कहते हो, अप्लाइड वोल्टेज कहते हो। सो अप्लाइड वोल्टेज भी कह सकते हैं या टोटल वोल्टेज भी कह सकते हैं। Next is resistors are in parallel. अब रेजिस्टर्स पैरेलल में कब होते हैं, चलिए इस चीज को समझ लेते हैं। सो, जैसा अभी हमने देखा कि सीरीज में रेजिस्टर्स कब होते हैं, जब वो एंड टू एंड कनेक्टेड हो, मतलब एक एंड दूसरे रजिस्टर के एक एंड से कनेक्टेड होता है। लेकिन वहीं अगर हम पैरेलल की बात करें तो पैरेलल के केस में क्या होगा कि एक रजिस्टर के दोनों एंड दूसरे रजिस्टर के दोनों एंड से कनेक्टेड होते हैं, कुछ इस तरह से, ठीक है। मान लीजिए कि यह है रजिस्टर ए और ये है रजिस्टर बी, ठीक है। तो इन दोनों के दोनों ही एंड एक दूसरे से इस तरह से इस तरह से कनेक्टेड हो, ठीक है। आप जैसे समझ सकते हैं, अभी आपने अपने फ्रेंड को एक, अ, चेन में आप कनेक्टेड थे, अब आप दोनों एक दूसरे का दोनों हाथ पकड़े हुए हैं, ठीक है। उस आपके सामने वाले का राइट हैंड आपने लेफ्ट हैंड से और उसका राइट हैंड आपके राइट हैंड से, इस तरह से मतलब आपने पकड़ा हुआ है, ठीक है। तो आप किस क्या कहलाएंगे कि आप पैरेलल में कनेक्टेड हैं। तो जब रजिस्टर्स आपस में इस तरह से कनेक्टेड हो कि उनके दोनों ही एंड या तो एक दूसरे के दोनों एंड से कनेक्टेड हो या किसी कॉमन पॉइंट से कनेक्टेड हो, तो हम उन्हें कहते हैं कि वो पैरेलल हैं। कॉमन पॉइंट का मतलब क्या होता है, अब देखिए कि ये जो सर्किट है आपका, यहाँ पर है एक पॉइंट, ठीक है। इस रजिस्टर का ये वाला एंड इस पॉइंट से कनेक्टेड है, इस रजिस्टर का ये एंड इस पॉइंट से कनेक्टेड है, इस पॉइंट, इस रजिस्टर का भी ये एंड एक इस कॉमन पॉइंट, मान लीजिए कि ये ए है, इससे कनेक्टेड है। सिमिलरली अगर हम इस पॉइंट की बात करें तो इसके दोनों ही, तीनों ही रजिस्टर्स के दूसरे वाले एंड्स इस बी पॉइंट से कनेक्टेड है। इसका मतलब कि ये सभी कैसे हैं आपस में, इसका मतलब ये सभी एक दूसरे के साथ पैरेलली कनेक्टेड हैं। अब चलिए हम देख लेते हैं इसमें करंट और वोल्टेज का फ्लो। अब ये हमने रजिस्टर्स को कनेक्ट कर दिया, इस तरह से हमने इनमें कनेक्शन किया हुआ है, ठीक है। यहाँ पर लगा दिया एक बैटरी। जैसे ही हमने पोटेंशियल डिफरेंस प्रोवाइड किया तो क्या फ्लो होगा, करंट फ्लो होगा। ये फ्लो होने लगा करंट। अब भाई करंट क्या है, तो करंट मतलब कि फ्लो। तो चाहे पानी का फ्लो हो चाहे करंट का फ्लो हो, सभी अगर उन्हें जितने ज़्यादा पाथ मिलते हैं वो डिवाइड हो जाते हैं, ठीक है। अब यहाँ से करंट आया तो अब करंट क्या होगा, Electric Current, उसे तीन पाथ दिख रहे हैं, तो कुछ करंट यहाँ चला जाएगा, कुछ करंट यहाँ चला जाएगा और कुछ करंट यहाँ चला जाएगा, ठीक है, क्योंकि उसे तीन पाथ दिख रहे हैं। जैसे पानी है, पानी एक जगह से फोर्स से आ रहा है, ठीक है, एक मोटे पाइप से। अब आपने उस पाइप को तीन पाइप्स में डिवाइड कर दिया, वन टू थ्री, ठीक है। इस तरह से आपने जॉइंट लगा दिया, एक यहाँ, एक यहाँ और एक यहाँ। तो पानी का फ्लो कहाँ कहाँ होगा, तीनों डायरेक्शन में होता है। उसी तरीके से चार्जेस का भी केस है, अगर उसको फ्लो मिलेगा, अगर उसे पाथ मिलेगा तो वो सारे ही पाथ में फ्लो करना शुरू कर देगा। तो यहाँ भी गया, यहाँ भी गया और यहाँ भी, ठीक है। तो इसका मतलब कि अगर रजिस्टर्स पैरेलल में है तो उनके अक्रॉस करंट की वैल्यू अलग-अलग होती है, मतलब कि पैरेलल में रजिस्टर्स में सेम करंट फ्लो नहीं होता, तीनों ही रजिस्टर्स में करंट की वैल्यू अलग-अलग होगी। यहाँ पे I one है, यहाँ आई टू है और यहाँ I three. अब देख लेते हैं वोल्टेज का क्या केस होता है। तो अगर आपने जितना वोल्टेज यहाँ पे पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाई किया तो पोटेंशियल क्या होता है, दो पॉइंट के बीच में डिफरेंस। तो अगर एक पॉइंट में यहाँ देखूँ और एक पॉइंट में यहाँ देखूँ तो यहाँ पर भी वही पोटेंशियल डिफरेंस होगा जो कि आपने यहाँ अप्लाई किया है, ठीक है, इसमें कोई डिफरेंस नहीं होगा। अगर यहाँ दोनों पॉइंट पर पोटेंशियल इसके बराबर है, that means कि यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पे और यहाँ पर सभी जगह कितना पोटेंशियल होगा, वी, ठीक है, कितना पोटेंशियल होगा इस टोटल पूरे सर्किट में, वी, ओके, कोई भी पोटेंशियल यहाँ पर डिवाइड नहीं होगा। तो ये समझ गए बच्चों कि पैरेलल के केस में करंट डिवाइड होता है बट पोटेंशियल कैसा रहेगा, potential difference between the two point are same. तो यहाँ पर उसी कॉन्सेप्ट की वजह से तीनों रजिस्टर्स के अक्रॉस पोटेंशियल सेम रहेगा, ठीक है। So resistors are said to be connected in parallel when identical potential difference exists across all of them, that is potential drop, drop across each resistor is same. अगर तीनों ही रजिस्टर्स के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस सेम रहता है, इसका मतलब इनके अक्रॉस वोल्टेज की वैल्यू कैसी, ये सभी कैसे हैं, ये सभी पैरेलल में है। क्लियर है? यहाँ से I one are one, अगर मैं देखिए, अगर मैं मान लूँ कि, अ, टोटल वोल्टेज है V equals to V one plus V two plus V three, तो ये केस किसमें देखा था हमने, यहाँ, यहाँ पर, लेकिन V one, V two, V three कुछ भी नहीं है, यहाँ सब कुछ सेम है। तो हम इस कॉन्सेप्ट को ना लेकर के अब कौन सा कॉन्सेप्ट लेंगे, I equals to I one plus I two plus I three, ठीक है। अब I क्या होता है, V by R, मतलब कि टोटल करंट कितना फ्लो कर रहा है इसमें, V by R, जो कि तीन पार्ट में डिवाइडेड है, I one, I two, I three. अब अपन यहाँ से I one की वैल्यू निकाल लेते हैं। अब देखिए अगर वोल्टेज है V तो इस I one की वैल्यू क्या होगी, इस I one की वैल्यू हो जाएगी, ठीक है, अगर V टोटल वोल्टेज है, अप्लाइड वोल्टेज है V, तो I one equals to क्या हो जाएगा, V upon R one, ठीक है। I two equals to क्या होगा, V upon are to, और आर थ्री इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, V upon are three. ये क्या हो गया, I equals to, ठीक है। अब I और यहाँ से मैंने V कॉमन ले लिया तो ये क्या हो गया, V R one plus V upon, uh, V plus one upon R two plus one upon R three. Clear है। ये one upon R one plus one upon R two plus one upon R three क्या होता है, तो one upon R one plus one upon R two plus one upon R three होता है one upon R E Q, ठीक है, सॉरी ये आर ई क्यू होता है, ठीक है। ये क्या होगा आपका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस या फिर इफेक्टिव रेजिस्टेंस। क्लियर है, इसको इस तरह से आप देख सकते हैं, ठीक है। सो हमने यहाँ पर डेरिवेशन जो किया था उसको और सिंप्लीफाई तरीके से, अ, आप अगर स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए कि आपका जो आर इफेक्टिव है वो कितना हो जाएगा, one upon R E Q, one upon R one plus one upon R two plus one upon R three is one upon R E Q. अब वहाँ पे मैंने क्या लिखा था आपका आर ई क्यू, ठीक है, one upon R E Q equals to one upon R one plus one upon R two plus one upon R three. तो अगर रजिस्टर्स आपस में पैरेलल में हैं तो वो किस तरह से कनेक्टेड हैं, वो किस तरह से आप ऐड करोगे, तो उसका जो टोटल रेजिस्टेंस है वो होगा one upon R E Q equals to one upon R one plus one upon R two plus one upon R three, ठीक है। आप इसको इस तरह से भी लिख सकते हैं, ठीक है। वन आर ई क्यू को अगर ऊपर ले लेंगे तो बस ये रिवर्स हो जाएगा। द पोट-, अ, तो कैरेक्टरिस्टिक्स क्या क्या मिली हमें पैरेलल सर्किट्स के साथ, potential difference across each resistor is same, The reciprocal of effective resistance is equals to the sum of the reciprocal of the individual resistance. The current in the circuit is I equals to I1 plus I2 plus I3. The effective resistance is less than the least resistance in the circuit. अब यहाँ पे जो सबसे छोटा रेजिस्टेंस होगा उससे भी छोटी वैल्यू किसकी आएगी, इफेक्टिव रेजिस्टेंस की या फिर इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस की, ठीक है। तो पैरेलल सर्किट के क्या-क्या कैरेक्टरिस्टिक्स है, पहली चीज तो करंट की वैल्यू, अ, सेम नहीं होती, वोल्टेज की वैल्यू सेम होती है। इफेक्टिव रेजिस्टेंस अगर निकालना है तो वो होता है one upon R E Q equals to one upon R one plus one upon R two, ठीक है, अगर दो रेजिस्टर्स आपस में पैरेलल में है तो। और साथ ही साथ जो टोटल इफेक्टिव रेजिस्टेंस की वैल्यू है वो सबसे छोटे रेजिस्टेंस से भी छोटी आती है, ये बात आपको याद रखनी है।
क्लियर है? अब next is factors on which resistance of a conductor depends. अब किसी भी कंडक्टर का जो रेजिस्टेंस है, अब किसी कंडक्टर का रेजिस्टेंस ज़्यादा होगा, किसी का कम होगा, एक जैसा तो सबका नहीं होगा, तो ये किस बात पे डिपेंड करता है? पहली चीज़ तो कौन से टाइप का मेटल है, दूसरा पॉइंट, ठीक है, अगर एक ही टाइप का मेटल है और उसमें भी रेजिस्टेंस में वेरिएशन आ रहे हैं तो किस वजह से? तो रेजिस्टेंस जो है किसी भी चीज़ का कंडक्टर की लेंथ के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, जितनी लेंथ होगी उतना रेजिस्टेंस होगा, and inversely proportional to the area of cross sectional. अगर उसके एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन आप निकालें तो उसके इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है, ठीक है। तो directly, uh, the resistance R of a conductor depends on, किस किस चीज़ पर डिपेंड करता है? पहली चीज़ लेंथ, ठीक है, that is it is directly proportional to the length, है ना, जितनी ज्यादा लेंथ उतना ज्यादा resistance. Next is inversely on its area of cross section A, that is R is proportional to one by A, ठीक है, आर किसके प्रोपोर्शनल होगा? Inversely proportional area of cross section के, तो R equals to one by A. अब क्योंकि आर एल के प्रोपोर्शनल है और आर वन अपॉन ए के भी प्रोपोर्शनल है, तो हम इसे क्या लिख सकते हैं? R proportional L by A. हम इसे स्मॉल ए से या कैपिटल ए से भी डिनोट कर सकते हैं। अगर मैं इस प्रोपोर्शनल के साइन को हटाऊं तो यहाँ पर मुझे एक कांस्टेंट मिलता है रो, जिसको हम बोलते हैं प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट, ठीक है। ये प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट क्या होती है? Proportionality, proportionality constant is resistivity of a conductor. Rho क्या है? Resistivity of a conductor. अब रेजिस्टिविटी क्या होती है? तो it is defined as the resistance offered by a cube of a material of a side 1 meter when current flows perpendicular to its opposite faces, ठीक है। अब भाई इसको क्या समझ सकते हो कि the, uh, resistance offered by a conductor, ठीक है, in a unit volume, clear है, उसे आप क्या कहेंगे? उसे आप रेजिस्टिविटी कहेंगे। या फिर इसको और डीप में अपन एक्सप्लेन करें तो it is defined as the resistance offered by a cube of a material of side 1 metre, जिसकी साइड कितनी है? 1 मीटर है, when current flows perpendicular to its opposite faces, ठीक है। सिंपल सी बात है, वहाँ पर एरिया की, यहाँ पर वॉल्यूम की बात की जा रही है। रो इक्वल्स टू क्या होता है, तो हम इसी फॉर्मूले से निकाल सकते हैं क्योंकि R equals to rho L by A होता है। तो अगर मैं आर इंटू ए कर दूँ इसे और डिवाइडेड बाय एल कर दूँ तो मुझे रो की वैल्यू यहाँ से मिल जाएगी। क्लियर है? चल तो नेक्स्ट क्वेश्चन एक है यहाँ पर, क्या क्वेश्चन है उसको देख लेते हैं। अब देखिए बहुत आसान सा सवाल है, एनसीईआरटी बुक का क्वेश्चन है कि how much current will an electric bulb draw for from a 220 volt source if the resistance of the bulb filament is 1200 ohm। अब देखिए क्वेश्चन का सॉल्यूशन यहाँ पर लिखा हुआ है, बहुत आसान सा सवाल है क्योंकि आपको क्या दिया हुआ है, एक बल्ब जो है वो कितना वोल्ट उसका वोल्टेज है इसमें, how much current will be an electric bulb draw from a 220 volt source, ठीक है, मतलब कि बल्ब के अक्रॉस हमने जो सोर्स लगाया हुआ है, जो कनेक्टेड उसमें सोर्स है जहाँ से वोल्टेज उसे मिल रहा है वो कितना है, 220 वोल्ट है, मतलब कि वोल्टेज की वैल्यू 220 वोल्ट है। If the resistance of the bulb is 1200 ohm, अगर उसका रेजिस्टेंस 1200 वोल्ट है तो आपको क्या बताना है कि उसमें कितना करंट उसमें रिक्वायर्ड होगा, कितना करंट वो ड्रॉ करेगी, ठीक है। तो अब देखिए we know that V equals to क्या होता है, आई इंटू आर। यहाँ पे हमें आर की वैल्यू पता है, वी की वैल्यू पता है, ठीक। तो V अपॉन आई करके हम, सॉरी वी अपॉन आर करके हम आई की वैल्यू निकाल सकते हैं। वी कितना है 220, रेजिस्टेंस कितना है 1200 इक्वल्स टू आई। तो अगर इसको सॉल्व करेंगे तो क्या वैल्यू आ जाएगी आपकी 0.8, और करंट हमने निकाला है क्योंकि वोल्ट अपॉन ओम क्या हो जाएगा आपका एम्पियर, तो ये हो गया आपका 0.18 एम्पियर्स। क्लियर है। Next is how much current will be an electric heater coil draw. आप इलेक्ट्रिक हीटर की कॉइल में कितना करंट प्रोड्यूस होगा अगर हमने 220 वोल्ट सोर्स उस पर दिया हुआ, मतलब 220 वोल्ट वोल्टेज लगाया हुआ है, and if the resistance of the heater coil is 100 ohm, और अगर रेजिस्टेंस हीटर का कितना है 100 ओम है, तो फिर कितना इसमें प्रोड्यूस होगा। तो अब देखिए अगेन आपको क्या क्या दिया हुआ है, वी की वैल्यू दी हुई है 220 और रेजिस्टेंस कितना दिया हुआ है आपको 100 ओम दिया हुआ है, तो इसको कैंसिल कर लेंगे, ये कितना वैल्यू आ जाएगी आपकी 2.2 एम्पियर। क्लियर है। Next is the potential difference between the terminal of an electric heater is 60 volt. अब एक इलेक्ट्रिक हीटर है, उसके मान लीजिए कि आपका ये इलेक्ट्रिक हीटर है, ठीक है, जिसमें कितना आपने उसमें वोल्टेज दिया हुआ है 60 वोल्ट, ठीक है। The potential difference between the terminal of the electric heater, ये हीटर है, is 60 volt when it draws a current of 4 uh, ampere from the source. What current will the heater draw if the potential difference is increased to 120 volt? अब देखिए पहली बात तो हमें क्या पता होना पड़ेगा, दूसरा क्वेश्चन देखिए व्हाट करंट, मतलब दूसरे में आपको करंट निकालना है। अब देखिए रेजिस्टेंस जो मटेरियल का सेम ही रहेगा क्योंकि हम उसमें कोई चेंजेस नहीं किए, तो पहली वाली जो केस है इसकी मदद से आप क्या निकाल लोगे, रेजिस्टेंस निकाल लोगे। तो हमें क्या क्या दिया हुआ था, पोटेंशियल डिफरेंस दिया हुआ है 60 वोल्ट, करंट दिया है 4 एम्पियर, हम इसकी हेल्प से क्या निकाल लेंगे, रेजिस्टेंस कितना आया 15 ओम आ गया। अब दूसरे केस में क्या फाइंड आउट करना था आपको, करंट की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। अब रेजिस्टेंस तो सेम ही रहेगा, भले ही आपने वोल्टेज इंक्रीज कर दिया, वोल्टेज इंक्रीज करेंगे तो करंट की वैल्यू भी चेंज हो जाएगी। अब वोल्टेज आपने दिया 120 वोल्ट और रेजिस्टेंस कितना है 15 ओम, तो 120 अपॉन 15 that is 8 ampere current जो है ये दूसरे केस में बढ़े आ, आपको मिल जाएगा जब आपका वोल्टेज आपने कितना कर दिया है 120, पहले कितना था 60 वोल्ट था, अब आपने वोल्टेज को इंक्रीज कर दिया तो कितना बना दिया उसे 120, तो अब नए वोल्टेज की वैल्यू कितनी हो गई है 120 वोल्ट हो गई है, पर रेजिस्टेंस की वैल्यू कैसी होगी वो तो सेम ही रहेगी, तो इसलिए हमने पहले केस से रेजिस्टेंस निकाल लिया था और दूसरे केस से हमें क्या मिल गया, करंट की वैल्यू हमने इसलिए इजिली निकाल ली।
अब आ जाते हैं जूल्स लॉ ऑफ हीटिंग। अब देखिए कि आप कहीं किसी भी तरीके के इलेक्ट्रिक अप्लायंसेस पे काम करते होंगे, आपको एक हल्का सा मटेरियल कैसा लगता है, जैसे बल्ब ही है, जलता जलता आपको गर्म महसूस होने लगता है। उसी तरीके से जब आपका मोबाइल फ़ोन है वो भी आपको हीट देता है, थोड़ी देर में गर्म होने लगता है। तो ये गर्म क्या है? बेसिकली ये है law of conservation of energy. Energy जो है वो एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट हो जाती है। इलेक्ट्रिकल एनर्जी जो है वो किसमें कन्वर्ट होती है? डिस्ट्रॉय। अब इलेक्ट्रिकल एनर्जी जो है वो वेस्ट हो रही है, मतलब कि उसका यूज हो रहा है। अब यूज हो रहा है मतलब क्या, कुछ तो निकल रहा होगा, तो क्या निकल रहा है? हीट निकल रही है। तो इलेक्ट्रिकल एनर्जी का कुछ अमाउंट जो है वो हीट एनर्जी में कन्वर्ट हो रहा है। तो हीट का लॉ क्या कहता है, जूल्स लॉ ऑफ हीटिंग क्या कहता है? It states that the heat produced in a conductor is directly proportional to the square of the conductor current I through it, the proportional to its resistance and the time t for which current is passed. Mathematically it is expressed as H equals to I square R into T. अब मतलब क्या हुआ कि कोई कंडक्टर, अब कोई भी कंडक्टर हो उसमें हीट प्रोड्यूस होती ही होती है, ठीक है, क्योंकि इलेक्ट्रिकल एनर्जी है तो एनर्जी एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट होती है। अब कितना दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट होगी, कितना हीट प्रोड्यूस होगी, ये किस चीज़ पर डिपेंड करेगा? पहला तो स्क्वायर ऑफ द करंट, किसके बराबर होता है ये? स्क्वायर ऑफ द करंट के, दूसरा रेजिस्टेंस के, और तीसरा कि कितने टाइम के लिए। अब जैसे कि मान लीजिए कि मैंने बल्ब को ऑन किया और थोड़ी देर में मैंने उसे बंद कर दिया, तो क्या वो इतना गर्म होगा? नहीं। वहीं अगर मैं दिन दिन भर एक बल्ब को ऑन करके छोड़ देती हूँ तो वो बहुत ज़्यादा गर्म हो जाता है। मतलब क्या कि टाइम के अकॉर्डिंग भी हीट प्रोड्यूस हो रही है। दूसरी चीज़ कि जितना ज़्यादा रेजिस्टेंस होगा किसी भी कंडक्टर में, जितना ज़्यादा रेजिस्टेंस होगा उतनी ही ज़्यादा हीट उसमें प्रोड्यूस होगी। और तीसरी चीज़ कि करंट जितना उसमें फ्लो करता है उसका अगर स्क्वायर कर दिया जाए उसके अमाउंट के बराबर ही हमारी हीट जो है वो प्रोड्यूस होती है। अगर मैं इन सबको देख लूँ, अगर सारे के सारे प्रोपोर्शनल है तो हम इसे किस तरह से लिख सकते हैं, H equals to I square R into T. That means heat किस किस पर डिपेंड करती है, करंट के स्क्वायर पर, रेजिस्टेंस पर एंड टाइम पर। अब यहाँ एक क्वेश्चन है, electric iron consumes energy at a rate of 840 watt when heating is at maximum rate and 360 watt when the heating is at minimum। मतलब कि एक इलेक्ट्रिक आयरन है जो कि जब बहुत ज़्यादा गर्म हो जा रहा है तो 840 वॉट की एनर्जी यूज़ कर रहा है, बल्कि जब वो थोड़ा कम हीट अप होता है, थोड़े मिनिमम हीटिंग उसमें होती है, तो 360 वॉट की वो एनर्जी यूज़ करती है। अब द वोल्टेज इज 220 वोल्ट, अब वोल्टेज तो सेम ही रहेगा 220 volt. What are the current and the resistance in each cases? अब आपको दोनों ही केसेस में करंट और रेजिस्टेंस निकालना है। अब देखिए कि अगर हम हीट का फॉर्मूला यूज करें I square R into T, अब इस फॉर्मूले में हमें, हमारे पास दो अननोन वैल्यूज़ हैं, एक तो आई भी अननोन है, आर भी अननोन है, तो कैसे निकालें? तो हम यहाँ पर यूज़ करेंगे किसका, यहाँ पर हम यूज़ करेंगे पावर का formula which is P equals to V into I, ठीक है। क्योंकि पावर क्या है आपकी, एनर्जी तो सेम ही रहती है, तो पावर यहाँ पर आपके दोनों ही केसेस में आपको दी हुई है। कितनी है यहाँ पर आपको एक केस में दी हुई है 840 और वोल्टेज कितना दिया हुआ है 220। अगर मैं केस वन की बात करूँ तो 220 वोल्ट हो जाएगा इंटू आई, हम इसको नीचे ले आते हैं तो 840 अपॉन 220 इक्वल्स टू क्या हो जाएगा आपका करंट की वैल्यू हो जाएगी, ठीक है। अब रेजिस्टेंस की वैल्यू क्या होना चाहिए, दोनों ही केसेस में सेम होगी, ठीक, क्योंकि रेजिस्टेंस तो अब आपका जो हीटर है उसका सेम ही रहेगा, ठीक है। तो पहले तो हम इसको सॉल्व कर लें तो क्या हो जाएगा, तो इसको देखिए सॉल्यूशन अपन डायरेक्टली देख लेते हैं इसका। तो इसका जो वैल्यू निकलेगा वो कितना आएगा, 3.82 एम्पियर, ठीक है। कितना आएगा वैल्यू, 3.82 एम्पियर। अब अगर मैं इसका रेजिस्टेंस निकालूं तो रेजिस्टेंस कैसे निकालेंगे, R equals to V upon I होता है, ठीक है। अब V की वैल्यू कितनी दी हुई है अपने को, 220 वोल्ट, ठीक है, और I की वैल्यू हमने कितनी निकाली अभी, इसको कैलकुलेट किया तो 3.82, ठीक है, 3.82। तो आपके रेजिस्टेंस की वैल्यू कितनी आ जाएगी, रेजिस्टेंस आ जाएगा 57.60, ठीक है। अब दूसरा केस क्या था कि जब हमने मिनिमम हीटिंग पर रखा तो आपके करंट की वैल्यू कितनी है 1.64, और अगर रेजिस्टेंस इस टाइम पर देखा जाए तो कितना ऑफर किया इसने रेजिस्टेंस, कितना रेजिस्टेंस यूज हुआ है, तो ये कितना हो जाएगा 134.15 ओम। अब देखिए यहाँ पर दो केसेस हैं, ठीक है। रेजिस्टेंस इसका जितना भी हो, लेकिन जब मैक्सिमम हीटिंग है और जब मिनिमम हीटिंग है, इसका मतलब क्या कि अब हीटिंग अलग-अलग कैसे हो रही है, रेजिस्टेंस तो एक ही है। इसका मतलब ये है कि जितनी देर के लिए हमने उसको ऑन करके रखा था, जितनी देर तक आपने ऑन किया तो क्या हो गया, हीटिंग बढ़ गई। या फिर आप देखते हो कि आपके पास जो आयरन है वो इस तरह से भी होता है कि आप उसकी, अ, हीटिंग को एडजस्ट कर सकते हो। जैसे कि अगर आपको कॉटन के कपड़े प्रेस करने तो आप ज़्यादा उसको, अ, ज़्यादा, अ, पॉइंट पर रखते हो तो ज़्यादा गर्म हो जाता है, लेकिन वही अगर आपको सिल्क या वूलन कपड़े प्रेस करने होते हैं तो आप कम हीटिंग रखते हो। तो ऐसा कैसे रख पाते हो, क्योंकि वहाँ पर रेजिस्टेंस की वैल्यू जो होती है वो वेरिएबल होती है। तो जब आपकी हीटिंग ज़्यादा चाहिए है तो आपको क्या करना पड़ेगा, अकॉर्डिंग टू हीट, अभी अपने जूल्स लॉ ऑफ हीटिंग देखा कि जितनी ज़्यादा हीटिंग चाहिए उतना ज़्यादा रेजिस्टेंस कर दो। तो आपने जब उसको बढ़ाया दैट मीन्स कि आपने क्या किया, रेजिस्टेंस की वैल्यू बढ़ा दी। तो रेजिस्टेंस की वैल्यू कितनी आ गई आपकी 57.60, ठीक है, प-, पहले केस में। अब उसके बाद दूसरी चीज़, आपको मिनिमम हीटिंग चाहिए थी तो आपने क्या किया, फिर दूसरे रेजिस्टेंस की वैल्यू देख ली। इस तरह से क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। अब है 100 joule of heat is produced each second in a 4 ohm resistor, find the potential difference across the resistor. अब यहाँ पर आपको क्या दिया हुआ है, हीट दी हुई है 100 जूल, रेजिस्टेंस की वैल्यू दी हुई है 4, अ, ओम, और आपको यहाँ पे पोटेंशियल डिफरेंस निकालना है रेजिस्टर के अक्रॉस, ठीक है। अब देखिए एच इक्वल्स टू क्या होता है, आई स्क्वायर आर।
ठीक है, इन ईच सेकेंड, मतलब टी की वैल्यू कितनी दी हुई है आपको यहाँ पर, 1 सेकेंड। अब यहाँ से आपको क्या निकालना है, पोटेंशियल डिफरेंस, लेकिन पहले हमें पोटेंशियल निकालने के लिए क्या चाहिए रहेगा, करंट की वैल्यू चाहिए है। तो आपने यहाँ पर रख दिया 100 joule equals to I square into 4 ohm, ठीक है, टी की जगह 1 रख दिया है, ये हो जाएगा 100 डिवाइडेड बाय 4, ये क्या हो जाएगी आपकी आई की वैल्यू हो जाएगी। अब इसको अपन फर्दर सॉल्व कर लें, ठीक है, या फिर इसको आई स्क्वायर ही रहने दें, है ना। अब बारी आती है आपके वोल्टेज की, तो V equals to क्या होता है, I by R, V, V I, uh, V equals to I R होता है, ठीक है। तो V की वैल्यू आपको निकालनी है, आई की वैल्यू कितनी है, 100 अपॉन 4, लेकिन ये 100 अपॉन 4 ऐसे नहीं है, आपको क्या करना पड़ेगा, इसका स्क्वायर रूट निकालना पड़ेगा, ये स्क्वायर रूट कर दिया, ठीक है, इंटू आर, आर कितना है, 4 ओम, ठीक है, इसको सॉल्व कर लेंगे तो ये कितना हो जाएगा, 2, ठीक है, क्या वैल्यू आएगी आपकी ये 5, 5 इंटू 4, ठीक है, कितना आ गया, 20 वोल्ट्स। क्लियर है। चलिए अब इसको देख लेते हैं, ये तो हमने इसको सॉल्व कर लिया, यहाँ पर आपकी 20 वोल्ट वैल्यू आ गई है। क्लियर है, काफ़ी आसान सा सवाल है, आप इसको पहले भी स्क्वायर रूट ले सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं, बाद में मैंने ले लिया। इस तरह से हम इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। तो भाई ये तो हीटिंग पर बेस्ड थे। अब इलेक्ट्रिकल एनर्जी क्या होती है, तो इलेक्ट्रिकल एनर्जी क्या है, It is the total work done to maintain the electrical current in an electric circuit for a given time. मतलब कि जितना भी वर्क किया गया है किसी पर्टिकुलर टाइम इंटरवल में ताकि किसी सर्किट में इलेक्ट्रिकल करंट मेंटेन रहे, उसे हम कहते हैं इलेक्ट्रिकल एनर्जी। ठीक है, किसी सर्किट में एनर्जी है मतलब कि उसमें पूरा काम किया जा रहा है, वोल्टेज के द्वारा करंट प्रोड्यूस हो रहा है, जिससे V into, आपको क्या मिल रहा है, V equals to I R मिल रहा है, जिससे पावर प्रोड्यूस हो रही है। ठीक है, तो पूरा वर्क डन जिसके कारण आपका एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड में आप किसी सर्किट में करंट को मेंटेन करते हो, उसे हम क्या कहते हैं, उसकी इलेक्ट्रिक एनर्जी कहते हैं। The basic unit of electrical energy is joule या फिर वॉट सेकेंड। क्या होती है इसकी यूनिट, वॉट सेकेंड भी हो सकती है। Next is the electrical energy said to be 1 joule when 1 ampere current, uh, flows through the circuit for a second when the potential difference of 1 volt is applied across it. ठीक है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी को आप क्या कह सकते हो, 1 जूल कह सकते हो। कब कह सकते हो, जब 1 वोल्ट का आपने वोल्टेज अप्लाई किया हो जिसके कारण 1 एम्पियर करंट इसमें फ्लो कर रहा हो। Electric power. So electrical power is the rate at which the electrical energy is consumed by the appliances. अभी हमने इलेक्ट्रिकल एनर्जी देखा। इलेक्ट्रिकल एनर्जी क्या होता है? Total work done in a, uh, in maintaining an electric current in electric circuit. मतलब किसी इलेक्ट्रिक सर्किट में जो टोटल वर्क डन होता है जिसके कारण इलेक्ट्रिक करंट मेंटेन हो, ठीक है। बेसिकली जो पावर का आप यूज़ कर रहे हो वो उसकी एनर्जी है कि आपने जैसे आप किसी चीज़ को खाते हो, ठीक है, तो आपको एनर्जी मिलती है। उसी तरीके से वो जितनी पावर का कंजम्पशन कर रहा है वो क्या है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी, जिससे उसको एनर्जी मिले। अब वो एनर्जी मिलेगी तो क्या होगा, करंट मेंटेन होगा, करंट का फ्लो चलता रहेगा, तो उसे अपन इलेक्ट्रिकल एनर्जी कहते हैं। वही पावर क्या होती है, तो power is the rate at which the electrical energy is consume, मतलब किस रेट पर कोई चीज़ किसी इलेक्ट्रिकल एनर्जी का कंजम्पशन कर रही है, रेट किस रेट पर कितना कर रही है, उसे अपन उसे उसकी पावर कहते हैं। जैसे आप समझ सकते हैं एक छोटा सा अप्लायंस है, उसकी पावर कम होती है, वहीं बड़े अप्लायंसेस की पावर ज़्यादा होती है। क्यों? क्योंकि वो पावर का कंजम्पशन कम करेगा। जैसे छोटा बच्चा है वो कम खाता है, बड़े बच्चे ज़्यादा खाते हैं, तो छोटे अप्लायंसेस को कम पावर की रिक्वायरमेंट होती है क्योंकि वो कम एनर्जी का यूज़ करते हैं। वहीं ज़्यादा बड़े जो अप्लायंसेज होते हैं उन्हें ज़्यादा पावर की ज़रूरत होती है क्योंकि वो ज़्यादा एनर्जी यूज़ करेंगे। तो the rate at which the energy is consumed by the appliance is known as the electrical power. और इलेक्ट्रिकल पावर को आप कैसे निकालेंगे, वोल्टेज इंटू करंट से भी निकाल सकते हैं कि कितना वोल्टेज और आपने उसमें करंट दिया, या फिर अपन इसको अगर V की जगह I इंटू आर अगर मैं लिख दूं तो ये क्या हो जाएगा, आई स्क्वायर आर भी आप लिख सकते हैं। या फिर अगर मैं I की जगह V बाय आर लिखूं तो पावर क्या हो सकती है, V स्क्वायर बाय आर भी हो सकती है। क्लियर है? चलिए, तो यहाँ से आप पावर आई होप समझ गए हैं। अब इसकी यूनिट क्या होती है, watt. What is the SI unit of the power? The power of the appliance is 1 watt if the 1 ampere current flows through it on applying the potential difference of 1 volt. अब we know that कि P equals to क्या होता है, V into I. तो अगर 1 वोल्ट की पावर है दैट मीन्स कि उसमें कितना करंट फ्लो कर रहा है, 1 एम्पियर करंट फ्लो कर रहा है, और हमने कितना वोल्टेज अप्लाई किया है, 1 वोल्ट ही उसमें आपने पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाई किया हुआ है। ठीक है, सो 1 वोल्ट इक्वल्स टू क्या हो सकता है, 1 जूल अपॉन 1 सेकेंड। ठीक है, 1 जूल अपॉन 1 सेकेंड कैसे, क्योंकि P equals to W by T भी होता है। ठीक है, the rate at which the power is consumed by the appliance, the rate at which power is consumed, तो ये क्या हो जाएगा, P equals to joule upon T। ठीक है, क्योंकि पावर एनर्जी के केस में आप क्या लेते हो, उसकी यूनिट जूल लेते हो, तो यहाँ पर एनर्जी का कंजम्पशन है, तो इसलिए एनर्जी किस रेट पर कंज्यूम की जा रही है, तो J बाय टी हमने यहाँ पर लिखा हुआ है। ठीक है, तो जूल अपॉन सेकेंड्स भी इसकी यूनिट हो सकती है। साथ ही साथ P इक्वल्स टू क्या होता है, V इंटू आई, तो हम इसको वोल्ट इंटू एम्पियर भी इसकी यूनिट बोल सकते हैं। ठीक है, अब 1 watt equals to 1 joule upon 1 second या फिर सेकेंड की सेकेंड इनवर्स ले सकते हैं। ठीक है, अब अगर किलो वाट की बात की जाए तो किलो की जगह आप क्या लिख सकते हो, अगर 1 किलो वाट लिखा हुआ है और अगर आप उसको वॉट में कन्वर्ट करना चाहो तो आप कैसे करोगे, तो इसको आप 1000 वॉट लिख देंगे, किलो की जगह 1000 लिख दीजिए। ठीक है, ये सारी चीज़ें इसलिए ताकि आप जब न्यूमेरिकल सॉल्व करें और आपको किलो वाट में अगर पावर दी हुई है तो आप उसे वॉट में कैसे करेंगे। अब देखिए एग्जाम्पल है पहला, an electric bulb is connected to a 220 volt generator. एक इलेक्ट्रिक बल्ब है जो कि 220 वोल्ट के जनरेटर से कनेक्टेड है। The current is 0.5 ampere. What is the power of bulb?
अब यहाँ पे आपको बल्ब की पावर निकालनी है। अब देखिए we know that P equals to V into I, क्योंकि हमने V into I क्यों लिया, क्योंकि हमें वोल्टेज दिया हुआ है और करंट दिया हुआ है। अब यहाँ पे मैं 220 वोल्ट इंटू 0.5 कर दूँ तो मेरे पास सॉल्यूशन आ जाएगा। ये पॉइंट हटाया तो ये हो गया 10, ठीक है, 0 से 0 कैंसिल, ठीक है, ये कितना हो जाएगा फाइव टू ज़ टेन, वन हंड्रेड टेन वॉट, ठीक है, पावर आपकी इतनी आ जाएगी। क्लियर है? चलिए next, on what factor does the resistance of the conductor depend? अब किस फैक्टर पर रेजिस्टेंस डिपेंड करता है? We know that R equals to rho L by A. Resistance जो है वो किसी भी चीज़ की लेंथ पर और उसके एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन पर डिपेंड करता है। The resistance of the conductor depends on the resistivity, length and cross sectional area of the conductor, which is given by rho L by A. It also depends on the other physical factors like temperature, etc. The SI unit is ohm. देखिए बेसिकली क्या है कि आपसे, अ, यहाँ पर हमने आर भी लिखा हुआ है, रेजिस्टिविटी R L by A, ठीक है। तो किस किस चीज़ पर डिपेंड करेगा? रेजिस्टिविटी पर, कंडक्टर की लेंथ पर, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन पर, साथ ही साथ कंडक्टर की फिजिकल स्टेट पर भी डिपेंड करेगा। फिजिकल स्टेट क्या-क्या होती है? टेम्परेचर हो गई, लेंथ हो गई, ये सारी चीज़ों पर भी आपका रेजिस्टेंस जो है वो डिपेंड करता है। Next, will current flow from easily through a thick wire or a thin wire of the same material when connected to the same source? Why? देखिए, अब देखिए हमने एक सोर्स लिया जिसमें एक मोटा वायर था और एक पतला वायर था, किसमें से करंट इजीली फ्लो करेगा? तो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन जिसका ज़्यादा होगा उसमें ज़्यादा करंट फ्लो करेगा क्योंकि उसका रेजिस्टेंस कम होगा। क्यों? Because we know that R is inversely proportional to area of cross section. अगर थिकनेस की और थिननेस की बात की जाए, लेंथ की बात नहीं की जाए, किसी भी चीज़ कोई कोई चीज़ कितनी थिक या थिन है उस केस में हम उसके एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन की बात करते हैं। तो इस केस में एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन से रेजिस्टेंस कैसा होता है? इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। मतलब जितना ज़्यादा एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन होगा उतना कम रेजिस्टेंस होगा, जितना कम रेजिस्टेंस होगा उतना ज़्यादा करंट फ्लो करेगा। तो यहाँ पे एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन क्योंकि थिक वायर का ज़्यादा होगा, इसका मतलब रेजिस्टेंस कम हो जाएगा, इसी कारण से इसमें करंट ज़्यादा आसानी से फ्लो करेगा। Okay, so current will flow more easily through a thick wire because the resistance in the is inversely proportional to the area of cross section of the wire, which means that when the area of cross section of the wire increases, the resistance decreases और vice versa. ठीक है, क्योंकि रेजिस्टेंस जितना कम होता है उतना ज़्यादा करंट फ्लो करेगा।
Why are coils of the electric toaster and the electrical iron made of an alloy rather than a pure metal? Alloy क्या होता है? मिक्स होता है, ठीक है, दो चीज़ों का आपने मिक्स करके अलॉय बना दिया। अब जब अलॉय का यूज़ करते हो तो फिर आप मतलब ज़्यादातर जो कॉइल्स होती हैं इलेक्ट्रिकल टोस्टर की वो डायरेक्टली कॉपर की नहीं होती है, आप देखते हो कि वो अलॉय होता है, मेटल नहीं होता डायरेक्ट। तो ऐसा क्यों? इसीलिए क्योंकि अलॉय का रेजिस्टेंस कैसा होता है, ज़्यादा होता है। ज़्यादा रेजिस्टेंस का यूज़ क्यों कर रहे हैं हम यहाँ पर? क्योंकि जितना ज़्यादा रेजिस्टेंस होगा आयरन के केस में या टोस्टर के केस में, जितना ज़्यादा रेजिस्टेंस होगा उतना ज़्यादा जो हीट एनर्जी है वो प्रोड्यूस होगी, क्योंकि वहाँ पर रेजिस्टेंस है। ज़्यादा रेजिस्टेंस होने की वजह से ज़्यादा अपोज होगा करंट का। अब करंट का अपोज हो रहा है तो वो करंट का कंजम्पशन हो रहा है, तो कंजम्पशन किस फॉर्म में हो रहा है? हीट के फॉर्म में। वहाँ हीट प्रोड्यूस हो रही है और हमें इसमें ज़्यादा हीट प्रोड्यूस करनी होती है, इसलिए an electric toaster and iron coils are made of an alloy rather than a pure metal because an alloy has a higher resistor resistance than a pure metal, क्योंकि मेटल के कंपैरिजन में अलॉय का रेजिस्टेंस ज़्यादा होता है। The alloy also do not melt easily at a high temperature. और दूसरी चीज़ ये है, मेन चीज़ तो ये भी है कि भाई अगर आपने डायरेक्ट मेटल का यूज़ किया तो वो जल्दी से पिघलना चालू हो जाते हैं, ठीक है, उनका मेल्टिंग पॉइंट जो है वो थोड़ा ज़्यादा कम होता है, जल्दी से मेल्ट हो जाते हैं। The alloy also do not melt, but ये अलॉय जो है वो जल्दी मेल्ट नहीं होते चाहे हाई टेम्परेचर हो। क्लियर है बच्चों? चलिए अब difference between an alloy and metal भी एक छोटा सा अपन टॉपिक देख लेते हैं। तो alloy have the high high resistivity so they can generate more heat for the same amount of current passing through them, क्योंकि भाई उसमें ज़्यादा रेजिस्टेंस है तो जितना करंट आप फ्लो करोगे उतना ज़्यादा ये आ, क्या करेगा, हीट प्रोड्यूस करेगा। Metal have lower resistivity than alloy, अब इसकी रेजिस्टिविटी कम होती है। Metal have a lower melting point than an alloy, अब ये मेटल का मेल्टिंग पॉइंट कम होता है मतलब जल्दी मेल्ट हो जाएंगे, इसका मेल्टिंग पॉइंट ज़्यादा होता है। मेल्टिंग पॉइंट ज़्यादा होने का मतलब कि मेल्ट होने में बहुत टाइम है, मेल्टिंग पॉइंट कम होने का मतलब कि जल्दी से मेल्ट हो जाएगा। Alloy have a low temperature coefficient of a resistance and metal have a high temperature coefficient of resistance. ठीक है, टेम्परेचर कोफिशिएंट जो है वो जिसका ज़्यादा होता है वो उतना कम रेजिस्टेंस आपको मतलब देता है। Metal have a high temperature coefficient resistance. अब सबसे पहले हम बात कर रहे हैं magnetic effects of electric current. तो हमें सबसे पहले तो ये जानना चाहिए कि भाई मैग्नेट, क्योंकि मैग्नेटिक इफेक्ट को हम जाने उससे पहले ये मैग्नेटिक इफेक्ट प्रोड्यूस करने वाली चीज़ क्या है, तो वो है मैग्नेट। अब मैग्नेट के यूजेस क्या है, हम सबसे पहले तो जो खिलौने खेलते हैं, जो टॉयज आप खेलते हैं, उसमें भी हमें मैग्नेट मिलता है। साथ ही साथ हमारे घर में जितने भी आ, कई सारे जो फर्नीचर्स हैं उसमें भी मैग्नेट का यूज़ होता है, स्पेशली कबर्ड्स में ऑटोमेटिकली डोर जो है वो क्या होता है, लॉक हो जाता है, ओपन करोगे तो वो आपको ओपन दिखता है, लेकिन जब आप उसे वापस से बंद करते हो तो एक तरीके का फोर्स आपको भी महसूस होता है जो कि आपके डोर को अपनी तरफ खींचता है। ठीक है, तो ये जो फोर्स है ये कौन प्रोवाइड कर रहा है, मैग्नेट प्रोवाइड करता है। इसे इसी ही इसे ही हम क्या कहते हैं, इसे ही हम कहते हैं मैग्नेटिक फोर्स।
अब ये मैग्नेटिक फोर्स कैसे लग जाता है, तो सबसे पहले भाई मैग्नेटिक इफेक्ट की बात करें उससे पहले हम मैग्नेट को जान लेते हैं। अब मैग्नेट क्या होती है? A magnet is defined as an object which is capable of producing magnetic field and attracting unlike poles and repelling like poles. अब मैग्नेट क्या है? एक चीज है, ठीक है, एक ऑब्जेक्ट है जो कि हमें कहाँ पर मिलती है? नेचुरल भी मिलती है, हम मैग्नेट को बना भी सकते हैं। तो अब ये नेचुरल जो मैग्नेट होती है इसका काम क्या होता है, इस डेफिनेशन पे मैं आगे जाऊंगी, उससे पहले आप ये समझिए कि मैग्नेट क्या है। तो एक मैग्नेट क्या एक तरीके का ऑब्जेक्ट है या फिर एक तरीके की ऐसी चीज है जो कि मेटल को या फिर जितने भी मेटल के अलग-अलग टाइप्स होते हैं उन्हें अपनी तरफ अट्रैक्ट करती है। मतलब एक ऐसी चीज जो कि अट्रैक्शन फोर्स अप्लाई करती है। अट्रैक्शन फोर्स अप्लाई होने की वजह से ये जो मेटल के पीसेस हैं ये मैग्नेट पर आकर के लग जाते हैं। अब अगर हम मैग्नेट की बात करें और हम मैग्नेट हमने जैसे जनरली बार मैग्नेट को देखा होगा, बार मैग्नेट कैसी होती है? सिंपल इस शेप में, ठीक है। अब इसके दो एंड्स होते हैं, एक एंड को आप नॉर्थ बोलते हो, दूसरे एंड को आप साउथ बोलते हो, ठीक है। इसे कहा जाता है नॉर्थ पोल, इसे कहा जाता है साउथ पोल, ठीक है। अब इसे ही नॉर्थ और इसे ही साउथ क्यों कह रहे हैं? क्योंकि यहाँ पोल का मतलब क्या होता है, जहां पर सबसे ज्यादा किसी चीज का इफेक्ट हो। अगर हम मैग्नेट की बात करें तो मैग्नेट को अगर आप आयरन पीसेस के पास रखोगे, क्योंकि मैग्नेट क्या है कि ऐसे, ऐसी एक ऐस, एक ऐसा ऑब्जेक्ट है जो कि मेटल को अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है, ठीक है। तो हमने मान लिया, ठीक है। अब जब हमने मैग्नेट के पास बहुत सारे छोटे-छोटे आयरन के पीसेस को स्प्रिंकल किया तो हमने देखा कि सबसे ज्यादा जो आयरन के पीसेस हैं ये इसके एंड पर ज्यादा लगते हैं, ठीक है। एक तो इस साइड पर ज्यादा आयरन पीसेस दिखेंगे और एक इस तरफ ज्यादा आयरन के पीसेस दिखेंगे। तो ये जो एंड है ये क्या कहलाते हैं, उसके पोल्स कहलाते हैं। एक बात आपको याद रखनी है कि जो सेम पोल्स होते हैं वो एक दूसरे से दूर जाते हैं, ठीक है, और अपोजिट पोल्स एक दूसरे के पास आते हैं, अट्रैक्ट करते हैं। वो आपस में, अगर आप एक और मैग्नेट यहाँ पर रखेंगे और एक बार आपको बस चेक करना है कि इसका कौन सा पोल है ये। अब आपको पता है कि एक मैग्नेट पे ये साउथ पोल है और जब आप दूसरे मैग्नेट को रखते हो और इसको इसके पास लेकर के आओगे तो क्या होगा, या तो वो अट्रैक्ट करेगा या रिपेल करेगा। तो अगर अट्रैक्ट कर रहा है दैट मीन्स कि वो नॉर्थ पोल है। क्यों? क्योंकि ऑब्वियस सी बात है ये साउथ है तो अपोजिट पोल कौन सा होगा, नॉर्थ होगा। अब ये क्यों एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं, रिपेल करते हैं, इसकी कहानी मैं आपको आगे समझाती हूँ। तो सबसे पहले तो मैग्नेट क्या है, किस तरीके का मटेरियल जो कि फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगाता है मेटल्स पर। अब magnets are the substances which have the property of attracting small pieces of iron, nickel, cobalt. Okay, this property of attraction is called magnetism. अब अगर आपसे मैं पूछूं कि मैग्नेटिज्म क्या है, तो ये जो मैग्नेट की प्रॉपर्टी है जिसकी वजह से ये मेटल को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर लेती है, इसे ही हम क्या कहते हैं, इसे ही हम कहते हैं property of magnetism. Magnetism is mediated by the magnetic field. ठीक है, अब ये क्यों मैग्नेटाइज्ड होता है, मैग्नेट का इफेक्ट, मैग्नेटिज्म की प्रॉपर्टी उसके अंदर क्यों है? Because of the magnetic field. ठीक है, मैग्नेटिक फील्ड के कारण ही मैग्नेट में मैग्नेटिज्म की प्रॉपर्टी होती है। थोड़ा कंफ्यूजिंग लग रहा है, आगे समझते हैं इस चीज को। अब देखिए, हम आगे देखेंगे मैग्नेटिक फील्ड क्या होती है और वो कैसे मैग्नेटिज्म लेकर आती है मैग्नेट के अंदर, क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड की वजह से ही मैग्नेटिज्म होता है और मैग्नेटिज्म की वजह से ही चीज़ें अट्रैक्ट होती है या रिपेल होती है। ठीक है, चीज़ें मतलब कि मेटल के पीसेस। क्लियर है? अब सबसे पहले तो हम देखिए सब देख लेते हैं कि पोल्स क्या होते हैं मैग्नेट के। तो अभी मैंने आपको बताया था कि जब आप मैग्नेट को किसी एक ऐसे कंटेनर में डिप करें जिसमें बहुत सारे छोटे-छोटे आयरन के पीसेस हो, तो आप क्या देखोगे कि इसके दो पॉइंट्स, दो एंड्स, ठीक है, वहां पर सबसे ज्यादा मेटल के पीसेस क्या होते हैं, अट्रैक्ट हो जाते हैं, सबसे ज्यादा इस तरह से मेटल के साथ में चिपक जाते हैं, है ना, ऐसे अटैच हो जाएंगे बहुत सारे। तो ये जो पीस, अ, एंड्स हैं जहां पर सबसे ज्यादा मेटल के पीसेस अटैच हो जा रहे हैं, इन्हीं दो एंड्स को हम क्या कहते हैं, पोल्स कहते हैं। क्लियर है? So we can observe that iron fillings climb to the end of the magnet as the attraction is maximum at the end of the magnet. These ends are known as the poles of the magnet. Clear है? अब देखिए कि यहाँ पर हम समझ गए कि ठीक है ये पोल्स हैं। अब कौन सा नॉर्थ है कौन सा साउथ है ये कैसे जानेंगे, तो अभी आगे बताती हूँ, थोड़ी सी क्यूरियोसिटी रखिए अपने मन में। अब देखिए नॉर्थ कैसे डिसाइड करेंगे और साउथ कैसे डिसाइड करेंगे अभी हम आगे देखते हैं। हमने, हम बाहर गए, हमें एक मैग्नेट का पीस मिला, ठीक है, हमने उसे उठाया, मैग्नेट का पीस है ये कैसे जाना कि हमने उस देखा कि ये क्या मटेरियल है, आपने उसको आयरन से अटैच करके देखा तो वो आयरन को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रहा था, वो उसमें जा करके चिपक गया या अटैच हो गया, तो समझ जाएंगे हम कि ये मैग्नेट है। क्लियर है? अब उसका कौन सा पार्ट नॉर्थ पोल है, कौन सा पार्ट साउथ पोल है, इसे जानने के लिए इस स्लाइड के बाद मैं आपको समझाती हूँ। अब ये जो मैग्नेट है ना, इसमें हमेशा ही आपको दो पोल मिलेंगे, एक नॉर्थ पोल मिलेगा और एक साउथ पोल मिलेगा। क्लियर है? मतलब अगर आप मैग्नेट के पीसेस कर दो, अगर आप उसे दो पार्ट में कट कर दो, जैसे कि यहाँ पर एक मैग्नेट है, ठीक है, मैंने इसे क्या किया, दो पार्ट में तोड़ दिया, ठीक है, बीच में से इस तरह से ब्रेक कर दिया, एक पार्ट है ये, एक पार्ट है ये, तो चाहे आप इसे कितने भी पार्ट्स में ब्रेक कर लें, हमेशा इसके एंड्स पर एक नॉर्थ पोल होगा और एक साउथ पोल होगा। क्लियर है? Magnetic poles always exist in pairs. ठीक है, ये जो मैग्नेटिक पोल्स हैं वो हमेशा किस में एग्जिस्ट करेंगे, पोल्स के मतलब कि पेयर में ही एग्जिस्ट करते हैं। ऐसा कभी भी नहीं होता है कि किसी एक मैग्नेट में एक पोल हो, नॉर्थ हो या साउथ हो, ठीक है, हमेशा ये पेयर में ही रहते हैं।
मतलब पोल हमेशा दो ही होंगे मैग्नेट में, चाहे आप उसे कट करके छोटे छोटे पीसेस में तोड़ दें। जैसे कि यहाँ पर एक बड़ा मैग्नेट था, इसे मैंने दो पार्ट में तोड़ दिया, ठीक है, कट कर दिया, इसे ब्रेक कर दिया, तो हमें जो दो पार्ट मिले, इसमें एक नॉर्थ है एक साउथ है, इसमें भी इसी तरीके से नॉर्थ साउथ है। अगेन मैंने इसे दो पार्ट में ब्रेक किया तो फिर मुझे दो पीसेस मिलेंगे। ये दो पीसेस क्या होंगे, एक नॉर्थ होगा और एक साउथ होगा। समझ में आया? तो आपको ये पॉइंट याद रखना है। अब जो मैं आपसे कह रही थी कि मैग्नेट में कैसे हम डिसाइड करेंगे कि कौन सा पोल है, तो हमने क्या किया, एक स्टैंड लिया, उस स्टैंड में हमारे मैग्नेट को थ्रेड की मदद से फ्रीली सस्पेंड कर दिया। इस तरह से हमने फ्रीली उसे लटका दिया, ठीक है। जब आप मैग्नेट को इस तरह से सस्पेंड करोगे फ्रीली, ठीक है, उसके मिड पॉइंट पे, मतलब अगर आपका मैग्नेट है उसको इस तरह से आपको यहाँ से थ्रेड से बांधना है और इसे इस तरह से छोड़ देना है। वो थोड़ी देर रोटेट करेगी, रोटेट करने के बाद जब वो जहां पर भी रुकती है, ठीक है, तो वो किस तरह से रुकेगी, कुछ स्लाइट टेढ़ी, ठीक है। ऐसी क्यों रुकी है, क्योंकि ये जो हमारा नॉर्थ पोल है वो किस डायरेक्शन को दिखा रहा होगा, हमारे ज्योग्राफिक साउथ पोल को, ठीक है। ज्योग्राफिक हमारा कौन सा पोल होगा, नॉर्थ किस साइड रहेगा हमारे, ज्योग्राफिक नॉर्थ पोल की तरफ होगा, ठीक है। बट वो एक्चुअल में क्या होगा आपका, आप हमारी अर्थ का नॉर्थ पोल होगा, ठीक है, मैग्नेटिक नॉर्थ पोल, ठीक है। हमारे अर्थ के अंदर एक मैग्नेट होगी जिसका जो नॉर्थ पोल होगा, ठीक है, हमारे अर्थ में भी क्या एक मैग्नेट है, ठीक है। तो जहां उसका साउथ आएगा वहां पर हमारा क्या दिखाएगा, क्या दि, क्या आपको दिखेगा, आपके मैग्नेट का नॉर्थ दिखेगा, ठीक है। तो हमारे जो अर्थ है उसके ज्योग्राफिक नॉर्थ पोल की तरफ, किसकी तरफ, ज्योग्राफिक नॉर्थ पोल की तरफ आपके मैग्नेट का एन पोल दिखाई देता है। एन पोल क्या होता है, अपने आप को एडजस्ट कर लेता है। तो दैट मीन्स कि क्या है, ये आप समझ जाएंगे कि ये क्योंकि आपके मैग्नेट का नॉर्थ आपके अर्थ के नॉर्थ की तरफ है, दैट मीन्स कि ये कौन सा है, एन है, ठीक है। अब इसके बाद नेक्स्ट क्या होगा आपका, दूसरा पोल होगा साउथ पोल। तो साउथ पोल कैसे समझ में आएगा, जो आपको डायरेक्शन से समझ में आ जाएगा, क्योंकि हमारे पास तो डायरेक्शन ऑलरेडी है, नॉर्थ किस साइड है, साउथ किस साइड है। तो जो साउथ की तरफ हो आपके मैग्नेट का हिस्सा, वो कौन सा होता है, साउथ पोल होता है। और हमेशा ये नॉर्थ और साउथ की तरफ इस तरह से एडजस्ट हो जाते हैं। अब बच्चों के दिमाग में ये क्वेश्चन आता है कि वो नॉर्थ है तो नॉर्थ की तरफ कैसे हो सकता है, क्योंकि नॉर्थ और नॉर्थ तो एक दूसरे को क्या करते हैं, रिपेल करते हैं। तो बहुत आसान सा सवाल है, ये हमारा ज्योग्राफिक पोल है। एक्चुअल में अगर मैग्नेट है अर्थ के अंदर तो उसका जो साउथ पोल है, मैग्नेटिक साउथ पोल जो है, वो हमारे ज्योग्राफिक नॉर्थ पोल की तरफ है, ठीक है। सिमिलरली जो हमारा मैग्नेटिक नॉर्थ पोल है वो हमारी ज्योग्राफिक साउथ पोल की तरफ है। क्लियर है? तो इसके हिसाब से जो मैग्नेट है इसके हम पोल्स को डिसाइड कर सकते हैं, पोल को मार्क कर सकते हैं। जो नॉर्थ के डायरेक्शन में एडजस्ट हो जाए उसे आप नॉर्थ मार्क कर दीजिए, जो साउथ के डायरेक्शन में एडजस्ट हो जाए वो साउथ आप मार्क कर सकते हैं।
तो whenever a magnet is suspended freely in a mid air, it always points towards the north south direction. Pole pointing towards the geographic north is known as the north pole and the pole pointing towards the geographic south is known as the south pole. Clear है? तो जो हमारे मैग्नेट के, um, डायरेक्शंस, जो पोल नॉर्थ साइड में होता है उसे नॉर्थ हम मार्क कर देते हैं और जो साउथ साइड में होता है उसे हम साउथ मार्क कर देते हैं। तो इस हिसाब से हमने मैग्नेट के दोनों पोल हम डिसाइड कर सकते हैं अगर हमारे मैग्नेट पर पोल नहीं लिखे हुए हैं तो। अब नेक्स्ट क्या प्रॉपर्टी होती है मैग्नेट की? तो मैग्नेट की प्रॉपर्टी ये है, लाइक पोल एक दूसरे को रिपेल करते हैं और अनलाइक पोल एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं। दैट मीन्स नॉर्थ और नॉर्थ, अगर आपने एक मैग्नेट लिया और एक दूसरा मैग्नेट लिया, ठीक है, अगर आपने इसके दोनों अपोजिट पोल्स को पास में आप लेकर के जाओगे तो आप देखोगे कि वो एक दूसरे से दूर हटने की कोशिश करते हैं, ठीक है, दूर हटते हैं, है ना। वहीं अगर मैं अपोजिट पोल्स को एक दूसरे के पास लेकर के आऊँगी, नॉर्थ को और साउथ को, तो एक दूसरे को क्या करेंगे, अट्रैक्ट करेंगे और ये अटैच हो जाएँगे। क्लियर है? अब ऐसा क्यों होता है, तो ये हम कैसे समझें? तो इसको समझने के लिए आपको मैग्नेटिक फील्ड लाइन को समझना पड़ेगा कि मैग्नेटिक फील्ड लाइन क्या होती है, उसी के कॉन्सेप्ट से आपको ये चीज़ क्लियर हो जाएगी, ठीक है ना। तो आगे आगे देखते हैं। फिलहाल आपको क्या याद रखना है, एक प्रॉपर्टी कि जो पोल्स के लाइक पोल्स होते हैं वो एक दूसरे को अपनी तरफ अट्रैक्ट करते हैं, रिपेल करते हैं, और अनलाइक पोल्स एक दूसरे को रिपेल करते हैं, अट्रैक्ट करते हैं। Next is the magnetic force between the two magnet is greater, greater when the distance between these magnets is lesser. ठीक है, अब एक मैग्नेट को मैंने इतनी दूरी पर रखा है, एक मैग्नेट को इतनी दूरी पर रखा है, हो सकता है इनमें कोई भी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ना लगे, थोड़ा पास आने में हल्का हल्का फोर्स होगा और पास आने में और हल्का फोर्स, फोर्स बढ़ता जाएगा इन दोनों के बीच में, और बहुत ज़्यादा नज़दीक अगर आप ले जाएँगे तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्या हो जाएगा, बहुत ज़्यादा हो जाता है। मतलब कि जितना ज़्यादा दो मैग्नेट्स के बीच में डिस्टेंस होता है, फोर्स उतना ज़्यादा रिड्यूस होता जाता है, और जैसे जैसे आप दो मैग्नेट्स के बीच के डिस्टेंस को कम करते जाते हो, फोर्स बढ़ता जाता है। ऑब्वियस सी बात है, क्योंकि जैसे जैसे आप पास लेकर के आओगे, उनके आसपास की जो फील्ड की लाइंस हैं वो एक दूसरे को क्या करेंगी, एक दूसरे के कांटेक्ट में आएगी, जिसकी वजह से लाइक पोल्स एक दूसरे के पास आते हैं बहुत ज़्यादा फोर्स से, और अनलाइक पोल्स एक दूसरे से दूर जाते हैं, रिपेल करते हैं बहुत ज़्यादा फोर्स के साथ में। ठीक है, समझ में आया ये बात? अब चलिए आगे चलते हैं। तो यहाँ तक तो हमने प्रॉपर्टीज ऑफ मैग्नेट को देख लिया। अब जैसे मैंने आपको बताया था कि टाइप्स ऑफ मैग्नेट, मैग्नेट जो है हमें नेचुरली भी मिलता है, ठीक है, प्लस ये मैन मेड भी होता है। तो पहले देखिए मैग्नेट के टाइप्स। परमानेंट मैग्नेट जो कि हमें नेचुरली मिलेगा, जो जिसे हमें मैग्नेट बनाने की ज़रूरत नहीं है। दूसरा होता है temporary magnet. Next is electromagnet. Temporary magnet and electromagnet are somehow एक जैसे ही बात है।
परमानेंट मैग्नेट क्या होता है? तो permanent magnet are the natural magnets. Permanent magnet are those magnet that are commonly used. They are known as the permanent magnet because they do not lose their magnetic property once they are magnetized. ठीक है, अब देखिए परमानेंट मैग्नेट का मतलब जैसे नाम से ही समझ में आ रहा है कि जो कि परमानेंटली मैग्नेट हो, किसी एक पर्टिकुलर टाइम ड्यूरेशन के लिए मैग्नेट नहीं बनती हो, उसे आप परमानेंट मैग्नेट कहते हो। परमानेंट मैग्नेट को अगर आपको उसकी मैग्नेटिज, मैग्नेटिज्म उसका दूर करना है, मैग्नेटिज्म की प्रॉपर्टी उसकी हटानी है, तो हमें उसे डीमैग्नेटाइज करना पड़ता है। या तो उसे बहुत तेज़ी तेज़ी से अगर आप इस तरह से उसे पीटेंगे, ठीक है, या फिर गर्म करेंगे, तो धीरे धीरे उसका जो मैग्नेटिज्म की प्रॉपर्टी है वो लूज हो सकती है, बट टाइम बीइंग के लिए ये मैग्नेटाइज नहीं होते। ठीक है, अब ये ऐसा क्यों बोल रही हूँ मैं, क्या कोई ऐसी भी चीज़ है जो टाइम बीइंग के लिए मैग्नेटाइज होती है? तो जी हाँ, नेक्स्ट होते हैं हमारे टेम्पररी मैग्नेट। ठीक, टेम्पररी मैग्नेट्स क्या होते हैं? Temporary magnet can be magnetize in the presence of magnetic field. When the magnetic field is removed, these material lose their magnetic property. Iron nail and paper clips are example of the temporary magnets. अब देखिए आगे हम एक टॉपिक और पढ़ेंगे जिसमें हमने देखा था, अगर आपने ऑलरेडी पढ़ा हुआ है तो बहुत अच्छी बात है कि अगर आप किसी कंडक्टर के ऊपर करंट को फ्लो करवाते हो, ठीक है, तो उसके आसपास एक फील्ड क्रिएट हो जाती है जिसमें मैग्नेटिक इफेक्ट हम महसूस करते हैं। तो इसका मतलब क्या कि जो आयरन का नेल है, अगर आयरन के नेल पर मैं कॉपर का वायर लपेट देती हूँ और उसमें फिर मैं अगर करंट को सप्लाई करती हूँ, उसके आसपास अगर हम एक कंपास निडल को रखते हैं तो उसमें एक डिफ्लेक्शन हमें दिखता है। तो ये कंपास निडल का डिफ्लेक्शन क्या होता है? अब कंपास निडल जो है वो खुद एक क्या है, मैग्नेट है, मैग्नेट की प्रॉपर्टी होती है उसमें, मैग्नेटिज्म की प्रॉपर्टी उसमें भी है। इसका मतलब कि अगर ये किसी मैग्नेट के पास जाएगी या फिर किसी मैग्नेटिक फील्ड में जाएगी, अब मैग्नेटिक फील्ड क्या होती है, तो भाई पहले तो थोड़ा सा आपको बता दूं कि मैग्नेट के आसपास का जो एरिया होता है उसे हम मैग्नेटिक फील्ड कहते हैं, क्योंकि उसमें होती है मैग्नेटिक फील्ड लाइंस, जिसके बारे में जस्ट हम अभी पढ़ने वाले हैं। तो क्योंकि कंपास को आपने करंट कैरिंग कंडक्टर या करंट कैरिंग नेल के पास जब आप लेकर के जाते हो तो मतलब उसमें डिफ्लेक्शन होता है। इसका मतलब क्या हुआ कि जो आयरन का नेल था वो थोड़ी देर के लिए किसकी तरह बिहेव करने लगा है, मैग्नेट की तरह। तो ये क्या है आपका इलेक्ट्रो सॉरी टेम्पररी मैग्नेट है, क्योंकि जब तक आप उसमें करंट को सप्लाई दोगे, जब तक उसमें करंट का सप्लाई जाएगा तब तक वो मैग्नेट की तरह बिहेव करेगा। जैसे ही सप्लाई बंद तो वो करंट मैग्नेट की तरह बिहेव नहीं करेगा, क्योंकि करंट के जाने से ही वहां मैग्नेटिक इफेक्ट प्रोड्यूस हो रहा था, है ना। नेक्स्ट इज इलेक्ट्रोमैग्नेट। अब इलेक्ट्रोमैग्नेट क्या है कि इसका कॉन्सेप्ट टेम्पररी मैग्नेट की तरह ही है, लेकिन इसको क्या किया जाता है, स्पेशली इसको डिजाइन किया जाता है, मतलब इसको बहुत सारे इलेक्ट्रोमैग्नेट्स के एप्लीकेशंस हैं, जिसमें जैसे हमारी जो बेल होती है, इलेक्ट्रिक बेल जो होती है, उसमें भी हम इलेक्ट्रोमैग्नेट का ही यूज़ करते हैं। तो इसको स्पेशली डिज़ाइन किया जाता है, ठीक, कि जब जब कोई इलेक्ट्रिक बेल प्रेस करेगा तो इसके सर्किट में करंट जाएगा और इसमें जो हमने चीज़ लगा के रखी हुई है, आयरन का जो पीस लगा करके रखा हुआ है, वो एक मैग्नेट की तरह बिहेव करने लगेगा। क्लियर है? तो electromagnet consist of a coil wire wrapped around the metal core made of the iron. Basically क्या होता है कि इसमें आयरन का कोर होता है, कोर मतलब बीच में आयरन आसपास हम कॉपर से उसको पूरी तरीके से लपेट देते हैं। When this material is exposed to the electric current, a magnetic field is generated, making the material behave like a magnet. अब वो जैसे ही आप क्या करते हो, स्विच ऑन करोगे या फिर जैसे ही आपने स्विच को प्रेस किया, बेल को प्रेस किया, तो आपने ऑन कर दिया। क्या ऑन कर दिया आपने? सप्लाई ऑन कर दिया। जैसे ही सप्लाई जाती है तो ये एक इलेक्ट्रोमैग्नेट बन जाता है आयरन का कोर। आपने सेवेंथ क्लास में ये पढ़ा होगा, क्लियर है? जिसकी वजह से ये क्या करता है, जो गोंग लगा हुआ होता है उस, क्योंकि वो मेटल का है, खुद भी ये मैग्नेट है, तो ये उसे अपनी तरफ क्या करेगा, अट्रैक्ट करेगा। तो ये इलेक्ट्रोमैग्नेट उस गोंग को अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है और उससे बेल बजना शुरू हो जाती है, ठीक है। तो जैसे ही हम इसमें Electricurrent देते हैं, मैग्नेटिक फील्ड वहां पर जनरेट हो जाती है। जैसे ही कंडक्टर के थ्रू करंट जाएगा तो क्या होगा, यहाँ पर एक मैग्नेटिक फील्ड जो है ये क्रिएट हो जाएगी, ठीक है। इस मैग्नेटिक फील्ड की वजह से ये मैग्नेट की तरह बिहेव करेगा और जो भी प्रोसेस है वो कंप्लीट होती है। The strength of magnetic field can be controlled by controlling the electric current, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिए कि जो मैग्नेटिक फील्ड बन जाती है, मतलब कि देखिए करंट के जैसे ही आपने आयरन के ऊपर पूरा कॉपर को लपेट दिया, ठीक है, मान लीजिए आयरन का पीस है, मैंने कॉपर वायर से इसे लपेट दिया, उसे दो मैंने स्विच से कनेक्ट कर दिया, जैसे ही स्विच दूंगी करंट आएगा। करंट की वजह से क्या हो रहा है, मैग्नेटिक फील्ड बन रही है। इसका मतलब क्या कि जितना ज़्यादा मैं करंट प्रोड्यूस करती जाऊंगी, जितना ज़्यादा इसको मैं करंट देती जाऊंगी, उतना ज़्यादा मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगी, ठीक है। करंट को मैं और बढ़ा दूंगी तो क्या होगा, क्योंकि करंट से मैग्नेटिक फील्ड बन रही है, मतलब कि ज़्यादा करंट से ज़्यादा मैग्नेटिक फील्ड बनेगी, और बढ़ा दिया और बढ़ा दिया तो क्या होगा, मैग्नेटिक फील्ड बढ़ती जाएगी। बहुत ज़्यादा करंट दे दिया तो क्या होगा, सर्किट आपका जल जाएगा, ठीक है। बहुत ज़्यादा एक्सेस करंट भी हम नहीं दे सकते, एक पर्टिकुलर लिमिट तक हमें करंट की वैल्यूज को देना होता है, क्लियर है। तो चलिए, तो यहाँ पे हम भाई तीन तरीके के मैग्नेट्स को हमने देखा, permanent magnet, temporary magnet and electromagnet. तो परमानेंट मैग्नेट मतलब जिनके मैग्नेटिज्म की प्रॉपर्टी वो लूज नहीं करते, अगर आप उनको यूज कर रहे हो तो वो हमेशा मैग्नेट ही रहेंगे। जैसे आप जो नॉर्मल बार मैग्नेट मार्केट से परचेस करके लाते हो या फिर आपके घरों में जो मैग्नेट लगता है, ठीक है, उसके लिए आपको किसी पर्टिकुलर टाइप की या फिर कुछ स्विच से करंट देने की ज़रूरत नहीं होती। वो मैग्नेट है तो मैग्नेट ही रहेंगे, चाहे वो आपके कवर्ड में लगा हुआ मैग्नेट हो, चाहे आपके टॉय में लगा हुआ मैग्नेट हो, ये सभी मैग्नेट की तरह ही काम करते हैं, ठीक है। करंट देने से मैग्नेटिज्म इनमें नहीं आता। अब यहाँ पर दो एग्जाम्पल्स हैं, ये आपके परमानेंट मैग्नेट का है और ये सिंपल इलेक्ट्रोमैग्नेट। नेक्स्ट, अब आ जाते हैं हम नेक्स्ट पॉइंट पर, जो कि है इलेक्ट मैग्नेटिक फील्ड, ठीक है।
इस चैप्टर के पहले आपने पढ़ा था Electric Current के बारे में, ठीक है। अब Electric Current से क्या प्रोड्यूस होती है? इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस होती है। एक ऐसी फील्ड जहां पर चार्ज जो है वो एक जगह से दूसरी जगह आ जाते हैं, ठीक है। ऐसी ही एक फील्ड आपके मैग्नेट में होती है, ठीक है, मैग्नेटिक फील्ड होती है। अब इस मैग्नेटिक फील्ड में क्या होता होगा? इन मैग्नेटिक फील्ड्स में होती हैं मैग्नेटिक फील्ड लाइंस। क्या होती हैं? मैग्नेटिक फील्ड लाइंस। तो basically magnetic field is the region, कौन सा रीजन है ये? Magnetic field is the region surrounded, surrounding a magnet in which the force of magnet can be detected. Magnet के चारों तरफ का वो रीजन, ठीक है, ये आपकी मैग्नेट है, इसके चारों तरफ का रीजन, रीजन मतलब कि उसके आसपास का एरिया, ठीक है, यहाँ जहां पर मैग्नेटिक इफेक्ट को महसूस किया जा सकता है। मैग्नेटिक इफेक्ट का क्या मतलब होता है? मैग्नेटिक इफेक्ट का मतलब ये है फोर्स ऑफ अट्रैक्शन या फोर्स ऑफ रिपल्शन, जहां पर महसूस हो उस फील्ड को, उतनी फील्ड को हम क्या कहते हैं? मैग्नेटिक फील्ड कहते हैं, ठीक है। तो मैग्नेटिक फील्ड अगर आपसे कोई पूछे तो magnetic field is the region surrounding a magnet in which the force of magnet can be detected, ठीक। Magnetic field is a quantity that has both direction and magnitude. अब क्योंकि ये जो मैग्नेटिक फील्ड होती है ना, बेसिकली इस मैग्नेटिक फील्ड में क्या होती है, तो मैं आपको बताती हूँ। मैग्नेटिक फील्ड मतलब कि इसके आसपास का एरिया। अब इसके आसपास के एरिया में एक्चुअल में ऐसा होता क्या है कि वहां पर force of attraction and repulsion महसूस किया जा सकता है। मैंने आपको अभी बताया था कि एक मैग्नेट में दो पोल्स होते हैं, एक नॉर्थ पोल और साउथ पोल, ठीक है। अब नॉर्थ और साउथ कभी भी अलग नहीं होते, ये बात भी मैंने आपसे कही थी। इसका मतलब कि जरूर इन दोनों के बीच में कुछ रिलेशन है, तो जी हाँ है। नॉर्थ से निकलती हैं इस तरह से लाइंस, ठीक है, जो कि साउथ पोल की तरफ जाती हैं। जैसे जैसे डिस्टेंस कम होता है वैसे वैसे ये जो लाइंस हैं वो पास पास इस मैग्नेट के आती जाती है, मतलब ये जो लूप है इनका वो धीरे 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 कम होता जाता है। ये बड़ा लूप बन रहा है, जैसे जैसे पास आओगे तो लूप कैसा हो जाएगा, छोटा होता जाएगा, ठीक है। तो इसके चारों तरफ इस तरह से जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस हैं ये इस तरह से आती हैं। कहाँ से कहाँ आती हैं ये? हमेशा नॉर्थ से साउथ की तरफ। यही मैग्नेटिक फील्ड लाइंस जो है इनके वजह से हमें फोर्स ऑफ अट्रैक्शन और रिपल्शन महसूस होता है। अट्रैक्शन कब होगा? जब आप इसके लूप में कुछ इस तरह से आओ कि ये आपको साउथ पोल की तरफ ले जाए, ठीक है, क्योंकि ये देखिए यहाँ पे, ठीक है। अब अगर मैंने यहाँ पे रख दिया क्या, नॉर्थ पोल, कहाँ पर रख दिया मैंने, यहाँ पे नॉर्थ रख दिया, तो अब ये बताइए कि इस नॉर्थ में, या फिर मैंने एक और मैग्नेट यहाँ पर रख दिया जिसका नॉर्थ यहाँ है और साउथ यहाँ है, ठीक है। अब इसकी मैग्नेटिक फील्ड, अब हर मैग्नेट के आसपास क्या होती है, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस होती हैं जो कि नॉर्थ से निकल करके साउथ की तरफ जाती हैं, ठीक है। अब अगर ये जो लाइंस हैं ये नॉर्थ से साउथ की तरफ निकलेंगी, यहाँ से इस तरफ जाएँगी, ठीक है। सिमिलरली यहाँ पर भी अब हम देख लेते हैं तो यहाँ से भी इस तरफ जाएँगे। तो अब ये देखिए कि इसके एरो का डायरेक्शन क्या है, इधर है, इसके एरो का डायरेक्शन किधर है, इधर है। तो अपोजिट एरो का डायरेक्शन आपको दिख रहा है यहाँ पर, ठीक है। या फिर एक और मैं डायग्राम बना के बताती हूँ, यहाँ से एक फील्ड लाइंस निकल रही है, ठीक है। तो ये और इस एरो का डायरेक्शन देखिए, इस एरो का और इस एरो का, मान लीजिए इसका एरो ये है और इसका एरो ये, इतना ज़्यादा थोड़ा डायग्राम थोड़ा और इजी वे में बना के बताती हूँ। ये हो गया आपका नॉर्थ और एक साउथ, ठीक है। इससे एक मैग्नेटिक लाइन निकल रही है ये, ठीक है, इस तरह से। अब इनका डायरेक्शन देखिए, इसका डायरेक्शन है इधर से आने वाला, इसका इधर है। तो ये क्या करेंगे, एक दूसरे को धकेलेंगी, क्योंकि उनको कहाँ जाना है, इन्हें अपने साउथ पोल की तरफ जाना है। तो ये भी धकेलेगी इसे यहाँ से, और ये भी इसकी जो लाइन है ये भी इसको क्या करेगी, वहाँ से हटाने की कोशिश करेगी। इसी कारण से जब नॉर्थ और नॉर्थ को आप एक दूसरे के करीब लेकर के आते हैं, सामने लेकर के आते हैं, तो ये एक दूसरे को रिपेल करती हैं, क्योंकि इनकी जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस है ये अपोजिट डायरेक्शन में जाती हैं। वहीं अब मैं अगर क्या करूं कि मैंने मैग्नेट को अब उल्टा रख दिया, मैंने यहाँ पर क्या रखा, साउथ पोल रख दिया, और यहाँ पे क्या रखा है, नॉर्थ पोल रखा है। तो साउथ में क्या होती हैं सारी डायरेक्शंस इस तरफ आती हैं, ठीक है। तो अब इसकी भी डायरेक्शन क्या है, वही है जो इसकी डायरेक्शन है, ये भी ऊपर की तरफ जा रही है, ये भी ऊपर की तरफ जा रही है। देखिए यहाँ से जो लाइंस निकल रही है वो भी इसी डायरेक्शन में जा रही है, और इसमें जो मैग्नेटिक फील्ड की लाइन है यहाँ पे वो भी यहीं जा रही है, मतलब दोनों एक ही डायरेक्शन में जा रही हैं, ठीक है। दोनों को साउथ में जाना है तो इसको साउथ बिल्कुल पास में मिल गया, तो ये लाइन निकल करके कहाँ चली जाएँगी, इस साउथ पोल में चली जाएँगी। आया अब आई बात समझ में? तो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को क्या करना है, सिर्फ नॉर्थ से निकलना और साउथ में जाना है और अपने मैग्नेटिक इफेक्ट को प्रोड्यूस करना है, ठीक है। इसी कारण से जब आप अपोजिट पोल्स को पास में रखते हो तो क्योंकि दोनों ही फील्ड्स की डायरेक्शन जो है, फील्ड लाइंस की डायरेक्शन जो है साउथ से और नॉर्थ से निकलने वाली, सॉरी नॉर्थ और नॉर्थ से निकलने वाली, वो अपोजिट हो जाती हैं, जिसकी वजह से वो रिपेल करते हैं, और एक ही डायरेक्शन में जाने की वजह से, साउथ में ही जाने की वजह से ये एक दूसरे को अट्रैक्ट कर लेती है कि यार इतना दूर का सफर कौन तय करे, यहीं पर चले जाते हैं, ठीक है ना। तो ये मैग्नेटिक फील्ड लाइंस क्या है भाई, तो magnetic field is the quantity that has both direction and magnitude. अब इस लाइन का मतलब देखिए, डायरेक्शन तो है ही मैग्नेटिक फील्ड की, क्या है मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन, मैग्नेटिक फील्ड किससे बनती है, मैग्नेटिक फील्ड लाइन से बनती है, ठीक है।
अब मैग्नेटिक फील्ड में हमने ये देखा कि ये लाइंस जो है ये हमेशा नॉर्थ से साउथ की तरफ जा रही हैं, मतलब कि इनका डायरेक्शन है। अब ये जो मैग्नीट्यूड की बात है वो देखिए, जहाँ पर सबसे ज़्यादा मैग्नेटिक लाइंस होती हैं वहाँ पर सबसे ज़्यादा मैग्नेटिक इफेक्ट दिखेगा। जैसे जैसे मैग्नेटिक फील्ड लाइंस जो है ना वो कम होती हैं, जैसे कि अगर आप मैग्नेट के पास किसी आयरन के पीस को लाओगे तो वो सबसे ज़्यादा कहाँ पर अट्रैक्ट, अट्रैक्ट होते हैं आयरन के पीसेस, नॉर्थ और साउथ पर, क्योंकि देखिए यहाँ भीड़ देखिए कितनी ज़्यादा मैग्नेटिक लाइंस है, तो ये स्ट्रॉन्ग फील्ड हो जाती है यहाँ पर, ठीक है, क्योंकि जितनी ज़्यादा लाइंस होंगी, अब जितने ज़्यादा लोग होते हैं कहीं पर, अगर मान लीजिए कि मुझे एक, अ, खंबे को गिराना है, ज़्यादा लोग आएँगे तो जल्दी फोर्स लगेगा ना, या दो तीन रहेंगे तो ज़्यादा फोर्स लगेगा, ज़्यादा लोग रहेंगे तब ज़्यादा फोर्स लगेगा। उसी तरीके से जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस हैं, क्योंकि यहाँ पर बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा घनी आबादी में, घनी आबादी का मतलब बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन है इनकी, यहाँ पर बहुत ज़्यादा डेंसिटी है, तो इसी वजह से क्या होगा कि ये इनका जो, क्योंकि सब मिलकर के एक स्ट्रॉन्ग फील्ड यहाँ पर बनाएँगे। वहीं पर यहाँ पे नंबर ऑफ लाइंस कैसी है, कम है, इसी वजह से यहाँ पे फील्ड वीक हो जाती है। तो देखिए स्ट्रॉन्ग और वीक का मतलब क्या है कि हम एक क्वांटिटी निकाल रहे हैं यहाँ पर, ठीक है, तो इसका मतलब इसमें डायरेक्शन तो है ही, प्लस क्वांटिटी मैग्नीट्यूड भी है। इसलिए अगर किसी चीज़ में डायरेक्शन या, अ, किसी चीज़ में नहीं, मतलब किसी क्वांटिटी में अगर डायरेक्शन प्लस मैग्नीट्यूड दोनों चीज़ होती है तो आप उसे कौन सी क्वांटिटी कहते हैं, वेक्टर क्वांटिटी। तो magnetic field is the vector quantity, ये टर्म याद रखिए। आपसे, अ, पूछा जा सकता है कि, अ, मैग्नेटिक फील्ड क्या एक वेक्टर क्वांटिटी है, तो हाँ है, क्यों है ये आपको बताना होगा, क्योंकि इसमें डायरेक्शन भी होता है, मैग्नीट्यूड भी होता है। चलिए next, it is similar to an electric field surrounding a charge. अब जैसे मैंने अभी आपको एग्जांपल बताया था कि जैसे इलेक्ट्रिक फील्ड में चार्ज ही चार्ज होते हैं, इलेक्ट्रॉन्स होते हैं और प्रोटॉन्स होते हैं, वैसे ही ठीक है यहाँ पर वैसे बेसिकली क्या होता है इलेक्ट्रिक फील्ड में नंबर ऑफ डेफिशिएंसी और एक्सेस होता है आपके चार्जेस का, जिसकी वजह से चार्ज जो है वो एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक जाता है और हमें इलेक्ट्रिक फील्ड जो है वो महसूस होती है। तो ये भी मैग्नेटिक फील्ड भी उसी इलेक्ट्रिक फील्ड के समहाउ कैसी है, सिमिलर है। A magnet attract small pieces of iron even when they are at a certain distance away from it. अब भाई अभी मैंने आपको एग्जांपल बताया है, अब हमने कई बार करके देखा भी होगा कि अगर आप उसे डायरेक्टली किसी जार में जिसमें आयरन के बहुत छोटे-छोटे से पीसेस हैं उसमें डालोगे तो मैग्नेट में वो अटैच हो ही जाएँगे, लेकिन अगर दूर भी आपके आयरन के पीसेस है तो क्या होता है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लग जाता है। क्यों लग जाता है? Because of the magnetic field, है ना।
तो इस तरह से अगर मैग्नेट है, ठीक है, तो मैग्नेट में आपको पता ही है कि मैग्नेटिक फील्ड लाइंस कैसे होती है, नॉर्थ से साउथ की तरफ जाती हुई कुछ इस तरह से। तो भाई इसकी फील्ड में जितने भी लोग आएँगे ना, उनको ये attraction, force of attraction apply कर देगी, ठीक है। अब ये फोर्स ऑफ अट्रैक्शन किस पर डिपेंड करेगा? इस पर डिपेंड करेगा कि मैग्नेटिक फील्ड की स्ट्रेंथ कैसी है। मैग्नेटिक फील्ड की स्ट्रेंथ से क्या मतलब है, तो चलिए आगे बताएँगे, ठीक है, जब मैग्नेटिक फील्ड लाइंस के बारे में समझाएँगे। अभी हम मैग्नेटिक फील्ड से भटकते भटकते नहीं है। A magnetic field is created by an electric current or magnetic dipole and the field imparts magnetic forces on other particle that are in it. मतलब कि मैग्नेट के आसपास जो मैग्नेटिक फील्ड होती है, जब अगर वहाँ पे कोई आयरन का पीस है या कोई भी पीसेस जो है मेटल के अगर वो रहते हैं, तो वो एक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन फील करते हैं because of the magnetic field. Interaction between the magnet and magnetic field created by another that exerts a force on it. जब भी मैग्नेटिक फील्ड में कोई मेटल आता है या फिर जिसमें मैग्नेटिज्म की प्रॉपर्टी प्रोड्यूस हो सकती है, कोई ऐसी चीज़ आती है, तो वो आपस में क्या होते हैं, एक फोर्स आप एग्जर्ट करते हैं जिसकी वजह से वो अट्रैक्ट होते हैं। Magnetic field is denoted by B. अब मैग्नेटिक फील्ड को हम किस लेटर से डिनोट करते हैं, तो मैग्नेटिक फील्ड को हम बी लेटर से डिनोट करते हैं। और मैग्नेटिक फील्ड कैसी क्वांटिटी है, तो मैग्नेटिक फील्ड एक वेक्टर क्वांटिटी है, जैसा भी हमने समझा, क्योंकि इसमें मैग्नीट्यूड है और डायरेक्शन भी है। अब मैग्नेटिक फील्ड किससे मिलकर के बनती है, तो आसपास की जो लाइंस दिख रही हैं इनको हम कहते हैं मैग्नेटिक फील्ड लाइन या फिर लाइन ऑफ फोर्स। जैसे नाम से ही समझ में आ रहा है, लाइन ऑफ फोर्स एक ऐसी लाइन जो कि फोर्स प्रोड्यूस करे, जिसकी वजह से किसी चीज़ में मैग्नेटिज्म आ जाए, आयरन के पीसेस में मैग्नेटिज्म की प्रॉपर्टी आ जाए, वो अट्रैक्शन उसमें मैग्नेट की तरफ होने लग जाए, उसी को हम क्या कहते हैं, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस। तो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस और lines of force are the imaginary line to visualise the magnetic field. अब मैग्नेट के आसपास मैग्नेटिक लाइंस होती हैं जिनसे मैग्नेटिक फील्ड बनती है। ये कॉन्सेप्ट हमें दिया किसने, तो ये दिया हमें मा, माइकल फैराडे ने। माइकल फैराडे ने एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट करके देखा, जो कि आपके एक्टिविटी में भी है, कि आयरन के छोटे छोटे से पीसेस को लिया एकदम पाउडर फॉर्म में और इसे मैग्नेट के चारों तरफ, क्योंकि उन्होंने देखा कि यार ये आयरन जो है वो इसकी तरफ अट्रैक्ट हो रहा है, तो आयरन के पीसेस का क्या, उन्होंने चारों तरफ फैला दिया। तो क्या देखा उन्होंने, उन्होंने ये देखा कि कुछ इस तरह से, ठीक है, एक इस तरह से डिज़ाइन बन गई। दैट मीन्स कि अब इस तरह से डिज़ाइन तो बन गई और साथ ही साथ ये देखा कि नॉर्थ नॉर्थ को एकदम रिपेल कर दे रहा है, साउथ साउथ को रिपेल करता है, लेकिन नॉर्थ साउथ को अट्रैक्ट करता है, तो ऐसा क्यों? तो ये कॉन्सेप्ट सामने आया कि भाई नॉर्थ से निकल कर के ये लाइंस आती हैं जो कि साउथ पोल की तरफ जाती हैं। तो graphical representation of a field, ये क्या है, basically lines of force, field का एक ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है कि फील्ड कैसी होगी मैग्नेट के आसपास। If a magnet is placed on a cardboard and some iron fillings are sprinkled uniformly over it, the iron fillings are seen to arrange themselves in a pattern as shown. जैसा अभी मैंने आपको दिखाया वैसे ही जैसे आप आयरन फिलिंग्स को डालोगे मैग्नेट के चारों तरफ तो वो कुछ इस पैटर्न में अपने आप को अरेंज कर लेती है।
They the iron fillings at as act as a small magnet that experience the force due to the magnetic field of the magnet. अब ये जो आयरन की फिलिंग्स थी ये भी किस तरह से बिहेव करने लगेंगी, मैग्नेट की तरफ। मैग्नेटिक फील्ड में आने से क्या हो गई है, मैग्नेट की तरफ बिहेव करने लगी, क्योंकि मैग्नेट क्या कर रही है, मैग्नेट को हमने देखा कि मैग्नेट मैग्नेट को अट्रैक्ट करती है। कब अट्रैक्ट करती है भाई? जब हम उसके अपोजिट पोल्स को लेकर के आए। इसका मतलब जो भी चीज़ इसकी तरफ अट्रैक्ट होती है उसमें पोल्स होना ज़रूरी है, है ना। तभी तो नॉर्थ से निकल के, के साउथ में जब लाइंस ऑफ फोर्स जाता है, ऐसे जाता है, तो क्या करता है, ये अट्रैक्ट करेगा, ठीक है। वो भी या साउथ अगर यहीं दे दोगे तो तुरंत यहाँ चला जाएगा और अट्रैक्शन होगा उनमें, ठीक। इसका मतलब कि इनकी फील्ड लाइन में कोई चीज़ आती है तो उसमें भी क्या होता है, मैग्नेटिज्म प्रोड्यूस हो जाता है, जिसके कारण ये जैसा मैग्नेट मैग्नेट के साथ बिहेव करती है उसके साथ भी वही बिहेवियर के कारण ही उसमें फोर्स ऑफ अट्रैक्शन इसमें लग जाता है, जिसकी वजह से ये उसकी तरफ अट्रैक्ट हो जाती है, ठीक है। The magnetic field line always begin from the N pole of a magnet and end on the S pole of the magnet. Magnetic field lines कहाँ से निकलती है? नॉर्थ पोल से निकलेंगी और कहाँ जाती हैं? साउथ पोल की तरफ जाती हैं, नॉर्थ से निकल के साउथ की तरफ। The relative strength of the magnetic field is shown by the degree of closeness of the field lines. अब फील्ड लाइंस कितनी आपस में क्लोज हैं उतनी ही ज्यादा स्ट्रेंथ होती है। क्या मतलब हुआ इसका? देखिए मैग्नेट के आस, ये आपकी मैग्नेट है, एक सिंपल बार मैग्नेट का एग्जांपल देखते हैं। ये नॉर्थ पोल है और साउथ पोल है, ठीक है। अब हमने समझ लिया कि नॉर्थ से निकल के कोई चीज आएगी तो वो एक लूप बनाती हुई जाएगी। अभी लूप कैसे बनेगा? अगर आप सर्किल बनाते हो तो ऐसे ही बनाते हो ना कि पूरा डिस्टेंस बिल्कुल मेंटेन रहे। यहाँ से निकला, ऐसा तो नहीं है कि यहाँ इतना ज्यादा हो जाएगा यहाँ पास हो जाएगा, नहीं। लूप मतलब भाई लूप होता है, कैसा बनना चाहिए, बिल्कुल बराबर, है ना। जैसे ये बन रहा है ऐसे ये इस तरह से बनता जाएगा, यहाँ पे ये बन रहा है, ठीक है, यहाँ से ये बन रहा है, यहाँ से ये बन रहा है। अब देखिए मैग्नेटिक फील्ड की स्ट्रेंथ किस पे डिपेंड करती है? मैग्नेटिक फील्ड लाइन पर, और वो भी किस पर? मैग्नेटिक फील्ड लाइन की क्लोजनेस पर। मतलब जितनी ज्यादा ये मैग्नेटिक फील्ड लाइन आपस में क्लोज होंगी, जितना ज्यादा क्लोज होंगी उतना ज्यादा स्ट्रेंथ ज्यादा होगी। क्योंकि हमने इसको एग्जाम्पल के तौर पर भी देखा है कि आयरन फिलिंग्स अगर हम रख दें, उसके पास मैग्नेट को लेकर के जाएं, तो सबसे ज्यादा आयरन के पीसेस कहाँ जाते हैं? नॉर्थ पर, नॉर्थ पोल और साउथ पोल पर जाते हैं। क्यों जाते हैं? क्योंकि यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड लाइंस देखिए कैसी हैं, बहुत पास में है। ये जो भी यहाँ पर ये इस तरह से ये जो कर्व बन रहा है, लूप बन रहा है नॉर्थ से साउथ की तरफ जाता हुआ, उसमें जो लाइंस है ना सबसे ज्यादा किसके करीब है? यहाँ पर पोल्स पर सबसे ज्यादा है। इसका मतलब फोर्स सबसे ज्यादा कहाँ लगेगा? यहाँ पर लगेगा। भाई एक पेड़ है जिसको अगर कोई गिरा रहा है, दो लोग मिलकर के धक्का दे रहे हैं, पेड़ को क्यों गिराएं हम? कोई एक नॉर्मल सा खंबा मान लेते हैं बिजली का कि अगर उसको गिरा रहे हैं तो दो लोग करेंगे तो मुश्किल हो गया, बहुत ज्यादा लोग फोर्स लगाएंगे तो क्या होगा, जल्दी गिरेगा।
इसका मतलब फोर्स ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो जितना ज़्यादा यहाँ पे फोर्स ऑफ लाइंस पास पास में रहती हैं, उतना ज़्यादा जो है वहाँ फील्ड का स्ट्रेंथ बढ़ जाता है। ठीक है, तो the relative strength of the magnetic field is shown by the degree of the closeness of the field lines, कि कितनी फील्ड लाइंस आपस में पास पास में है उसके हिसाब से ही रिलेटिव स्ट्रेंथ मैग्नेटिक फील्ड की बढ़ जाती है। The field is stronger, that is the force acting on the pole of the another magnet placed is greater where the field lines are crowded. So basically force जहाँ पर ज़्यादा होता है, मतलब कि जहाँ पर फील्ड लाइंस ज़्यादा क्राउडेड होती हैं, ज़्यादा नंबर ऑफ फील्ड लाइंस मिलती है, वहाँ पर फोर्स बहुत ज़्यादा होगा, इसीलिए फील्ड स्ट्रेंथ बहुत ज़्यादा हो जाती है। ठीक है, चलिए तो यहाँ से हमने स्ट्रेंथ को समझ लिया। अब एक छोटा सा क्वेश्चन आपकी बुक में भी है, पूछा भी जा सकता है कि why does a compass needle get deflected when brought near a bar magnet. एक बार मैग्नेट है, अगर उसके पास हम कंपास निडल को लेकर के जाते हैं तो उसमें डिफ्लेक्शन क्यों महसूस होता है? तो जो कंपास निडल है ना, ये अपने आप में ये क्या आती है, एक छोटी मैग्नेट है, स्मॉल मैग्नेट है। तो जब इस कंपास निडल को आप बार मैग्नेट के पास लेकर के जाओगे तो क्या होता है, मैग्नेट है, दूसरे भी मैग्नेट है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगेगा ही लगेगा उसमें, ठीक है, या तो अट्रैक्ट करेगी या डिफ्लेक्ट, रिपेल करेगी, रिपेल करेगी, इसकी वजह से क्या होती है, डिफ्लेक्ट होती हुई आपको दिखाई देती है। डिफ्लेक्ट क्यों हो जाती है? अब ये जो है ना कंपास की निडल है, निडल कैसी होती है भाई, दुबली पतली, बार मैग्नेट थोड़ी हैवी होगी। अब एक दुबला पतला इंसान है, एक हैवी इंसान है, भले ही दोनों मैग्नेट ही है, लेकिन जो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग मैग्नेट है वो क्या करेगी, उसको अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगी, वहाँ पर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज़्यादा होगा। ठीक है, तो इसी वजह से क्या होती है, जो कंपास निडल है वो डिफ्लेक्ट होना शुरू हो जाती है, क्योंकि compass needle is a small magnet. When a bar magnet brought near a small magnet, its magnetic field lines interact with the field lines of the needle or the small magnet, has the compass needle gets reflected. क्योंकि दोनों ही मैग्नेट है, दोनों में ही क्या होंगी, दोनों में ही फील्ड लाइंस होंगी। फील्ड लाइंस की पोजीशन के अकॉर्डिंग कि कहाँ से नॉर्थ से साउथ में जा रही है, उन फील्ड लाइंस में क्योंकि इंटरेक्शन होगा, जिसकी वजह से कंपास निडल कैसी होगी, आपको डिफ्लेक्ट होती हुई दिखाई देगी। ठीक है, तो ये आंसर समझ में आया है। आगे चलते हैं। Magnetic field due to current carrying conductor. हमने सेवेंथ क्लास में एक चीज पढ़ी थी, क्या, कि जब भी किसी करंट कैरिंग कंडक्टर की बात की जाए, करंट कैरिंग कैरिंग कंडक्टर का मतलब एक ऐसा कंडक्टर जिसमें से करंट फ्लो कर रहा है, तो उसके आसपास ना मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट हो जाती है। Magnetic field due to current carrying conductor.
अब करंट कैरिंग कंडक्टर को कैसे समझें? भाई हमने एक क्या किया, इस तरह से अरेंजमेंट किया, ठीक है, एक वायर लिया हमने, उसमें यहाँ पर स्विच कर दिया, यहाँ पर अपने एक स्विच लगा दिया, यहाँ पर आपने बैटरी लगा दी और यहाँ पर हमने एक कंपास रख दिया, ठीक है। अब हमें स्टेटमेंट पता है सेवन क्लास से कि किसी करंट कैरिंग कंडक्टर के आसपास एक मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट हो जाती है। इस चीज़ को चेक कर लेते हैं। तो हमने क्या किया, कंपास को रख दिया। अब हमने कंपास को रखा, अब हमने क्या किया, इस कंपास के पास मतलब जो को वायर के बीच में हमें अटैच कर दिया, ठीक है। अब एक बार डायरेक्शन कैसे रखी हमने टर्मिनल, बैटरी के टर्मिनल्स की, पॉजिटिव यहाँ और नेगेटिव यहाँ, ठीक है। तो आपका करंट की डायरेक्शन क्या हो जाएगी, पॉजिटिव से नेगेटिव, यहाँ से करंट जा रहा है, ठीक है। तो ये देखिए आपको डिफ्लेक्शन कहाँ दिखाई दे रहा है, इस तरफ, यहाँ पे कंपास निडल का, ठीक। अब वहीं हमने क्या किया, इसके टर्मिनल को चेंज कर दिया, यहाँ पॉजिटिव कर दिया और यहाँ नेगेटिव कर दिया। अब इससे क्या हुआ देखिए, जब करंट की डायरेक्शन ये है, सॉरी नीचे की तरफ, तो डिफ्लेक्शन कहाँ हो रहा है, इस तरफ हो रहा है। इसका मतलब क्या है, डायरेक्शन ऑफ करंट की वजह से, पहली चीज तो करंट की वजह से कंपास में डिफ्लेक्शन हो रहा है, ठीक है। दूसरी चीज, चलिए मान लेंगे कि नया करंट की वजह से हो गया, लेकिन दूसरी चीज जब हमने डायरेक्शन ऑफ करंट को चेंज कर दिया, पहले कहाँ जा रहा था आपका डायरेक्शन ऑफ करंट, कैसा था, ऐसा था, ठीक है, एंटी क्लॉकवाइज। फिर हमने क्या किया, इसको क्लॉकवाइज कर दिया। तो जब एंटी क्लॉकवाइज मतलब इस सर्किट के अकॉर्डिंग एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है, ऐसा उल्टा करंट बह रहा है, तो आपका नॉर्थ डायरेक्शन इधर दिखा रहा है, ठीक है, कंपास की जो निडल है वो इस साइड है, लेकिन जब आपने क्लॉकवाइज कर दिया तो इस साइड है। इसका मतलब क्या हो रहा है कि यहाँ पे ज़रूर मैग्नेटिक इफेक्ट है, क्योंकि कंपास की निडल कब डिफ्लेक्ट होती है, जब मैग्नेटिक फील्ड में उसे रखा जाए। तो इसका मतलब क्या समझ में आ रहा है, इसका मतलब यही समझ में आ रहा है कि किसी करंट कैरिंग कंडक्टर के अक्रॉस एक मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हो जाती है। तो when a compass is brought near a current carrying conductor, it start showing deflection and it is notice that when flow of current is stopped the needle come to rest, and when the made Uh, when the made to flow in opposite direction, then the needle starts showing the deflection again, but this time the deflection is also in the opposite direction. जब हमने क्या किया, डायरेक्शन ऑफ करंट को चेंज कर दिया, तो डिफ्लेक्शन भी हमें अलग-अलग दिखाई दे रहा है, ठीक है। सो, अब देखिए, अब हमने क्या किया, आ, एक स्ट्रेट कंडक्टर लिया, ठीक है। हम क्या करेंगे, कंडक्टर का शेप कैसा हो सकता है, अलग-अलग हो सकता है। अब हम ये देखेंगे कि चलिए हमने मान लिया कि करंट कैरिंग कंडक्टर के अप्रॉक्स मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हो जाती है, ठीक है, लेकिन ये जो करंट कैरिंग कंडक्टर है उसमें मैग्नेटिक फील्ड कैसे बनती है, है ना। तो हमने क्या किया, एक स्ट्रेट कंडक्टर ले लिया इस तरह से, ठीक है, अब इस स्ट्रेट कंडक्टर पे हम देखेंगे कि इसमें मैग्नेटिक फील्ड अगर प्रोड्यूस हो रही है तो उसकी डायरेक्शन क्या है, क्योंकि अगर मैग्नेटिक फील्ड की बात करोगे तो डायरेक्शन, अगर हम मैग्नेट की बात करें तो कैसी होती है मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन, इस तरह से होती है, नॉर्थ टू साउथ इस तरह से जाता है। तो अगर यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड है दैट मीन्स कि यहाँ पर भी एक पर्टिकुलर डायरेक्शन होगी फोर्स ऑफ लाइंस की, है ना। तो उस चीज़ को चलिए चेक कर लेते हैं। इसको समझने के लिए क्या करेंगे हम, हमने एक चीज़ कंसिडर की, एक सर्किट डायग्राम कंसिडर करिए। अब इस सर्किट डायग्राम में क्या-क्या होना चाहिए, तो सबसे पहले तो कंडक्टर, क्योंकि हमें क्या करना है, हमें ये चेक करना है magnetic field due to a current through a straight conductor. मतलब जब एक स्ट्रेट कंडक्टर से करंट पास होता है तो क्या उसमें मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होती है या नहीं होती है, तो किस प्रकार से होती है, किस टाइप से वो क्रिएट होती है, ये देखने के लिए हम एक एक्टिविटी परफॉर्म करते हैं। तो हमने एक सर्किट लिया जिसमें हमने वेरिएबल रजिस्टर यहाँ पर लगाया हुआ है। वेरिएबल रजिस्टर क्या होता है, जिसको, जिसके रेजिस्टेंस को हम वेरी कर सकें। प्लस हम इसके साथ सीरीज में एक एमीटर लगाएंगे जिससे हम करंट की, अ, करंट की वैल्यू को ले सकें। प्लस यहाँ पर हमने एक बैटरी दी हुई है, बैटरी की मदद से हमें सप्लाई मिलेगा। प्लस यहाँ पर है की, ठीक है, की का काम होता है सर्किट को ओपन करना या क्लोज करना, मतलब स्विच ऑन और स्विच ऑफ के लिए हम यहाँ पर की को क्लोज करते हैं। ठीक है, क्लोज करोगे तो ऑन हो जाएगा और ओपन करोगे तो ये ऑफ हो जाएगा। क्लियर है। अब सबसे पहले तो देखिए कि हमने यहाँ पर जैसे ही यहाँ पर कंडक्टर को लगाया, अब कंडक्टर के बीच में आपको क्या करना है, एक छोटा सा होल करके एक शीट आपको इस तरह से लगा देनी है। अब इस शीट का क्या मतलब है, क्या ये कंडक्शन में कुछ रोल, अ, परफॉर्म करती है? जी नहीं, यहाँ पर शीट का यूज हम इसलिए कर रहे हैं ताकि हम मैग्नेटिक फील्ड के इफेक्ट को जान सकें या मैग्नेटिक फील्ड को ट्रेस कर सकें। तो ट्रेस करने के लिए हमने यहाँ पर ये शीट को लगाया हुआ है। ठीक है, तो सबसे पहले जैसे ही हमने बैटरी को ऑन किया, बैटरी को ऑन मतलब कि स्विच को जैसे ही आपने ऑन किया, की को यहाँ से क्लोज किया, तो एक करंट जो है इस सर्किट से फ्लो करना शुरू कर जाएगा। अब करंट कैसे फ्लो करता है भाई, पॉजिटिव से नेगेटिव डायरेक्शन में फ्लो करता है। तो यहाँ से ये करंट जो है ये निकलेगा और इस कंडक्टर में जाएगा। ठीक है, अब हमने क्या किया कि हर एक करंट कैरिंग कंडक्टर में आसपास एक मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट हो जाती है। इस चीज़ का स्टेटमेंट हमने पढ़ा था। अब इस चीज़ को प्रूफ भी कर लेते हैं। तो हमने यहाँ पर इस कंडक्टर को सप्लाई दी, यहाँ से करंट गया, वापस यहाँ गया, इस तरह से सर्किट जो है इसमें करंट फ्लो करना शुरू कर दिया। ठीक है, अब हमने इसके बाद थोड़े टाइम बाद क्या किया कि कुछ आयरन के पीसेस लिए, आयरन का पाउडर फॉर्म लिया, उस आयरन के पाउडर फॉर्म, फॉर्म को हमने यहाँ पर स्प्रिंकल कर दिया। ठीक है, कुछ नहीं हुआ। हमने क्या किया, रेजिस्टेंस जो है उसे थोड़ा सा और कम किया। रेजिस्टेंस का कम करने का, वेरिएबल रेजिस्टर का मतलब क्या होता है, यहाँ से आप करंट की वैल्यू को कम या ज़्यादा कर सकते हो। हमने और कम रेजिस्टेंस की वैल्यू कम करी, मतलब कि जिसकी वजह से क्या होगा, रेजिस्टेंस कम होगा तो ज़्यादा करंट फ्लो करेगा। ठीक है, जैसे हमने थोड़ी कम करी, ठीक, ये डिपेंड करता है कि किस टाइप का आपने यहाँ पर कंडक्टर यूज़ किया हुआ है, कितने कंडक्टर की क्या थिकनेस है, उसके हिसाब से यहाँ पर जो करंट जाएगा उसके हिसाब से मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पर ट्रेस हो जाएगी।
तो भाई जैसे ही इसमें से करंट पास होता है तो according to law magnetic field create होना चाहिए। तो हमने यहाँ पर जैसे आयरन के पीसेस को स्प्रिंकल किया तो वो कुछ इस तरह से अपने आप को अरेंज कर लेते हैं। आपको ये जो सर्कल है ये दिखाई दे रहा होगा। तो मतलब कि आयरन के पीसेस ने इस तरह से अपने आप को अरेंज कर लिया, that means कि ये किसके लिए, ये किस चीज़ को इंडिकेट कर रहा है, तो ये इंडिकेट कर रहा है मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को। क्लियर है? जिसकी डायरेक्शन को देखने के लिए हम यहाँ पर क्या कर सकते हैं, एक कंपास को रख देंगे। इस कंपास की निडल के डिफ्लेक्शन से हमें ये समझ में आ जाएगा कि किस तरफ से आपकी जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस हैं वो आ रही हैं और किस तरफ को जा रही हैं। क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड की अगर बात करें तो मैग्नेटिक फील्ड में हमेशा जो मैग्नेटिक फील्ड ऑफ लाइंस हैं वो नॉर्थ से निकल के साउथ की तरफ जाती हैं। तो नॉर्थ और साउथ का जो डायरेक्शन है वो हम कंपास की मदद से यहाँ पर चेक कर सकते हैं। क्लियर हुआ? तो यहाँ पे हमने क्या किया, कंपास को पी पोजीशन पे रख के देखा। अब देखिए यहाँ पे ना दो पॉइंट बने हुए हैं, एक पी और एक क्यू। जब आपने कंपास को पी पर रखा तो आपको अलग डिफ्लेक्शन मिलेगा, जब आप कंपास को क्यू पर रखेंगे तो शायद आपको कम डिफ्लेक्ट होता हुआ दिखाई दे। ऐसा क्यों? क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड लाइन का हमने एक चीज़ पढ़ी हुई थी कि जितना ज़्यादा ये करंट के पास होती है, मतलब कि आपके करंट कहाँ से फ्लो कर रहा है, इस वायर से फ्लो कर रहा है, that means कि यहाँ पर जो मैग्नेटिक फील्ड की स्ट्रेंथ होगी वो उतनी ज़्यादा यहाँ पर नहीं होगी। तो इसलिए जब क्यू पॉइंट पर आप अपने, अ, कंपास को रखेंगे तब डिफ्लेक्शन थोड़ा कम होगा, वहीं अगर मैं पी पॉइंट पर रखूंगी तो डिफ्लेक्शन थोड़ा ज़्यादा होगा। क्यों? क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड की जो ला-, की जो स्ट्रेंथ है वो कहाँ पर ज़्यादा होती है, जितना ज़्यादा ये करंट कैरिंग कंडक्टर के पास होती है उतना ज़्यादा स्ट्रेंथ ज़्यादा होगी। ठीक है, क्यों ज़्यादा होगी? क्योंकि ऑब्वियस सी बात है, जैसे हमने मैग्नेट में पढ़ा था कि दो पोल्स के पास ज़्यादा कंसंट्रेशन होता है मैग्नेटिक फील्ड लाइंस का, इसलिए वहाँ पर स्ट्रेंथ ज़्यादा होती है। तो मैग्नेटिक फील्ड किसके कारण प्रोड्यूस हो रही है? इस वायर के कारण। इसीलिए वायर के पास ज़्यादा नंबर ऑफ लाइंस होंगी एज कंपेयर टू आपके पीछे साइड। ठीक है, मतलब जैसे जैसे आप कंडक्टिंग वायर से दूर जाते जाएंगे आपकी जो मैग्नेटिक फील्ड की लेंथ है या जो आपकी मैग्नेटिक फील्ड की स्ट्रेंथ है वो धीरे धीरे कम होती जाएगी। क्लियर है? तो इसका मतलब कि मैग्नेटिक फील्ड जो है due to current through a straight conductor हम इस तरह से समझ सकते हैं। चलिए, So if the current is increased, the deflection also increases. It means on increasing the current through the conductor, the magnetic field also increases. Point से हमें ये चीज़ समझ में आती है कि अगर हम करंट को इंक्रीज करते जाएंगे तो मैग्नेटिक फील्ड भी जो है वो इंक्रीज होती जाएगी। प्लस दूसरी चीज़ क्या है कि magnetic field produced by the given conductor current in the conductor decreases as the distance from it increases. अब ये पॉइंट को तो हमने आपको समझा ही दिया था कि जो भी कंडक्टर मैग्नेटिक फील्ड को प्रोड्यूस करता है, अगर आप उसके पास में रहेंगे तो मैग्नेटिक फील्ड का इफेक्ट ज़्यादा रहेगा। मतलब कंपास को अगर जितना पास रखेंगे तो ज़्यादा मैग्नेटिक फील्ड दिखे आपको, अ, कंपास पर इंडिकेट होगी, लेकिन जैसे जैसे आप दूर जाएंगे तो मैग्नेटिक फील्ड की स्ट्रेंथ जो है वो कम होती जाती है। ठीक है, और दूसरा पॉइंट क्या है कि करंट पर डिपेंड करती है मैग्नेटिक फील्ड का प्रोडक्शन, ठीक है। जितना ज़्यादा करंट होगा उतना ज़्यादा मैग्नेटिक फील्ड जो है वो यहाँ पर इंड्यूस होगी। तो जितना ज़्यादा आप करंट को इंक्रीज करते जाएँगे मैग्नेटिक फील्ड आपकी बढ़ती जाएगी, करंट को डिक्रीज करेंगे मैग्नेटिक फील्ड का अमाउंट भी जो है वो डिक्रीज होता जाएगा। क्लियर है? अब मैग्नेटिक फील्ड तो चलिए ठीक है, हमने समझ लिया करंट पर डिपेंड करती है, बट यहाँ पे करंट की वैल्यू को हम कैसे बढ़ा रहे और घटा रहे हैं, तो यहाँ पर हमने वेरिएबल रेजिस्टेंस लगाया हुआ है। अब वेरिएबल रेजिस्टेंस का काम क्या होता है? रेजिस्टेंस की वैल्यू को कम या ज़्यादा करना। अगर रेजिस्टेंस की वैल्यू ज़्यादा है तो कम करंट फ्लो करेगा, क्योंकि करंट को फ्लो करने का अपोजिशन बढ़ जाएगा। वहीं अगर रेजिस्टेंस की वैल्यू कम होगी तो करंट आसानी से फ्लो करेगा। तो यहाँ पर जब अगर आपको करंट की वैल्यू को ज़्यादा करना है तो रेजिस्टेंस की वैल्यू को आप क्या कर देंगे, रेजिस्टेंस की वैल्यू कम कर देंगे तो करंट की वैल्यू बढ़ेगी। रेजिस्टेंस की वैल्यू ज़्यादा करते जाएँगे तो करंट की वैल्यू डिक्रीज होती जाती है, ठीक है। और अगर करंट की वैल्यू इंक्रीज होती है तो मैग्नेटिक फील्ड, क्योंकि हम मैग्नेटिक फील्ड को किससे रिप्रेजेंट करते हैं, लेटर बी से, तो मैग्नेटिक फील्ड इंक्रीज होगी। करंट की वैल्यू कम तो मैग्नेटिक फील्ड की स्ट्रेंथ भी क्या होती जाएगी, कम होती जाएगी। क्लियर है? तो जो डिफ्लेक्शन आपको इस केस में मिलेगा वो डिफ्लेक्शन आपको इस केस में नहीं दिखाई देगा, मतलब डिफ्लेक्शन जो है वो ज़्यादा आपको करंट को इंक्रीज करने से दिखाई देता है। नाउ अब बारी ये आती है कि हमने चलिए यहाँ पर तो कंपास को रख के देख लिया कि किस डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड लाइंस जा रही हैं, ठीक है, एक छोटा सा बेसिक आइडिया हमें मिल जाता है। बट कभी-कभी ये पॉसिबल नहीं हो पाता कि हम कंपास का हेल्प, की हेल्प लें और उससे मैग्नेटिक फील्ड की लाइन की डायरेक्शन को समझ सकें। उस केस में क्या, तो हम इस केस में यूज करते हैं राइट हैंड थंब रूल का। अब राइट हैंड थंब रूल क्या होता है, आपका जो राइट हैंड है ना उसका थंब, ठीक है, आप इस तरह से अगर उसकी पोजीशन रखते हैं तो थंब की जो डायरेक्शन है ये इंडिकेट करती है करंट की डायरेक्शन, और ये जो आपकी बाकी की फिंगर्स हैं ये इंडिकेट करती हैं मैग्नेटिक फील्ड लाइन की डायरेक्शंस को। क्लियर है? तो जिस भी डायरेक्शन में करंट जा रहा है, मान लीजिए कि डायरेक्शन ऑफ करंट है अपवर्ड, तो हम अंगूठे को किस तरह से रखेंगे, हमारे थंब को इस तरह से हमें प्लेस करना है। तो देखिए करंट की डायरेक्शन ऊपर की तरफ है, तो मतलब मैग्नेटिक फील्ड लाइंस कहाँ से आ रही हैं, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस इस कंडक्टर के थ्रू कैसे फ्लो कर रही हैं, कुछ इस तरह से, इस डायरेक्शन में, ठीक है। ये देखिए मैग्नेटिक फील्ड लाइंस की डायरेक्शन दिख रही है आपको, ठीक है। वहीं जब हमारे थंब की डायरेक्शन कुछ इस तरह से है तो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन आप देख सकते हैं कि कुछ इस तरह से है, ठीक है। ये आपको एक डायग्राम के थ्रू थोड़ा ज्यादा क्लियर हो जाएगा। So if we hold a current carrying a straight conductor in a right hand in such a way, ठीक है, अगर हम जो हमारे डायग्राम है, जैसे डायग्राम के थ्रू अगर आप देखें, इस डायग्राम में देखिए कि ये कंडक्टर है, आप ऐसा इमेजिन करिए कि इस कंडक्टर को आपने अपने हाथ से, राइट हैंड से होल्ड किया हुआ है, तो डायरेक्शन कैसी है इसकी, नीचे की तरफ है, ठीक है। तो if we hold a current carrying straight conductor in right hand in such a way that the thumb points towards the direction of current, कि जो थंब है वो करंट की डायरेक्शन को रिप्रेजेंट करे, then our fingers will wrap around the conductor in the direction of the field lines of the magnetic field. This is known as the right hand thumb rule. अगर आप अपने राइट हैंड में कंडक्टर को कुछ इस तरह से पकड़ते हैं कि आपका जो थंब है वो डायरेक्शन ऑफ करंट को इंडिकेट करे, तो आपकी जो बाकी की जो, अ, फिंगर्स हैं वो किसके डायरेक्शन को इंडिकेट करेंगी, then our finger will wrap, wrap around the conductor in the direction of the field lines. तो उस डायरेक्शन में आपकी फील्ड लाइन्स जाती हैं। तो ये रूल ही है, मतलब कि अगर इस तरह से डायरेक्शन ऑफ करंट है कंडक्टर में कुछ ऊपर की तरफ, तो आपका अंगूठे की डायरेक्शन अगर ये है तो आप देख सकते हैं कि कर-, आपका मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स किस तरफ जा रही हैं, अंदर की तरफ, ठीक है। अब अगर मैं इसे इस तरह से होल्ड करूं तो आपकी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस कहाँ से जा रही है, इससे बाहर की तरफ से होती हुई निकल रही हैं। तो डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड को समझने का ये बहुत अच्छा तरीका है राइट हैंड थंब रूल, ठीक है। So right hand thumb rule को हम मैक्सवेल कॉर्क स्क्रू रूल भी कहते हैं, ठीक है। कॉर्क स्क्रू रूल, अ, रूल भी इसे कहा जाता है। So this rule is also called the Maxwell's corkscrew, uh, rule. If we consider ourselves driving, uh, a corkscrew in the direction of the current, ठीक है, मतलब कि अगर ये जो आपका स्क्रू होता है, आपने कई बार देखा होगा, हमारे घर में भी मिलता है, तो अगर डायरेक्शन जो है स्क्रू को फिट करने की जो डायरेक्शन है वो करंट की डायरेक्शन है, ठीक है, then the direction of the rotation of the screw is the direction of the magnetic field. तो जिस डायरेक्शन में आप उसे अंदर की तरफ फिट कर रहे हैं, मान लीजिए आप इस डायरेक्शन में वो अंदर की तरफ जा रहा है, ठीक है, तो वो डायरेक्शन क्या हो जाएगी, वो डायरेक्शन हो जाती है मैग्नेटिक फील्ड लाइन की डायरेक्शन। क्लियर है? तो इसे हम कॉर्क स्क्रू रूल भी कहते हैं। The magnetic field due to a current through a circular loop. अब देखिए कि हमने अभी यहाँ पर एक सिंगल वायर की बात कर ली, लेकिन वहीं अगर मैं बात करूं कि किसी सर्कुलर कॉइल में, ठीक है, किसी सर्कुलर कॉइल में किस तरह से मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगी। अब देखो सर्कुलर लूप को और स्ट्रेट लाइन को आपने अलग-अलग क्यों पढ़ा, क्योंकि देखिए स्ट्रेट लाइन में तो आपको हर डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड लाइंस जो है वो कैसी दिखाई देंगी, एक ही डायरेक्शन में दिखाई देंगी, ठीक है, ऐसी, है ना, क्योंकि करंट की डायरेक्शन कैसी है, अगर इस तरफ है तो आपका राइट हैंड थंब रूल के अकॉर्डिंग आपका जो, अ, डायरेक्शन ऑफ, अ, मैग्नेटिक फील्ड है वो कुछ इस तरह से होंगी यहाँ पे, तो देखिए मैग्नेटिक फील्ड लाइंस आपकी ऐसी हैं, तो मतलब किसी भी पॉइंट पर, क्योंकि डायरेक्शन ऑफ करंट तो अपवर्ड ही है, या अगर डाउनवर्ड होंगी तो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन हमेशा एक जैसी ही होगी, है ना। तो मतलब स्ट्रेट लाइन में तो हमने समझ लिया, लेकिन अब अगर मैं बात करूं किसी सर्कुलर लूप की, तो अब सर्कुलर लूप में देखिए पाथ कैसा है, यहाँ पर करंट की डायरेक्शन कैसी थी, सिर्फ एक जगह ऊपर जा रहा है तो एक ही डायरेक्शन में जा रहा है, लेकिन यहाँ पे करंट इस पॉइंट पे यहाँ इस तरफ जा रहा है, इस पॉइंट पर थोड़ा इसने अपनी डायरेक्शन को चेंज कर लिया, यहाँ आते आते तो करंट की जो डायरेक्शन है ये पूरी तरीके से चेंज हो गई, है ना। इसका मतलब कि क्योंकि हमने राइट हैंड थंब रूल पढ़ा था तो उसके अकॉर्डिंग हमने देखा कि करंट की डायरेक्शन अगर अपवर्ड है तो एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में हमारे हाथ के इस डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड लाइंस जाती हैं। अब इसमें तो हर बार करंट की डायरेक्शन अलग हो रही है, तो क्या हर बार मैग्नेटिक फील्ड की जो डायरेक्शन है, जो मैग्नेटिक फील्ड का, अ, वहाँ पर स्ट्रेंथ है, स्ट्रेंथ तो खैर एक ही जैसी रहेगी, बट क्या उसकी जो डायरेक्शन है मैग्नेटिक फील्ड की वो चेंज होगी? तो जी हाँ, चेंज होती है। इस चीज़ को समझने के लिए हम क्या करेंगे, अगेन हम एक एक्टिविटी करके देखेंगे। Suppose we take a circular coil with the multiple turns, ठीक है, हमने एक सर्कुलर कॉइल ले ली। कॉइल का मतलब क्या होता है ना, जिसमें बहुत सारे नंबर ऑफ टर्न्स होते हैं, इस तरह से उसे एक सर्कुलर हमने कॉइल बना लिया। क्लियर है? Place it half way through a sheet of the cardboard and connected in a series with ammeter, battery, plug key and a rheostat. जैसे हमने अभी, अ, एक सिंगल कंडक्टर के थ्रू देखा था, एक सिंगल स्ट्रेट लाइन कंडक्टर के थ्रू हमने मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को ट्रेस किया था, उसी तरीके से हम सर्कुलर के लिए भी करेंगे। हमने क्या किया, ये सारी एसेंशियल चीज़ें इसमें लगा दी, बैटरी लगा दी ताकि हमारे सर्किट को सप्लाई मिल सके, एमीटर लगा दिया ताकि हम जो करंट प्रोड्यूस हो रहा है उसे मेजर कर सके, रियोस्टेट हमने लगा दिया ताकि हम रेजिस्टेंस की वैल्यू को कम या ज़्यादा कर सके, प्लस हमने यहाँ पर एक की लगाई है जिससे हम सर्किट को ऑन या ऑफ कर सके। अब यहाँ पर हमने जो कॉइल ली हुई है उसे अपन ने अगेन एक शीट में कनेक्ट किया है, लेकिन क्योंकि सर्कुलर कॉइल है तो शीट को दो जगह से ये इस तरह से होल्ड करते हुए जाएगी, है ना। हमने यहाँ पे कर दिया। अब जैसे हमने सप्लाई ऑन किया, सप्लाई ऑन करने के बाद हमने धीरे धीरे करंट को बढ़ा दिया। करंट को बढ़ाने के बाद हमने यहाँ पर कुछ आयरन फिलिंग्स डाल दिए। तो हम क्या देखते हैं कि जो आयरन फिलिंग्स का, अ, कंस्ट्रक्शन है, ठीक है, जो आयरन फिलिंग्स का ट्रेसिंग है वो किस तरह से होता है, वो कुछ इस तरह से ट्रेस होती है कि यहाँ पे कुछ अलग तरीके से आपको, अ, ज़्यादा इस तरह से, अ, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस दिखेंगी और यहाँ पे कुछ इस तरह से, ठीक है। इसका मतलब क्या है कि डायरेक्शन के चेंज होने के साथ साथ जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस है वो भी बदलती है। तो सर्कुलर कॉइल के केस में हर एक पॉइंट में जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस है वो कैसी होती हैं, अलग अलग क्रिएट होती है, क्योंकि डायरेक्शन ऑफ करंट हर पॉइंट में जाकर के चेंज हो जाता है। So when we sprinkle some iron fillings over the cardboard and pass an electric current through the wire by switching on the plug key, the iron filling present on the cardboard will align in a specific pattern, providing the presence of magnetic field. तो वो एक स्पेसिफिक पैटर्न में जैसे ही हुई तो एक हमें, आ, मैग्नेटिक फील्ड दिखाई देगी। The magnetic field produced by the current carrying wire at a given point depends directly on the current passing through it. Again जो हम फिर से आपको बता दें कि जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस बनती हैं वो डिपेंड करती है कि कितना करंट किसी कॉपर वायर से करंट से जा रहा है। जितना ज़्यादा करंट जाएगा उतनी ज़्यादा मैग्नेटिक फील्ड लाइंस की स्ट्रेंथ बढ़ेगी और उतना अच्छा वो ट्रेस होगा। Therefore, if there is a circular coil having n turns, the field produced n times as large as the produced by a single turn. That means कि जितने नंबर ऑफ टर्न्स होंगे उतना नंबर ऑफ मैग्नेटिक फील्ड जो है वो प्रोड्यूस होती है। ठीक है, जैसे टर्न्स क्या होते हैं, ये होते हैं नंबर ऑफ टर्न्स। ठीक है, तो जितने नंबर ऑफ टर्न्स हैं उतनी नंबर ऑफ क्या होगी आपकी मैग्नेटिक फील्ड लाइन जो है वो क्रिएट होती है। बट ये तो अपना स्प्रिंग का केस हो गया जो कि सोलेनॉइड का केस होता है, जो मैं अभी आगे समझाऊंगी। लेकिन अगर मैं किसी एक सर्कुलर पाथ की बात करूं तो इस सर्कुलर पाथ पे जितने नंबर ऑफ टर्न्स होंगे, जितनी बार टर्निंग होगी उतने उतनी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस प्रोड्यूस होगी, मतलब n times as large as that produced by a single turn. इसका मतलब क्या, क्योंकि अब हर पॉइंट पे क्या हो रहा है, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस प्रोड्यूस हो रही हैं। ठीक है, यहाँ पर टर्न पे क्या हो रही है, सर्कुलर पाथ में आपके जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस हैं वो क्रिएट हो रही हैं। इसका मतलब कि ओवरऑल जो मैग्नेटिक फील्ड लाइन क्रिएट होगी वो क्या होगी, There is a circular coil having n turn, the field produced is n time as larger as produced by a single turn. ठीक है, तो अगर टोटल मैग्नेटिक फील्ड देखी जाए तो जितने नंबर ऑफ टर्न्स होंगे उतनी नंबर ऑफ टर्न्स के हिसाब से उतना मल्टीपल कर दिया जाए मैग्नेटिक फील्ड का। अगर पहले मान लीजिए कि एक टर्न से बी मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होती है तो अब कितनी होगी, एन इंटू बी प्रोड्यूस होगी। ठीक है, जितने नंबर ऑफ टर्न्स होंगे उतनी मैग्नेटिक फील्ड की स्ट्रेंथ बढ़ती जाएगी। This is because the current in each circular turn has the same direction and the field due to each turn then just adds up. ठीक है, अब इस केस में क्या होगा, क्योंकि आ, हर एक डायरेक्शन में अपने को जो नंबर ऑफ टर्न्स हैं वो अलग-अलग हैं, तो अलग-अलग मैग्नेटिक फील्ड इससे प्रोड्यूस होती है। अब सोलेनाइड, अब सबसे पहले तो देखिए अभी हमने मैग्नेटिक फील्ड का प्रोडक्शन देखा due to a single wire. अब हमने उसके बाद सर्कुलर पाथ के थ्रू देख लिया मैग्नेटिक फील्ड कैसे प्रोड्यूस होती है। अब बारी आती है सोलेनाइड की। अब सोलेनाइड होता क्या है बेसिकली, तो अब देखो मेरे पास एक इंसुलेटर है, है ना, इंसुलेटर मतलब कि मान लीजिए मेरे पास एक प्लास्टिक है, उस प्ला, प्लास्टिक ना लेकर के वुड ले लेते हैं। वुड ले लिया हमने, अब उस वुड के ऊपर मैंने कॉपर वायर को इस तरह से लपेट दिया। ये वुड है, मैंने इसको इस तरह से क्या किया, इस एक वायर लिया और इसे मैंने लपेट दिया। ठीक है, अब मैंने यहाँ पर सप्लाई दे दिया, इसे एक बैटरी से कनेक्ट कर दिया, ठीक है, और इसे फ्रीली हवा में कुछ इस तरह से सस्पेंड कर दिया, छोड़ दिया, ठीक है। तो ये क्या होगा आपका, या फिर आप समझ सकते हो कि ये एक तरीके का स्प्रिंग, ठीक है, इसे हम क्या कहते हैं, सोलेनाइड कहते हैं। क्यों कहते हैं? जब इसको आप फ्रीली सस्पेंड करते हो और इस पर आप इलेक्ट्रिक सप्लाई प्रोड्यूस करते हो तो ये मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करती है। लेकिन किस तरह से ये मैग्नेटिक प्रोड्यूस, फील्ड प्रोड्यूस करती है, जैसे कि इस तरह से। अब ये बताइए कि ऐसी मैग्नेटिक फील्ड आपने किसमें देखी है? ऐसी मैग्नेटिक फील्ड जो है वो हमने बार मैग्नेट में देखी है। तो solenoid is similar to bar magnet, ठीक है। तो सोलेनाइड क्या होता है? सोलेनाइड एक तरीके से बार मैग्नेट की तरह बिहेव करता है, क्योंकि अगर आप इसे फ्रीली इस तरह से सस्पेंड करते हो तो आप जब उसकी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को ट्रेस करोगे तो वो कुछ इस तरह से दिखाई देती हैं, जो कि हमारे एक सिंपल बार मैग्नेट की तरह होती है, जिसमें कि आपकी जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस है वो नॉर्थ से साउथ की तरफ कुछ इस तरह से जाती हुई दिखाई देती है। तो solenoid is nothing but a, is nothing but similar to bar magnet, ठीक है, एक बार मैग्नेट की तरह ही होता है जो कि similar magnetic field lines produce करता है। तो a coil of many circular turns of insulated copper wire wrapped in closely in shape of the cylinder is called the solenoid. तो भाई अगर आपके पास कॉइल है बहुत ज़्यादा सर्कुलर टर्न्स के साथ में, जो कि एक इंसुलेटेड कॉपर वायर, अ, है जो कि पास-पास में लगे हुए हैं, ठीक है, एक सिलेंडर का शेप लेते हुए हैं, तो उसको आप क्या कहते हो, सोलेनाइड कहते हो, ठीक है। अब हमें देखना है कि मैग्नेटिक फील्ड कैसे प्रोड्यूस होती है। तो जैसे मैंने आपको बताया कि मैग्नेटिक फील्ड लाइंस जो है वो बार मैग्नेट की तरह ही होती है। तो इसके लिए हमने क्या किया, यहाँ पर एक सोलेनाइड लिया, ठीक है, सोलेनाइड ये वायर इस तरह से हमने ले लिया और इसके बीच में हमने एक बैटरी और की को कनेक्ट कर दिया। जैसे हमने करंट को ऑन किया तो करंट को ऑन करने के बाद जब इसमें करंट फ्लो करता है तो मैग्नेटिक फील्ड लाइन को जब ट्रेस किया गया तो वो किस तरह से दिखती है, कुछ इस तरह से, जो कि किस का पैटर्न आपको याद दिलाती हैं। ये पैटर्न जो है वो बार मैग्नेट के केस में हमें मिलता है। The pattern of the magnetic field lines around a current carrying solenoid is shown in the in the figure. One end of the solenoid behave as a magnetic north pole while the other behaves as the south pole. क्योंकि ये किसकी तरह बिहेव कर रही है, ये एक मैग्नेटिक, आपका जो बार मैग्नेट होता है उसके मैग्नेटिक फील्ड की तरह बिहेव करती है, ठीक है, कुछ इस तरह से, जैसे ये नॉर्थ है, नॉर्थ से साउथ इस तरह से जाती है, ठीक है। तो इसका जो एक एंड है वो किसकी तरह बिहेव करता है, एक एंड जो है वो इसके नॉर्थ पोल की तरह, ठीक है, एक नॉर्थ पोल की तरह, और एक जो है वो साउथ पोल की तरह बिहेव करता है। नॉर्थ हमने यहाँ और साउथ यहाँ पर क्यों मार्क किया हुआ है, क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड लाइंस नॉर्थ से निकल करके साउथ की तरफ जाती हैं, तो एक एंड इसका नॉर्थ की तरह और एक जो है वो साउथ की पोल की तरह रिप्रेजेंट किया जाता है। The field lines inside the solenoid are in the form of the parallel straight line. अब देखिए पैरेलल स्ट्रेट लाइन क्यों दिखाई देती है, क्योंकि इस बहुत बड़ा सा सर्कुलर लूप बनाती आ रही है कहीं दूर से, है ना। अगर मैं इसको एक्सटेंड कर दूं, कुछ इस तरह से एक्सटेंड करती जाऊं तो ये आपको लूप ही दिखाई देगा, लेकिन अगर यहाँ पर आएंगी इतने पर्टिकुलर हिस्से की अगर हम बात करें तो ये किस तरह से दिखाई देंगे आपको, स्ट्रेट लाइन की तरह। ऐसा नहीं है कि इसके बीच में स्ट्रेट लाइन के फॉर्म में मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होती है, जी नहीं। मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स क्या होती हैं, एक पोल से निकल के दूसरे की तरफ जाती हैं, नॉर्थ से निकल के साउथ की तरफ जाती हैं, तो ये भी नॉर्थ से निकल के साउथ में ही जा रही हैं, लेकिन क्योंकि इनका लूप बहुत दूर है और उतनी दूर पर, उतनी दूर पर उस मैग्नेटिक फील्ड को इफेक्ट, अ, को महसूस नहीं किया जा, ज़्यादा नहीं फील किया जा सकता, इसलिए जो इसका सेंटर पॉइंट है, ठीक है, वहाँ पर ये एक स्ट्रेट लाइन की तरह ही दिखाई दे रही है। This indicate that the magnetic field is the same at all point inside the solenoid. अब यहाँ पर क्योंकि स्ट्रेट लाइन दिख रही है तो इसका मतलब सोलेनाइड के अंदर है ना, क्योंकि अब भाई बड़ा सा लूप बन रहा होगा यहाँ पे, इसका मतलब क्या कि जहां पर भी वो लूप बन रहा है हमें अभी उससे मतलब नहीं है, लेकिन ये सोलेनाइड के अंदर क्योंकि लम-, कैसी लाइन बन रही है, पैरेलल लाइंस बन रही हैं, तो पैरेलल लाइंस का मतलब क्या कि एक जैसी मैग्नेटिक फील्ड आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है। तो सोलेनाइड के अंदर क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड लाइंस बिल्कुल एक जैसी होती है, मतलब कि मैग्नेटिक फील्ड की स्ट्रेंथ हर पॉइंट पर यहाँ पर एक जैसी होगी। That is the field is uniform inside the solenoid. तो अगर फील्ड की बात की जाए तो वो सोलेनाइड के अंदर कैसी है, यूनिफॉर्म है। तो सोलेनाइड के अंदर मैग्नेटिक फील्ड किस तरह से होती है, तो सोलेनाइड के अंदर जो मैग्नेटिक फील्ड है वो यूनिफॉर्म होती है। और यूनिफॉर्म का अगर मैं आपसे बोलूँ डायग्राम ड्रॉ करके बताइए तो आप कैसे बताएंगे, कुछ इस तरह से। तो ये फील्ड लाइन्स कैसी है, यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है। यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूशन का मतलब हर पॉइंट पर एक जैसा डिस्ट्रीब्यूशन, हर एक को बराबर बराबर मिला हुआ है। मैग्नेटिक फील्ड करंट, अब देखिए यहाँ पर हमने क्या किया, a strong magnetic field produce inside a solenoid can use to magnetize a piece of magnetic material. अब देखो, अ, यहाँ पे क्या है, एक डायग्राम आपको दिखाई दे रहा है जिसके ऊपर जैसा मैंने आपको बताया था कि आपको जो भी एक मटेरियल है उसके ऊपर हमने क्या किया, उसके ऊपर हमने कॉपर वायर को इस तरह से बाउंड कर दिया, ठीक है, ये मटेरियल इसके ऊपर हमने कॉपर वायर को बाउंड कर दिया। मैंने आपको एग्जाम्पल लिया था वुड का, लेकिन अगर मैं वहीं यहाँ पर किसी मेटल को, ठीक है, क्या करूं मैं, किसी मेटल को ले लूं और उसके ऊपर कॉपर वायर को इस तरह से रैप कर दूं तो क्या होगा, ये जो सोलेनाइड है वो क्या होगा, अपनी वही प्रॉपर्टी दिखाएगा, ये मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा। और यहाँ पे कैसी मैग्नेटिक, मैग्नेटिक फील्ड में लाइंस कैसी होंगी, पैरेलल होंगी, मतलब कि कैसी होंगी, यूनिफॉर्म होंगी। अब जब किसी मैग्नेट पर या किसी मेटल पर अगर आप यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करवाते रहते हो किसी मा-, बहुत ज़्यादा अमाउंट ऑफ करंट के साथ में, तो वो मटेरियल कैसा होता है, मैग्नेटाइज हो जाता है। तो सोलेनाइड का यूज़ किस लिए भी किया जाता है, किसी मैग्नेटिक पीस को या फिर किसी मटेरियल को, ठीक है, मैग्नेटाइज करने के लिए। मैग्नेटाइज मटेरियल जैसे कि सॉफ्ट आयरन को मैग्नेटाइज करने के लिए हम सोलेनाइड का यूज़ करते हैं।
ठीक है। The magnet so formed is called the electromagnet, और इसी को ही आप क्या कहते हो, इलेक्ट्रोमैग्नेट कहते हो। इलेक्ट्रोमैग्नेट का जो कॉन्सेप्ट है वो हम मोटर्स में यूज़ करते हैं, आगे जाके हम ट्रांसफॉर्मर्स में यूज़ करते हैं। ये सभी जगह पर जो मैग्नेट होते हैं वो सब कैसे होते हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेट, मतलब कि जिनको मैग्नेट Electricity की मदद से बनाया जाता है। तो सोलेनाइड का, सोलेनाइड जो है उसका यूज़ हम इसमें भी करते हैं। नाउ अभी हमने क्या बात करी, पहली चीज़ हमने ये देखी कि करंट किसी भी कंडक्टर के, के से होते हुए जाता है, मतलब कि किसी कॉपर वायर से अगर करंट फ्लो करता है तो कॉपर वायर क्या कर रहा है, करंट का कंडक्शन कर रहा है। इस करंट के कंडक्शन में इसके आसपास ना मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट हो जाती है, हमने ये जाना। फिर हमने ये देखा कि अगर इस मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन हमें देखनी है तो वो कैसी होगी, क्योंकि हमें पता है कि मैग्नेटिक फील्ड हमेशा डायरेक्शन में ही जाती है, नॉर्थ से साउथ की तरफ जाती है। तो इनकी डायरेक्शन को अगर हमें चेक करना है तो इसके लिए हमने राइट हैंड थंब रूल, थंब रूल को समझा। उसके बाद हमने देखा कि अगर हमें इलेक्ट्रोमैग्नेटिक बनाना है तो क्या हम मैग्नेटिक फील्ड का यूज़ कर सकते हैं, तो हमने देखा कि जी हाँ, हम बिल्कुल कर सकते हैं। सोलेनाइड की मदद से हम मैग्नेटिक फील्ड को जनरेट करके किसी मैग्नेटिक मटेरियल को मैग्नेटाइज कर सकते हैं, तो उससे इलेक्ट्रोमैग्नेट बनेगा। अब इतनी सारी हमने चीज़ें देख ली कि भाई कंडक्टर में करंट जाएगा तो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगी, ठीक है। अब हम देखेंगे कि मैग्नेटिक फील्ड किस तरह से फोर्स एग्जर्ट करती है। Okay, so next topic is force on a current carrying conductor in a magnetic field. अब हमने क्या किया यहाँ पर, हमने यहाँ पे एक मैग्नेटिक फील्ड भी प्रोड्यूस की हुई है और एक करंट कैरिंग कंडक्टर का मतलब क्या है कि एक ऐसा कंडक्टर जिसमें कि करंट फ्लो कर रहा हो, ठीक है। हमने दोनों चीज़ें ली हैं। अब हम ये देखेंगे कि इस करंट कैरिंग कंडक्टर पर इस मैग्नेटिक फील्ड का क्या इफेक्ट होता है, क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड में है मैग्नेटिक फील्ड लाइंस, ये मैग्नेटिक फील्ड लाइंस क्या प्रोड्यूस करती हैं, फोर्स प्रोड्यूस करती है, ठीक है। अब कैसे प्रोड्यूस करती है, तो हमने क्या किया, take a small aluminium rod, हमने यहाँ पर एक एल्यूमिनियम रॉड ली हुई है, use two connecting wire suspended it horizontally from a stand. Stand की मदद से हमने इसे हॉरिजॉन्टली इस तरह से सस्पेंड कर दिया, ठीक है। कनेक्टिंग वायर्स लिए, इस कनेक्टिंग वायर्स की मदद से हमने इस स्टैंड पर इसे इस तरह से कनेक्ट कर दिया, है ना। ये आपका एक कनेक्टिंग वायर था, है ना। आप यहाँ पर लेके गए, उस वायर को आपने इस पर इस तरह से लपेटा और इसका दूसरा एंड आपने कहाँ पर लेके गए हो आप, इस एल्यूमिनियम के दूसरे एंड पर, ठीक है। Place a strong horseshoe magnet in such a way that the rod lies between the two poles with the magnetic field, है ना। अब आपको इस तरह से इसको रखना है हॉर्सशू को कि जो मैग्नेटिक, जो इसके दोनों पोल्स हैं, इस हॉर्सशू के दोनों पोल्स हैं, उसके बीच में ये एल्यूमिनियम की रॉड आ जाए कुछ इस तरह से, ठीक है। अब फॉर दिस North pole of the magnetic magnet vertically below and south pole vertical above the aluminium rod. और यहाँ पर मतलब यही बताया हुआ है कि इस केस में जो नॉर्थ पोल है ये नीचे की तरफ है और साउथ पोल आपका इस डायरेक्शन में है। क्लियर है? अब हमने क्या किया, अब इस एल्यूमिनियम को आपने कनेक्ट कर दिया किसी एक सीरीज में बैटरी के साथ में, और एक आपने वहाँ पर की लगा दी और रियोस्टेट लगा दिया। Now pass a current through the aluminium rod from A to and B. अब हम क्या कर रहे हैं, ए से बी की तरफ करंट फ्लो करवा रहे हैं। ठीक है, ए से बी की तरफ करंट फ्लो करवाने का मतलब क्या है कि ए से करंट कहाँ आ रहा है, बी की तरफ आ रहा है। पहले हमने इस डायरेक्शन में ले लिया कि करंट की डायरेक्शन क्या हो, ए टू बी। ठीक है, तो अब ए टू बी जब करंट फ्लो करेगा तो रॉड जो है वो डिस्प्लेस होगी। ठीक, it is observe that the rod is displace towards the left. जब ए से बी की तरफ करंट जा रहा है तो रॉड लेफ्ट साइड में डिस्प्लेस हो रही है। अब हमने क्या किया, करंट की डायरेक्शन को रिवर्स कर दिया, बैटरी की डायरेक्शन को चेंज करके हमने पॉजिटिव यहाँ कनेक्ट कर दिया और नेगेटिव दूसरी जगह कनेक्ट कर दिया। पहले केस में आपने क्या किया, पॉजिटिव यहाँ रखा और नेगेटिव यहाँ, दूसरे केस में यहाँ पॉजिटिव कर दो और यहाँ नेगेटिव कर दो। तो इस केस में राइट साइड में और इस केस में लेफ्ट साइड में जो डिफ्लेक्शन है एल्यूमिनियम रॉड का वो हमें दिखाई देता है। Reverse the direction of the current flowing through the rod and observe the direction of its displacement. It is now towards the right. अब वो किस साइड पर होता है, राइट डायरेक्शन में होता है। सो कंक्लूजन क्या निकला है इससे, Force is exerted on a current carrying aluminium rod when it is placed in a magnetic field. इसका मतलब क्योंकि यहाँ पे क्या हुआ है कि जैसे ही आपने यहाँ मैग्नेटिक फील्ड एक तो क्रिएट करके रखी थी हॉर्स शू की मदद से, फिर एल्यूमिनियम रॉड पर भी आपने करंट प्रोड्यूस किया जिससे उसमें भी एक मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हुई। अब इससे क्या होगा, दो मैग्नेटिक फील्ड जब भी मिलेंगी तो इनके बीच में क्या होता है, डिस्प्लेसमेंट होता है, मतलब कि एक तरीके का फोर्स आपके एल्यूमिनियम रॉड पर आपको प्रोड्यूस होता दिखाई देगा। ये जो फोर्स है वो according to direction of current, क्योंकि डायरेक्शन ऑफ करंट पर डिपेंड करेगी इसकी मैग्नेटिक फील्ड, आपके रॉड की मैग्नेटिक फील्ड किस पर डिपेंड करेगी, करंट की डायरेक्शन पे। तो जिस डायरेक्शन में करंट जा रहा है उसके हिसाब से इसने मैग्नेटिक फील्ड बनाई और इसके साथ दूसरे मैग्नेट मैग्नेट के साथ में इसकी फील्ड जब मिलेगी तो या तो वो अट्रैक्ट होंगी या रिपेल करेंगी। तो इस हिसाब से उनके अट्रैक्शन रिपल्शन के कारण ये लेफ्ट या राइट साइड में मूव करती है। तो इसका मतलब कि force is exerted on a current carrying aluminium rod when it is placed in a magnetic field. तो जब भी एल्यूमिनियम रॉड को आप मैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं तो उसमें एक फोर्स एक्सर्ट होता है। Direction of force is reversed when the direction of current through the conductor is reversed. Direction of force कैसा, किस पर डिपेंड करता है? डायरेक्शन ऑफ फोर्स डिपेंड करेगा करंट की डायरेक्शन पर, किस डायरेक्शन में कंडक्टर में करंट फ्लो कर रहा है। जिस भी डायरेक्शन में करंट कंडक्शन में फ्लो करेगा उस डायरेक्शन के हिसाब से आपका जो फोर्स है वो उस पर एक्सर्ट करेगा।
Now, whenever a current carrying conductor comes under a magnetic field, there will be a force acting on a conductor. The direction of this force can be found by using the Fleming's left hand rule. अब देखिए, यहाँ पे बड़ा मुश्किल लग रहा था कि हम कैसे बताएं कि डायरेक्शन ऑफ करंट जब इस तरह से आ रही है, ठीक है, तो ये किस साइड पर मूव करेगा। जैसे मैंने अभी आपको सिंपल बता दिया कि जब ये बी से ए में, ए से बी में करंट जा रहा है तो ये लेफ्ट साइड में मूव कर रहा है, जब बी से ए जा रहा है करंट तो ये राइट साइड मूव कर रहा है। लेकिन क्या इससे हमको थ्योरी क्लियर होगी कि बाकी चीज़ों में जब करंट की डायरेक्शन पता हो तो क्या किस डायरेक्शन में फोर्स लगना ये कैसे पता लगाया जाए। तो फ्लेमिंग का जो लेफ्ट हैंड रूल है उसकी मदद से हम क्या कर सकते हैं, उनकी मदद से हम ये आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि अगर हमें डायरेक्शन ऑफ करंट पता है तो हम फोर्स की डायरेक्शन और मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन ये दोनों ही आइडेंटिफाई कर सकते हैं। या अगर हमें मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन पता है तो हम फोर्स की या करंट की निकाल सकते हैं एंड वाइस वर्सा। क्लियर है? So Fleming's left hand rule हमें मदद करता है डायरेक्शन ऑफ फोर्स के निकालने के लिए, डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड निकालने के लिए एंड डायरेक्शन ऑफ करंट निकालने के लिए। तो अगर आप अपने लेफ्ट हैंड को कुछ इस तरह से स्ट्रेच करें कि आपका थंब, आपकी फोर फिंगर, आपकी जो फर्स्ट फिंगर है और ये जो आपकी सेकेंड फिंगर है, ये तीनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर हों कुछ इस तरह से। ये देखिए, ये परपेंडिकुलर है। अगर आप मेरी ये फिंगर देख पा रहे हैं तो this is perpendicular to this, this finger and this one is perpendicular to this, ठीक है। तो ये इस तरह से आपको चीज दिखाई देगी। तो थंब जो है ये आपको किसकी डायरेक्शन दिखाता है, फोर्स की। ये डायरेक्शन दिखाती है मैग्नेटिक फील्ड की एंड ये डायरेक्शन दिखाती है करंट की। हम इसे इस तरह से याद करते हैं, बच्चे का इसको इस तरह से याद करते हैं, ठीक है, फादर मदर एंड चाइल्ड, ठीक है। तो फादर से फोर्स, एम से मैग्नेटिक फील्ड जो कि हम बी से रिप्रेजेंट करते हैं, और सी से चाइल्ड दैट मीन्स करंट, ठीक है। तो ये डायरेक्शन हमें समझ में आ जाएंगी। So similarly if a conductor is forcefully blocked under a magnetic field, अब देखिए दो रूल फ्लेमिंग ने दिए थे, ठीक है, फ्लेमिंग साइंटिस्ट थे, आप सबको पता ही है। तो इन्होंने हमें दो रूल दिए, एक रूल था लेफ्ट हैंड रूल और राइट हैंड रूल भी उन्होंने एक दिया हुआ है। अब लेफ्ट हैंड रूल का मतलब क्या है कि a current carrying conductor comes under a magnetic field, कि एक मैग्नेटिक फील्ड है, जब उसमें कोई करंट कैरिंग कंडक्टर आता है तो उस कंडक्टर पे लगने वाला मैग्नेटिक फील्ड में आप किसको लेकर के आ रहे हो, करंट कैरिंग कंडक्टर को, मतलब एक ऐसा कंडक्टर जिसमें कि करंट फ्लो कर रहा है। जैसे कि अभी हम मोटर या इसके बारे में पढ़ते हैं तो इस तरह से हमारी मैग्नेटिक फील्ड लाइन है जो कि यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड होती है बीच में। अब यहाँ पर मैंने एक करंट कैरिंग कंडक्टर रख दिया, से ये इस कलर से मैं आपको इंडिकेट कर रही हूँ, ठीक है, ओके। तो जनरली हम मोटर और जनरेटर जब पढ़ते हैं तो उसके केस में हमें कंडक्टर को रखते हैं। कंडक्टर में आप देखिए, इलेक्ट्रिक मोटर में आप क्या करते हो, इलेक्ट्रिक मोटर एक ऐसा डिवाइस होता है जिसमें कि आप इलेक्ट्रिक एनर्जी दोगे तो मैकेनिकल एनर्जी आपको मिलेगी, क्योंकि आपने जैसे एक फ़ैन है, वो फ़ैन में मोटर लगा होता है तो आप उसे सप्लाई देते हो तो वो घूमती है, तो मतलब Electric Current दिया जिससे मैकेनिकल एनर्जी आपको मिली, घूम रहा है, घूमना क्या है, मैकेनिकल एनर्जी है, ठीक है। सो यहाँ पर जब हमने करंट कैरिंग कंडक्टर को मैग्नेटिक फील्ड में रखा तो उसमें एक फोर्स एग्जर्ट होता है जिसकी वजह से ये जो कंडक्टर है ये अपनी जगह पर मूव करने लगता है। तो अब इसकी डायरेक्शन कैसे आइडेंटिफाई करी जाए, तो देखिए कि अगर डायरेक्शन ऑफ करंट है ये, ठीक है, अगर करंट की डायरेक्शन है ये, तो करंट की डायरेक्शन मतलब कि अगर मैं इन सभी को इस तरह से पैरेलल करती हूँ, डायरेक्शन ऑफ करंट ये देखती हूँ कुछ इस तरह से, ठीक है, ये आपके ऊपर की तरफ जा रही है, तो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन किस तरफ हो गई है, मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन जो है आपकी इस तरफ है, ठीक है, और आपके जो फोर्स है वो किस तरफ लग रहा है इस पर आपका, क्योंकि अगर देखिए अगर इस तरह से है तो फोर्स जो है ये आपका इस साइड पर लगेगा, ठीक है, ये लेफ्ट हैंड थंब रूल की तरह की मदद से, है ना, तो इस हिसाब से फोर्स लगेगा और ये जो है आपकी कॉइल जो है अंदर, इसको कॉइल कहते हैं, ये धीरे धीरे इसमें रोटेट करेगी। अब वही हमारा राइट हैंड रूल है। अब राइट हैंड रूल क्या कहता है, ये कौन सा रूल है आपका, राइट हैंड रूल। तो राइट हैंड रूल के अकॉर्डिंग अगर बात की जाए तो if a conductor is forcefully brought under a magnetic field there will be an induced current in that conductor. अब इसमें कहानी अलग ही है कि अगर कोई मैग्नेटिक फील्ड है, ठीक है, और उसमें मैं कंडक्टर को रख दूं, बहुत तेजी से उसको घुमाऊं, तो क्या होगा, उस कंडक्टर में Electricity जो Electric Current जो है वो फील किया जा सकता है, ठीक है। मतलब क्या होता है कि अगर आपने किसी मैग्नेटिक फील्ड में कंडक्टर को रखा तो मैग्नेटिक फील्ड में कंडक्टर को रखने से उसमें Electricity जनरेट हो रही है और इसकी डायरेक्शन हम फ्लेमिंग के राइट हैंड रूल की मदद से निकाल सकते हैं, ठीक है। तो फ्लेमिंग का राइट हैंड रूल आपको किस तरह से है कि अगर आपकी जो डायरेक्शन ऑफ फील्ड है ये आपकी डायरेक्शन ऑफ फोर्स को रिप्रेजेंट कर रहा है और ये आपकी डायरेक्शन ऑफ करंट को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है, कि किस डायरेक्शन में ये जो आपकी करंट है, कि इसमें क्या होगा कि आपकी अगर थंब रिप्रेजेंट कर रही है फोर्स को, ठीक है, थंब किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, थंब अगर रिप्रेजेंट कर रहा है फोर्स को, फोर फिंगर आपकी आ, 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 आपके फील्ड को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो डायरेक्शन ऑफ करंट क्या है ये। लेकिन ये किसके केस की बात कर रहे हैं हम लोग, ये राइट हैंड रूल की बात कर रहे हैं। ये कौन सा रूल है, ये राइट हैंड रूल है। तो राइट हैंड रूल के अकॉर्डिंग हम क्या देख सकते हैं कि किसी भी कंडक्टर में डायरेक्शन ऑफ करंट क्या होगी, किस डायरेक्शन में इसमें जो करंट है ये फ्लो करेगा। क्लियर है? तो राइट हैंड रूल का यूज करते हैं हम लोग ये आइडेंटिफाई करने के लिए कि कि किस डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड या फोर्स किस डायरेक्शन में लग रहा है, और राइट हैंड रूल की मदद से हमें डायरेक्शन ऑफ करंट जो है वो पता चल जाती है। दोनों के स्टेटमेंट अलग अलग है। Left hand rule is mainly applicable to electric motor and Fleming's right hand rule is mainly applicable to electric generator, क्योंकि मोटर के केस में हमारे पास करंट होता है और हमें मैकेनिकल एनर्जी प्रोड्यूस करनी है। मतलब कि अगर आप कंडक्टर को करंट दोगे ऑलरेडी, तो ऑलरेडी करंट देने से वो घूमेगा, तो घूमना मतलब कि मैकेनिकल एनर्जी हो गई। वहीं जनरेटर के केस में क्या करते हो आप लोग, मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करते हो, मतलब कोई चीज रोटेट कर रही है और उससे हम करंट निकालें। तो लेफ्ट हैंड रूल जो है ये हमें डायरेक्शन और डायरेक्शन ऑफ फोर्स दे रहा है, वही राइट हैंड रूल की मदद से हम डायरेक्शन ऑफ करंट आइडेंटिफाई कर सकते हैं। क्लियर है? अब इलेक्ट्रिक मोटर की बात कर ही रहे हैं तो इलेक्ट्रिक मोटर होती क्या है? तो it is a device which is which convert the electrical energy into mechanical energy, जो कि इलेक्ट्रिकल एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट करे। और इसके बेसिक पार्ट की अगर मैं बात करूं तो इसके बेसिक पार्ट्स होते हैं, परमानेंट मैग्नेट इसमें रहती हैं, इसमें होती है स्टेटर पार्ट होता है, रोटर पार्ट होता है, स्लिप रिंग होती है, तो बहुत सारी चीज़ें हैं। लेकिन इस बार एग्जाम में आपको इससे कोई क्वेश्चन नहीं आने वाला, इसलिए हम इसको यही छोड़ते हैं। अब एग्जाम में जो पार्ट आएगा वो है कि टाइप्स ऑफ सप्लाई कौन सी होती है। तो भाई हमारे घर में ना जो आप सप्लाई यूज करते हो अपने अपने घरों में, वो दो तरीके की होती है, एक तो अल्टरनेटिंग करंट और एक डायरेक्ट करंट। हमारे घर में जो आपको करंट आ रहा है, मतलब जो सप्लाई ट्रांसमिशन लाइन से आपको घर में करंट जो आता है, आपके स्विच बोर्ड में जो करंट आता है वो करंट है अल्टरनेटिंग करंट। और दूसरा जो आप बैटरी का यूज़ करते हो या आपके घर में कुछ ऐसी चीज़ होंगी जो ऑटोमेटिक चलती हो, आपको स्विच लगाने की ज़रूरत ना हो, लेकिन इलेक्ट्रिक करंट, करंट पर बेस्ड होती हैं, वो सभी जैसे लैपटॉप्स हैं आपके, आपका मोबाइल फ़ोन है, इन सभी में डीसी सप्लाई का यूज़ किया जाता है। तो बेसिकली जो इलेक्ट्रिक सप्लाई है वो दो तरीके की होती है, alternating current and direct current. अब भाई ये जो आपको दिख रहा है ये है आपका ट्रांसमिशन लाइंस और ये है डिस्ट्रीब्यूशन लाइंस। तो ट्रांसमिशन लाइन जैसे आपने खेत में या फिर कहीं दूर दूर इस तरीके की चीज़ें देखी होंगी, तो हमारे पावर स्टेशन पर जो सप्लाई बनती है, जो एनर्जी प्रोड्यूस होती है इलेक्ट्रिकल एनर्जी, उसको हम ऑल्टरनेटिंग करंट या डायरेक्ट करंट में भेज सकते हैं। लेकिन क्या है कि ऑल्टरनेटिंग करंट के एडवांटेजेस हैं और वहीं डायरेक्ट करंट के कुछ डिसएडवांटेजेस हैं, इसीलिए हमारे घर में ऑल्टरनेटिंग करंट आता है और ट्रांसमिशन भी ऑल्टरनेटिंग करंट का ज़्यादा होता है। ऐसा क्यों, आगे समझते हैं। अब सबसे पहले बच्चों आपको ये पता होना चाहिए कि ऑल्टरनेटिंग करंट होता क्या है। तो ऑल्टरनेटिंग करंट को अगर हम डिस्क्राइब करें तो करंट क्या होता है, फ्लो ऑफ चार्ज, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि ऑल्टरनेटिंग करंट के केस में कुछ और होता है, फ्लो ऑफ चार्ज नहीं होता और डीसी के करंट में होता है। करंट मतलब फ्लो ऑफ चार्ज, बस डायरेक्शन पर भी डिपेंड करता है। The flow of charge that changes direction periodically, ठीक है। पीरियोडिकली, पीरियोडिकली का क्या मतलब होता है, एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड के बाद जो अपनी डायरेक्शन को चेंज कर ले, ठीक है। फ्लो ऑफ चार्ज जो है वो अपनी जब डायरेक्शन को चेंज कर लेता है तो उसे आप क्या कहते हो, उसे हम कहते हैं alternating current. The voltage level also reverse along with the current. AC is used to deliver power to houses, office and buildings. अब ये जो ऑल्टरनेटिंग करंट है उसका यूज हमारे घर में, ऑफिस में होता है कि मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ। अब alternating current describe the flow of charges that changes direction periodically. अब देखिए ऑल्टरनेटिंग करंट को अगर मैं ग्राफिकली रिप्रेजेंट करूँ ना, ठीक है, तो ये होता है ऑल्टरनेटिंग करंट। वहीं अगर मैं डीसी करंट को रिप्रेजेंट करूँ तो वो इस तरह से होता है, ठीक है। ये आपका ये जो करंट है वो इस तरह से फ्लो हो रहा है, ठीक है, ये विद रिस्पेक्ट टू टाइम, ये भी टाइम के रिस्पेक्ट में जा रहा है, ये भी क्या है, ये भी आपका करंट ही है, ठीक है, ये भी टाइम के रिस्पेक्ट में जा रहा है, लेकिन ये ऑल्टरनेट है। देखो थोड़ी देर करंट कैसा हुआ, ऐसा गया, फिर नीचे डायरेक्शन चली गई, ठीक है, मतलब करंट की वैल्यू धीरे धीरे बढ़ती है, मैक्सिमम होती है, फिर कम हो जाती है, फिर दूसरे डायरेक्शन में बढ़ती है, कम होती है और क्या हो जाती है, वापस से जीरो। तो ये इस तरह से ऑल्टरनेटिंग करंट चलता है, उसे आप ऑल्टरनेटिंग करंट कहते हो, ठीक है। तो ऑल्टरनेट का मतलब क्या होता है, रिपीटेडली, बार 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 जब चार्जेस एक डायरेक्शन से दूसरे डायरेक्शन में इस तरह से आ रहे हो, ठीक है, तो उसे आप क्या कहते हो, ऑल्टरनेटिंग करंट। वहीं अगर फ्लो ऑफ चार्ज बिल्कुल सीधा सीधा है, एकदम से ऐसे बस एक ही डायरेक्शन में जाता हुआ, तो उसे आप कौन सा करंट कहते हो, डायरेक्ट करंट कहते हो। अब alternating current describe the flow of charge that changes direction periodically. याद रखना है कि ऑल्टरनेटिंग करंट का मतलब जिसमें फ्लो ऑफ चार्ज होता है लेकिन जिसकी डायरेक्शन पीरियोडिकली चेंज होती है। AC can be produced by using a device called alternator. The device is a special type of the electrical generator designed to produce the alternating current. अब एसी करंट कैसे बनता है? ऑल्टरनेटर्स का यूज करके। ऑल्टरनेटर्स बेसिकली क्या है? जनरेटर, क्योंकि हमें पता है जनरेटिंग स्टेशन मतलब जहां पर जनरेटर्स का यूज किया जाता है, जहां से हम मैकेनिकल एनर्जी से, सोलर एनर्जी से, अ, फ्यू-, अ, फॉसल फ्यूल की मदद से इलेक्ट्रिकल एनर्जी को प्रोड्यूस करते हैं, एक एनर्जी को दूसरी एनर्जी में कन्वर्ट करते हैं। तो ये तो हमें पता है ऑल्टरनेटर से। लेकिन अगर मुझे समझना हो ऑल्टरनेटिंग करंट का कॉन्सेप्ट और क्लियरली, तो आप ये, अ, वाटर एनालॉजी का यूज कर सकते हो। जैसे कि आप एक गेम खेलते हो ना, जिसमें आप इस तरह से प्रेस करते हो बटन को तो पानी छूटता है, वापस आ जाता है, फिर पानी जाता है, वाह, है ना। जैसे आपके हाथ में, आ, मान लीजिए कि कुछ एक बॉल है जिसको आप स्क्वीज करते हो तो पानी जाएगा फिर वापस आ जाता है। जैसे आपने स्क्वीज किया उसके अंदर का पानी बाहर गया फिर आ गया। तो इसमें भी फ्लो ऑफ चार्ज ऐसे ही होता है। फ्लो ऑफ चार्ज कैसे होता है? एक बार जा रहा है फिर वापस आ रहा है, फिर जा रहा है फिर वापस आ रहा है, मतलब कि फ्लो ऑफ चार्ज होता है फिर वापस आता है फिर जाता है। तो मतलब कि क्या अपनी डायरेक्शन को ये बार बार चेंज कर रहा है, एक बार जाएगा फिर दूसरी बार आ जाएगा, तो एक डायरेक्शन को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है, एक डायरेक्शन में जा रहा है तो आप उसको इस तरह से यूज कर दो क्योंकि वो एक डायरेक्शन में गया, फिर अपोजिट डायरेक्शन में वापस आ रहा है तो मतलब कि उसकी वैल्यू भी कैसी हो रही है, अपोजिट डायरेक्शन के लिए हम इस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं। तो ये ऑल्टरनेटिंग करंट जो ये कंटिन्यूसली, कंटिन्यूसली ऐसा ही पूरे टाइम चलता रहता है। और डीसी करंट क्या होता है, फिक्स करंट रहता है, ये बिल्कुल एक जैसा एक सीध में चलता जाएगा, जो आगे हम डिस्कस करेंगे। अब ऑल्टरनेटिंग करंट के वेवफॉर्म को, वेवफॉर्म हम क्यों बनाते हैं, पढ़ने के लिए, समझने के लिए, ऑल्टरनेटिंग करंट की स्टडी करने के लिए, ठीक है। तो ऑल्टरनेटिंग करंट कैसा है बच्चों, आपका ऑल्टरनेट है, एक डायरेक्शन फिर दूसरी डायरेक्शन। अब डायरेक्शन को कैसे बनाएं, तो हम ग्राफिकली बना देते हैं, ठीक है। या आप एक बार उसकी पॉजिटिव वैल्यू ले लो, एक बार आप उसकी नेगेटिव वैल्यू ले लो, है ना। अब इस ग्राफ को समझो, ये जो ग्राफ होता है ना, ये ऑल्टरनेटिंग करंट के लिए रिप्रेजेंट किया जाता है, इसको कहते हैं साइन ग्राफ।
साइन वेव क्या कहलाती है ये? साइन वेव कहलाती है, ठीक है। इस साइन वेव में ये पॉइंट होता है मैक्सिमम। ऑल्टरनेटिंग करंट की जो वैल्यू होती है वो जीरो से स्टार्ट होती है और धीरे धीरे इंक्रीज होती है। मान लीजिए कि टू एम्पियर करंट है तो जीरो, फिर point one, point two, point three, point four और फिर यहाँ पर टू एम्पियर हो गया, फिर धीरे धीरे कम हुई, फिर जीरो, फिर उसके बाद धीरे धीरे बढ़ेगी। इस तरह से ऑल्टरनेटिंग करंट जो है वो एक बार एक डायरेक्शन में और दूसरी बार दूसरी डायरेक्शन में उसी तरह से फ्लो करता है, ठीक है। अब इसको क्या कहते हो? साइन वेव। ये क्या होती है आपकी मैक्सिमम वैल्यू, ये क्या होती है आपकी जीरो वैल्यू, इनिशियल वैल्यू, ठीक है, मिनिमम वैल्यू। तो ये आपके साइन वेव है जो कि बहुत ज़्यादा डीप में इसको अभी स्टडी नहीं करेंगे, इससे रिलेटेड और टर्म्स को हम आगे सीख लेंगे, बट ऑल्टरनेटिंग करंट मतलब कि साइन वेव से हम इसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं। क्या सिर्फ साइन वेव से कर सकते हैं? नहीं, हम इसको ट्रायंगुलर वेव से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं, हम इसे स्क्वायर वेव से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ से हमें उसका एम्पलीट्यूड मिल जाता है, ठीक है। क्या मिलता है? एम्पलीट्यूड। एम्पलीट्यूड का मतलब उसकी क्या वैल्यू है, ठीक है, वो हमें यहाँ से मिल जाती है कि करंट की एक्चुअल में वैल्यू क्या है। यहाँ से आप एम्पलीट्यूड निकाल लेंगे तो आपको वैल्यू पता चल जाएगी। अब ये तो बार बार चेंज हो रही है तो हम कैसे निकालते हैं? तो साइन ओमेगा टी की मदद से हम इसकी वैल्यू फाइंड आउट कर लेते हैं, ठीक है। अब चलो इतना ज़्यादा हमें डीप में नहीं जाना है, अभी सिर्फ हमें यही समझना है ऑल्टरनेटिंग करंट क्या होता है। तो alternating current is a current in which the flow of charge changes its direction periodically. बस जो चार्ज है वो अपनी डायरेक्शन को पीरियोडिकली चेंज करते हैं। अब इसकी जो वेव्स हैं, अगर इसको हम ग्राफिकली रिप्रेजेंट करें तो हम इसे sine wave, triangular wave, square wave किसी के फॉर्म में भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं। हर केस में जो डायरेक्शन है देखिए, एक बार आपको पॉजिटिव साइड पे, एक बार नेगेटिव साइड पे, फिर पॉजिटिव, फिर नेगेटिव, हर केस में आपको इसी तरीके से मिलती है, ठीक है। अब ऑल्टरनेटिंग करंट की जब बात की जाती है तो हम बात करते हैं फ्रीक्वेंसी की, ठीक है। अब फ्रीक्वेंसी होता क्या है, ठीक है, तो फ्रीक्वेंसी को समझने से पहले तो आपको ये समझना पड़ेगा नंबर ऑफ साइकिल, कि साइकिल क्या होता है, ठीक है। तो एक वेव जो अपना पूरा कंप्लीट साइकिल करने में जो टाइम लगाती है उसे कहते हैं साइकिल, मतलब जो एक कंप्लीट वेव बनने में टाइम लगता है। कंप्लीट वेव क्या होता है? जब आपके करंट का पॉजिटिव और नेगेटिव हाफ कंप्लीट हो जाए तो उसे आप क्या कहोगे? एक साइकिल कहते हो कि ये क्या कंप्लीट हो गई है, वन साइकिल कंप्लीट हुई है। क्लियर है? तो वन साइकिल ये कंप्लीटेड है। अब ऐसी ही एक सेकेंड के अंदर कितनी साइकिल बन रही है, एक सेकेंड के अंदर कितनी साइकिल बन रही है, उसे हम क्या कहते हैं? फ्रीक्वेंसी कहते हैं। तो AC frequency is the number of cycle per second in an alternating current sine wave. In other word, frequency is the number of time a sine wave repeats a positive and a negative cycle. दोनों ही चीजें कह लो, एक सेकेंड के अंदर कितनी नंबर ऑफ साइकिल्स जा रही है उसे हम फ्रीक्वेंसी कहते हैं। या फिर आपकी जो फ्रीक्वेंसी है वो क्या होती है? The number of times a sine wave, कितने बार साइन वेव ने अपनी पॉजिटिव और नेगेटिव वैल्यू को चेंज किया है उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम कहते हैं फ्रीक्वेंसी।
है ना। अब देखो कि एक सेकंड के अंदर ज्यादा नंबर ऑफ साइकिल्स आपको किसमें नजर आएंगे। मान लीजिए कि ये एक सेकंड यहाँ पर खत्म हो रहा है, तो देखो नंबर ऑफ साइकिल आपको किसमें ज्यादा मिल रहे हैं, ये हो गई एक दो तीन, ठीक है। वहीं यहाँ पर देखो नंबर ऑफ साइकिल एक सेकंड के अंदर कितनी हो रही है, ये एक दो, तो हाई फ्रीक्वेंसी किसकी कहलाएगी, इसकी कहलाएगी, ठीक है, क्योंकि एक सेकंड में ज्यादा नंबर ऑफ साइकिल कौन कंप्लीट कर रहा है, ये साइकिल कंप्लीट कर रहा है। साइकिल मतलब समझ में आ गया, पॉजिटिव और नेगेटिव मिलकर के आपका एक साइकिल होता है। और एक सेकंड के अंदर कितना नंबर ऑफ आपकी, अ, अ, साइकिल कंप्लीट हुई है उसको हम क्या कहते हैं, उसे हम फ्रीक्वेंसी कहते हैं। नेक्स्ट इज, अब इसको मेजर कैसे करते हैं। To measure the frequency the number of times an event occur in a given time interval is counted, then this number is divided by the time interval, ठीक है। तो एफ इक्वल्स टू क्या होता है, वन अपॉन टी। अब टी क्या है यहाँ पर, टी होता है टाइम इंटरवल, और टाइम इंटरवल क्या होता है, it is the time required to complete one cycle, ठीक है। एक साइकिल को कंप्लीट करने में जो टाइम लगता है उसे हम क्या कहते हैं, उसे ही हम कहते हैं the time required to complete one cycle, उसी को हम टाइम पीरियड कहते हैं। तो अगर फ्रीक्वेंसी निकालना है तो एफ इक्वल्स टू क्या कर देंगे हम, वन अपॉन टी, ठीक है। चलिए अब ऑल्टरनेटिंग करंट के बारे में हमने क्या-क्या जान लिया कि ये होती है साइकिल, ये होती है एम्पली-, अ, इसका एम्पलीट्यूड, ठीक है, और फ्रीक्वेंसी के बारे में हमने समझ लिया। अब देखिए वेवलेंथ क्या होती है, वेवलेंथ के बारे में हम समझते हैं। अब वेवलेंथ से पहले चलिए पीरियड है तो पीरियड्स देख लेते हैं। The period is the length of the time in a second that the waveform takes to repeat itself from from start to finish. It is indicated by the letter T. वही मैंने आपको बताया कि टाइम पीरियड क्या होता है, पीरियड बोलते भी सकते हैं या टाइम पीरियड भी बोल सकते हैं आप इसे। तो एक साइकिल को कंप्लीट होने में जो टाइम लगता है कि स्टार्ट होकर के एंड जो हो रहा है एक साइकिल, उतने टाइम को आप टाइम पीरियड कहेंगे। It is inversely proportional to the frequency. किसके इनवर्सली प्रोपोर्शनल है ये? फ्रीक्वेंसी के, क्योंकि एफ इज इक्वल्स टू क्या होता है, वन अपॉन टी, या टी इक्वल्स टू आप वन अपॉन एफ भी लिख सकते हैं। अब एम्पलीट्यूड क्या है, जो अभी हमने वहां पर आपको दिखाया था, एम्पलीट्यूड देख लीजिए, मैक्सिमम वैल्यू। तो एम्पलीट्यूड कैन सिंप्लीफाई, uh, किस तरह से बता सकते हैं, amplitude is the half the vertical distance from the crest of the wave to its trough. Crest और ट्रॉफ क्या होता है आगे बताएंगे। It can also be defined as the maximum level in a periodic movement. Amplitude is the maximum absolute value of the periodically varying quantities. Simple सी बात है, सिंपल सिंपल शब्दों में अगर समझोगे तो सिंपल सी बात है कि ये जो आपकी वेव फॉर्म है इसका जो मैक्सिमम पॉइंट है इसकी वैल्यू को आप क्या कहते हो, एम्पलीट्यूड कहते हो, ठीक है। Amplitude is the maximum absolute value of a periodically varying quantity. Quantity क्यों लिखा है, सीधे करंट क्यों नहीं लिखा, क्योंकि कोई भी क्वांटिटी हो सकती है, वोल्टेज भी हो सकता है, करंट भी हो सकता है। तो किसी भी क्वांटिटी की जो एब्सोल्यूट वैल्यू है उसी को हम क्या कहते हैं, एम्पलीट्यूड कहते हैं। अब साइकिल क्या है, अभी हमने बता दिया, a cycle is a full alternating current और अ वोल्टेज वेव। जो फुल ऑल्टरनेटिंग करंट है उसको आप क्या कहते हो, साइकिल कहते हो।
चलिए अब ये हायर फ्रीक्वेंसी लोअर फ्रीक्वेंसी, ठीक है। नेक्स्ट इज वेवलेंथ के बारे में बात करें तो वेवलेंथ क्या होती है? The wavelength of a sine wave can be measured between any two point with the same phase, such as between crest और ट्रॉप्स, मतलब कि उसके टॉप और बॉटम के बीच में जो डिस्टेंस होता है उसको आप क्या कहते हो, उसकी वेवलेंथ कहते हो, ठीक है। तो क्रस्ट क्या होता है, ये पॉइंट, ठीक है, और उसका थ्रस्ट क्या होता है, ये पॉइंट, मतलब कि जहां पर वो डिले कर रही है, ठीक है। The wavelength of a sine wave can be measured between any two points with the same phase, such as between crest or troughs. मतलब कि अगर मुझे एक एसी वेवफॉर्म दी और मुझे बोला है कि आपको उसकी वेवलेंथ बतानी है, तो वेवलेंथ क्या होगी, मैक्सिमम पॉइंट देख लीजिए यहाँ से, ये और एक ये। अब इसे क्या बोला जाता है, इसे बोला जाता है क्रस्ट, क्रस्ट, ठीक है। तो इन दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है ये इसकी वेवलेंथ कहलाएगी। या फिर एक तरीका तो ये है कि आप मैक्सिमम पॉइंट से ले लो, या फिर आप इसके ये मिनिमम डिले पॉइंट जो होता है उससे भी आप निकाल सकते हो, ये पॉइंट, ये और ये। तो इन दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है ये भी क्या कहलाता है, ये ट्रॉफ्स कहलाता है। और ये क्या है आपका, ये जो मेजरमेंट है यही आपका वेवलेंथ कहलाता है। और करस्पॉन्डिंग जीरो क्रॉसिंग या फिर जीरो क्रॉसिंग्स के बीच को भी आप क्या कह सकते हो, इसे भी हम वेवलेंथ कह सकते हैं, ठीक है। तो मतलब कि दो सिमिलर पॉइंट के बीच का डिस्टेंस, दो सिमिलर पॉइंट कहाँ होंगे इसके। अब भाई एक बार ये मैक्सिमम वैल्यू यहाँ है, अब दूसरी मैक्सिमम वैल्यू आपको कहाँ मिल रही है, यहाँ मिल रही है ना, तो इन दोनों के बीच का डिस्टेंस क्या होगा, वेवलेंथ होगा। अब मैं ये भी देख सकती हूँ जीरो कितनी बार ऑकर हो रहा है, जैसे एक बार यहाँ हुआ है, फिर ये एक कंप्लीट साइकिल पे यहाँ हुआ, तो इनके बीच में ये डिस्टेंस क्या हो जाएगा आपका, वेवलेंथ हो जाएगा। उसी तरह से अगर हम बात करें इसके मिनिमम पॉइंट की, एक मिनिमम पॉइंट यहाँ है, एक मिनिमम पॉइंट यहाँ है, मैक्सिमम मिनिमम, अ, नेगेटिव साइड में कब जा रही है, तो यहाँ पर जा रही है, तो इसके बीच का डिस्टेंस भी क्या हो जाएगा, वेवलेंथ हो जाएगा। क्लियर है। अब आ जाते हैं डायरेक्ट करंट पे। तो डायरेक्ट करंट क्या होती है, direct current is bit easier to understand than alternating current, क्योंकि डायरेक्ट करंट में एक जैसा करंट आपको मिलता है। जैसे ऑल्टरनेटिंग करंट की वैल्यू कैसी होती है, वेरी करती है, कभी जीरो कभी वन फिर मैक्सिमम, फिर जीरो कभी वन फिर मैक्सिमम, ऐसे होती है, ठीक है। लेकिन डायरेक्ट करंट मतलब डायरेक्ट एक वैल्यू। वोल्टेज अगर फाइव वोल्ट की बैटरी है तो फाइव वोल्ट ही वोल्टेज रहेगा, फाइव वोल्ट के अकॉर्डिंग जितना करंट फ्लो करेगा उतना ही फ्लो करेगा, उससे ज़्यादा या कम नहीं करेगा, ठीक है। तो, अ, DC current is a fixed current, क्या लिख सकते हो आप सिंपल सा, DC current is fixed current.
ठीक है। DC current can be generated in various ways. अब डीसी करंट को कैसे बनाया जा सकता है? अब एसी जनरेटर को हम कम्यूटेटर के साथ में लगा दें। कम्यूटेटर एक ऐसा डिवाइस है जो कि ऑल्टरनेटिंग करंट को डायरेक्ट करंट में कन्वर्ट कर सकता है, ठीक है। कम्यूटेटर का यूज़ कर लो या आप रेक्टिफायर का यूज़ कर लो। आपके घर में एसी आ रहा है, आप डीसी चाहते हो तो रेक्टिफायर आप लगा दीजिए, तो रेक्टिफायर क्या करेगा, ऑल्टरनेटिंग करंट को डायरेक्ट करंट में कन्वर्ट कर देगा, ठीक है। या सिंपल कुछ नहीं लगाना है, ना जनरेटिंग स्टेशन से हमें मतलब है, ना रेक्टिफायर से मतलब है, हमें डीसी चाहिए तो आप क्या करोगे, बैटरी का यूज करोगे। तो बैटरी आपको क्या दे देंगी, डायरेक्ट करंट दे देती है। So DC is defined as the unidirectional flow of current. अगर मैं बोलूँ कि डायरेक्शन बनाना है डीसी की, तो ये क्या होता है, यूनिडायरेक्शन, मतलब कि एक ही डायरेक्शन में जाएगा। और अगर मैं एसी करंट की बात करूँ तो ये क्या होता है, बाई डायरेक्शनल, दोनों डायरेक्शन में, पॉजिटिव में भी जा रहा है, नेगेटिव में जा रहा है। तो डीसी क्या कहलाता है आपका, यूनी। यूनी का मतलब क्या होता है, एक ही डायरेक्शन में जाने वाला, ठीक है। और ये क्या होता है आपका, बाई डायरेक्शनल। बाई डायरेक्शनल का क्या मतलब होता है, जो दो डायरेक्शन में जाए, बाई मतलब टू, ठीक है। तो DC is defined as the unidirectional flow of current, only flow in one direction. Current कहाँ कर, फ्लो करता है, सिर्फ एक ही डायरेक्शन में। Voltage and current can vary over time so long as the direction of the flow does not change. जैसे मतलब कि डायरेक्शन अगर चेंज नहीं हो रही तो आप वोल्टेज को बढ़ा भी सकते हो। To simplify the thing we will assume that voltage is constant. For example we assume that battery provide 1.5 volt which can be described in the material, and if we plot this over time we see the constant voltage like this. ठीक है, आगे मैं आपको बताती हूँ, एक डायग्राम है, चलिए वो शायद अभी मेंशन नहीं है। तो अगर सिंपल सा अगर मेरे पास 5 वोल्ट की बैटरी है तो अगर मैं इसका ग्राफ डिजाइन करूंगी, यहाँ पे वोल्टेज लिख दूँ तो मुझे 1.5 वोल्ट ही हर बार देगा, ठीक है। सिंपल, बहुत ज़्यादा डीप में ना जाए, सिंपल ये समझिए कि DC is the fixed value of current which is unidirectional, जो चेंज नहीं होती, फिक्स होती है, ठीक है। अब हमें कहाँ कहाँ से मिल सकती है, हमने अभी आपको बताया, ऑल्टरनेट आप कम्यूटेटर का यूज़ कर सकते हैं ऑल्टरनेटर के साथ, या फिर रेक्टिफायर का यूज़ कर सकते हैं, या हम जो हमारे घरों में यूज़ करते हैं बैटरीज का यूज़ कर सकते हैं। यहाँ से हमें डीसी सप्लाई मिलता है। जितनी भी आपकी सेल है, ये बैटरी है, ये सभी आपको डीसी सप्लाई देती है। और हमारे घरों में कौन सा करंट आता है, कौन सा करंट आता है, ऑल्टरनेटिंग करंट, है ना। अब एप्लीकेशन क्या है, सेल फोन्स में करते हैं, आईपैड्स में आप इसका यूज़ करते हो, फ्लैट स्क्रीन टीवीज़ में, फ्लैश लाइट्स में, हाइब्रिड इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स में। अब इलेक्ट्रिक व्हीकल्स आते हैं, अब इलेक्ट्रिक व्हीकल में कहीं से आप कहीं आप ये देखते हो क्या कि स्विच से कनेक्टेड है, नहीं ना, इसके अंदर क्या यूज़ होता होगा, बैटरी। बैटरी मतलब कि डीसी सप्लाई पर ही वर्क करती है। अब आ जाते हैं डोमेस्टिक इलेक्ट्रिक सर्किट पे।
तो भाई डोमेस्टिक इलेक्ट्रिक सर्किट हमारा कैसा होता है, चलो इस चीज़ को समझते हैं। ये इस तरह से कुछ अगर हम कंस्ट्रक्शन देखें तो ऐसा होता है कि हमारे डोमेस्टिक जो इलेक्ट्रिक सर्किट होता है, जो हमारे घर में जो Electricity का, आपके घर में जो सप्लाई आती है, जो पूरा इलेक्ट्रिक सर्किट फिट होता है, वो किस तरह से होता है, मतलब कि आपके हाउस वायरिंग किस तरह से होती है। तो देखिए हमारे यहाँ ना तीन मेनली वायर्स होते हैं, एक होता है अर्थ वायर, लाइव वायर और तीसरा होता है न्यूट्रल वायर। अर्थ वायर जो है ग्रीन कलर का होता है, लाइव वायर जो है वो रेड कलर का होता है और न्यूट्रल आपका ब्लैक कलर का होता है। अर्थ वायर जो है वो अर्थिंग के लिए होता है, जो मेनली हमारे सेफ्टी पर्पस के लिए होता है। लाइव वायर जो होता है ये कंडक्शन के लिए मेनली वायर होता है और न्यूट्रल वायर जो होता है वो आपके, अभी अपन आगे थोड़ा सा डिस्कस करते हैं कि न्यूट्रल क्या होता है। एक न्यूट्रल पॉइंट होता है जहां पर जाकर के आपका सर्किट को फ्लो करने के लिए, कंप्लीशन के लिए जो वायर चाहिए होता है। न्यूट्रल और लाइव के बीच में जो डिफरेंस होता है वो 220 वोल्ट का डिफरेंस होता है, ठीक है। अब हमारे, हमारे घर में Electricity आने की प्रोसेस क्या है? जनरेटिंग स्टेशन पे पावर बनी, पावर ट्रांसमिशन लाइन के थ्रू आती है, ट्रांसमिशन लाइन से ट्रांसफार्मर्स तक गई, ट्रांसफार्मर्स से कहाँ तक पहुँचती है, हमारे घर के आसपास लगे हुए सबस्टेशंस पर, सबस्टेशन से फिर से ट्रांसफार्मर, ट्रांसफार्मर से वायर होता हुआ हमारे घर में आता है, आता है कि नहीं? तो मतलब कि सारी जो पावर है वो कहाँ से आ रही है, आपके घर के पास लगे हुए ट्रांसफार्मर से। कैसे, कैसे आता है? वायर के थ्रू आता है। तो यही तीनों वायर्स के थ्रू आता है, ठीक है। थ्री वायर सप्लाई है, ये इस तीन, तीन वायर्स में होगा, ठीक है। अब आपके घर में क्या क्या होता है, मीटर होता है और फ्यूज होता है। अब इनका यूज क्या क्या है ये हम फटाफट से जान लेते हैं। तो पहले तो अपन तीनों वायर्स के बारे में समझ लें। तो अर्थ वायर क्या होता है, ग्रीन कलर का वायर होता है। किसका कलर का होता है? ग्रीन कलर का होता है earth wire. Earth wire is connected to metal plates placed in the earth near the house for safety purpose. अब आपके घर के बाहर थोड़ी दूर में पास में क्या करते हैं, एक प्रॉपर अर्थिंग की जाती है, दो प्लेट्स जो है वो अर्थ में लगा दी जाती है कि कभी ओवर वोल्टेज ओवर करंट या कुछ भी फॉल्ट आए तो वो डायरेक्ट अर्थ में चला जाए, हम तक ना आए। It provide safety for all the appliances and devices connected at home which have a metallic body. This is done to prevent shock when leakage of charge happen in the metallic body. अगर मेटालिक बॉडी में लीकेज हो रहा है तो उसको एक पाथ मिल जाए, क्योंकि अगर कहीं से चार्ज बाहर आ रहे हैं, ठीक है, तो हमें शॉक लगेगा। अब वो चार्ज जो है अगर उसको एक पाथ मिल जाए, धरती के अंदर चला जाए, तो हम तक नहीं पहुंचेगा, हम सेफ हो जाएंगे, ठीक है। अब लाइव वायर क्या होता है, जो मैंने अभी आपको दिखाया, रेड कलर का वायर जो होता है वो लाइव वायर होता है, वो रेड कलर का होता है। It is a positive conductor that help to break the circuit when excess current flow through the circuit. अब ये पॉजिटिव करंट इसमें से जाता है और बेसिकली इसका काम क्या है, ब्रेक होने का। जब बहुत ज्यादा करंट आ जाए तो ब्रेक हो जाएगा और सप्लाई टूट जाएगी ताकि एक्सेस करंट हमारे घर तक ना आए। Neutral wire is black in colour, black colour का होता है neutral wire and it is negative conductor, ठीक है। ये कैसा कंडक्टर होता है, नेगेटिव। तो पॉजिटिव और नेगेटिव मिलकर ही फ्लो करवाते हैं, ठीक है, ओके। तो रेड से आएगा और ब्लैक से जाएगा, ठीक है। रेड कलर से आता है करंट क्योंकि ये पॉजिटिव करंट पॉजिटिव कंडक्टर है और ये क्या कहलाता है, नेगेटिव कंडक्टर कहलाता है। ये किस कलर का होता है, ब्लैक कलर का होता है, ठीक है। इन दोनों के बीच में कितना पोटेंशियल डिफरेंस होता है, तो इन दोनों के बीच में 220 वोल्ट का होता है। दैट मीन्स क्या, इसका मतलब कि हमारे घर में जो सप्लाई आती है वो 220 वोल्ट आती है, ठीक है। कैसे आती है, रेड वायर के थ्रू। कैसे वापस जाती है, क्योंकि पाथ चाहिए, ठीक है। तो रेड वायर से ब्लैक वायर से होते हुए सप्लाई जो हमारे घर में आती है। अब हम उसमें लगा होता है आपको एक इलेक्ट्रिक फ्यूज। अब हमारी मेन सप्लाई के साथ में फ्यूज लगा होता है। फ्यूज का काम क्या होता है, मान लीजिए कि शॉर्ट सर्किट की कंडीशन हो गई। शॉर्ट सर्किट का मतलब क्या होता है, एक्सेस करंट आ गया, अचानक से करंट फ्लो करने लग गया, ठीक है। तो ये फ्यूज कनेक्टेड होता है। फ्यूज के अंदर फ्यूज वायर होता है जो कि जिसका मेल्टिंग पॉइंट बहुत कम होता है। मेल्टिंग पॉइंट कम होने से एक्सेस करंट जब आता है तो वो करंट ज़्यादा होने से, क्योंकि इसका रेजिस्टेंस हाई है, तो ये धीरे धीरे क्या होगा, जल्दी से गर्म हो जाएगा। गर्म हो जाएगा तो मेल्ट होगा, मेल्ट होगा तो क्या होगा, इसके आगे जो भी सर्किट लगा होगा ये टूट गया तो ये सर्किट भी क्या हो जाएगा आपका, टूट जाएगा, ठीक है। तो ये बेसिकली प्रोटेक्शन के लिए हम फ्यूज का यूज करते हैं। From the main supply, the current is passed through the circuit called a fuse. Main supply से जो भी करंट आता है वो फ्यूज से होकर के जाता है। Electric fuse is used as the safety device that protect electric circuit and appliances due to the fluctuation, short circuit, overloading of the electric circuit. ठीक है। Fuse is connected to the electric meter and electric meter is also known as the energy meter. अब भाई नेक्स्ट आ जाता है आपका क्या चीज, मीटर। तो फ्यूज किससे कनेक्टेड होता है, जो भी सप्लाई से करंट आया। अब देखिए फ्लो को इस तरह से समझिए, सप्लाई है, ठीक है, सप्लाई से जो करंट आ रहा है वो किस में जा रहा है, फ्यूज में जा रहा है। फ्यूज से किस में जा रहा है, मीटर में। मीटर कौन सा आपका, इलेक्ट्रिक मीटर या energy meter. This meter record the electricity consumed by the house in kilowatt hour. हमारे घर में कितनी एनर्जी हमने यूज कर ली है, कंज्यूम कर ली है, उसका एनालिसिस हमें इस इलेक्ट्रिक मीटर से मिलता है, जो कि किलोवाट आवर, एक घंटे में कितना किलोवाट एनर्जी का आपने खपत किया है, इस बात का कंजम्पशन कितना हुआ है, यह एनालिसिस हम इलेक्ट्रिक मीटर से करते हैं। So the earth wire from the meter is connected to the ground near the house. ठीक है, अब जो अर्थ वायर आता है, ठीक है, वो किससे कनेक्टेड होता है, ग्राउंड से कनेक्टेड होता है। The wire from the electric meter pass to the distribution box and are distributed to the various devices when connected to the twitch, uh, switch. So basically the जो भी वायर से करंट आएगा इलेक्ट्रिक मीटर में जाएगा, इलेक्ट्रिक मीटर से कहाँ जाता है, डिस्ट्रीब्यूशन बॉक्सेस में। हमारे घर में जो अलग अलग डिस्ट्रीब्यूशन बॉक्सेस लगे होते हैं उन डिस्ट्रीब्यूशन बॉक्सेस से हमारे डिवाइसेस में आएगा। Electric circuits used for household purpose are of two types, 15 ampere current rating circuit and 5 ampere current rating circuit. अब ये जो आपके इलेक्ट्रिक सर्किट घर में आप यूज करते हो ना, ये दो रेटिंग के यूज करते हो, 15 एम्पियर के और 5 एम्पियर करंट रेटिंग के। ठीक है, अब 15 एम्पियर करंट रेटिंग का मतलब क्या है, कौन कौन से अप्लायंसेस आपके 15 मीटर करंट एम्पियर के होते हैं और कौन कौन 5 एम्पियर के होते हैं। तो 5 एम्पियर करंट के जो डिवाइसेस होते हैं वो होते हैं टेलीविजन, फैंस, लाइट, लाइट्स जितनी एलईडी और बल्ब्स हैं। और अगर मैं 15 एम्पियर करंट की बात करूं तो इसमें कंडीशनर, गीजर, आयरन, ठीक है, ये सारी जो हाई पावर की होती है उन सभी में 15 एम्पियर करंट हमारे घरों में यूज किया जाता है।
ओवरलोडिंग एंड शॉर्ट सर्किटिंग का क्या मतलब होता है? The main reason for using the electric fuse is to prevent overloading and short circuiting. When these occurs, uh, mishaps like, uh, circuit burning, fire, shock, which can lead to severe hazard can place. अब ओवरलोडिंग और शॉर्ट सर्किटिंग की कंडीशंस क्या होती है? ओवरलोडिंग का मतलब क्या होता है कि हमारे घर में ज़्यादा लोड है और करंट कम आ रहा है, ठीक है, तो इससे क्या होगा, उस पर भी इफेक्ट पड़ता है सप्लाई पर। दूसरी चीज़, ओवर, अ, करंट आ रहा है या शॉर्ट सर्किट हो गया कहीं पर, शॉर्ट सर्किट हो गया मतलब डायरेक्ट करंट प्रोड्यूस हो रहा है, डायरेक्ट करंट आ जा रहा है, बहुत एक्सेस करंट आ रहा है, तो इससे क्या होगा, या तो आपका सर्किट जो है वो जल जाता है या आपको शॉक लग जाता है। तो इन सबसे प्रोटेक्शन के लिए हम क्या यूज़ करते हैं, इन सबसे प्रोटेक्शन के लिए हम फ्यूज यूज़ करते हैं। So when a number of electrical appliances are used at the same time, it draw a huge amount of current at the same time. अब जब हमारे घर में बहुत सारे अप्लायंसेस एक साथ यूज होते हैं तो इससे बहुत सारा करंट ड्रॉ होता है, सब क्योंकि करंट का यूज कर रहे हैं। This causes overloading. Even when a number of electrical appliances are connected to the same electrical socket, overloading take places. Since we can see a parallel type of connection in residential building, when the total current drawn by all the appliances at a single time exceeds the bearing capacity of the wire, it heats the wire and leads the overloading. अब देखिए, हमने आपको पढ़ाया था कि दो तरीके के सर्किट्स होते हैं, सीरीज सर्किट और पैरेलल सर्किट। सीरीज जिसमें करंट सेम होता है, पैरेलल जिसमें करंट क्या, क्या होता है, डिस्ट्रीब्यूशन होता है, करंट अलग पैरेलली डिवाइडेड होता है, मतलब हर एक उसमें अलग-अलग करंट जा सकता है। हमारे घर में अप्लायंसेस कैसे होते हैं, अलग-अलग पावर रेटिंग पर काम करने वाले। एलईडी भी है हमारे घर में, गीजर भी है, 5 एम्पियर करंट रेटिंग का भी यूज हो रहा है, 15 एम्पियर करंट रेटिंग का भी यूज हो रहा है। तो मतलब हमारे एक सर्किट कैसा होना चाहिए, सीरीज होना चाहिए या पैरेलल? पैरेलल होना चाहिए। अब पैरेलली इतने सारे डिवाइसेस अलग-अलग करंट का अगर यूज कर रहे हैं तो इससे क्या होगा, ओवरलोडिंग हो जाती है और शॉर्ट सर्किट हो जाता है, ठीक है। सो शॉर्ट सर्किट की कंडीशन में या तो बर्निंग हो जाएगी या आपका ओवरहीट होने लगेगा सिस्टम, आपके घर के अप्लायंसेस, कोई भी एक अप्लायंस हो सकता है, या फिर क्या हो जाएगा, आपको शॉक भी लग सकता है। Short circuit happens when the neutral wire comes in contact with the live wire. अब हमने आपको बताया, यहाँ डायग्राम में याद करिए कि दो तरीके के वायर्स होते हैं, neutral wire and live wire. अगर इन दोनों के बीच में कहीं कांटेक्ट हो जाए कहीं पर भी, तो ये क्या कंडीशन कहलाती है, ये कहलाती है शॉर्ट सर्किट की कंडीशन। किसकी कंडीशन कहलाती है ये, शॉर्ट सर्किट की कंडीशन। तो अगर न्यूट्रल वायर और लाइव वायर का आपस में कनेक्शन हो जाए तो ये कहलाएगी आपकी शॉर्ट सर्किट की condition. It happens when wire of low resistance are used, when the, when the insulation of the wire is damaged and one wire get in contact with the another. अब क्या होता है कि आपके वायर के ऊपर आप देखते हो इंसुलेशन लगा होता है, कॉपर वायर होता है, लेकिन ऊपर से कवर दूसरी चीज़ का होता है। अगर वो कवर अच्छा नहीं है, इंसुलेशन कहलाता है जिसको हम इंसुलेशन कहते हैं, तो वो पिघल जाएगा यूज होते होते, और फिर यूज होते होते पिघलेगा और ये वायर्स तो आसपास ही रहते हैं, दोनों आपस में टच हो जाएँगे, टच हो गए तो शॉर्ट सर्किट हो गया।
अर्थिंग क्या होती है? We might experience a mild shock when we come in contact with the devices that have a damaged insulation and when we touch with the wet hands and when the body comes in the contact with the metallic part of the device. ठीक है, when the leakage of the current take place, current flows through the body of the person in contact. To avoid this type of the situation, as a part of safety and precaution, earthing is done. तो बेसिकली अर्थिंग का काम क्या होता है कि हमने किसी जगह पे लीकेज हो रहा है, किसी डिवाइस पर लीकेज हो रहा है, आपने उसको टच किया, ठीक है, आपकी बॉडी से पाथ आया वो सीधे चला जाएगा, ठीक है, और अगर वो रिटर्न हो गया तो आपकी डेड हो आप डेथ हो सकती है। उस कंडीशन को अवॉइड करने के लिए अर्थिंग की जाती है कि अगर कहीं पर लीकेज भी हो रहा है तो वो सीधे अर्थ से अपना पूरा सर्किट कंप्लीट हो जाए। Earthing is the process of protecting against unwanted spikes and bouts of electricity that can cause the damage to the life and property. तो अर्थिंग क्यों की जाती है? ताकि हम हमारे डिवाइसेस के साथ साथ हम खुद को भी प्रोटेक्ट कर सकें, ठीक है। इस तरह से जो अर्थिंग है ये आपके घर के आसपास की जाती है ताकि घर में आ, कोई भी ऐसी कंडीशन की आपको शॉक लगे ये ना हो। अब प्रिकॉशन हमें क्या क्या लेना चाहिए जब भी हम इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट का यूज़ करते हैं, इंपॉर्टेंट चीज़ है। सबसे पहले तो अर्थिंग हमें प्रॉपरली करना चाहिए, ensure a good earthing in a house. Good quality fuse shall be incorporated in the electrical circuit. जो भी इलेक्ट्रिकल सर्किट उसमें प्रॉपर क्वालिटी का फ्यूज यूज करना चाहिए। High resistance insulated wire should be used in the electrical wiring. जो हाई रेजिस्टेंस इलेक्ट्रिक वायर्स होते हैं, इंसुलेटेड वायर्स होते हैं, उनका यूज करना चाहिए। Sockets and switches also should be specified industrial standards, ठीक है। आईएफएससी मार्क के सारी चीज़ें आपको यूज करना है, सॉकेट्स हो, प्लग्स हो, कुछ भी हो, सब प्रॉपर आपको यूज करना है। Do not touch electrical equipment with the wet hands. गीले हाथों से, बिना चप्पल के, बिना स्लीपर्स के आप बिल्कुल भी अप्लायंसेस पर को, को ना करें। इवन अगर आप बल्ब को भी चेंज करें तो कोशिश करें कि आप नीचे स्लीपर पहने हो। When any electrical hazard happens, make sure to turn off the main supply immediately. अगर घर में इलेक्ट्रिक करंट फैल भी गया है, कहीं किसी को शॉक लग भी गया है, तो फटाफट से जाइए और मेन सप्लाई को आपको बंद कर देना है, जिससे कि आप शॉक से बच सकते हैं। तो भाई ये था आपका magnetic effects of electric current, जिसमें एक नया पार्ट जुड़ा था एसी एंड डीसी करंट्स, जिसको भी आज हमने समझा, जो कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आई होप ये वन शॉट वीडियो में आपने पूरा चैप्टर एक बार में समझ लिया होगा। ऐसे ही सारे वीडियोस को देखने के लिए Step Up Academy को जरूर सब्सक्राइब करें। आप ये सारी चीजें हमारी वेबसाइट के थ्रू भी देख सकते हैं, जो कि है stepupacademy dot I N D dot in. Step Up Academy एक ऐसा चैनल है जिस पर आपको लीगल एजुकेशन हो, मैनेजमेंट हो, journalism, NEET, JEE, banking, defence, इन सारे सारे ही सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की प्रिपरेशन तो करवाई जाती है, साथ ही साथ बहुत सारे कोर्सेज की ट्रेनिंग भी दी जाती है, जैसे कि A I, machine learning, A R, V R, digital marketing, graphic designing and many more. तो भाई इतने पेशेंस के साथ वीडियो को देखने के लिए, समझने के लिए और हमारे साथ जुड़े रहने के लिए, और आगे भी वीडियो को देखते रहें इस उम्मीद के साथ। Thank you so much.